अध्याय एक अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय एक टेंग किंगशान एक शांत चाय घर की दूसरी मंजिल पर। संगीत की मधुर धुन श्रोताओं के हृदय में जैसे प्रवाहित हो उठी पानी की कोमल धारा। की दूसरी मंजिल पर ज़्यादा ग्राहक नहीं थे चाय घर में, केवल लगभग एक दर्जन लोग दो या तीन के समूह में बैठे थे। सभी जब ग्राहक अपने अपने विषयों पर धीरे धीरे बातचीत कर रहे थे, सीढ़ियों पर अचानक कदमों की आवाज़ गूंज उठी, जिससे कई मेहमानों की नज़रें उन पर टिक गईं। ऊपर सीढ़ियों पर कंधे से कंधा मिलाकर चलते हुए एक पोनीटेल, मासूम दिखने वाला व्यक्ति था। लड़की सफ़ेद पोलो शर्ट और जीन्स पहने हुए है और लंबी, छोटे बालों वाली है, बैंगनी कैजुअल पोशाक पहने महिला। दोनों महिलाओं की उपस्थिति से कई लोगों की आंखें तुरंत चमक उठी। चाय घर में लोग, देखो, दो सुंदरियां, खासतौर पर वह जिसने बैंगनी कैजुअल पोशाक पहनी हो। टीएसके, मैं अभी सूजो के एक विश्वविद्यालय से अध्ययन करके लौटा हूँ। फिर भी मैंने नहीं किया हमारे एनी काउंटी शहर में ऐसी सुंदरता देखने की उम्मीद है। वह सचमुच परिपक्व है और परिष्कृत महिला। हालांकि उसके बगल वाला थोड़ा सा दिखाई दिया जवान होने के साथ साथ वह दिखने में मासूम और खूबसूरत भी है। बंदर, सुंदरता चाहे कितनी भी बड़ी क्यों न हो, वह किसी और की होती है, इसलिए स्वप्न देखना बंद करें। अरे भैया, मुझे चोट मत पहुंचाओ। वैसे कौन लंबा, पतला और छोटे बालों वाला है महिला? मैं बीस वर्षों से अधिक समय से जीवित हूँ, लेकिन वह निश्चित रूप से जीवित है। मैंने जितनी भी महिलाओं को देखा है उनमें शीर्ष तीन स्थान पर है। उसके चेहरे की विशेषताएं और स्वभाव सचमुच किसी का भी दिल धड़का देता है। बंदर, मैं तुम्हें बता दूं, उस सुंदरी का नाम लिनक्विंग बताया जाता है। वह है एक शक्तिशाली पृष्ठभूमि के साथ महान व्यक्तित्व। क्या हमने इतनी कीमत वाली लैंड रोवर नहीं देखी दो दिन पहले? दो करोड़। वह उसका है। आनी काउंटी शहर में उसके नाम पर एक होटल, दो चाय घर हैं। ये गुण हमारे काउंटी शहर उसके स्वामित्व वाली पूरी संपत्ति का एक छोटा सा हिस्सा है। क्या वह इतनी शक्तिशाली है? बंदर उपनाम वाला युवक मदद नहीं कर सका, स्तब्ध महसूस करें। एनी काउंटी शहर जियांगसू क्षेत्र का एक साधारण काउंटी शहर था, इसलिए दो मिलियन की कीमत वाली लैंड रोवर वास्तव में बहुत आकर्षक थी। मिस लिन, हमने आपका कमरा तैयार कर दिया है, कृपया मेरा पीछा करें। वेटर अंदर चाय घर की दूसरी मंजिल ने तुरंत स्वागत किया। वेटर के मार्गदर्शन के माध्यम से और कई लोगों के ध्यान में दो सुंदरियों ने निजी कमरे में कदम रखा। निजी कमरे का दरवाज़ा फिर बंद कर दिया। तारांकन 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 तारांकन। निजी कमरे के अंदर बस चाय का एक बर्तन ऑर्डर करने के बाद सुंदरियों ने वेटर को जाने के लिए कहा। सिस्टर लिन, आप हाल ही में और हमेशा से हर दिन यहाँ आती रही हैं, ये निजी कमरा बुक किया। हाँ हाँ, हर कोई जानता है कि आप क्या कर रहे हैं। पोनीटेल वाली युवा लड़की खिड़की से बाहर नजर डालते हुए मुस्कुराई। खिड़की के ठीक बाहर एक बाल कल्याण केंद्र स्थित था। बाल कल्याण केंद्र के कुछ कर्मचारी इसके साथ खेल रहे थे। बाल कल्याण केंद्र के खाली मैदान में अनाथ बच्चे। तुम आलसी हो, लिनकिंग मदद नहीं कर सके लेकिन डांट लगाए। हालांकि लिनकिंग अभी भी कभी कभी खिड़की से बाहर बाल कल्याण केंद्र की ओर देखती नीचे। उसने कुछ देर तक खोज की और ऐसा लगा कि उसे वह लक्ष्य नहीं मिला जो उसे मिल रहा था तलाश कर रही थी। इस प्रकार वह थोड़ी निराश थी।
यह अजीब है, आप टेंग क्विंगशान को खाली जमीन पर क्यों नहीं ढूंढ सकते? बाल कल्याण केंद्र, वह आज यहाँ क्यों नहीं है? क्या वह ये नहीं जानता था? हमारी सिस्टर लिन दर्द में उसका इंतजार कर रही है। जानबूझकर पोनीटेल वाली लड़की बोलते हुए उसने आह भरी। ठीक है, आहमिन, अजीब व्यवहार करना बंद करो। लिन किंग हंसे। पोनीटेल लड़की जियोमिन ने सिर हिलाया और तुरंत हैरान होकर कहा, सिस्टर लिन, मैंने हमेशा सोचा है कि यह टेंग किंगशान बहुत रहस्यमय है। जब हम स्वयं ग्रेट जिंग एंड माउंटेन पर गए तो सिस्टर लिन भी इसमें शामिल हो गई। खतरा और टेंग किंगशान वह था जिसने आपको लगभग बीस तक पहुंचाया मीलों लंबी पहाड़ी सड़क। ये पहाड़ी रास्ता था। टेंग क्विंगशान का शारीरिक शक्ति वास्तव में बहुत भयानक है। वह वास्तव में बहुत रहस्यमय है। लिन किंग ने सिर हिलाया। लिन किंग को अभी भी स्पष्ट रूप से याद है जब वह टेंग किंगशान से मिली थी पहली बार। डीव ग्रेटर देन उस समय लीक्विंग और समान विचारधारा वाले दोस्तों के एक समूह ने उत्तर पूर्व की यात्रा की ग्रेट जिंगेन माउंटेन रेंज में एक साहसिक कार्य के लिए। अत्यधिक के रूप में अनुभवी बैकपैकर लोगों का समूह स्वाभाविक रूप से आगे नहीं बढ़ेगा पर्यटन क्षेत्र द्वारा उपलब्ध कराए गए सुरक्षित मार्ग के अनुसार। उन्होंने एक स्थानीय व्यक्ति को काम पर रखा एक मार्गदर्शक के रूप में ग्रामीण और कुछ ऐसे क्षेत्रों में गए जो खुले नहीं थे जनता। ऐसा किसने सोचा होगा? वह जंगल जहां इंसानों का दिखना दुर्लभ है, लिनक्विंग भी बहुत मनमोहक था, एक दुर्लभ प्रकार के पक्षी द्वारा खींचा गया। इस पक्षी की तस्वीर खींचने के लिए लिन किंग अनजाने में समूह से अलग हो गए। आखिरकार जब उसे एहसास हुआ तो वह समूह नहीं मिल सका। इस घने जंगल में फोन का कोई सिग्नल नहीं था और कोई रास्ता भी नहीं था समूह से संपर्क करें। ऐसे में वो कितना भी चिल्लाए कोई फायदा नहीं था। लिन क्विंग कर सकते थे केवल अपने दांत पीसती और अकेली वापस चली जाती। हालांकि उसे इसकी उम्मीद नहीं थी जब वह ग्रेट जिंगन माउंटेन रेंज पर थी तब उसकी मुलाकात शिकारियों से हुई वापसी का रास्ता। जब शिकारियों ने लिनकिंग के कपड़े पहनने के तरीके को देखा तो वे तुरंत पता चल गया कि क्या हुआ। यह एक निर्जन पर्वत था और लिनक्विंग बहुत सुंदर थी। का समूह इस विशाल पर्वत पर शिकारियों ने बहुत लंबे समय से किसी भी महिला को नहीं छुआ था। समय जब उन्होंने लिनक्विंग को देखा तो उनके हार्मोन बिना किसी वृद्धि के बढ़ गए। झिझकते हुए उन्होंने तुरंत अपनी चाल चली। लिनकिंग ने झुकने से इनकार कर दिया, अपनी पूरी ताकत से विरोध किया। हालांकि यह एक महिला थी जो पांच के खिलाफ लड़ रही थी पुरुष। लिनकिंग कैसे जीत सकते थे? लिनकिंग को स्वाभाविक रूप से पीटा गया और घायल कर दिया गया। जब वह बस होने ही वाली थी अपमानित किया गया और जब वह निराशा की कगार पर थी, टेंग किंग शान जो ग्रेट जिंगैन माउंटेन अकेले उद्यम कर रहा था, उभरा। टेंग क्विंग शान बिजली की गति से चला गया। इससे पहले कि घायल लिन क्विंग ठीक हो पाते छवि, पांचों आदमी पहले ही अपनी चेतना खो चुके थे और जमीन पर गिर पड़े थे मैदान। हम जब भी लिनकिंग को याद आया कि क्या हुआ था तो वह मदद नहीं कर सकी, लेकिन गुनगुनाहट और एक उज्ज्वल मुस्कान उसके चेहरे पर तैर जाएगी। उस समय टेंग किंग शान वास्तव में चाहते थे कि मैं अकेले वापस चलूं।
सौभाग्य से वह इतना क्रूर नहीं था और अंत में मुझे गुल्लक के सहारे घर ले आया। लिन क्विंग के दिमाग में जो कुछ हुआ था उसके दृश्य और छवियां उभरी। सोचा, जब वह टेंग किंगशान की पीठ पर थी तो ऐसा महसूस हुआ जैसे वह पीठ पर थी तैरती हुई छोटी नाव जो बंदरगाह पर लौट आई थी। चाहे कितना भी उबड़ खाबड़ हो पहाड़ी सड़क थी, लिन किंग को अभी भी अपने दिल में शांति महसूस हो रही थी। उबड़ खाबड़ पहाड़ी रास्ते पर टेंग क्यूइंगशान ने लिन किंग को कुल मिलाकर आगे बढ़ाया बीस मील और अंततः गंतव्य पर पहुंच गए। सामान्य लोग बीस मील चलने के बाद अत्यधिक थक जाते थे। पहाड़ी सड़क चलने और जीवित इंसान को ले जाने का तो जिक्र ही नहीं। इसके अलावा वे ग्रेट जिंगेन के एक निर्जन क्षेत्र में थे पर्वत। ये कुछ ऐसा था जो शायद उत्कृष्ट भी विशेष था, सेना का सिपाही संभाल नहीं सकता। रहस्यमय युवक टेंग क्विंगशान और लिन क्विंग के अलग होने के बाद ग्रेट जिंगेन माउंटेन, लिन किंग ने सोचा कि वह टेंग को कभी नहीं देख पाएगी किंगशान फिर से। किसने सोचा होगा कि वह टेंग किंगशान को देख सकती है यह हैनी काउंटी शहर फिर से। टेंग किंगशान, लिन किंग अभी भी उसकी यादों में डूबी हुई थी। ए बहन लिन, देखो, टेंग क्विंगशान प्रकट हुए। पोनीटेल की आवाज़ लड़की जियोमिन ने लिन क्विंग को जगाया, जिससे वह मुड़कर बाहर देखने लगी खिड़की। हुआशिन चिल्ड्रन वेलफेयर सेंटर नामक एक कल्याण केंद्र स्थित था खिड़की के विपरीत। लिन क्विंग और जियोमिन स्पष्ट रूप से खालीपन देख सकते थे कल्याण केंद्र का खेल मैदान। इस समय एक छोटे बालों वाला युवक चश्मा पहनकर और सामान्य पोशाक पहनकर खाली मैदान में पहुंचे। सेब से भरा एक वॉश बाउल। बहुत खूब, सेब, सेब खाने का समय, त्वरित लाइन अप, ये सेब का समय है, जल्दी मत करो, मेरे पीछे रहो और लाइन में लग जाओ। जो बच्चे मूल रूप से खेल रहे थे वे तुरंत वहां आ गए। एक साथ दो पंक्तियों में पंक्तिबद्ध करें। हर सुबह हुआशिन चिल्ड्रन वेलफेयर सेंटर प्रत्येक को देगा अनाथों को एक कप दूध और एक फल। अनाथों के पास आमतौर पर बहुत कुछ नहीं होता स्नैक्स, इसलिए दोपहर के सेब उन्हें विशेष रूप से आकर्षित करते हैं। अंकल टेंग, धन्यवाद। प्यारे बच्चों द्वारा लाल सेब लेने के बाद वे सभी अच्छे व्यवहार वाले स्वर में बोले ढंग। जब छोटे बालों वाले युवक ने सुना तो उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई। फल बांटना जारी रखा। चाय घर के निजी कमरे के अंदर लिन क्विंग और जियोमिन थे खिड़की से बाहर देखते हुए छोटे बालों वाले आदमी को फल बांटते हुए देखा। सिस्टर लिन, देखो टेंग क्विंग शान कितनी खुश होकर मुस्कुरा रही है। ऐसा लग रहा है उसे वास्तव में बच्चे पसंद हैं, जियोमिन ने कहते हुए आह भरी। वह वास्तव में बच्चों से प्यार करता है, अन्यथा वह स्वयंसेवक नहीं बनता ये कल्याण केंद्र। लिन क्विंग की नज़रें पूरी तरह से छोटे बालों पर टिक गईं। युवक टेंग क्विंग शान। टेंग क्विंग शान की ओर गंभीर मुस्कान अनाथों ने लिन किंग को पूरी तरह से आकर्षित किया। जियोमिन, मुझे अचानक याद आया कि मुझे कुछ करने की ज़रूरत है, लिन किंग ने कहा। क्या? जवाब देते हुए जियोमिन की आंखें चमक उठीं। लिन किंग ने भावनात्मक रूप से आह भरते हुए कहा, श्रीमती हुआशिन देखभाल कर रहा था। ये कल्याण केंद्र लगभग तीस वर्षों से स्वयं ही संचालित है। ऐसा कृत्य वास्तव में योग्य है किसी का सम्मान। मैं दस लाख दान करने की तैयारी करता हूँ। ये कैसा है? आप जा सकते हैं और कल्याण केंद्र के कर्मचारियों से संपर्क करें।
वर्तमान में श्रीमती हुआशिन की उम्र अस्सी वर्ष से अधिक थी और वह प्रमुख थी कल्याण केंद्र। यह एक अच्छी चीज़ है, जियोमिन ने प्रसन्नता से कहा। वर्तमान में छोटे बालों वाला युवक टेंग किंगशान वितरण कर रहा था सेब। अधिकांश बच्चों को उनका हिस्सा मिल गया है और उन्होंने खाना शुरू कर दिया है सेब पर। ये बहुत छोटा है। थोड़े घुंघराले बालों वाला एक बच्चा अपने हाथ में फल को घूर रहा था और अन्य बच्चों के हाथों में फल पर नजर डाली। उसे एहसास हुआ कि उसका सेब था दूसरों की तुलना में बहुत छोटा। ये सभी सेबों के लिए स्वाभाविक रूप से असंभव था कि कल्याण केंद्र ने एक ही आकार का खरीदा है। अतः फल स्वाभाविक रूप से पकड़े गए सभी बच्चे एक ही आकार के नहीं थे। हालांकि बच्चों को एक दूसरे से प्रतिस्पर्धा करना पसंद है। जाहिर है, अगर किसी के पास था छोटा प्राप्त हुआ तो ये दर्शाता है कि किसी को नुकसान हुआ है। भाई, मेरा फल सबसे छोटा है। तुम्हारा फल मेरे फल से बहुत बड़ा है। इसका मेरे से लगभग दोगुना बड़ा। घुंघराले बालों वाले बच्चे ने थोड़ा सा और कहा। उसके बगल में मजबूत बच्चा। ए, आज मेरा पेट ठीक नहीं लग रहा है। मैं इतना बड़ा सेब खत्म नहीं कर सकता। कैसे क्या मैं इसे आपके साथ बदल सकता हूँ? हृष्ट पुष्ट बच्चे ने मुस्कुराते हुए कहा। ये सुनकर घुंघराले बालों वाले बच्चे की काली आंखें चमक उठीं और उसने झट से उत्तर दिया, वास्तव में। हालांकि उसने यही पूछा था, उसकी नज़र बड़े पर टिकी थी उसके भाई के हाथ में सेब। बेशक ये सच है, हृष्ट पुष्ट बच्चा मुस्कुराया। उसने सेब को अपने छोटे में ले लिया, भाई का हाथ और अपना बड़ा सेब थमा दिया। इस समय टेन किंगशान ने पहले ही सारे सेब दे दिए थे। संयोगवश ये दृश्य देखा। ये दोनों भाई टेन किंगशान की आंखें सामने आ गईं जैसे बहुत समय पहले का एक दृश्य उसके मन में उभर आया। बहुत समय पहले नए साल का दिन था। बाहर बर्फबारी हो रही थी और पटाखों की आवाज़ें आ रही थीं। एक विशाल में कमरे में एक बड़े समूह के बच्चों ने एक बुजुर्ग दादी को घेरते हुए खुशी मनाई। लगभग साठ वर्ष का लग रहा था। हर किसी को यह मिलेगा, एक एक करके आओ। सफ़ेद बालों वाली दादी दिख रही थी बच्चों के समूह में उदारतापूर्वक प्रत्येक बच्चे को सफ़ेद रंग के तीन टुकड़े दिए खरगोश दूध कैंडी। उस सुदूर युग के दौरान एक निराश्रित समय सक्षम होना सफ़ेद खरगोश के दूध की कैंडी पहले से ही अच्छी मानी जाती है। धन्यवाद दादी। बच्चों के समूह ने खुशी मनाई और उत्साहपूर्वक एक के बाद एक दूध की कैंडी ली। अन्य उन्होंने डेढ़ साल से दूध वाली कैंडी नहीं खाई है। इस समय यह आग्रह को सहना असंभव था। उनमें से सभी ने खुशी खुशी कैंडी खा ली और उत्साह से बातें की। भाई, पुरानी पैबंद लगी शर्ट पहने एक बच्चे ने उसके जैसे ही अपने होंठ फैलाए अपने बड़े भाई की ओर घूर कर देखा। क्या गलत किंगे? एक थोड़ा लंबा बच्चा समान सादे कपड़े पहने हुए था, कपड़ों को हैरानी से देखा। मैंने अपनी सारी दूध कैंडी खत्म कर ली है। ये बहुत स्वादिष्ट है। डॉट डॉट और मैंने इसे केवल एक मिनट में ही खत्म कर दिया थोड़े समय में। जैसे ही किंघे नाम का बच्चा बोला, उसने दूसरे की ओर देखा। बच्चे खा रहे हैं, देखकर लार टपक रही है।
थोड़े लंबे बच्चे ने अपना सिर नीचे कर लिया और सफ़ेद खरगोश दूध कैंडी के दो टुकड़ों पर नजर डाली। ए किंघे, ये दोनों लो और खाओ, थोड़े लंबे बच्चे ने कहा। भैया, तुम खाना नहीं खा रहे हो? किंगे थोड़ा झिझका। मेरे दांत में दर्द है, थोड़े लंबे बच्चे ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया। मेरे पास बस है एक टुकड़ा खाया और मेरा दांत पहले से ही बहुत दर्द कर रहा है। मैं इसे अभी तुम्हें दे दूंगा। द्वारा रास्ता याद रखें। डॉट डॉट कैंडी को मत काटो। ये सब इसलिए है क्योंकि आप चबा रहे थे। दूसरों ने अभी तक एक टुकड़ा भी पूरा नहीं किया है, फिर भी आपने तीनों पहले ही पूरा कर लिया है टुकड़े। हाँ, मुझे मालूम है भाई, भाई मेरे लिए सबसे अच्छे हैं, किंगे ने हंसते हुए कहा। हालांकि प्रत्येक को दो टुकड़ों में से एक रखने दें। थोड़ा लंबे बच्चे ने नीचे देखा। ये स्पष्ट था कि वह सिर्फ एक था बच्चा। चूंकि वह दूध की कैंडी के प्रलोभन का विरोध करने में असमर्थ था, उसने सिर हिलाया और कहा, हाँ चलो हर एक को एक एक मिल जाए। प्रत्येक के पास एक है। टेन किंगशान ने बुदबुदाया, किंघे, बाईस बज गए हैं साल। बाईस साल हो चुके हैं। इसी क्षण कदमों की आहट सुनाई दी। टेन किंगशान ने नज़र घुमाई और देखा चांदी के बालों वाली दादी एक महिला के साथ चल रही थीं। दादी, दादी! अनाथों का समूह तुरंत चिल्लाया और चांदी वाली बुजुर्ग दादी बालों ने बहुत उज्ज्वल और प्रसन्न मुस्कान के साथ जवाब दिया। दादी! टेन किंगशान थोड़ी देर के लिए ठिठक गए और कहा। उसकी आंखों के सामने दादी उसकी स्मृति में दादी से मेल खाता है, वह दादी जो कभी उसकी देखभाल करती थी और उसका छोटा भाई। बाईस साल हो गए, दादी अट्ठारह साल की होंगी इस साल साल पुराना। टेन क्विंगशान इतना उत्साहित था कि उसका शरीर थोड़ा कांप गया। हालांकि लगभग एक ही पल में उसका उत्साह गायब हो गया और वह शांत हो गया दोबारा। प्रधानाध्यापिका, इस व्यक्ति का नाम टेन क्विंगशान है। उन्होंने स्वेच्छा से काम करना चाहा हमारे लिए मुफ्त में और यहाँ छह दिनों से है। वह बहुत मेहनती और होशियार है साथी, महिला ने मुस्कुराते हुए कहा। ओह, टेन क्विंगशान। चांदी के बालों वाली दादी, जिनकी उम्र अस्सी वर्ष से अधिक है, टेन क्विंगशान को घूरते हुए वह मुस्कुराए। किंगशान, कुछ समय के लिए प्रधानाध्यापिका की देखभाल करने में मदद करें। मुझे जाने की जरूरत है बच्चों के लिए रात का खाना तैयार करने के लिए डाइनिंग हॉल। चिंता मत करो आंटी लियू, टेन क्विंगशान मुस्कुराए। प्रधानाध्यापिका, मैं सबसे पहले जाऊंगा, महिला ने प्रधानाध्यापिका से कहा। टेन किंगशान ने बहुत ही स्वाभाविक तरीके से संपर्क किया और समर्थन में मदद की। प्रधानाध्यापिका दादी ने टेन किंगशान की ओर देखा और दयालु भाव से कहा, मुस्कुराओ किंगशान, तुम इस साल तेईस साल की हो, है ना? मैंने तुम्हारा देखा है, फिर शुरू करना। ठीक है, मैंने अभी अभी कॉलेज से स्नातक किया है, टेन क्विंगशान ने सिर हिलाया। तुम्हारी कोमल त्वचा से साफ पता चलता है कि तुमने कभी कोई कड़ी मेहनत नहीं की है। इतने दिनों से तुम्हें यहाँ कष्ट सहना पड़ा होगा, कहा हंसते हुए प्रधानाध्यापिका। कुछ नहीं, मैं ये काम करके बहुत खुश हूँ, टेन क्विंगशान ने कहा, हेडमिस्ट्रेस का समर्थन करते हुए मुस्कुराएं। प्रधानाध्यापिका ने आह भरते हुए कहा, किंगशान, सच कहूँ तो जब मैंने तुम्हें देखा मुझे बहुत परिचित सा लगा।
मैं इसमें एक अनाथ के बारे में याद किए बिना नहीं रह सका। अनाथालय, ये लगभग अस्सी के दशक की बात है। अनाथालय की हालत कुछ ऐसी थी, बहुत खराब स्थिति। मैं और मेरी दो बेटियां ही अकेले थे जो देखभाल करते थे अनाथ। उस दौरान दो भाई थे, एक का नाम किंगशान था और दूसरे का नाम किंगे है। मैंने ही उनका नाम रखा था। आप भी इसके साथ ही किंगशान नाम दिया गया। डॉट डॉट ये वास्तव में भाग्य है। टेन क्विंगशान का दिल तेजी से धड़कने लगा और उसने सिर हिलाया और कहा, हाँ, ये होना ही चाहिए, भाग्य बनो। लेकिन किंगशान को गोद लिया गया था, उसे गए हुए बाईस साल हो चुके हैं। वह आज उनतीस वर्ष का हो जाएगा, आपसे कहीं अधिक बड़ा, शायद शादी भी हो जाए और बच्चे भी हो जाएं। प्रधानाध्यापिका भावनात्मक रूप से टिप्पणी की, वह एक अच्छा व्यवहार करने वाला बच्चा था, मुझे आश्चर्य है कि वह कैसा है। अब जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं मेरा स्वास्थ्य और भी खराब होता जा रहा है। मैं वास्तव में उम्मीद है कि मैं उनसे दोबारा मिल सकूंगा। प्रधानाध्यापिका के शब्दों से प्रभावित होकर तेंग क्विंगशान ने कहा, मुझे विश्वास है आपकी इच्छा एक दिन अवश्य पूरी होगी। दो भाइयों किंगशान और किंगहे को बाहर छोड़ दिया गया उनके जन्म के कुछ समय बाद ही अनाथालय। उस समय प्रधानाध्यापिका हुआशिन अभी अभी यह अनाथालय खोला था, इसलिए किंगशान और किंगहे हो सकते हैं अनाथों का सबसे पहला जत्था माना जाता है। इसके अलावा प्रधानाध्यापिका दादी हुआशिन ने बड़ी मेहनत से दोनों भाइयों का पालन पोषण किया। इस प्रकार वह स्वाभाविक रूप से थी दो भाइयों के साथ बंद। लिन क्विंग और जियो मिन ने टेन क्विंगशान को देखा जो कल्याण में था केंद्र। टेन क्विंगशान पहले दादी के साथ गए और फिर उन्होंने बजाया बच्चे। शुरू से लेकर अंत तक उनमें जरा भी झुंझलाहट नहीं दिखी। उन बच्चों को स्पष्ट रूप से यह अंकल टेंग बहुत पसंद आया। अंत में टेंग किंगशान रात के खाने के लिए बच्चों के साथ डाइनिंग हॉल में गए। सिस्टर लिन, वह बाहर आ गया, जियो मिन ने तुरंत कहा। ये देखकर कि टेंग क्विंगशान अनाथालय के द्वार से बाहर चला गया था, लिन किंग तुरंत खिड़की से चिल्लाया, टेंग क्विंगशान। टेंग क्विंगशान ने फिर अपना सिर उठाया। आओ और हमारे साथ शामिल हो जाओ, लिन किंग ने मुस्कुराते हुए कहा। वह ये स्पष्ट रूप से जानती थी टेंग किंगशान ने डाइनिंग हॉल में रात का खाना खाया था। ऐसा इसलिए था क्योंकि उसके पास था। पिछले कुछ दिनों के दौरान टेंग किंगशान को कई बार आमंत्रित किया गया और टेंग को भी आमंत्रित किया गया। किंगशान केवल कुछ समय के लिए उसके साथ बातचीत करने आया था। टेंग क्विंगशान ने अपना सिर हिलाया और उत्तर दिया, नहीं धन्यवाद, मेरे पास अभी भी काम है, आज करो। आइए इसे अगली बार तब करें जब हम दोनों के पास समय हो। ये भी अच्छा है, लिन किंग थोड़ा निराश थी, लेकिन फिर भी मुस्कुराते हुए जवाब दिया। और इसलिए लिन क्विंग और जियोमिन ने टेंग क्विंगशान को जाते हुए देखा। सिस्टर लिन, ये टेंग किंगशान वास्तव में आपका बिल्कुल भी सम्मान नहीं करता है। बहन लिन, महान सुंदरी ने उन्हें व्यक्तिगत रूप से आमंत्रित किया, लेकिन वह सहमत भी नहीं हुए। जियो मिन ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, चलो रात के खाने के लिए मेरे घर चलें। लिन किंग खड़े हुए और चाय छोड़ दी जियो मिन के साथ घर। तारांकन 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 एनी काउंटी शहर के बाहरी इलाके में एक गांव के प्रांगण में, विशाल प्रांगण में टेंग किंगशान, जो आधा नग्न था, ने कपड़े नहीं पहने थे, कोई चश्मा।
चश्माधारी टेन किंगशान सौम्य और सौम्य लग रहे थे, विनम्र। हालांकि जब उन्होंने अपना चश्मा उतारा तो वे शांत और शांत दिखे, दृढ़ निश्चय वाला। वर्तमान टेन किंगशान अर्धनग्न था, प्रदर्शन करते समय खड़ा था तीन जिंगी मुद्राएं। उसने अपनी छाती खींची और अपनी पीठ सीधी कर ली। फिर उसने अपनी हथेली बनाई बाघ के पंजे का आकार और पैरों के तलवों को स्पर्श न करते हुए चलना आधार। ऐसा लग रहा था मानो वह कीचड़ पर चल रहा हो। जैसा कि टेन क्विंगशान खड़ा था वहां उन्होंने लोगों को सामने स्थित एक ऊंचे पहाड़ का एहसास कराया। यह है या आगे बढ़ रहा था, बगल में, या यहाँ तक कि मुट्ठियां भी मार रहा था, सब कुछ कार्य मनुष्यों के मन को मूर्ख बना सकते हैं। वाह वाह! हवा के तेज झोंके की आवाज़ हवा में गूंज उठी। एक बार जब ऊर्जा संग्रहित हो जाती है तो व्यक्ति प्याले की कड़ाही की तरह शांत हो जाएगा। उसका बायां पैर जमीन जोतने वाले हल के समान था। अचानक उसने अपना दाहिना पैर दबाया, पैर और उसकी दाहिनी मुट्ठी पैर के बल के साथ चली गई और फट गई। उसका शरीर खींचे हुए धनुष के समान था जबकि उसकी दाहिनी मुट्ठी उड़ते हुए तीर के समान थी। प्यू! हवा में विस्फोट की आवाज आई जिससे हवा का झोंका आया आंगन। जिंगी MARTIALARTS की उनकी तीन मुद्राएं अचानक बदल गईं पांच मौलिक मुट्ठी की फटती मुट्ठी। परिवर्तन आसान और सहज था जैसे चलते बादल और बहता पानी। मुट्ठी की शक्ति बहुत महान थी कि इससे हवा में विस्फोट हो गया। यदि मार्शल आर्ट के साधकों ने इसे देखा तो उनके होश उड़ जाएंगे। आश्चर्य। टेन किंगशान ने तुरंत आंगन में फुर्ती से चलना शुरू कर दिया। सात आधार के रूप में तीन मुद्राएं, उनकी चालें कभी कभी पांच में बदल जाती थीं। मौलिक मुट्ठी। निस्संदेह ये स्पष्ट था कि पांच तत्वों में से मुट्ठियां टेन किंगशान की तोप मुट्ठी की खेती उच्चतम स्तर पर थी। वाह! जैसे ही टेन किंगशान मुड़े, उन्होंने तीनों के लिए तैयारी की चालें फिर से शुरू कर दी। जिंगी MARTIALARTS की मुद्राएं। इसके साथ ही उसने एक गहरी सांस छोड़ी। वह झील की लहर रहित सतह के पानी की तरह शांत दिखाई दे रहा था। वह कर सकेगा आंतरिक अंगों से लेकर उसके भौतिक शरीर के हर पहलू को स्वाभाविक रूप से महसूस करें, प्रत्येक मांसपेशी, त्वचा और बाल। हालांकि वह अभी भी उपलब्धि से बहुत दूर था। पौराणिक आंतरिक दृष्टि। हालांकि मैं केवल एक कदम दूर हूँ, ये कदम बीच की दूरी जैसा है स्वर्ग और पृथ्वी। इस चरण से आगे बढ़ना लगभग असंभव है। यदि मैं कर सकता ग्रैंडमास्टर दायरे में कदम रखूंगा, मैं बिना किसी पछतावे के मर सकूंगा। टेन क्विंगशान ने आह भरते हुए कहा, यदि कोई इस दाव को समझ सके तो वह बिना किसी के मर सकेगा पछतावा। जिंगी मार्शल आर्ट तीन प्रमुख आंतरिक मार्शल आर्ट में से एक थी। पूरे इतिहास में ऐसे लोग थे जो ग्रैंडमास्टर तक पहुंचने में कामयाब रहे क्षेत्र। हालांकि आधुनिक समाज में लोगों के लिए इसे प्राप्त करना बहुत दुर्लभ था। ग्रैंडमास्टर क्षेत्र। यह मैदान बहुत कमज़ोर है, मैं स्वतंत्र रूप से अभ्यास भी नहीं कर सकता। टेन क्विंगशान जमीन पर नजर डाली और देखा कि जमीन पर पहले से ही दरारें थीं, सीमेंट का फर्श। फिर भी टेन किंगहसन ने अपनी पूरी ताकत से प्रदर्शन भी नहीं किया।
वह केवल अभ्यास कर रहा था। उसने यहाँ एक और शक्तिशाली विशेषज्ञ से लड़ाई की, ये सीमेंट का फर्श टूट गया होगा। इसके बाद टेन क्विंगशान क्रॉस लेग करके बैठ गए। उसने अपनी नज़रें अपनी नाक और अपनी नाक पर केंद्रित की, उसके दिल पर नाक। उसकी क्षीण सांसें बमुश्किल सुनी जा सकीं। इस पल उसका हृदय जल के समान शांत था। उनकी आत्मा अनियंत्रित विश्राम की स्थिति में पहुंच गई। वाल्ला, नसों के भीतर बहते खून की धीमी गड़गड़ाहट की आवाज़ें और दिल की धड़कनें बहुत साफ सुनी जा सकती थीं। धीरे धीरे समय बीतता गया। जल्द ही आधी रात हो गई। टेन क्विंगशान अभी भी आंगन में पालथी मारकर बैठा हुआ था। इस पल आंगन के बाहर सीमेंटेड सड़क पर एक दुबला पतला आदमी पूरे काले कपड़े पहने हुए था, उसके कॉलर पर फुसफुसा रहा था। ग्रे ईगल, मुझे लगता है कि मैं लक्ष्य तक पहुंच गया हूं, निवास स्थान। फिर दुबले पतले आदमी ने खुद को शांत किया और पास आने लगा, चुपचाप निवास करें। फुर्तीले कदमों से उसने कोई आवाज़ नहीं निकाली। दो हाथों ने चुपचाप आंगन की दीवार के किनारे को पकड़ लिया। उसने प्रयास किया, जैसे ही उसने कुछ ताकत पकड़ी, धक्का दिया और आंगन में कूद गया रकून कुत्ता। जैसे ही वह जमीन पर गिरा, उसने बमुश्किल कोई आवाज़ निकाली। काले कपड़े वाले आदमी ने तुरंत इधर उधर देखा। अचानक वह वापस अंदर कूद गया। वह चौंक गया जब उसने देखा कि कोई व्यक्ति बीच में क्रॉस लेग बैठा हुआ है आंगन। आप सभी ने मुझे अभी भी ढूंढ लिया है। क्रॉस लेग करके बैठे आदमी ने अचानक अपना पैर खोला, आंखें। दौड़ना। जैसे ही वह तुरंत भाग गया, काले कपड़े पहने व्यक्ति के हाव भाव बदल गए। काले कपड़े वाला व्यक्ति अच्छी तरह जानता था कि यदि वह छिपकर हमला करने में सफल हो गया, सफलता मिलने की संभावना है। हालांकि लक्ष्य ने उसे खोज लिया था। खुफिया एजेंसी के मुताबिक अगर उसकी बात होती तो उसके पास कोई मौका नहीं होता, उपस्थिति का पता चला था। हूश! काले कपड़े वाला आदमी तेजी से पीछे हट गया। वह तुरंत पीछे मुड़ा और आंगन से बाहर छलांग लगाने को तैयार हो गया। बूम! काले कपड़े पहने व्यक्ति को यह आभास हो गया कि क्रॉस लेग बैठी हुई आकृति खड़ी हो गई है। अचानक सारी सीमेंट की जमीन हिल गई और दरक गई। एक क्रूर की तरह बाघ आकृति तुरंत सात से आठ मीटर की दूरी तक चली गई, काले कपड़े पहने आदमी की ओर झपटा। काले कपड़े वाला आदमी भयभीत था। पहले वह अपना हथियार भी निकाल पाता, उसे अपने गले में तीव्र दर्द महसूस हुआ। स्पूश! हाँ, वह वह बोलना चाहता था लेकिन बोल नहीं सका। डॉट डॉट। फिर उसका सिर झुक गया, शक्तिहीन होकर नीचे गिर गया और उसकी मृत्यु हो गई। टेन क्विंगशान ने काले कपड़े पहने आदमी की आस्तीनें फाड़ दी। उसने कुछ खून मल दिया। आदमी की बांह पर एक टैटू जैसा कोड दिखाई दिया। यद्यपि इसका एकमात्र स्रोत रोशनी फीकी चांदनी थी, टेन क्विंगशान अभी भी बहुत स्पष्ट रूप से देख सकता था उसकी शक्तिशाली दृष्टि। बांह पर कोट देखते ही उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई, अभिव्यक्ति बदल गई। वे वास्तव में इसके लिए इतनी बड़ी कीमत चुकाने को तैयार हैं, मेरा देहांत। उन्होंने वास्तव में हैंड ऑफ डार्कनेस के सदस्यों से अनुरोध किया, मेरा पता लगाओ। मेरा ठिकाना उजागर हो गया है। मैं अब इस अनी में नहीं रह सकता। काउंटी शहर टेन किंगशान तुरंत कमरे में लौट आए।
कपड़े बदलने के बाद उसने अपना बैग उठाया और अंधेरी रात में चुपचाप आनी काउंटी शहर से निकल गया। अध्याय दो अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय दो उसका नाम भेड़िया है। टेन किंगशान के काउंटी छोड़ने के कुछ समय बाद दो जर्ज सेंटाना कारें आई आंगन के पास रुकने के लिए चला गया। पहली कार में कुल तीन लोग थे और एक हट्टा कट्टा आदमी था काले रंग में एक हाथ में हीट डिटेक्टर लेकर पीछे की सीट पर बैठा था। बाद कुछ देर तक ध्यान से देखने पर वह फुसफुसाया, अरे दोस्तों, ऐसा नहीं होना चाहिए, यार्ड में कोई भी। चल दर। तुरंत दो कारों से छह लोग बाहर निकले, पांच एशियाई पुरुष और एक कोकेशियान आदमी। मैं वास्तव में आशा करता हूं कि वह व्यक्ति यहाँ नहीं है। डॉट डॉट उद्धरण चिन्ह। काले कपड़े पहने मजबूत नेता धीरे से कहना, अगर वह वास्तव में यहाँ है तो हम सभी मर जाएंगे, चाहे हमारे पास कितने भी लोग हों हमारे साथ, कोकेशियान व्यक्ति फुसफुसाया। हालांकि वे बहुत चिंतित महसूस कर रहे थे, वे अपने संगठन की आज्ञाओं की अवहेलना करने का साहस नहीं था, इसलिए उन्होंने जबरदस्ती की स्वयं आगे। वे आंगन के कोनों की ओर अलग हो गए, दीवारें और दीवारों के ऊपर से आंगन में मेहराबदार। कुछ ही सेकंड में उनका काम खत्म हो गया, पूरे प्रांगण की जांच करना। तगड़े आदमी को राहत मिली। लक्ष्य भाग गया है और वह सब यहीं रह गया है, जीओसी का शव है। हमने अब पुष्टि कर दी है कि लक्ष्य अंदर है, एनी काउंटी के पास का क्षेत्र। हमने अपना मिशन पूरा कर लिया है, इसलिए हम ऐसा कर सकते हैं। अच्छा, लौट आओ और थोड़ा आराम करो। वैसे जीओसी का शव हमारे साथ लाएं और आसपास के क्षेत्र को अच्छी तरह से साफ करें। वे इस प्रकार के कार्य करने में बहुत कुशल थे। तारांकन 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 उत्तरी इटली में स्थित एक एड्रियाटिक तटीय शहर था जिसे वाटरटाउन कहा जाता था। वेनिस, जिसका एक लंबा और समृद्ध इतिहास था। अतीत में वेनिस सर्वोच्च था पूरे यूरोप में शक्ति। आजकल इस प्राचीन शहर में अभी भी कई ऐतिहासिक स्थान हैं, वे इमारतें जो चौदहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी से अस्तित्व में थीं। वेनिस में एक लाल ईंट का प्राचीन महल था जो कुछ ही समय के लिए अस्तित्व में था, सौ साल। इस महल को लाल किला या खूनी के नाम से भी जाना जाता था फोर्ट, और यह रेडमाइने परिवार का सबसे पुराना पैतृक घर था। यहाँ तक कि हालांकि रेडमाइने परिवार की सेनाएं पूरी तरह फैली हुई थीं संपूर्ण पश्चिमी क्षेत्र, लाल किला अभी भी रेडमाइने का आधार था, परिवार के सर्वोच्च अधिकारी। तारांकन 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 लाल किले के एक अंधेरे हॉल के भीतर दीवार पर एक विशाल एलसीडी स्क्रीन टंगी हुई थी जिस पर एक विस्तृत नक्शा दिखाया गया था। हॉल में छोटे सुनहरे बालों वाला एक युवक और चांदी के बालों वाला एक बुजुर्ग व्यक्ति खड़ा था। युवा मास्टर, हैंड ऑफ डार्कनेस संगठन ने हमें एक संदेश भेजा है। वुल्फ एनी काउंटी में दिखाई दिया है, जो जियांगसू में स्थित है, प्राचीन पूर्वी देश का प्रांत। मैंने डेथ स्किथ को सूचित कर दिया है इसका संगठन। चांदी के बालों वाला बुजुर्ग व्यक्ति सम्मान से बोला। युवक का चेहरा थोड़ा पीला पड़ गया और उसकी आंखें ठंडी हो गईं। आदेश दिया, वुल्फ की उपस्थिति रेडमाइने परिवार के लिए शर्म की बात है। मैं चाहता हूं कि वुल्फ को जल्द से जल्द और किसी भी कीमत पर मार दिया जाए। आप मेरे पिता को इसके बारे में पता चलने से पहले सब कुछ खत्म कर देना चाहिए।
जी श्रीमान, चांदी के बालों वाले बुजुर्ग व्यक्ति ने जवाब में सिर हिलाया। उसी वक्त पूरे हॉल में कदमों की आवाज़ गूंज उठी। जैसे ही युवक ने शुभ्र रंग देखा तो उसकी अभिव्यक्ति तुरंत बदल गई। छोटे बालों वाला, दाढ़ी वाला, अधेड़ उम्र का आदमी अंदर आता है। पिता, युवक तुरंत झुक गया। कुलपति, चांदी के बालों वाला बुजुर्ग व्यक्ति भी तुरंत झुक गया। रेडमायने परिवार के सभी वंशजों के बाल सुनहरे थे। दाढ़ी वाला, अधेड़ उम्र का व्यक्ति वह व्यक्ति था जिसके पास सर्वोच्च अधिकार था। रेडमायने परिवार अलेक्जेंडर रेडमायने। अलेक्जेंडर ने अपने बेटे पर ठंडी नज़र डाली। एम्ब्रोस, मेरे बच्चे, तुमने सच में ऐसा किया है, नीचे करो। पिताजी, मैं मैं बस इस समस्या को जल्द से जल्द हल करने की कोशिश कर रहा था। भूरे बालों वाले युवक ने अपना सिर नीचे कर लिया। जितनी जल्दी हो सके इसे हल करो। मुझे वास्तव में आपकी क्षमता पर संदेह होने लगा है। यदि यह मेरे मित्र के लिए नहीं होता जिसने मुझे सूचित किया होता तो मैं सीख भी नहीं पाता कि इतना बड़ा मुद्दा उठ गया। अलेक्जेंडर ने गुनगुनाते हुए कहा, अब भी, मैं अभी भी इस खबर पर यकीन नहीं हो रहा है। एम्ब्रोस, मुझे पूरी जानकारी स्पष्ट रूप से बताएं, आरंभ से अंत तक अभी। डी ग्रेटर दैन परिवार के वंशज एम्ब्रोस ने अपना सिर उठाया और चले गए एक कंप्यूटर के सामने। पिताजी, यह मुख्यतः एक हिटमैन के कारण हुआ कोडनाम वुल्फ के साथ। जब वह बात कर रहा था, उसने कुंजियों की एक श्रृंखला टाइप की कीबोर्ड पर और असंख्य चित्र, पाठ और समाचार लेख दिखाई दिए हॉल की दीवार पर विशाल एलसीडी स्क्रीन। 22 साल पहले रेड संगठन दो महान हिटमैन में से एक हमारे परिवार द्वारा नियंत्रित संगठनों ने 360 एकत्र किए दुनिया भर से सुगठित बच्चे। भेड़िया उनमें से एक था। हमारे ऐतिहासिक अभिलेखों के अनुसार वुल्फ चीनी था और सात वर्ष का था उस समय वर्षों पुराना। हमारी स्क्रीनिंग के पहले दौर के बाद वह उनमें से एक थे मूल 300 में से केवल 113 जीवित बच्चे और 60। अलेक्जेंडर ने स्क्रीन पर विवरण देखा। हिटमैन संगठन हर साल नए सदस्यों का चयन किया जाता था और स्क्रीनिंग बेहद क्रूर होती थी। प्रतिभागी या तो मृत या जीवित निकले, कोई तीसरा विकल्प नहीं था। जो 113 बच्चे बच गए उन्हें साइबेरियन के पास भेज दिया गया प्रशिक्षण हेतु शिविर। तीन वर्षों के बाद केवल अड़तीस जीवित बचे थे बाएं और वुल्फ अभी भी उनमें से एक था। वहां फिर उन्हें आधिकारिक तौर पर सम्मानित किया गया उसका कोड नाम वुल्फ। तब अड़तीस उम्मीदवारों को श्री टेंग के पास भेजा गया, जिन्होंने केवल स्वीकार किया चार शिष्य। भेड़िया उनमें से एक था। छह साल बाद जब वुल्फ था सोलह, वह रेड संगठन में लौट आए। भेड़िया और बिल्ली थे उन चार हिटमैनों में से सबसे मजबूत हिटमैन और उन्होंने विभिन्न को पूरा किया मिशन। पिछले क्रिसमस पर मुझे एसएस स्तर 300 लागू करने के लिए कहा गया था मिलियन डॉलर मिशन। भूरे बालों वाले युवक एम्ब्रोस ने अपना सिर नीचे कर लिया आवाज़। रेड संगठन ने एसएस स्तर का कोई भी कार्य पूरा नहीं किया था पिछले 20 साल। इसलिए 300 मिलियन डॉलर के इनाम के लिए और रेड संगठन की प्रतिष्ठा का पुनरुद्धार मैंने स्वीकार कर लिया उद्देश्य। मेरे बच्चे, तुम अपने बच्चे की रक्षा करने वाली भेड़िए से भी अधिक पागल हो, अलेक्जेंडर ने ठंड से गुनगुनाया। ऐसे स्तरीय मिशन सर्वोच्च रैंक वाला प्रकार है अंडरवर्ल्ड में मिशन का, और रेड संगठन बिल्कुल अक्षम है एक को पूरा करने का। यदि संगठन इसे पूरा करने में सक्षम भी हुआ तो भी ये पूरा करेगा, बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी।
मैंने रेड संगठन के शीर्ष आठ प्रशासकों से एक अच्छी तैयारी करवाई थी योजना। उन्होंने बहुत प्रयास किए और अंततः वुल्फ और कैट को इस रूप में उपयोग करने का निर्णय लिया कार्य के सफल समापन के लिए चारा। लाल बालों वाला जवान लड़का कहा, मेरी राय में वुल्फ और कैट सिर्फ इस स्तर के हिटमैन थे। वे करेंगे केवल एक से दो सौ मिलियन डॉलर का राजस्व ही हमारे पास ला सकेंगे अपने पूरे जीवन में संगठन। हालांकि अगर हमने उनका बलिदान दिया तो हम करेंगे न केवल 300 मिलियन डॉलर प्राप्त करेंगे, बल्कि हम इसे पुनर्जीवित भी करेंगे, लाल संगठन की प्रतिष्ठा। तो क्यों नहीं? हम, अलेक्जेंडर ने व्यंग्य किया, लेकिन परिणाम बहुत बुरा निकला। हाँ पिताजी, लाल बालों वाले युवक ने गहरी आह भरी। मैंने उम्मीद नहीं की थी वह, मैंने ये सोचने की हिम्मत भी नहीं की कि डॉट डॉट पेशेवर हिटमैन वुल्फ, कोई ऐसा व्यक्ति जिसने कई वर्षों के दौरान हमारे लिए बहुत काम किया है, किसी तरह उसने अपनी असली ताकत छुपा ली थी। लाल बालों वाले युवक ने गहरी सांस ली। उनकी ताकत सिर्फ ए रैंक से कहीं अधिक है। एक शासनादेश था जिसमें संगठन उन दोनों को रखना चाहता था चारे के रूप में मरो। बिल्ली मर गई, लेकिन भेड़िया अभी भी जीवित था। जब वह जब उसे पता चला कि उसका साथी कैट मारा गया है, तो वुल्फ ने उन्मादी बदला लेना शुरू कर दिया। वह वहां सभी को मारने के लिए रेड मुख्यालय में अकेला गया था। ये सुनकर सिकंदर के चेहरे का रंग बदल गया। सबके खिलाफ लड़ना मुख्यालय में हमलावर बिल्कुल अकेले। ये कितना पागलपन भरा लग रहा था। यहाँ तक कि परिवार का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति भी उस हिटमैन से प्रभावित था। पागलपन। वुल्फ 20 वर्षों तक रेड संगठन में रहा था। उसके माध्यम से संगठन से परिचित होने के कारण वह गुप्त रूप से अंदर घुस गया और लगभग आधे भाग में घुस गया। दो ए रैंक और बावन बी रैंक हिटमैन अनजाने में उसके द्वारा मारे गए थे। चूंकि वह मुख्यालय से इतना परिचित था, इसलिए वह चुपचाप ऐसा करने में सक्षम था। इसमें घुसपैठ करो। उन्होंने आठ शीर्ष वरिष्ठ प्रशासकों में से सात को भी मार डाला। लाल संगठन। जब संगठन ने देखा कि वहां एक था घुसपैठिया, इसने खतरे पर प्रतिक्रिया व्यक्त की और एक बल भेजा। वुल्फ फिर शुरू हुआ उसकी अविश्वसनीय ताकत दिखाओ। अकेले उन्होंने दो ए रैंक के खिलाफ लड़ाई लड़ी हिटमैन। उनकी क्षमता एक सामान्य ए रैंक की ताकत से कहीं अधिक थी और वह जल्द ही उन दोनों को मार डाला। बाद में उसने जल्दी से अंतिम सदस्य को खत्म कर दिया शीर्ष आठ वरिष्ठ प्रशासकों में से। बाद में उन्होंने अकेले दम पर जीत भी हासिल की। बीस से अधिक बी रैंक हिटमैन के खिलाफ लड़े। उन्हें चोट लगी थी, लेकिन सभी ए और रेड संगठन के बी रैंक के हिटमैन पूरी तरह से मिटा दिए गए। सिकंदर का चेहरा पीला पड़ गया। बीस से अधिक बी रैंक हिटमैन। अलेक्जेंडर इस पर विश्वास नहीं कर सका। दो ए रैंक हिटमैन के खिलाफ लड़ाई में वह हो सकता है जीतना, लेकिन बीस से अधिक बी रैंक हिटमैन को हराना बहुत चौंकाने वाला था। वे बीस शक्तिशाली हिटमैन के हारने की बहुत कम संभावना थी। वह कम से कम एक एस रैंक हिटमैन होना चाहिए, शायद इससे भी अधिक। अलेक्जेंडर ने बनाया ऐसा निर्णय। हाँ, अंधेरे की दुनिया ने वुल्फ रैंक को एस रैंक हिटमैन में समायोजित कर दिया है। मैं पूरी दुनिया में केवल पचास एस रैंक हिटमैन हैं, जिनमें वुल्फ भी शामिल है। एम्ब्रोज ने आह भरी। अगर मुझे ये पहले से पता होता तो मुझे ये कैसे पता चलता उसे चारे के रूप में उपयोग करने का प्रयास किया गया।
विस्मयादिबोधक चिन्ह। एक एस रैंक हिटमैन की कीमत अरबों डॉलर है और मैंने कभी भी उसे 300 मिलियन में बदलने की कोशिश नहीं की होगी। के लिए दुनिया भर में हर एक अरब लोगों में केवल एक एस रैंक हिटमैन है। सच, बेशक इसमें कुछ छुपे हुए हिटमैन शामिल नहीं हैं। तथापि ये तथ्य इस बात पर जोर देता है कि वुल्फ कितना कीमती है। दशकों से रेड संगठन के पास कोई एस रैंक हिटमैन नहीं था। एस रैंक हिटमैन और ए रैंक हिटमैन के बीच वास्तव में बहुत अंतर था। बड़ा अपना सफल बदला लेने के बाद वह भाग निकला। स्वाभाविक रूप से मैंने लोगों को भर्ती किया। अंडरवर्ल्ड ने एक मिशन के लिए उसका पीछा करना शुरू कर दिया। हालांकि ये भेड़िया वास्तव में शक्तिशाली है। वह रूस से भाग गया और हेई लॉन्ग जियांग प्रांत में भाग गया, चीन रूस सीमा के माध्यम से प्राचीन पूर्वी देश। अंत में हम उसका कोई पता नहीं चल सका। प्राचीन काल में एक चीनी व्यक्ति की खोज की जा रही है। हर जगह चीनी लोगों वाला पूर्वी देश बहुत कठिन था। हालांकि कुछ ही समय पहले हैंड ऑफ डार्कनेस संगठन को आखिरकार मिल गया भेड़िया। वह जियांगसू प्रांत में एक काउंटी के क्षेत्र में दिखाई दिए। इतनी देर तक बात करने के बाद एम्ब्रोज काफ़ी अप्रिय लग रहे थे। वह एक उत्कृष्ट हिटमैन है और उसके सबसे मजबूत नुकीले दांत हो सकते थे रेडमायने परिवार। डॉट डॉट उद्धरण चिन्ह। अलेक्जेंडर ने जोर से आह भरी। अनुभव सुनने के बाद हिटमैन में से वह वुल्फ नामक व्यक्ति की कुछ हद तक प्रशंसा करते थे। हालांकि रेड संगठन का संचालन रेडमायने परिवार द्वारा किया जाता था। यह एक आंतरिक गद्दार के कारण नष्ट हो गया था। ये सबसे क्रूर है अंधेरे की दुनिया में मजाक। सदियों से अंधेरे की दुनिया है, ऐसा नाटक कभी नहीं देखा। एम्ब्रोस ने भी अपना सिर नीचे कर लिया। ये सचमुच शर्म की बात थी। शक्तिशाली एक गद्दार की बदला लेने की प्यास के कारण संगठन नष्ट हो गया। ये था बस अकल्पनीय। वह जानता था कि रेडमायने परिवार एक प्राचीन परिवार है जो कई सैकड़ों वर्षों से अस्तित्व में था, इस अपमान को सहन नहीं कर सका। उसे मार दो। रेडमायने परिवार को चुनौती देने के बाद कोई भी जीवित नहीं रह सकता। सिकंदर धीमी आवाज में गुर्राया। एक अंतहीन उबलता गुस्सा महसूस किया जा सकता था पूरे हॉल में। अध्याय तीन अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास। अध्याय तीन। यंगजहो शहर वसंत की बारिश बेतहाशा बह रही थी और इसने प्राचीन यंगजहो को ढक लिया। गढ़ यंगजहो शहर के पुराने जिलों में दूसरी मंजिल की खिड़की के पास विलोती हाउस में चश्मे वाला टेंग किंग शान चुपचाप बैठा हुआ था। पर उसके सामने डेस्क पर एक गिलास सोया दूध और एक कटोरा बंस था। मेरा ठिकाना लीक हो गया था, इसलिए हिटमैन मुझे एक में ढूंढने में सक्षम हो सकते हैं या दो दिन। टेंग क्विंगशान के शक्तिशाली प्रभाव से परिचित थे। नंबर एक अंतर्राष्ट्रीय खुफिया संगठन जिसे हैंड ऑफ के नाम से जाना जाता है, अंधेरा एनी काउंटी के शासन के तहत सिर्फ एक छोटा सा काउंटी था यंगजहो। कल रात वह इस शहरी क्षेत्र में पहुंचे जो केवल एक था काउंटी से सौ किलोमीटर दूर। ऐसा नहीं है कि वह बच नहीं सका, इसका बस वह भागना नहीं चाहता था। ऐसा इसलिए था क्योंकि वहां एक व्यक्ति था यंगजहो शहर जिसे वह वास्तव में देखना चाहता था। क्विंग हे तेन किंगशान ने दूर एक पुराने दो मंजिला घर को देखा। अपने बंस और सोया दूध खत्म करने के बाद उन्होंने एक कप चाय का ऑर्डर दिया और उसे पी लिया, इंतजार करते हुए।
जब उसका चाय का कप तीसरी बार भर गया, ग्यारह बज चुके हैं। हालांकि टेंग किंगशान को अभी भी नहीं मिला था वह व्यक्ति जिसे वह देखना चाहता था। चलो वापस चलते हैं, उसने मन ही मन सोचा। टेंग किंगशान ने तुरंत चाय घर छोड़ दिया और अपने अस्थायी स्थान पर लौट आए यंगजहो में निवास। ये यंगजहो के शीचेंग जिले में एक घर था। मासिक किराया इस प्रकार के घर का शुल्क लगभग एक हज़ार आर एम बी और टेंग क्विंगशान था लगभग तीन महीने तक वहां रहना चाहता था। हालांकि उसके पास था वास्तव में मालिक को दस हज़ार आर एम बी का भुगतान किया गया। परिणामस्वरूप मालिक ने नहीं पूछा टेंग किंगशान का पहचान पत्र देखने के लिए, न ही उन्होंने कोई प्रश्न पूछा। उसने अदा किए मालिक के पास इतना पैसा था कि मालिक को चिंता करने का कोई कारण नहीं था। मैं लिविंग रूम में टेंग किंगशान ने अभी अभी एक कप चाय बनाई थी और वापस लेट गया था सोफा जब उसका फ़ोन बजा। टेंग क्विंगशान ने भौहें चढ़ा दी। उसने ये फ़ोन अभी अभी खरीदा था और यही इरादा था इसे अस्थायी रूप से उपयोग करें। केवल दो लोग थे जो उसका फ़ोन नंबर जानते थे, एक थी लिन किंग, दूसरी थी अनाथालय की आंटी लियू। ये फ़ोन था मूल रूप से अनाथालय से संपर्क करने के एकमात्र उद्देश्य से खरीदा गया था। अरे टेंग किंगशान, चलो आज दोपहर का खाना एक साथ खाते हैं। एक परिचित आवाज़ आई। टेंग किंगशान असहाय होकर मुस्कुराए, अपना सिर हिलाया और बात करना शुरू कर दिया। मैं हूँ, क्षमा करें लिन, मैं पहले ही काउंटी छोड़ चुका हूँ। क्या? लिन किंग ने अपनी आवाज़ में आश्चर्य के साथ पूछा। तुमने क्यों छोड़ दिया? क्या तुम कल भी यहाँ नहीं थे? लिन की आवाज़ थी कुछ हद तक जरूरी। लिन क्विंग, मेरे भाई ने कल मुझे फ़ोन किया और मुझे बताया कि मेरे परिवार में एक बीमारी है, अति आवश्यक विषय, इसलिए मुझे अपने गृहनगर लौटने की जल्दी थी। वह था देर हो चुकी है, इसलिए मैं आपको परेशान नहीं करना चाहता। टेंग क्विंगशान ने सिर्फ एक बहाना बनाया था क्योंकि वह ये सामान्य चीज़ें नहीं चाहता था लोग उसकी दुनिया में शामिल हो जाएं। ओह, लिन किंग ने अपनी आवाज़ धीमी कर ली। ये स्पष्ट था कि वह थोड़ी थी निराश। एक सेकंड के लिए चुप रहने के बाद उसने कहा, टेंग क्विंगशान, अपने गृहनगर कहाँ है? शायद जब मेरे पास समय होगा तो मैं वहाँ यात्रा करूँगा। मेरा गृहनगर सुदूर पहाड़ी इलाके में स्थित है, इसलिए आपको पता नहीं चलेगा, भले ही मैं आपको बता दूं, टेंग क्विंगशान ने उत्तर दिया। लिन क्विंग, अगर मैं एन पर वापस आऊँ भविष्य में ही काउंटी, मैं फिर आपसे मिलने आऊँगा। ओह, मुझे दोपहर का भोजन करने जाना है अब। चलो अगली बार बात करते हैं। इसके साथ ही टेंग क्विंगशान ने फ़ोन रख दिया। टेंग क्विंगशान ने जैसे ही उसे उछाला, उसके होठों पर आत्मग्लानि भरी मुस्कान थी। मेज पर फ़ोन करो। फिर उसने एक छोटी कड़ाही निकाली जो उसके गले में लटक रही थी, एक उंगली के पोहे के आकार का। उसने एक आदमी की तरह कढ़ाई को धीरे से सहलाया, अपने प्रेमी को सांत्वना देना। छोटी बिल्ली, क्या तुम्हारा आदमी बहुत आकर्षक नहीं है? भीतर लड़कियों द्वारा पीछा किया जा रहा है, इतना कम समय। टेन किंगशान ने छोटे तिपाई कड़ाही को घूर कर देखा, अपने आप से फुसफुसाया, बिल्ली, मैं लगभग एक सप्ताह तक एनी काउंटी में रहा हूँ। मैं प्रधानाध्यापिका से भी मिले, वह अब भी उतनी ही दयालु थी जितनी कई वर्षों से थी पहले। मैंने अपनी इच्छा पूरी कर ली है जो हेडमिस्ट्रेस दादी से मिलने की थी। अब मेरी केवल एक ही इच्छा बची है, वह है अपने भाई किंगहे से मिलना।
किंग वह है अब यंगजहो में रह रहे हैं। मुझे लगता है कि मुझे उनसे मिलना चाहिए। अपने भाई किंग हे से मिलने के बाद मुझे अब कोई पछतावा नहीं रहेगा। फिर मैं हमारे देश के उत्तर और दक्षिण हर जगह यात्रा कर सकता हूँ, मार्शल आर्ट का अनुसरण कर रहे हैं। निस्संदेह आप इस पूरे समय मेरे साथ रहेंगे यात्रा। हालांकि टेंग किंग शान एक ऐसे युवक की तरह दिखते थे जिसने अभी अभी स्नातक किया था कॉलेज से, वह वास्तव में लगभग तीस वर्ष का था। ऐसा सिर्फ इसलिए था क्योंकि उन्होंने आंतरिक मार्शल आर्ट में अत्यंत उच्च स्तर हासिल किया था, अभ्यास किया कि वह बहुत युवा दिखे। कई वर्षों तक परिश्रमपूर्वक अभ्यास किया जिससे उसकी कॉलस और मृत त्वचा झड़ गई। इस प्रकार उसका पूरा शरीर था उसका कायाकल्प हो गया और वह अपनी वास्तविक उम्र से बहुत छोटा दिखने लगा। डीव ग्रेटर दैन उसने अपने पास रखा बैग उठाया और लैपटॉप निकाला। अपने कंप्यूटर को बिजली की आपूर्ति से जोड़ने के बाद उसने इसे चालू किया और म्यूजिक प्लेयर खोला। फिर उसने लैपटॉप सामने टेबल पर रख दिया उसे। मैं उत्तर का एक भेड़िया हूँ, जंगल में घूम रहा हूँ, चिल्ला रहा हूँ, शोकपूर्ण उत्तरी हवा। चीचिन के गीत वुल्फ की धुन कमरे में गूंज उठा। दो दशकों तक यह उनका परम पसंदीदा गाना था, एक ही नाम था, भेड़िया। ये वैसा ही था जिस स्त्री से वह प्रेम करता था, उसका भी एक ही नाम था, बिल्ली। जिस दिन से उसे साइबेरिया ले जाया गया, उसी दिन से उसका नाम क्विंगशान पड़ गया, उसके अतीत का हिस्सा बन जाओ। जीवन और मृत्यु के कई प्रशिक्षणों के बाद कठोर स्क्रीनिंग और लाशों के ढेर से बाहर निकलने का अधिकार उन्होंने अर्जित किया। एक कोड नाम है भेड़िया। सात साल का होने से पहले वह अनाथालय में बस एक लापरवाह बच्चा था। जिस साल वह सात साल के हुए, उन्हें गोद ले लिया गया। उसने सोचा कि उसकी जिंदगी मिल जाएगी बेहतर, लेकिन वह वास्तव में नरक में प्रवेश कर गया। वह एक संभावित हिटमैन उम्मीदवार बन गए, एक हिटमैन संगठन का। स्क्रीनिंग के पहले दौर में का एक बड़ा समूह बच्चे भोजन के बचे हुए टुकड़ों के लिए एक दूसरे से लड़े और केवल 100 और 360 बच्चों में से तेरह जीवित बचे। उसके बाद वह था भयानक साइबेरियाई प्रशिक्षण शिविर में भेजा गया। जिस साल वह दस साल का हुआ, एक सौ में से केवल अड़तीस लोग और तेरह अभी भी जीवित थे। उन्होंने अपनी बदौलत हर चीज़ पर काबू पा लिया। अत्यधिक दृढ़ इच्छाशक्ति के कारण उन्हें वुल्फ कोड नाम दिया गया। ठीक उसी प्रकार अगले वर्ष उनकी मुलाकात अपने गुरु जिंगी मार्शल आर्ट्स के मास्टर टेंग बो से हुई। लेई टेंग बो लेई ने केवल चार लोगों को स्वीकार किया, लेकिन अन्य तीन बस थे नाम से शिष्य। केवल वही टेंग बो लेई का प्रत्यक्ष शिष्य था। ये कुछ ऐसा था जो हिटमैन संगठन को भी नहीं पता था। जिस वर्ष वह सोलह वर्ष का हुआ, वह हिटमैन के पास लौट आया, संगठन बनाया और वास्तव में एक हिटमैन के रूप में अपनी यात्रा शुरू की। छलावरण, छिपना आदि। उसने अपने खतरे के दौरान उन कौशलों को और अधिक सीखना जारी रखा था मिशन, और उन्होंने इन कौशलों को परिष्कृत करना जारी रखा। उन लंबे दिनों के दौरान एक लड़की जो हमेशा उसकी ही उम्र की होती थी, कैट, हमेशा उसके साथ रहती थी। उसके अलावा वे तीन सौ साठ के एक ही समूह से आए थे जिन लोगों ने अविश्वसनीय रूप से खतरनाक प्रशिक्षण का अनुभव किया था। उन्होंने साथ अध्ययन किया मास्टर टेंग बो लेई एक साथ और हिटमैन संगठन में एक साथ थे।
डॉट डॉट उन्होंने एक दूसरे का समर्थन किया और मदद की। अपनी लंबी यात्रा में एक दिन उन्हें एहसास हुआ कि वे इसके बिना कभी नहीं रह सकते एक दूसरे। उन्होंने मूल रूप से एक योजना बनाई थी, जब दिन आएगा तो वे छोड़ देंगे संगठन बनाएं और एक साथ स्वतंत्र जीवन जिएं। लेकिन जब वह उनतीस साल का हुआ तो एक दुस्वप्न उतर आया। डॉट डॉट विस्फोट से निकली लपटों ने टेन किंगशान को पूरी तरह से हिलाकर रख दिया था। निराशा। उसके जीवन का शेष भाग, बिल्ली, मर चुकी थी। वही उनका सबसे प्रिय था महिला, उसके जीवन में सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति। कैट की मौत टेंग बन गई। किंगशान एक पूर्ण पागल व्यक्ति बन गया। वह एक प्रतिशोधी अकेला भेड़िया बन गया, ए पागल और अकेला भेड़िया जिसने बिना किसी परवाह के अपना बदला लेने का वादा किया कुछ भी मारना। उस संगठन के सभी शीर्ष वरिष्ठ प्रशासकों को मार डालो जो उस योजना को डिजाइन किया गया। वह उस प्रतिशोधपूर्ण युद्ध में मरने के लिए तैयार था। हालांकि पर आखिरी पल में उसके चाकू कौशल ने उसे बचा लिया। वह वास्तव में वहां से भाग निकला। मुख्यालय जीवित बिल्ली की मौत ने टेन क्विंगशान का मूड पूरी तरह से बदल दिया। वह अपने पास लौट आया, इस बार गृहनगर। उम्मीद है कि मातृत्व से मिलने का मौका मिलेगा प्रधानाध्यापिका, दादी और उसका छोटा भाई किंग है। उन दोनों के बाद उनकी इच्छाएं पूरी हुईं। टेन किंगशान को कोई चिंता नहीं होगी, Martial Arts में अपनी पूरी ताकत और आत्मा लगा सकते हैं। टेन क्विंगशान ने गाना सुनना समाप्त किया। फिर उसने एक गहरी सांस ली, ध्यान से छोटी कढ़ाई वापस उसके कॉलम में डाल दी और संगीत बंद कर दिया। खिलाड़ी। इसके साथ ही उन्होंने इंटरनेट का उपयोग किया और कुशलतापूर्वक एक विदेशी भाषा खोली वेबसाइट। वहां सभी लेख अंग्रेजी में लिखे गए थे, लेकिन उन्होंने साइट पर प्रवेश किया और बहुत परिचितता से इधर उधर क्लिक किया। फिर उन्होंने कुशलतापूर्वक अंग्रेजी में टाइप किया पत्र। जब भी मैं एलेना से संपर्क करना चाहता हूँ, ये हमेशा बहुत परेशानी भरा होता है। ये बीटल सॉफ्टवेयर को बार बार पुनः डाउनलोड करना पड़ता है। टेन के बाद किंगशान ने बीटल सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना समाप्त कर लिया। उसने इसे अपने ऊपर इंस्टॉल कर लिया कंप्यूटर। ये सॉफ्टवेयर याहू या क्यू क्यू चैट के समान एक चैट टूल था। हालांकि बीटल सॉफ्टवेयर को एलेना द्वारा प्रोग्राम किया गया था, जो उनमें से एक थी टेन क्विंगशान के सबसे करीबी दोस्त। जबकि क्यू क्यू के पास लाखों उपयोगकर्ता खाते थे, केवल बीटल चैट सॉफ्टवेयर के पास थे दो उपयोगकर्ता, एक एलेना थी, दूसरा टेन किंगशान था। ये सॉफ्टवेयर था केवल उनके लिए एक दूसरे से बातचीत करने के लिए प्रोग्राम किया गया। उसने सॉफ्टवेयर चलाना शुरू कर दिया। पूरी स्क्रीन अचानक अंधेरी हो गई। आगे खून की मार्मिक बूंदें स्क्रीन पर दिखाई दिया। फिर एक sign in box pop up हुआ, जिसने इसकी अनुमति दी उपयोगकर्ताओं को अपने उपयोगकर्ता नाम और पासवर्ड दर्ज करने होंगे, और उसने लॉगिन किया। एलेना, टेन क्विंगशान ने अंग्रेजी शब्द दर्ज किए और प्रतिक्रिया की प्रतीक्षा की। एलेना। एक क्षण बाद उसने उत्तर दिया, भेड़िया। ओह, अब मुझे तुम्हें टेन कहकर बुलाना चाहिए किंगशान, क्या मुझे नहीं करना चाहिए?
बहुत दूर एक स्थान पर स्थित एक विला में लंदन के उपनगरीय इलाके में एक खूबसूरत सुनहरे बालों वाली नंगे पैर लड़की जो कपड़े पहने हुए थी एक नाइट गाउन उसके कीबोर्ड पर टाइप कर रहा था। उसकी आंखों से उसका उत्साह झलक रहा था। एलेना, पिछली बार तुमने मुझे बताया था कि किंग हे नामक एक अनाथ था जो अब यंगजहो में रह रहा है, है ना? टेन क्विंगशान से पूछा। बेशक, क्या आप मेरी बुद्धिमत्ता पर संदेह कर रहे हैं? जब उन्हें किंग हे कहा जाता था वह एक अनाथालय में रहता था। बाद में उसे गोद ले लिया गया और उसका नाम बदलकर किन रख दिया गया होंग अपने दत्तक माता पिता द्वारा। हाई स्कूल से स्नातक होने के बाद उन्होंने प्रवेश किया सेना और एक विशेष अभियान संगठन में शामिल हो गए। अब वह है यंगजहो क्षेत्र के लिए जिम्मेदार। जो पता मैंने तुम्हें दिया है वह बिल्कुल सही है। सही? एलेना को कोई संदेह नहीं था। टेन क्विंगशान ने सिर हिलाया। आज तो उसने आधे दिन ही इंतजार किया था। हालांकि उसका भाई नहीं आया था, इसका मतलब यह नहीं था कि वह इस समय यंगजहो में नहीं था। और वुल्फ, मुझे तुम्हें फिर से याद दिलाना होगा, शक्तिशाली रेडमायने परिवार करेगा तुम्हें जीने नहीं देंगे। आपने जो किया वह उनके चेहरे पर एक जोरदार तमाचे के समान था। आपको और दो अति मजबूत लोगों को मारने के लिए डेथ स्किथ संगठन को काम पर रखा गया था। हिटमैन पहले ही चीन में घुस चुके हैं। आपको बेहद सावधान रहना होगा। अगर आपका ठिकाना लीक हो गया है, आपको तुरंत भाग जाना चाहिए। ओह, डेथ स्किथ के दो सुपर मजबूत हिटमैन, क्या वे शार्पर शूटर हैं? सनजी और बॉडी क्रशर डोलगोटेरोव। टेन क्विंगशान ने जवाब में टाइप किया। आप बहुत स्मार्ट हैं। हाँ, ये वे हैं। वे लोग एस रैंक हिटमैन हैं। कोई भी नहीं कोई तुमसे कमज़ोर है, इसलिए तुम लापरवाह नहीं हो सकते, एलेना ने उसे याद दिलाया। टेन किंगशान की आंखें चमक उठीं। उन दो हिटमैन को छोड़कर मेरे पास वास्तव में कोई नहीं है डेथ स्किथ में किसी और के बारे में चिंता करना। हालांकि जब से वे आए हैं, यह एक अच्छी लड़ाई होगी। इतना अहंकारी। टीएस टीएस, आप वास्तव में उड़ने वाले चाकुओं के अकेले भेड़िए हैं। आप वे उतने ही प्रसिद्ध हैं और हर कोई जानता है कि आपकी क्षमता बदतर नहीं है उनके मुकाबले। हालांकि आप अकेले हैं और उनमें से दो हैं। एक हाथापाई और एक हमलावर के बीच सहयोग कम से कम दो गुना हो जाएगा शक्ति। वुल्फ, आपके मित्र के रूप में मुझे आपको एक बार और बताना चाहिए, एक बार आपका ठिकाना लीक हो गया है, तुम्हें तुरंत भाग जाना चाहिए। एलेना ने कोशिश की उसे मनाओ। आपका अनुस्मारक देर से आया है। मेरा ठिकाना कल लीक हो गया था। टेन किंगशान के चेहरे पर एक खास मुस्कान दिख रही थी। चूंकि उसकी पत्नी लिटिल कैट मृत्यु के बाद उन्होंने मुख्यतः अपनी मार्शल आर्ट के प्रशिक्षण पर ध्यान केंद्रित किया। मौका मिल रहा है कुछ अति मजबूत हिटमैन के साथ लड़ने का वह सपना देख रहा था। क्या लीक? बेहतर होगा कि अब तुम भाग जाओ, एलेना ने आग्रह किया। हाँ हाँ, मुझे भागना क्यों पड़ेगा? मैं अब यंगजहो में हूँ, उनके आने का इंतजार कर रहा हूँ। आओ डॉट डॉट लड़ने के लिए। टेन किंगशान का लुक अविश्वसनीय रूप से तेज हो गया। उसके साथ पत्नी मर गई, उसे चिंता की कोई बात नहीं थी। इस बिंदु पर टेंग को क्या करना चाहिए? किंगशान से डरो। कितने भी लोग आएं, वह तो आएंगे ही, उन सभी का गर्मजोशी से स्वागत करने को तैयार हूं।
यदि सबसे बुरी स्थिति आती है तो वह अपना सब कुछ जोखिम में डाल देगा। वह दुनिया के महाशक्तिशाली के आगमन के लिए इस छोटे से शहर में चुपचाप इंतजार करने की योजना बनाई। हिटमैन। एक आदमी आ गया तो हत्या कर देगा, अगर दो आए तो वह लाशों का एक जोड़ा छोड़ देगा। टेन किंगशान की आंखें चाकुओं की तरह तेज थीं। मैं ये जानना चाहता हूं कि यह कौन है, क्या उन्हें लगता है कि वे मुझे मार सकते हैं? अध्याय चार। अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास। अध्याय चार। आंखें भावना से भर गईं। चौथे दिन टेन किंगशान अपने किराए के आवास के प्रांगण में थे। यंगज़हो शहर में स्थित है। वह आंगन में पालथी मारकर बैठ गया। रात बीत चुकी थी और जब पहली बार यंगज़हो शहर पर सूरज की किरणें चमकी, टेन किंगशान ने अपनी आंखें खोली। लगभग एक ही समय में उनका मन पानी की तरह शांत था और उनकी आत्मा आरक्षित। वह खड़ा हुआ और उगते सूरज की ओर मुंह करके गहरी सांस ली। शांत भाव के साथ उन्होंने जिंगी के बारह रूपों का प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। जिंगी के बारह रूप ड्रैगन, टाइगर, ईगल के रूप थे। बंदर, घोड़ा, निगल, हैरियर, मुर्गी, भालू, गौरैया, मगरमच्छ और सांप। प्रत्येक रुख की अपनी गहराई थी। जब टेन क्विंगशान ड्रैगन फॉर्म का प्रदर्शन कर रहा था तो वह ऐसा था तैरता हुआ ड्रैगन पानी से बाहर निकलता हुआ, बड़ी लहरों के बीच से आगे बढ़ता हुआ। वह वह बिजली की तरह तेज था, घूम रहा था और अपनी गति से शक्ति प्राप्त कर रहा था। अचानक उसने जोर से अपनी मुट्ठी बाहर निकाली और एक तेज आवाज आई। बिजली की ड्रिल हवा में घूमती और छेदती हुई गूंजती है। ड्रैगन फॉर्म और जिंगी फाइव एलिमेंट फिस्ट की ड्रिलिंग फिस्ट लगभग संयुक्त हो गई। बिल्कुल सही। जब वह टाइगर फॉर्म का प्रदर्शन कर रहे थे तो उनका शरीर इतनी तेजी से हिल रहा था, ऐसा महसूस हुआ मानो ये किसी भ्रम की चमक हो। अपनी दोनों हथेलियों से और जमीन पर पैर रखते ही वह अचानक एक खूंखार बाघ की तरह उछलकर बाहर आ गया पहाड़ों से। एक धीमी सी सीटी बजी। उसकी बाईं मुट्ठी मुड़ गई और घूम गई, जबकि उसकी दाहिनी मुट्ठी बाहर की ओर निकली, जैसे कि वह कोई मिसाइल हो जिससे कि आवाज़ें आई, पटाखे फूट रहे हैं। उसकी बाएं और दाएं मुट्ठियां आपस में टकराईं और फिर वह अपनी बाईं मुट्ठी फिर से चलाए। डॉट डॉट बारी बारी से हमला करते हुए ये चक्र दोहराया गया अपनी बाएं और दाएं मुट्ठी से। वह पहाड़ों से उतरते बाघ की तरह था, पंजे लगातार फटने के साथ ऐसा प्रतीत होता है कि उसके पंजे फाड़ने की इच्छा हो रही है, टुकड़ों में शिकार। एक चक्र तक मुट्ठी की तकनीक का प्रदर्शन करने के बाद सूरज पहले ही आ चुका था, पूरी तरह से क्षितिज से बाहर छलांग लगा दी। बढ़ते रुख का सामना करें, संकल्प लें। जैसे ही टेन किंगशान ने उगते सूरज को देखा, उसकी निगाहें स्थिर दिखाई दी, चट्टान की तरह दृढ़। जब से उनकी पत्नी का निधन हुआ, केवल तेन क्विंगशान अत्यंत दृढ़ निश्चय के साथ Martial Arts को अपनाया। इसका परिणाम ये हुआ जिंगी के बारे में टेन क्विंगशान की समझ में सुधार। युद्ध कला जिंगी मार्शल के बारे में उनकी समझ में प्रत्येक सुधार हुआ। टेन क्विंगशान को Martial Arts की गहराई को महसूस करने की अनुमति दी। तीन दिन हो गए हैं, लेकिन मैं अभी तक किंघे को नहीं देख पाया हूँ।
टेन क्विंगशान ने भौहें चढ़ा दी। हालांकि फिर वह मन ही मन सोचते हुए मुस्कुराया, हालांकि दक्षता हैंड ऑफ डार्कनेस के लिए केवल मेरे निशानों की खोज करना वास्तव में कम है कल शाम। टेन क्विंगशान ने शुरू में सोचा था कि हैंड ऑफ डार्कनेस सक्षम होगा उसे एक दिन के भीतर ट्रैक करने के लिए, ये देखते हुए कि यंगजहौ शहर ही था आनी काउंटी शहर से सौ किलोमीटर से अधिक दूर। फिर भी कौन करेगा सोचा है कि वे उसे केवल तीसरी शाम को ही ढूंढ पाए। हालांकि यह कोई आश्चर्य की बात नहीं थी क्योंकि अंधेरे का हाथ था मूल रूप से सोचा था कि टेन क्विंगशान कहीं दूर भाग जाएगा उसकी लोकेशन उजागर होने के तुरंत बाद। इसलिए उन्होंने बड़ा खर्च किया उनकी ऊर्जा का एक हिस्सा कहीं और। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि टेन क्विंगशान को मौत का कोई डर नहीं होगा। वास्तव में यंगजहौ शहर में रहना जारी रखा। लगातार तीन दिन हो गए हैं और मुझे अभी भी किंगे नहीं मिला है। डॉट डॉट एक के रूप में देश के विशेष विभाग के सदस्य किंगे को शायद रोक लिया गया होगा किसी महत्वपूर्ण चीज से। हमेशा की तरह तेन किंगशान ने अपना निवास स्थान छोड़ दिया, एक लिया टैक्सी और सीधे ओल्ड सिटी डिस्ट्रिक्ट के विलोती हाउस की ओर चल दिया। सामान्य परिस्थितियों में टेन क्विंगशान विलोती में रहेंगे सुबह के समय घर और फिर पास में व्हाइट क्लाउड कैफे में रुके दोपहर को जब वह व्हाइट के भीतर से अपने छोटे भाई का घर देख सका। क्लाउड कैफे। तारांकन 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 यंगजहौ शहर के पुराने शहर जिले में विलोती हाउस में, सर आप यहाँ हैं, कृपया अंदर आएं। वेटर टेन क्विंगशान को सीट तक ले गया दूसरी मंजिल पर एक खिड़की के बगल में बड़े अपनेपन के साथ। महोदय, क्या यह अभी भी है? सोया दूध और जियाओलोंग बाओ। लगातार तीन दिनों तक टेन क्विंगशान के पास था एक ही जगह बैठे, एक जैसा खाना ऑर्डर किया और पूरे समय रुके रहे दोपहर। निस्संदेह वेटर अच्छी तरह से जानते थे कि टेन क्विंगशान क्या है ऑर्डर करने जा रहा हूँ। टेन क्विंगशान ने थोड़ा सिर हिलाया, ये सही है, धन्यवाद। फिर वह मुड़ा और उसने खिड़की से बाहर अपने छोटे भाई किंघे के घर की ओर देखा। मम्मा, किंघे पिछले कुछ दिनों से बिल्कुल भी घर नहीं गया था। जो जा रहा है पर। टेन क्विंगशान ने थोड़ा भौहें चढ़ाईं। यह उनके अवलोकन का चौथा दिन था। लगातार कुछ दिनों के अवलोकन के बाद टेन क्विंगशान अब बहुत अच्छा था अपने छोटे भाई के घर से परिचित। वह भेद करने में सक्षम होगा अगर किसी ने एक नज़र से दरवाज़ों, खिड़कियों और पर्दों को छू लिया हो। कोई बदलाव नहीं हुआ। अपने अवलोकनों के माध्यम से उन्हें एहसास हुआ कि किंघे की जगह पर कोई जगह नहीं थी उस कुछ दिनों के लिए कोई भी। कुछ दिनों में शार्पशूटर, सनजी और बॉडी क्रशर डोलगोटेरोव आएंगे, यहीं रहो। मुझे उम्मीद है कि मैं इस लड़ाई से पहले अपने छोटे भाई को देख सकूंगा उनके साथ। टेन क्विंगशान ने मन ही मन सोचा। डीव ग्रेटर देन, सर, ये रहा आपका सोया दूध और जियाओलोंग बाओ। वेटर ने जियाओलोंग बाओ की एक टोकरी और एक बड़ा कप सोया दूध परोसा। टेन क्विंगशान ने चुपचाप इंतजार करते हुए अपना नाश्ता करना शुरू कर दिया। जैसे ही लैंड रोवर की रेंज रोवर एसयूवी आगे बढ़ी, हल्की सी हवा चली पुराने शहर जिले की सड़कें। ये दबंग और मर्दाना कार थी, एक नाजुक छोटे बालों वाली सुंदरता द्वारा संचालित।
जब कोई सुंदरी इस तरह कार चलाती है, इससे एक अलग आकर्षण उत्पन्न हुआ, जिससे कई लोगों की निगाहें उस पर टिक गईं। जब वे प्रशंसा में हौंफने लगे तो सड़कें जगमगा उठीं। लिनकिंग ने चुपचाप लैंड रोवर चलाया। वह लंबे समय से सड़कों पर घूरने की आदी हो गई थी। अब केवल उसका चेहरा एक फीकी अकेली अभिव्यक्ति थी। मैंने सोचा था कि मैं अपना जीवन बिना किसी उद्देश्य के यूं ही उलझते हुए जीऊंगा, लेकिन स्वर्ग ने मुझे उससे मिलने का मौका दिया। डॉट डॉट टेन क्विंगशान, वह एक जैसा है हवा का झोंका, अचानक आकर मेरी जिंदगी में एक बार फिर रंग ला रहा है। हालांकि हवा के झोंके की तरह वह बिना आवाज़ किए चला गया। लिनकिंग की निगाहें ठंडा दिखाई दिया। अचानक उसकी नज़र सड़कों के किनारे एक चाय के घर पर पड़ी। विलोती हाउस। यंगजहौ शहर में विलोती हाउस की प्रतिष्ठा उससे कहीं मेल खाती थी रिच स्प्रिंग टी हाउस, लेकिन इसका भी एक लंबा इतिहास था और इसकी कीमतें भी थी तुलना में बहुत सस्ता। हमेशा की तरह मुड़ते हुए लिनकिंग ने अपना लैंड रोवर चाय के सामने पार्क किया घर और विलोती हाउस में कदम रखा। मिस लिन, जब वेटर ने लिनकिंग को देखा तो उसने तुरंत उसका स्वागत किया गर्मजोशी से, आपको आखिरी बार आए काफ़ी समय हो गया है। मैं यात्रा पर गया था। लिनकिंग हल्की सी मुस्कुराए और आगे बढ़ते हुए कहा, सीढ़ियाँ। टेन किंग शान ने अपना नाश्ता पहले ही खत्म कर लिया था और चाय पी रहा था। उन्होंने अपने छोटे भाई किंघे के घर पर ध्यान केंद्रित करना जारी रखा। टेन क्विंग शान, थोड़ी कांपती हुई आवाज आई। टेन क्विंग शान एक पल के लिए ठिठक गए। यंगजहौ शहर में बहुत से लोग नहीं जानते हैं उसे। हैरान होकर वह मुड़ा और सफ़ेद कपड़े पहने एक छोटे बालों वाली महिला को देखा, ब्लाउज और लंबी काली पैंट की एक जोड़ी। लिन किंग। जब टेन क्विंग शान से मुलाकात हुई, लिन किंग की नज़र अचानक उसे महसूस हुई कि उसका शांत दिल कांप रहा है। लिन किंग की निगाहें क्रोधित और चिंतित दिखाई दी, जिसमें खुशी का संकेत था, झुंझलाहट का संकेत। कैसी आंखें थीं वे जिन्हें पकड़ सके इतनी भावनाएं। छोटी बिल्ली। टेन क्विंग शान को वह दृश्य अभी भी याद है जो उनके रहते हुआ था। बीस वर्ष की आयु। उस समय वह अपनी पत्नी कैट के साथ एक मिशन पर थे, लेबनान, एक मध्य पूर्वी देश। आपातकाल की स्थिति में उन्होंने उड़ान भरी थी, छोटी बिल्ली के कपड़े पहने और उसके घाव से गोली निकाल दी। उस समय के दौरान कैट ने भी उसे उसी तरह देखा जैसे लिन किंग ने देखा था। डॉट डॉट ये गुस्सा और चिंता दोनों था और खुशी और क्रोध दोनों का संकेत था। ये बिल्कुल वैसी ही नज़र थी। यही वह समय था जब कैट और उन्होंने महत्वपूर्ण कदम आगे बढ़ाया और प्रेमी बन गए। टेन किंगशान, क्या आपने नहीं कहा कि आपको कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों का ध्यान रखना है और जल्दी से अपने गृहनगर वापस जाने की आवश्यकता है? आपने तो यहाँ तक कहा कि आप रहते हैं पहाड़ी क्षेत्र और मुझे इसके बारे में पता नहीं होगा। आप अभी भी अंदर क्यों हैं? यंग जहो। लिनकिंग टेन किंगशान के सामने बैठ गई और उसने मांग की स्पष्टीकरण। हालांकि उसे एहसास हुआ कि टेन क्विंग शान चुप रहा, बस उसे घूर रहा था। उसकी आंखों में घूरते हुए किसी महिला से नजरें मिलाना बहुत असभ्य था। आप कहाँ देख रहे हैं? लिनकिंग मदद नहीं कर सके लेकिन पूछा। हालांकि वह ये कहते ही उसके हृदय में खुशी का आभास हुआ। टेन क्विंगशान, ये ब्लॉकहेड, अंततः उसके आकर्षण पर ध्यान दिया गया।
तुम्हारी आंखें, वे बिल्कुल मेरी पत्नी जैसी दिखती हैं। टेन किंगशान ने एक आउट किया हल्की आह भरी, नज़र पीछे खींची और चाय का एक घूंट लिया। लिन किंग स्तब्ध रह गए। आपकी पत्नी? इससे पहले लिन किंग अभी भी क्रोधित थे और पूछना चाहते थे कि क्यों टेन क्विंगशान ने उससे झूठ बोला था। हालांकि जब उसने पत्नी शब्द सुना, वह पूरी तरह से स्तब्ध थी। आप, क्या आपने अभी अभी स्नातक किया है और चले गए हैं विश्वविद्यालय? आपकी पत्नी क्यों है विश्वविद्यालय? टेन क्विंगशान ने उत्तर देते हुए अपना सिर हिलाया, मैंने कभी इसमें भाग नहीं लिया है पहले विश्वविद्यालय। असल में चश्मा भी नकली था और महज एक उपकरण मात्र था भेस। तुम तुम लिनकिन बिल्कुल भ्रमित थी। इतने समय तक तुम्हें धोखा देने के लिए मुझे खेद है। मैंने झूठ बोला जब मैंने कहा कि मैं रुका हूं पहाड़ी क्षेत्र में। मैंने भी झूठ बोला जब मैंने कहा कि मैंने अभी अभी स्नातक किया है विश्वविद्यालय। टेन क्विंगशान मंद मंद मुस्कुराए और कहा, लिन क्विंग, मैं वास्तव में ऐसा करता हूँ, एक महत्वपूर्ण मामला है, लेकिन इसमें शामिल होना आपके लिए अनुचित है। यही कारण है कि मैं इतने समय से तुमसे झूठ बोल रहा हूँ। वहाँ कई चीज़ें हैं जो समझाने के लिए बहुत जटिल हैं। सबसे अच्छा समाधान आपके लिए है, ऐसा लग रहा है मानो तुम मुझसे पहले कभी नहीं मिले हो। लिन क्विंग ने महसूस किया था कि टेन क्विंग शान शुरू से ही रहस्यमय था। वह था उस चौंकाने वाली शक्ति और शारीरिक क्षमताओं के कारण जो उन्होंने प्रदर्शित की थी पूर्वोत्तर ग्रेट जिंगेन पर्वत। और अभी लिन किंग को लगा कि टेन किंग शान पहले से कहीं अधिक रहस्यमय था। ये समझो कि मैं तुमसे पहले कभी नहीं मिला। लिन किंग ने टेन किंग शान को देखा। टेन क्विंग शान ने सिर हिलाया। लिन क्विंग को एहसास हो गया था कि टेन क्विंग शान की उदासीनता उसके दिल में छिपी हुई थी। ऐसा प्रतीत होता है कि वह अन्य लोगों को अपने संपर्क में आने से खारिज कर रहा है। उसे समझना। तुम इतने समय से मुझसे झूठ बोल रहे हो। क्या आप इसे मेरे लिए बनाने की योजना नहीं बना रहे हैं? लिन किंग ने पूछा। यह आप पर निर्भर करता है। टेन क्विंगशान ने भौहें चढ़ा दी। क्या आज तुम व्यस्त हो? लिन किंग ने पूछा। टेन क्विंगशान ने थोड़ा सिर हिलाया, मैं अगले दरवाजे वाले कैफे में रुकूंगा पूरी दोपहर। बहुत बढ़िया, लिन किंग ने मुस्कुराते हुए सिर हिलाया, मेरा अनुरोध कठिन नहीं होगा। मैं जब आप यहाँ चाय का आनंद ले रहे हों तो मैं बस आपका साथ देना चाहता हूँ। कब आप दोपहर को कैफे के लिए चलें, मैं भी आपके साथ चलूँगा। मिलना है तो कोई और, मैं बीच में नहीं बोलूँगा। मैं पूरे दिन तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। क्या क्या तुम्हें लगता है? टेन क्विंगशान थोड़ा हैरान था। ऐसा सिर्फ इसलिए था ताकि वह बगल में रह सके उसे एक दिन के लिए। अगर वह उसके बगल में रहने की जिद करती तो उसे रोकने का कोई रास्ता नहीं था उसकी। ठीक है, टेन किंग शान ने सिर हिलाया और लिन किंग मुस्कुराने लगे। एक जियालोंगबाओ जियांगनान क्षेत्र का एक प्रकार का स्टीम्ड बन बाओजी है चीन, विशेष रूप से शंघाई और वूशी से जुड़ा हुआ है। यूआरएल अध्याय पाँच अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय पाँच शक्तिशाली शत्रु विलोती हाउस टेन के बगल में स्थित व्हाइट क्लाउड कैफे में किंगशान और लिन किंग एक दूसरे के विपरीत बैठे थे। जैसे जैसे समय बीतता गया, सूरज पहाड़ से नीचे चला गया। इतनी तेजी, लिन किंग ने खिड़की से बाहर देखा। उसे उस दिन का अंदाजा नहीं था, पहले ही जा चुका था। फिर उसने टेन किंग शान की ओर देखा जो वहां था उसके सामने, और उसके चेहरे पर एक शांत मुस्कान तैर गई।
जब भी वह देखती टेन किंग शान में, वह हमेशा बहुत सहज और असहाय महसूस करती थी और अकेला दिल अंततः शांति महसूस करेगा। उसने उस समय के बारे में सोचा जब टेन किंग शान ने उसे अपनी पीठ पर बिठाया था, पहाड़ी रास्ते पर बीस मील चला। वह कभी नहीं भूलेगी उसकी पीठ पर होने का एहसास। अपने जीवन में पहले कभी उसने अपने दिल में इतना सुरक्षित और शांत महसूस नहीं किया था। काश मैं उसे हमेशा इसी तरह तब तक देख पाता जब तक पृथ्वी और आकाश विकसित नहीं हो जाते, बूढ़ा लिन क्विंग ने मन ही मन खुद से कहा। हालांकि एक व्यक्ति की छवि यह बात उसके दिमाग में साकार हो गई और लिन किंग का दिल तुरंत कांप उठा। सोचा, नहीं, मैं अब इस तरह टेन किंग शान को परेशान नहीं कर सकता। ये जब हम एनी काउंटी में थे तो कोई फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन अब हम यंगजहो में हैं शहर। अगर उसे पता चल गया तो टेन क्विंग शान बर्बाद हो जाएगा। हालांकि जब लिन किंग ने टेन किंग शान को फिर कभी न देखने के बारे में सोचा तो वह उसके दिल में थोड़ी कड़वाहट महसूस होने लगी। ग्रेट जिंग आन पर्वत पर मुठभेड़ भाग्य थी। एनी काउंटी में मुठभेड़ भी नियति थी। अब यंगजहो शहर में फिर से मिलते हुए लिन किंग को लगा कि स्वर्ग संतुष्टिदायक है उसकी इच्छा। तारांकन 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 टेन क्विंग शान ने अपना सिर थोड़ा हिलाया। आज उसने पूरे दिन इंतजार किया और अपने भाई किंग हे से दोबारा नहीं मिल पाया था। ए टेन किंग शान की नज़र अचानक कैफे में बज रहे संगीत पर पड़ी। ये चीचिन का वन गेम वन ड्रीम था। लिन क्विंग, चीचिन का ये गाना कैसा है? टेन क्विंग शान ने पूछा मंद मुस्कान। सुनते ही लिन किंग एक पल के लिए अनजाने में मुस्कुरा दी। एक खेल एक सपना, चीचिन ने इसे गाया था, लेकिन ये गाना वांग जीदी का है। ओह, मैं केवल चीचिन के गाने सुनता हूँ, टेन क्विंग शान ने जवाब दिया। लिन किंग आश्चर्यचकित थे, किसी के लिए सिर्फ सुनना कैसे संभव हुआ और क्या आपको केवल एक व्यक्ति द्वारा गाए गए गाने पसंद हैं? ये पूरी तरह से संभव भी नहीं था अन्य लोगों के गाने प्रदर्शित करें। उसने जिज्ञासावश पूछा, तुम ऐसा क्यों करते हो? केवल चीचिन के गाने ही सुने? क्योंकि उसके पास वुल्फ नाम का एक गाना है, टेन क्विंगशान ने लापरवाही से उत्तर दिया। भेड़िया। लिन किंग को थोड़ा संदेह हुआ। ठीक है, मुझे वापस जाना होगा। अगर मौका मिला तो मैं अगली बार आपसे मिलूंगा। टेन किंग शान मुस्कुराते हुए खड़ा हो गया। इससे पहले कि लिन किंग कुछ कह पाते अन्यथा उसने अपना सिर घुमाया और बाहर चला गया। लिन किंग ने अपना मुंह खोला कुछ कहो, लेकिन अंत में असहाय होकर बैठ गए। जैसे ही उसने दुख की बात सुनी और सुंदर गीत, वह फूट फूट कर मुस्कुराने के अलावा कुछ नहीं कर सकी। एक खेल एक सपना, ये सब तो बस एक सपना ही समझो। फिर उसने अपना शराब का प्याला उठाया और उसे निगल लिया। टेन क्विंग शान के लिए यंगजहो में लिन क्विंग की अचानक उपस्थिति बस एक थी छोटी घटना। वह केवल भावनात्मक रूप से आह भर सकता था। ग्रेट जिंग, एन पर्वत, एन ई काउंटी या यंगजहो शहर, इन तीन गंतव्यों पर टेन क्विंग शान से मुलाकात हुई थी लिन किंग लगातार तीन बार। ये सचमुच संयोग था। हफ हफ आड़ू के पेड़ की शाखाएं चीखती रात के साथ साथ असहाय रूप से लहरा रही थीं। किसी व्यक्ति की छाया के रूप में हवा लगातार चमकती रहती है। हवा की आवाज़ समय समय पर चटकने की आवाज़ें और तेज चीखों की आवाज़ें सुनी जा सकती थीं।
चून की आवाज़ें गहरी थीं और घर एक दूसरे से दूर थे, इसलिए आसपास रहने वाले निवासियों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। तुरंत टेन किंगशान ने अपने शरीर को हिलाना बंद कर दिया। उसकी आंखों में एक संकेत था संदेह का, डीप ग्रेटर देन ग्रैंडमास्टर क्षेत्र। मैं ग्रैंडमास्टर क्षेत्र कैसे प्राप्त कर सकता हूँ? संदेह टेन क्विंगशान का दिल भर गया। मैं कई वर्षों से अभ्यास कर रहा हूँ और अब भी यह आंतरिक शक्ति मेरे शरीर के हर हिस्से की त्वचा से फूट सकती है। सभी अब जो बचा है वह सबसे कठिन हिस्सा है, मेरे चेहरे की त्वचा। मैं कैसे टूट जाऊं इस अंतिम चरण के माध्यम से? यहाँ तक कि मेरे गुरु भी एक दर्जन वर्षों तक इस आखिरी बाधा में फंसे रहे। अंततः वह अभी भी ग्रैंडमास्टर क्षेत्र में प्रवेश नहीं कर सका। टेन क्विंगशान रोए और जैसे जैसे ग्रैंडमास्टर क्षेत्र के लिए उसकी इच्छा बढ़ती जा रही थी, वह लगातार आहें भरता जा रहा था उसके हृदय में और भी अधिक। फिर उसने इन चीज़ों के बारे में सोचना बंद कर दिया। मैं आठ दिनों से यंगजहौ शहर में हूँ। इन आठ दिनों के दौरान मैं नहीं गया किंग हे को एक बार भी देखने का मौका मिले। टेन क्विंगशान को थोड़ा चिंतित महसूस हुआ। मैंने पूछ लिया एलेना और उसे खुद पर बहुत भरोसा था। उसे यकीन था कि किंग ही है यंगजहौ क्षेत्र के लिए जिम्मेदार और उसने मुझे ये पता अपना बताया। टेन किंगशान के पास कोई अन्य उपाय नहीं था। वह केवल आह भर सकता था और उसने अपनी आंखें बंद कर ली और मौन अभ्यास करना जारी रखा। भोर के समय स्वर्ग और पृथ्वी पर केवल धुंधली रोशनी थी और मौसम सुहावना था, बहुत बढ़िया और ताज़ा। टेन किंग शेन ने अपनी आंखें बंद कर ली और क्रॉस लेग बैठे रहे आंगन। स्वर्ग और पृथ्वी के बीच सब कुछ खामोश था। टकराना। अहाते का भारी लकड़ी का दरवाजा अचानक ब्लास्ट होकर खुल गया। यदि उस पर तोप से हमला किया गया होता और बहुत सारे लकड़ी के टुकड़े बिखर गए होते तीर की तरह यार्ड टेन क्विंगशान की ओर बढ़ रहा है। क्रॉस लेग स्थिति में बैठते समय टेन क्विंगशान ने अपने हाथों को बाघ की तरह बनाया, पंजों से जमीन को जोर से खरोंचा और तुरंत कुछ छेद कर दिए कंक्रीट की जमीन। गिरते गिरते और लातें मारते हुए वह आगे बढ़ा। इसके साथ ही फिर वह बंदर की तरह धीमी आवाज में छत पर चढ़ गया, लगातार बजता रहा। बीप बीप बीप, लगातार तीन ध्वनियां। तीन गोलियों में से दो वास्तव में टेन क्विंगशान के शरीर को पार कर गईं, लगभग उसे मारना। बंदूक साइलेंसर से सुसज्जित है। सनजी और डोलगोटेरोव उन दोनों के पास है। आखिर आ गया। छत पर झुकते हुए टेन किंगशान की नज़र पड़ी एक उदासीन अकेले भेड़िए की तरह उदासीन। उसने चुपके से अपनी पैंट को अपनी पैंट से रगड़ दिया दाहिना हाथ और उसके हाथ में एक चाकू दिखाई दिया। हालांकि यह एक सामान्य बात थी, फल चाकू। हाथ में उड़ने वाले चाकू के साथ टेन क्विंगशान को और भी अधिक प्रभावशाली महसूस हुआ। वाह! एक गहरी चीख की आवाज़ हवा में गूंज उठी। फिर एक लंबा और मजबूत एक तेज रफ्तार टैंक की तरह यार्ड के दरवाजे से आवेशित आकृति। इस चित्र तुरंत देखा कि टेन किंगशान पहले ही छत पर जा चुका था। बिना किसी भी झिझक के बाद वह तुरंत आंगन में घुसा और छलांग लगा दी छत। एक पल में टेन क्विंगशान बता सकता था कि यह एक गंजा सफ़ेद रंग था आदमी। लगभग उसी समय एक एशियाई व्यक्ति जो छोटा और पतला दिखता था हाथ में चांदी के रंग की बंदूक लिए आंगन के दरवाजे पर दिखाई दिया। यह एशियाई आदमी की आंखें बर्फीले पहाड़ की तरह ठंडी थीं जो दस साल तक नहीं पिघलती थीं, करोड़ वर्ष। उसी समय जैसे ही लंबा और बड़ा शरीर उछला, उसने अपनी गोली चला दी टेन क्विंगशान की ओर बंदूक।
बीप बीप, लगातार दो शॉट। जैसे ही हट्टा कट्टा श्वेत व्यक्ति कूदा, एशियाई ने बंदूक चला दी। उन्होंने सहयोग किया एक दूसरे के साथ पूरी तरह से। यदि टेंग किंगशान उस श्वेत व्यक्ति के विरुद्ध उड़ने वाले खंजर का उपयोग करने का प्रयास करता है छत पर, उसे एस रैंक हिटमैन की गोलियों का सामना करना पड़ेगा, शार्प शूटर सनजी। हालांकि अगर उसने अपनी पूरी ताकत लगाकर गोलियों से बचाव किया ताकत, वह शक्तिशाली बॉडी क्रशर के खिलाफ मुसीबत में होगा डोलगोटरोव। एक पल के लिए टेंग क्विंगशान के पास कोई समाधान नहीं था। हम्फ, जैसे ही डोलगोटेरोव ने छलांग लगाई, संजी ने तुरंत गोली चला दी। टेंग किंगशान ने छलांग नहीं लगाई संकोच करना। उसने जोर से पैर मारा और छत पर लगी टाइलें टुकड़े टुकड़े हो गईं जैसे ही टेंग किंगशान सीधे जमीन की ओर गिरा। उसके गिरने से अन्य दो लोगों का आक्रमण बेकार हो गया। जैसे ही टेंग किंगशान गिरा, उसने बिजली जैसी आंखों से ऊपर की ओर देखा और वह अचानक अपने दाहिने हाथ से अपना हाथ घुमाया, जो इतना स्थिर था कि ऐसा हुआ एक बार भी कांपते नहीं। वाह! धुंध भरी सुबह में टेंग क्विंगशान का खंजर बिजली की एक लकीर की तरह चमका जैसे ही वह हवा से टकराया और छत पर लगी टाइलों में छेद कर गया। दिखाओ, वह परिचित ध्वनि गूंजी और कोने पर मुस्कान आ गई टेंग क्विंगशान का मुंह। स्पष्ट था कि उड़ते हुए चाकू पहले ही लग चुके थे इसका लक्ष्य। टेंग क्विंगशान बिल्ली की तरह उछला और फुर्ती से घर में घुस गया। से बिस्तर के नीचे उसने दस फल चाकू पकड़ लिए और पहले पांच चाकू पकड़ लिए अपने दाहिने हाथ से, बाकी पांच को अपने बाएं हाथ से पकड़ लिया। किसी भी शहर में फल चाकू खरीदना आसान बात थी। टेंग किंगशान पहुंचे, अपने दोनों हाथों से उसकी पैंट के पैरों को नीचे किया और इन दस फलों को अंदर डाल दिया चाकू होल्स्टर्स में चाकू। बोंग! अचानक टेंग क्विंगशान के सिर के ऊपर की टाइलें और ईंटें फट गईं और एक भयानक आकृति किसी प्रागैतिहासिक राक्षस की तरह आसमान से नीचे गिरी। डोलगोटेरोव, अगर मैं इस राक्षस से लड़ूं तो जीतने की संभावना नहीं रहेगी उच्च। इसके अलावा अगर वह मुझे पकड़ लेता है और संजी फिर से अपनी बंदूक चला देता है, साथ ही मैं अवश्य मर जाऊंगा। टेंग क्विंगशान की अभिव्यक्ति चेहरा बदल गया और वह एक अनाड़ी हाथी की तरह बाहर निकल गया। हालांकि उसके साथ लात मारते ही वह कई मीटर पीछे चला गया, जो अजीब था। उसके दोनों हाथ और पैरों ने जोर लगाया और बाघ की एक छलांग के साथ वह आंगन में घुस गया। जिंगी MARTIALARTS के विशेषज्ञ के रूप में टेंग किंगशान की गति बेहद तेज थी। तेज। जैसे ही वह कमरे से बाहर आंगन में आया, ठंडी हवा उसके चेहरे से टकराई, गोलियों का पीछा किया। अधिक ऐसा लगता है कि शार्पशूटर सनजी ने टेंग किंगशान की सटीक गणना की है कूदने की गति और स्थिति, क्योंकि उसकी गोली सीधे टेंग की ओर आ रही थी किंगशान। हालांकि टेंग क्विंगशान तुरंत ही अच्छी तरह से तैयार हो गया था, चाकू बाहर फेंक दिया। उसके उड़ने वाले चाकू की धार से एक धात्विक चमक निकली और कई दूर तक चली गई मीटर हवा में, बिल्कुल गोली से टकराते हुए। बजना, वह गोली तुरंत मारा गया और दूसरी ओर पलट गया। लेकिन उसी वक्त एक और गोली चल चुकी थी। के अनुसार शक्ति टेंग क्विंगशान के उड़ने वाले चाकू की शक्ति से अधिक मजबूत थे सामान्य गोलियां। हालांकि गति के संबंध में, जबकि टेंग क्विंगशान था एक ही चाकू फेंकने से संशोधित बंदूकें कुछ गोलियां दाग सकती हैं। हम्फ, टेंग किंगशान ने अपने शरीर को हवा के बीच में मोड़ना शुरू कर दिया, ड्रैगन जैसा लग रहा है।
वह गोली सीधे टेन किंगशान की दाहिनी बांह पर लगी और उसका दाहिना हाथ तुरंत गाय के तनी हुई कंडरा की डोरी के समान हो गया। उसका दाहिना हाथ गाय की डोरी के समान एक साथ मुड़ा और घूमता है, कंडराएं जो पलट रही थीं और मुड़ रही थीं। उस आंदोलन के साथ ए आंतरिक शक्ति का शक्तिशाली चक्र उत्पन्न हुआ। पूफ! आंतरिक शक्ति का वह चक्र गोली की नोक पर सुई की तरह चुभ रहा था, बाहर निकाला और उसकी गति बहुत कम कर दी। जैसे ही गोली मांसपेशियों में लगी, वह इससे पहले कि बल गंभीर क्षति कर पाता, उसे खदेड़ दिया गया। हम्फ! लगभग एक ही पल में गोली उसकी मांसपेशियों द्वारा निचोड़ ली गई और जमीन पर गिरा दिया। गोली जमीन से टकराने की आवाज आई। शार्पशूटर सुनजी डोलगोटेरोव के मुंह के कोने पर मुस्कुराए। जब वह कमरे से बाहर आ रहा था तो मुस्कुराने लगा। एक आंगन के प्रवेश द्वार के सामने खड़ा था और दूसरा दरवाजे के पास खड़ा था कमरे में। वे दोनों बस मुस्कुराहट के साथ टेन किंगशान को देख रहे थे चेहरे के। फिर भी टेन किंगशान आंगन में आड़ू के पेड़ के नीचे मुंह लटकाए खड़ा था, पानी की तरह शांत। उड़ते चाकुओं का अकेला भेड़िया, जैसा कि शक्तिशाली लोगों से अपेक्षा की जाती है, पेशेवर जिसने अकेले लाल संगठन को नष्ट कर दिया था। मेरी दो गोलियां अभी अभी तुम्हें केवल थोड़ा सा ही घायल कर सका हूं। अपनी मांसपेशियों को नियंत्रित करने की आपकी क्षमता उस स्तर पर है जो मैं नहीं कर सकता की तुलना में। मैं तुम्हारा प्रशंसक हूँ। शार्पशूटर सुनजी एक खूबसूरत युवा था आदमी। हालांकि उसकी आंखें विषैली, उदासीन दिखने वाली बर्फीली ठंडी थीं, अमेजन जंगल में सांप। टेन क्विंगशान को यह स्पष्ट रूप से पता था कि सुनजी एक पेशेवर चिकित्सक थे, तीन प्रमुख आंतरिक Martial Arts में से एक, आठ ट्रिग्राम पाम। उसका असल उम्र शायद मेरी उम्र के बराबर ही थी और वह खेती करने में भी कामयाब रहे अंदरूनी शक्ति। इसे अपनी पिस्तौलों से समन्वित करके वह संदेशवाहक बन गया मौत, जिसने कई लोगों को डराया। भेड़िया, तुम मजबूत हो। मैं, डोलगोटेरोव, आपकी प्रशंसा करता हूँ। तुम्हें खुदकुशी कर लेनी चाहिए। सफ़ेद चमड़ी वाला वह आदमी जिसका आकार ध्रुवीय भालू जितना बड़ा था गहराई से। डॉट डॉट टेन किंगशान की नज़र ज़मीन पर पड़ी गोली पर पड़ी, जिस पर दाग लगा हुआ था कुछ खून के साथ। टेन क्विंगशान ने अपने दिल में एक आह भरी। हालांकि वह केवल एक कदम दूर था ग्रैंड मास्टर दायरे तक पहुंचने से, और भले ही उसकी क्षमता में उसकी मांसपेशियों पर नियंत्रण बहुत ऊंचे स्तर पर पहुंच गया था, फिर भी वह नहीं कर सका उन गोलियों से आसानी से बचाव करें। दरअसल ये गोली उनके दाहिने हिस्से पर लगी थी हाथ, जिसने उसकी क्षमता और ताकत को कमजोर कर दिया। तुम्हारे गोली प्रतिरोध को देखकर मुझे लगता है कि तुमने चरम सीमा प्राप्त कर ली है आंतरिक मार्शल आर्ट। बस एक और कदम और आप ग्रैंड मास्टर में प्रवेश कर जाएंगे क्षेत्र। सनजी ने आह भरते हुए कहा, कितना अफसोस है। प्रमुख का एक और विशेषज्ञ आंतरिक मार्शल आर्ट खत्म होने वाला है। चूंकि दोनों एक साथ काम कर रहे थे, उन्हें फायदा था। टेन क्विंगशान घायल हो गए, इससे उन्हें कोई संदेह नहीं हुआ उनकी जीत के बारे में। वुल्फ, आंतरिक मार्शल आर्ट के अभ्यासी के रूप में मैं आपका सम्मान करता हूँ। तुम्हें करना चाहिए आत्महत्या करो और अच्छी मौत पाओ, सन जी ने कहा। उनके जैसे सिर वाले सुपर मजबूत हिटमैन के बीच भयंकर लड़ाई के दौरान अंत में विस्फोट होना या शवों का कुचल जाना सामान्य माना जाता था। टेन क्विंगशान को एक सभ्य मृत्यु देना ही दया का एकमात्र अंश था दो दुश्मन दिखा सकते हैं।
आत्महत्या। टेन किंगशान ने उन्हें चाकुओं जैसी आंखों से देखा। क्या एक चुटकुला? कौन जी रहा है, कौन मरता है, कोई नहीं जानता। मेरा जीवन यही है, आओ और ले ले यदि आप कर सकते हैं। अध्याय छः अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय छः जीवन और मृत्यु के बीच युद्ध, खुद को ज्यादा आंकना। सनजी मदद नहीं कर सका लेकिन व्यंग्य किया। हालांकि उसका टकटकी लगातार ठंडी दिखाई दे रही थी। पहले उनके शब्द टेन क्विंगशान के लिए कहे गए प्रतीत होते थे। हालांकि वे टेन किंगशान की इच्छाशक्ति को प्रभावित करना चाहते थे। यदि टेन किंगशान ने आत्महत्या कर ली थी, ये सबसे अच्छा परिदृश्य होगा। अगर ऐसा हुआ तो वे दोनों अपना काम पूरा कर सकेंगे किसी भी प्रयास की आवश्यकता के बिना मिशन। हालांकि अगर वे वास्तव में लगे हुए हैं टेन क्विंगशान के साथ जीवन या मृत्यु की लड़ाई में, वे नहीं जा पाएंगे बेदाग, भले ही वे टेन क्विंगशान को मारने में कामयाब रहे। सोचने के लिए कि यह डोलगोटेरोव किसी एक के हमले के बाद ज़्यादा प्रभावित नहीं हुआ है मेरे खंजर। डॉट डॉट उद्धरण चिन्ह। टेन किंगशान ने उस हृष्ट पुष्ट रूसी व्यक्ति पर एक नज़र डाली। सुनजी और वह दोनों काली वर्दी पहने हुए हैं। ये काली वर्दी बहुत मजबूत रक्षा होनी चाहिए। जब वे छत पर थे, वास्तव में ये हृष्ट पुष्ट रूसी व्यक्ति उनके पास आया, उड़ते हुए खंजर से मारा गया। हालांकि उन दोनों को कुछ समय से पता था कि टेन किंगशान एक था उड़ने वाले खंजर में माहिर। इस बार तो दोनों ही पहन कर आए थे मजबूत सुरक्षा के साथ विशेष रूप से बनाए गए कपड़े। पहले से उड़ता हुआ खंजर उसके कपड़ों को छेदने के बाद ये पराक्रम पहले से ही बहुत कमजोर था। बॉडी क्रशर डोलगोटेरोव आसानी से उड़ने वाले ब्लेड पर चिपक जाता है, अपनी मांसपेशियों से खंजर मारा और उसे बाहर धकेल दिया। बंदर, चूंकि यह भेड़िया मरना चाहता है, चलो उसकी इच्छा पूरी कर दें। हालांकि डोलगोटेरोव रूसी थे, लेकिन वे बहुत धारा प्रवाह चीनी बोलते थे। बड़ा खतरा शार्पशूटर सनजी है, मुझे उसे मारना ही होगा, तभी ही क्या मुझे जीवित रहने का मौका मिलेगा। बिना कोई संकेत दिखाए टेन क्विंगशान ने अचानक अपना शरीर नीचे कर लिया, जोर से दबा दिया। उसने अपने दोनों हाथों से जमीन पकड़ ली। एक तरह से बाघ ने पहाड़ से उतरते हुए करीब दस मीटर दूरी तक छलांग लगाई और सनजी पर तोप की मुट्ठी से हमला किया। शार्पशूटर सन जेड के होंठ, जो प्रवेश द्वार पर खड़े थे, उसके तुरंत आगे बढ़ने से पहले आंगन थोड़ा सा सिकुड़ गया। उसका हलचल एक तेज भ्रम की तरह सामने आई और साथ ही चांदी के रंग की भी पिस्तौल ने ऐसी ध्वनियां भी निकाली जो इतनी धीमी थीं कि वे लगभग थीं अश्रव्य। पूफ पूफ। जैसे ही दूसरे पक्ष ने अपनी पिस्तौल उठाई, टेन क्विंगशान ने पिस्तौल घुमा दी। उसका शरीर और जोर से एक और उछलने लगा मानो वह कोई विषैला पदार्थ हो सांप। निकट युद्ध में चपलता के संदर्भ में तीन प्रमुख आंतरिक मार्शल के बीच कला आठ ट्रिग्राम पाम नेतृत्व करता है। आठ ट्रिग्राम पाम में कहावत है जो इस प्रकार है: एक चलना, दो बार देखना, तीन बैठना, चौथा पलटना। पहला था सबसे बुनियादी, जो था चलना। सनजी, वह व्यक्ति जो वहां था, आठ ट्रिग्राम पाम में ग्रैंड मास्टर स्तर की तरह चलने में सक्षम था। तैरता हुआ ड्रैगन, बिजली की तरह तेज, हवा की तरह चिकना। उनकी पिस्तौल से निकली गोलियां कठोर थीं और उनसे निपटना कठिन था। आठ ट्रिग्राम पाम की चपलता का कौशल के साथ संयोजन आधुनिक समय की गोलाबारी वास्तव में भयानक थी।
मेरी गति और लचीलेपन की तुलना इस सनजी से नहीं की जा सकती। मैं नहीं पकड़ सकता उसके साथ, लेकिन फिर भी वह मुझ पर लगातार हमला कर सकता है। वह शरीर भी है क्रशर डोलगोटेरोव। डॉट डॉट अगर मैं थोड़ी धीमी प्रतिक्रिया करूं तो मैं मर जाऊंगा। मैं केवल एक मौका है। टेन क्विंगशान इस बारे में बहुत स्पष्ट थे। पूफ, एक और गोली चली। टेन क्विंगशान समय रहते इसे टाल नहीं सके और वहां अभी भी भयानक और राक्षसी बॉडी क्रशर डोलगोटेरोव था बगल से उस पर आक्रमण कर रहा था। ये तो बुरा हुआ। टेन क्विंगशान की कमर तुरंत रुई की तरह मुलायम हो गई। जिस क्षण गोली उनके पेट में लगी, एक प्रबल आंतरिक शक्ति के विस्फोट ने गोली की तीव्रता कम कर दी सत्तर प्रतिशत तक शक्ति। साथ ही उसकी मांसपेशियां कांपने लगीं और सख्त हो गईं एक स्टील प्लेट। टेन किंगशान पीछे की ओर झुके और अपने हाथ उस पर रख दिए मैदान। उसकी पीठ स्टील की प्लेट से बने पुल की तरह झुकी हुई थी। ड्रैगन की तरह लहरों पर सरपट दौड़ते हुए वह किनारे की ओर चला गया। सुनजी, जो बहुत दूर नहीं था, ठंडी मुस्कान में फूट पड़ा। डीव ग्रेटर देन हा हा। रूसी व्यक्ति जोर से हंसा और टेन की ओर बढ़ा किंगशान। अब मौका है। टेन क्विंगशान उस आड़ू के पेड़ के बगल में चला गया आंगन, प्रत्येक हाथ में एक उड़ने वाला खंजर पकड़े हुए। उसकी निगाहें धुंधली हो गईं और उदास हो गया, और दोनों उड़ने वाले खंजर एक साथ उसके हाथ से छूट गए समय। दोनों उड़ने वाले खंजर बर्फीली ठंड में अंतरिक्ष को पार करते हैं प्रक्षेप पथ और संजी और डोलगोटेरोव की ओर चला गया। जैसे ही संजी ने उड़ान की ओर एक शॉट लगाया, उसने एक ठंडी मुस्कान बिखेरी खंजर उसकी दिशा में बढ़ रहा है। अपने शूटिंग कौशल के संदर्भ में संजी निश्चित रूप से प्रवेश करने में सक्षम होंगे विश्व में शीर्ष दस रैंकिंग। उसके लिए उड़ते हुए खंजर को एक ही बार में मारना एक आसान उपलब्धि थी। हम रूसी व्यक्ति डोलगोटेरोव ने गहरी आवाज में चिल्लाया उस उड़ने की ओर अपनी दाहिनी मुट्ठी, जो धातु के कवच में थी, तोड़ दी खंजर। टेन किंगशान की नज़र ठंडी, गहरी और हल्की सी झलक दे रही थी उदासी। उन दो उड़ने वाले खंजरों में आंतरिक शक्ति प्रवाहित हो गई थी टेन क्विंगशान की मानसिक स्थिति के साथ अविश्वसनीय संबंध। बूम बूम, जैसे ही वह उड़ता हुआ खंजर गोली से टकराने ही वाला था, उसे अजीब सा एहसास हुआ सात या आठ धातु के टुकड़ों में विस्फोट हो गया। यह एक परिस्थिति के तहत था जहां उड़ती खंजर को कुछ भी छू नहीं रहा था। धातु के टूटे हुए टुकड़े अपने प्रक्षेप पथ को थोड़ा बदलता है, लेकिन संजी की ओर बढ़ना जारी रखता है। का बेशक गोली गायब हो गई। नहीं, सन जी का चेहरा बदल गया। वह टेन क्विंगशान से केवल दस मीटर से भी कम दूरी पर था। उसके पास था जैसे ही टेन किंगशान ने अपनी उड़ान भरी, उसने तुरंत अपनी पिस्तौल निकाल दी खंजर। जब उड़ता हुआ खंजर चकनाचूर हुआ तो वह केवल दो मीटर की दूरी पर था उसके पास से। दो मीटर की कम दूरी और उड़ते हुए टुकड़ों के साथ खंजर इतनी तेज गति से उसकी ओर बढ़ रहा था, सन जी ही सक्षम था मानसिक रूप से तब प्रतिक्रिया दे जब टुकड़े पहले से ही उसके ठीक सामने हों। पफ पीएफएफ्ट पफ टूटे हुए टुकड़ों में से तीन सीधे सन जेड के चेहरे में घुस गए और गोली मार दी गई उसके सिर के पीछे से बाहर। ओह, सुनजी की आंखें अभी भी अविश्वास से भरी थीं, लेकिन उसने जल्दी ही अपना विश्वास खो दिया, चमक उठी और वह जमीन पर गिर पड़ा। अंधेरे की दुनिया में बावन एस रैंक हिटमैन में से एक, आठ ट्रिग्राम पाम विशेषज्ञ, शार्पशूटर, सनजी का निधन।
आंतरिक मार्शल आर्ट के विशेषज्ञों के लिए उनके चेहरे वहीं होते थे जहां वे थे, रक्षा सबसे कमजोर थी। यह उन लोगों को छोड़कर था जिनके पास था ग्रैंडमास्टर दायरे को प्राप्त किया और उनमें एक भी कमजोरी नहीं थी शरीर। सनजी जैसे लोगों के लिए जो अभी तक ग्रैंडमास्टर क्षेत्र तक नहीं पहुंचे थे, चेहरे पर चोट लगना निश्चित रूप से घातक था। बूम! रूसी व्यक्ति डोलगोटेरोव को भी इसी परिदृश्य का सामना करना पड़ा, लेकिन वह बहुत अधिक भाग्यशाली था। ऐसा इसलिए था क्योंकि उसने उड़ते हुए खंजर को रोक दिया था अपनी दाहिनी मुट्ठी और आदतन उसने अपने चेहरे को बंद करने के लिए अपनी बाईं मुट्ठी का उपयोग किया था। जब दो उड़ते हुए खंजर के टूटे हुए टुकड़े उसके चेहरे की ओर चले गए, जो उसके पास था अपने खुले बाएं हाथ से, जिस पर गॉन्टलेट था, आसानी से उन्हें रोक दिया। आप आप, इस रूसी व्यक्ति ने अपने मृत साथी की ओर देखा और फिर उसकी ओर देखा टेन क्विंग शान आश्चर्य में। आखिरकार टेन क्विंग शान के चेहरे पर मुस्कान का एक संकेत दिखाई दिया। बंदर, बंदर। डोलगोटेरोव ने सुनजी की लाश को देखा और बुदबुदाया, कैसे उड़ता हुआ खंजर कैसे चकनाचूर हो गया। उड़ता हुआ खंजर बिना किसी कारण अपने आप चकनाचूर हो गया। टेन किंगशान ने इस रूसी व्यक्ति को घूर कर देखा और उसने चुपचाप एक आह भरी राहत। लाल संगठन के अड्डे में आंतरिक युद्ध में उसने लड़ाई लड़ी थी, कई हिटमैनों के खिलाफ अकेले ही जमकर हमला किया। वह निराशाजनक रूप से अधिक संख्या में था और वह मृत्यु के कगार पर था जब उसे अचानक एक खोज हुई हताश और निराश अवस्था। उस विशेष मानसिक स्थिति के अंतर्गत द्वारा परिवेश की अनोखी परिस्थितियों को समझते हुए वह ऐसा कर सकता था। उनके द्वारा भेजे गए उड़ने वाले खंजर में आंतरिक शक्ति के साथ अजीब संबंध है बाहर। इस कनेक्शन पर भरोसा करके वह उड़ने वाले खंजर को नियंत्रित कर सकता था, चकनाचूर हो जाएगा। अगर उड़ता हुआ खंजर अचानक टूट जाए तो दुश्मन समय पर कैसे प्रतिक्रिया दे सकते थे। जैसे जैसे ये निकट आया, ये कुछ टुकड़ों में बंध गया। उदाहरण के तौर पर सनजी को लें, वहां होने के साथ मात्र दो मीटर की दूरी पर वह बिल्कुल भी प्रतिक्रिया नहीं कर सका और उसे गोली लग गई सिर। ये पूर्णतया हत्या करने वाला कदम था। हालांकि टेन क्विंग शान को समझ नहीं आया कि उसके पास ऐसा क्यों हो सकता है। जब उसने उड़ान खंजर भेजे तो उसकी आंतरिक शक्ति से संबंध था, वह उस मानसिक स्थिति के अधीन था, उसे वह निश्चित मानसिक स्थिति याद थी और चाल याद आ गई। वहीं उन्होंने अपने इस हुनर को दुखद नाम दिया है खंजर। भेड़िया, तुम बंदर का साथ देने के लिए मर जाओगे। डोलगोटेरोव की आंखें, रूसी आदमी क्रोधित शेर की तरह धीमी आवाज में चिल्लाते हुए लाल हो गया। रूसी व्यक्ति की काली वर्दी अचानक फूलकर एक साइज बड़ी हो गई और यह मजबूत हत्या मशीन जमीन पर गिर पड़ी। जैसे ही वह टेंक की ओर बढ़ा, सीमेंट की जमीन कांपने लगी और दरकने लगी। किंगशान एक तेज गति वाले भारी ट्रक की तरह है। हा हा, आओ। टेन किंगशान ने जोर से हंसी और उससे मिलने चला गया। प्रहार से बचने के बजाय आगे बढ़ें। उसके दोनों पैर लगातार जमीन पर ऐसे पड़ रहे थे मानो वह कोई विशालकाय प्राणी हो। जमीन पर पैर पटकना, जिससे सीमेंट की जमीन लगातार टूटती जा रही है। टेन किंग शाम बहुत खूंखार दिखाई दे रहा था, लेकिन उसकी हरकतें सहज थीं। तैराकी ड्रैगन। उसकी बाईं हथेली क्षैतिज रूप से उसकी आंखों के सामने रखी हुई थी, जबकि उसकी दाहिनी मुट्ठी ने फ्लड ड्रैगन की तरह हमला किया। उसकी कमर के साथ केंद्रीय धुरी, उन्होंने अपने शरीर की सभी शक्तियों को अपनी दाहिनी भुजा पर केंद्रित किया। चीची, उसका दाहिना हाथ भयानक रूप से सूज कर एक आकार बड़ा हो गया। उसकी बांह की हरी नसें उभर आईं, मानो वे फटने वाली हों।
उसका मांसपेशियां वापस उभर आई मानो वे गाय की कंडराएं हों। एक मजबूत घूमने वाली शक्ति का उत्पादन किया गया था और उसकी दाहिनी मुट्ठी एक घूमती हुई इलेक्ट्रिक ड्रिल की तरह थी जो बाहर निकल रही थी तेज सीटी की आवाज़। हाँ, राक्षसी डोलगोटेरोव ने छलांग लगाई और अपनी दाहिनी मुट्ठी उठाई जो हवा में ऊपर एक धातु का गॉन्टलेट पहना। फिर जबरदस्त ताकत के साथ उसने एक तोप के गोले की तरह उसने टेंग किंगशान की ओर अपनी मुट्ठी मारी नष्ट कर दिया। बाद की छवियों की एक श्रृंखला को छोड़कर डोलगोटेरोव की टेंग के खिलाफ बड़ी भिड़ंत हुई किंगशान की मुट्ठी। ची डोलगोटेरोव स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था कि एक अजीब शक्ति उसकी गॉन्टलेट्स के माध्यम से गुजर रही है। इससे उसका दाहिना हाथ अनिच्छा से मुड़ गया, जिससे बहुत नर्म उभार निकला आवाज़। डोलगोटेरोव के शरीर और चेहरे का रंग बदल गया। शुक्र है उसके पास था प्राचीन योग में महान स्तर की निपुणता और बलपूर्वक बचाव कर सकते थे इस घूमने वाली शक्ति का प्रभाव। अगर मैं थोड़ा भी कमजोर हूं तो मेरी बांह यहां तक कि संभवतः मुड़ा और टूटा भी जा सकता है। अभी मेरा दाहिना हाथ होगा संभवतः केवल अस्सी प्रतिशत ही अपनी शक्ति का उपयोग कर पाएगा। हालांकि डोलगोटेरोव को अच्छा महसूस नहीं हो रहा था, लेकिन टेंग किंगशान की हालत खराब थी। जैसे ही उनकी मुट्ठियां टकराईं, टेंग क्विंगशान ने बल प्रयोग किया और भाग गए पीछे की ओर। हाहा, डोलगोटेरोव ने बिना किसी पागलपन भरी हंसी छोड़ दी किसी भी हिचकिचाहट, तेजी से पीछा किया। अध्याय सात अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय सात टाइगर तोप मुट्ठी टेंग किंगशान ने हल्के से अपने पैर के अंगूठे से जमीन को छुआ और अचानक उछल पड़ा उसके और डोलगोटेरोव के बीच की दूरी बढ़ाते हुए। काय, अगर तुम में हिम्मत है तो भागो मत। डोलगोटेरोव बेचैन होने लगा। एक छलांग के साथ टेंग किंगशान छत पर उतरा। उसकी मुट्ठी घायल नहीं हुई थी अधिकता। आयरन पाम गुप्त तकनीक का अभ्यास करने से उनकी मुट्ठियां इतनी सख्त हो गईं कि वे पूरी तरह से सख्त हो गईं, कठोरता स्टील के बराबर थी। के साथ हमलों का आदान प्रदान करने के बाद भी धातु का दस्ताना पहनने से उसके हाथ में कोई चोट नहीं आई। हालांकि उसकी ऊपरी भुजा टूट गया था। जब टेंग किंगशान ने अपनी दाहिनी ऊपरी भुजा पर नजर डाली तो वह देखा कि उसमें से थोड़ा सा खून पहले से ही बह रहा था। अपनी बाह में दर्द महसूस करते हुए टेंग क्विंगशान को बुरा लगा। ये राक्षस का शरीर बहुत सख्त है। जब मुझे संजी की गोली लगी तो मेरा आंतरिक भाग मांसपेशियां पहले से ही घायल थीं, लेकिन अब वे और भी बदतर हो गईं। यहाँ तक कि मेरा विस्फोटक भी शक्ति क्षीण हो गई। फिलहाल मैं अपनी आधी शक्ति का ही उपयोग कर पा रहा हूँ। ऐसे राक्षस के खिलाफ मेरे फेंके हुए चाकू बेकार हैं। टेंग क्विंगशान उसके मन में निष्कर्ष निकाला गया। बॉडी क्रशर डोलगोटेरोव ने उपहास किया। टेंग क्विंगशान, यदि आप डरते हैं तो आप भागने की कोशिश कर सकते हैं। डोलगोटेरोव ने इसे उदारता से नहीं कहा, बल्कि इसलिए कहा। डॉट डॉट उसकी गति टेंग किंगशान की गति से प्रतिस्पर्धा नहीं कर सकी। यदि टेंग किंगशान भागना चाहता तो उसे रोकने का कोई रास्ता नहीं था। हालांकि ताकत की तुलना करते समय डोलगोटेरोव टेंग से डरते नहीं थे बिल्कुल किंगशान। हालांकि टेंग किंगशान के पास अपनी चाकू फेंकने की तकनीक थी, दुखद।
चाकू कौशल जो अचानक एक चाकू को टुकड़ों में तोड़ सकता है, बना सकता है प्रक्षेप पथ अप्रत्याशित था, एक नुकसान था। उड़ने वाले चाकू के टुकड़े उनका संवेग तितर बितर हो गया और इसलिए उन टुकड़ों की शक्तियां भी उतने मजबूत नहीं थे। जब तक टुकड़े उसके नाजुक चेहरे पर हमला नहीं करते, उसके सामने ये कौशल बेकार था। बड़ा रूसी साथी। बॉडी क्रशर डोलगोटेरोव का शरीर सख्त था और वह एक विशेष रक्षात्मक युद्ध परिधान पहना हुआ था। इसके अलावा वह पहले से ही था दुखद चाकू के खिलाफ तैयारी की और केवल अपना चेहरा ढकने की जरूरत थी उसके हाथ। जहां तक निकट युद्ध में लड़ने की उनकी क्षमता का सवाल है। Dot dot टेन क्विंगशान जिंगी MARTIALARTS में मास्टर थे और केवल एक कदम थे ग्रैंडमास्टर क्षेत्र तक पहुंचने से कम। हालांकि बड़ा लंबा रूसी आदमी भी डरावना था। डोलगोटेरोव महान शक्ति के साथ पैदा हुआ था और उसने अंडरवर्ल्ड पर प्रभुत्व जमा लिया था। मुक्केबाजी। उनका शरीर स्टील की तरह सख्त था और उन्होंने इसके लिए प्राचीन योग का अभ्यास किया था। कठोरता को लचीलेपन के साथ संयोजित करें। हालांकि जिस क्षेत्र में उन्होंने सबसे अधिक उत्कृष्टता हासिल की वह जॉइंट लॉकिंग तकनीक थी, वह संयोगवश चीन में प्राप्त हुआ। इसका सफलतापूर्वक अभ्यास करने के बाद डोलगोटेरोव सबसे डरावने करीबी लड़ाकू सेनानी बन गए। उपनाम बॉडी क्रशर और अन्य स्तर के हिटमैन की श्रेणी में शामिल हो गए। अपराधी वर्ग। डरा हुआ टेन क्विंगशान की लड़ाई की भावना को आग लगा दी गई थी। मुझे हंसाओ मत। उनकी पत्नी की मृत्यु के बाद द मार्शल वे टेन क्विंगशान का एकमात्र काम था उद्देश्य। अभी वह ग्रैंडमास्टर दायरे से केवल एक कदम दूर था, लेकिन ये कदम एक प्राकृतिक बाधा की तरह था और इससे आगे जाना बेहद कठिन था। द्वारा जीवन और मृत्यु की लड़ाई के बाद ये समझना संभव हो सकता है कि क्या था अपने वर्तमान स्तर से परे और एक नए दायरे तक पहुंचे। हालांकि एक उपयुक्त साथी ढूंढना कठिन था। बिना चिंतित हुए टेन क्विंगशान इतना बड़ा कैसे छोड़ सकता है अवसर। ये सौभाग्य की बात है कि आपने रुकने का निर्णय लिया। बेहतर होगा कि आप बंदर के साथ शामिल होने के लिए तैयारी करें भविष्य जीवन। डोलगोटेरोव का शरीर बिजली की तरह हिल गया और प्रत्येक के साथ उसके लगातार पांच कदम चलने पर जमीन फट गई। टेन क्विंगशान की हरकतें हालांकि उसके शरीर को अचानक उछलने पर मजबूर कर दिया। डीव ग्रेटर देन आना। टेन किंगशान ने एक उड़ने वाला चाकू त्रुटिहीन गति से फेंका। टकराना। डोलगोटेरोव, जो पहले से ही तैयार था, ने अपना बड़ा हाथ बढ़ाया ताड़ के पत्ते का पंखा और इसे टुकड़ों में तोड़ते समय इसे आसानी से अवरुद्ध कर दिया गया। उड़ते हुए चाकू को रोकते समय डोलगोटेरोव अभी भी हवा में था। इसका उपयोग कर रहे हैं अवसर। टेन किंगशान ने गोता लगाने से पहले अपनी ऊंची जमीन से नीचे देखा। अदम्य गति से नीचे की ओर उड़ते हुए उसने अपना बायां हाथ मोड़ लिया, उसे अपने चेहरे के सामने रखकर अपने दाहिने हाथ से तोप के गोले की तरह उड़ा दिया सीधे डोलगोटेरोव के सिर पर। ओह! डोलगोटेरोव अराजकता के बावजूद शांत रहे और अपने बड़े हथौड़े जैसे इस्तेमाल किया टेन क्विंगशान की मुट्ठियों पर मुंह बरसाए गए।
बूम बूम, टेन किंगशान की दोनों मुट्ठियां पागलों की तरह घूमती रहीं और लगातार मुक्के मारती रहीं अपने निशाने पर, जिससे लोग स्पष्ट रूप से देख नहीं पा रहे थे कि क्या हो रहा है। ऐसा लग रहा था मानो कोई छाया डोलगोटेरोव को मुक्केबाजी कर रही हो, जो एक क्षण पहले उछल रहा था, वस्तुतः उसे जमीन पर पटकना। उसकी तोप की मुट्ठी टूटते तारों की तरह बज रही थी। जैसे ही डोलगोटेरोव जमीन पर गिरा, वह अप्रत्याशित रूप से पीछे कूद गया। इस बंदे का शरीर सचमुच डरावना मजबूत है। टेन क्विंगशान थे अत्यंत आश्चर्य हुआ। अभी कुछ देर पहले जब उसने डोलगोटेरोव के शरीर पर प्रहार किया, यह उसे यह एहसास हुआ कि वह एक परत द्वारा समर्थित कपास को तोड़ रहा है। इस्पात फौलादी शरीर और प्राचीन योग का ज्ञान होने के बावजूद वह ऐसा नहीं कर पाएंगे, आसानी से घायल हो गए। भले ही टेन क्विंगशान इस नतीजे से हैरान थे, लेकिन उनके कदम से ऐसा नहीं हुआ। थोड़ी सी झिझक दिखाओ। फिर भी फायदा होने पर उसने अपना पूरा उपयोग किया। इस अवसर का फायदा उठाने के लिए शरीर ने हमला जारी रखा। एक गहरी सांस लेते हुए डोलगोटेरोव की छाती उसके सामने फूली और चपटी हो गई, शरीर का आकार बढ़ने लगा। अचानक ध्रुवीय भालू की तरह दहाड़ते हुए वह बढ़ गया, उसकी क्रूरता और मुट्ठियों की बौछार शुरू कर दी, जिसका विनाशकारी प्रभाव भी उतना ही था। विस्फोटित तोपखाने के गोले जैसी शक्ति। टकराना। टेन किंगशान ने अपने शरीर को उसकी सीमा तक झुका दिया, यहां तक कि उसकी रीढ़ भी कांपने लगी। जीवित धनुष की तरह उसने अपनी बाईं मुट्ठी को तीर की तरह चलाया। मुट्ठी फोड़ना एक तीर के समान एक तकनीक थी, जिसमें एक का बल होता था। तेज रफ्तार नाव लहरों के बीच से गुजर रही है। बर्स्टिंग फिस्ट का उपयोग कोई कब कर सकता है? पीछे की ओर चलना, कदम घुमाना और आगे बढ़ना। टेन क्विंगशान का शरीर पानी के ड्रैगन की तरह घूम गया और चारों ओर से घिर गया। डोलगोटेरोव ने चतुराई से उसी समय उसके मुकों से बचा लिया, उस पर लगातार हमले कर रहे हैं। पू इस सारी क्षति को सहते हुए डोलगोटेरोव मदद नहीं कर सका, लेकिन तेजी से आगे बढ़ा। मुंह में खून भरते ही उसकी ठंडी आंखें चमकने लगीं। ये भेड़िया आंतरिक है, Martial Arts इतना मजबूत है कि यह मुझे घायल भी कर सकता है। वहां सिर्फ एक ही है वह तकनीक जिसका उपयोग मैं उसे हराने के लिए कर सकता हूँ। मारपीट के आदान प्रदान के बाद डोलगोटेरोव ध्यान दिया कि यदि वह अपनी संयुक्त लॉकिंग तकनीक का उपयोग नहीं करता तो वह ऐसा करता शायद आज जीत नहीं पाओगे। कैसा राक्षस है, मेरी आठवीं बर्स्ट मुट्ठियों की मार झेलने के बाद भी वह अभी भी केवल वही है। हल्की फुल्की चोटें लगीं। टेन क्विंगशान काफ़ी हैरान थे, क्योंकि अगर ऐसा होता जिसे अपनी ही आठवीं मुकों से चोट लगी हो, वह पहले ही गंभीर रूप से घायल हो चुका होगा। घायल खर्च करना। शुरुआत का फायदा उठाते हुए डोलगोटेरोव ने टेन को पकड़ने के लिए अपनी उंगलियों का इस्तेमाल किया। किंगशान की कलाई। हाहा, इस अवसर का उपयोग करते हुए डोलगोटेरोव ने अचानक टेन किंगशान को खींच लिया उसकी ओर और अपने परिचित स्वीप किक का इस्तेमाल किया। अंडरग्राउंड बॉक्सिंग की तकनीकों में स्वीप किक सबसे प्रमुख थी। भयावह तकनीक। संयुक्त लॉकिंग तकनीक। उसकी कलाई पर सुई की तरह दर्द महसूस हो रहा है। इसे छेदते हुए टेन किंगशान ने अपनी आंतरिक शक्ति को अपनी बांह पर घुमाते हुए घुमाया। अपने प्रतिद्वंद्वी की उंगलियों को तोड़ने के लिए उंगलियों को हेलिक्स में घुमाएं। मिट्टी की मछली की तरह उसका बायां भाग मुट्ठी कैद से बाहर निकल गई। जैसे ही उसका बायां मुक्का छूटा, अचानक एक पैर उससे टकराया।
गिलोटिन की तरह एक विशाल पैर कहीं से टेंग की ओर टूटा। किंगशान की छाती में तीन इंच का गड्ढा हो गया। भले ही वह बाल बाल बचा, पूरी ताकत से बचने के बाद भी पैर फटने से उसकी छाती फट गई और की आवाज़ आई, हड्डियां टूटने की आवाज़ सुनी जा सकती थी। टेंग क्विंगशान का पूरा शरीर उड़ गया जबकि उसने हवा में खून की उल्टी की। अच्छा नहीं है। जिस क्षण टेंग किंगशान जमीन पर गिरा, उसका चेहरा पीला पड़ गया था भूत के रूप में। जमीन कांप उठी। एक बुलडोजर की तरह डोलगोटेरोव अधीरता से अपने लक्ष्य की ओर दौड़ पड़ा, जोर जोर से हंसना। खून से सनी आंखों के साथ जमीन पर लेटे हुए टेंग किंगशान को अचानक चाकू लग गया। उसकी उंगलियां कंक्रीट के फर्श में चली गईं और अचानक उसने अपने पैरों को कंक्रीट के फर्श पर धकेल दिया। मैदान ट्रेबुचेट से निकले पत्थर की तरह आगे उड़ते हुए उसने अपना दाहिना घुमाया, एक बड़े चाप में मुक्का मारा और उसे डोलगोटेरोव में तोड़ दिया। हा हा! डोलगोटेरोव ने तुरंत जवाबी कार्रवाई की और टेंग को जमकर लात मारी। किंगशान पा अपनी बाईं मुट्ठी को हथेली में खोलते हुए टेंग किंगशान ने थप्पड़ मारा डोलगोटेरोव के निचले पैर और झटके से तुरंत उसकी हथेली में दर्द महसूस हुआ। फिर भी इस अवसर का उपयोग करते हुए उसने अपनी दाहिनी हथेली पर प्रहार किया डोलगोटेरोव की छाती। लगभग उसी समय टेंग किंगशान का चेहरा झुकते ही अचानक लाल हो गया, उसके शरीर का मध्य भाग। एक मोड़ के साथ उन्होंने लगभग अपना पूरा प्रसारण कर दिया। उसकी बाईं मुट्ठी में मांसपेशियों की ताकत। उनके पूरे बाएं हाथ की मांसपेशियां सूज गईं और नसें फट गईं, जबकि इसकी गति उसकी बाईं मुट्ठी से दोगुनी तेज हो गई। एक में उड़ना लगभग सीधी रेखा में उसने डोलगोटेरोव की छाती पर एक और हमला किया। आह! डोलगोटेरोव दर्द से कराह उठा और उसने एक भयानक झटका उसकी ओर मारा। टेंग क्विंगशान का सिर। यदि यह मुक्का टेंग किंगशान के सिर पर लगता तो यह उसका अंत होता। अदम्य इच्छाशक्ति और बिना किसी डर के आगे बढ़ें। जिस क्षण टेंग क्विंगशान ये निर्धारित कर रहा था कि वह असफल होगा या नहीं, सफल होने पर उसे अचानक तोप की मुट्ठी का वास्तविक अर्थ महसूस हुआ। शक्ति लगातार उसके पूरे बाएं हाथ की हड्डियों में फैल गया और यहां तक कांपने लगा। अद्भुत शक्ति उसके कंधे से उसकी मुट्ठी में फैल गई। दहाड़, बाघ की धीमी लेकिन गहरी दहाड़ सुनी जा सकती थी। हू! तोप से निकलने वाले तोपखाने के गोले की तरह टेंग किंगशान की बाईं मुट्ठी गिरते उल्कापिंड की तरह डोलगोटेरोव की छाती से टकराया। ताकतवर के साथ अपनी मुट्ठी के बल से उसने तुरंत अपने लक्ष्य की पसलियों को तोड़ दिया जो स्टील की तरह कठोर थीं। इस झटके से उसके शरीर के सभी अंग चूर्ण विच्छेद हो गए। डोलगोटेरोव की जीवन शक्ति तुरंत गायब हो गई। डोलगोटेरोव का शरीर कांप उठा और उसका मुक्का टेंग पर लक्षित था। किंगशान के सिर ने तुरंत अपनी ताकत खो दी। जैसे ही वह सिर से टकराया, वह यहां तक कि त्वचा को नुकसान पहुंचाने का प्रबंधन भी नहीं किया। ये डोलगोटेरोव अभी भी आश्चर्यचकित दृष्टि से देखता रहा क्योंकि उसे इस बात पर विश्वास नहीं हो रहा था उसकी रक्षा एक ही मुक्के से टूट जाएगी। जैसे ही उसका शरीर दुर्घटनाग्रस्त हुआ जमीन पर, उसकी दृष्टि तुरंत काली हो गई। पू टेंग क्विंगशान इतने गंभीर रूप से घायल हो गए थे कि वह मदद नहीं कर सके, लेकिन तेजी से आगे बढ़े, मुंह से खून निकला। डोलगोटेरोव की स्वीप किक से उनकी छाती के दो हिस्से टूट गए थे। एक क्षण पहले हड्डियों ने उसे गंभीर आंतरिक चोट पहुंचाई। जबरदस्ती किया जा रहा है। इस तरह की स्थिति में टेंग क्विंगशान लंबी लड़ाई नहीं लड़ सके, इसलिए तुरंत अपनी सबसे मजबूत और सबसे खतरनाक तकनीक प्रदर्शित की, टाइगर तोप मुट्ठी।
जिंगी फाइव एलिमेंट फिस्ट्स में स्लेशिंग फिस्ट एक कुल्हाड़ी की तरह थी, फटना मुट्ठी एक तीर की तरह थी, ड्रिलिंग मुट्ठी एक पेंच की तरह थी, क्षैतिज मुट्ठी थी एक किरण की तरह और तोप की मुट्ठी बिल्कुल वैसी ही थी जैसा कि नाम से पता चलता है, जैसे कि तोप। जिंगी के पांच में से तोप के वार सबसे मजबूत होने चाहिए एलिमेंट फिस्ट और टाइगर कैनन फिस्ट, टाइगर और कैनन का मिश्रण था मुंह के मारना। इस प्रकार इसकी शक्ति सामान्य तोप मुट्ठियों से भी अधिक थी। विदेशी टेंग परिवार का गुप्त हथियार था। भले ही टाइगर कैनन फिस्ट के पास सबसे बड़ी शक्ति थी, लेकिन उसका अपना हिस्सा भी था नुकसान का। उनकी सबसे मजबूत तकनीक का नुकसान ये था कि एक बार उन्होंने इसका इस्तेमाल कर लिया, कुछ समय तक किसी अन्य तकनीक का पालन करने का समय नहीं होगा। यदि उसने इस कदम से अपने दुश्मन को नहीं मारा तो दूसरा पक्ष इस पर कब्जा कर सकता था, उसे आसानी से मारने का अवसर। हालांकि टाइगर तोप की मुट्ठी शक्तिशाली थी, लेकिन मूल रूप से ऐसा करना असंभव था इसके साथ डोलगोटेरोव को हराएं। इस पल में ऐसा किसने सोचा होगा जीवन और मृत्यु के बीच टेंग क्विंगशान दहलीज को छूने में सक्षम होंगे ग्रैंडमास्टर क्षेत्र का। जिंगी MARTIALARTS में जिंगी का अर्थ आकार और इच्छा था। जिंगी मार्शल आर्ट आकार और इच्छा की नकल है। आकार के साथ द्वितीयक और इच्छाशक्ति सबसे महत्वपूर्ण होगी। ग्रैंडमास्टर दायरे में पहुंचने पर कोई भी इसकी शक्ति का पूरी तरह से उपयोग कर सकता है। प्रत्येक मांसपेशी और उच्च लोकों का मतलब है कि आप इसका पूरी तरह से उपयोग कर सकते हैं, प्रत्येक मांसपेशी और प्रत्येक हड्डी की शक्ति। एक बार किसी की हड्डी मजबूत हो जाती थी अपनी अधिकतम शक्ति से मुक्त होने पर, यह एक गतिज झटका पैदा कर सकता है, एक अकल्पनीय पशु दहाड़ उत्पन्न करें। ठीक एक क्षण पहले की तरह जब उसने प्रयोग किया था टाइगर तोप मुट्ठी से उसने बाघ की दहाड़ निकाली। वह था यह महसूस करते हुए कि अभी क्या हुआ, टेंग किंगशान की आंखें तुरंत चमक उठीं। उसका चेहरा उसके आश्चर्य को छिपा नहीं सका। जब से उसकी पत्नी की मृत्यु हुई, उसके पास था पहले कभी इतना उत्साहित नहीं हुआ। आखिरकार आंतरिक मार्शल आर्ट के एक विशेषज्ञ का लक्ष्य तक पहुंचना था ग्रैंडमास्टर क्षेत्र। अब उसका प्रत्येक मांसपेशी, हड्डी की ताकत और भीतरी भाग पर पूर्ण नियंत्रण हो गया था। उसके पूरे शरीर और शिरोबिंदु में व्याप्त शक्ति, वह ऐसा करने में सक्षम होगा प्रत्येक मुके या किक के साथ बाघों और ड्रैगन की दहाड़ को उजागर करें। तथापि टेंग क्विंगशान ने अपने सबसे मजबूत मुके टाइगर कैनन फिस्ट का इस्तेमाल किया और बस बमुश्किल एक दहाड़ निकली। वह अभी भी ग्रैंडमास्टर के द्वार तक पूरी तरह नहीं पहुंचा था क्षेत्र। यह एहसास टेंग क्विंगशान को वह समय स्पष्ट रूप से याद था जब वह उस मुके को खोल दिया। खुद को उस समय की याद दिलाते हुए टेंग क्विंगशान मुस्कुराना बर्दाश्त नहीं कर सके। एक बार उसकी सांस लेने में परेशानी हो रही थी, उसे अचानक सीने में दर्द महसूस हुआ और खांसी आने लगी। चारों ओर नज़र डालते हुए उसने मन ही मन सोचा, मैं गंभीर रूप से घायल हो गया हूं, अब यहाँ नहीं रह सकता। एक खरगोश के पास जाने के लिए तीन छेद होते हैं। टेंग क्विंगशान उसने अपने दुश्मन से निपटने के लिए पहले से ही तरीके तैयार कर लिए थे और कुछ जगहें किराए पर ले ली थी। यांगझोउ में रहो। घर में घुसे बिना ही उसने अपना एक हाथ उसके ऊपर दबा दिया छाती और धीरे धीरे उसके बगल की दीवार की ओर चला गया।
समर्थन करते हुए दूसरा हाथ दीवार पर रखते हुए वह छलांग लगाकर निकल गया। नष्ट हुए प्रांगण में दो S rank hitman, sharp shooter Sunzi और बॉडी क्रशर डोलगोटेरो फर्श पर मृत अवस्था में पड़े थे, यहाँ तक कि उनके शरीर पर कुछ भी नहीं था, जीवन का थोड़ा सा निशान। अध्याय आठ अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय आठ एकांत में रहना। एक राजमार्ग पर एक काली ऑडी उत्तर की ओर तेजी से जा रही थी। कार के अंदर दो लोग थे। इनमें से एक ड्राइवर था, दूसरा व्यक्ति पिछली सीट पर बैठा था। उसका शरीर लंबा और विशाल प्रतीत होता था। तीस तक बंद किया जाएगा। उसका चेहरा टेन क्विंगशान से कुछ मिलता जुलता था। बस बस उसका फोन कंपन करने लगा। लंबे आदमी ने फोन निकाला। हेलो, ओह, ये भाई यांग है। क्या है मामला? कुछ ही समय बाद लंबे आदमी के चेहरे का भाव पूरी तरह से बदल गया। क्या कहा आपने? ऐसा कैसे हो सकता है? लंबे आदमी ने जो कुछ सुना उस पर विश्वास करने की हिम्मत नहीं की। ठीक है, मैं समझ गया। लंबे आदमी ने झट से अपना सिर हिलाया। मैं पहले से ही अपने ऊपर हूँ। यंगज़हो शहर वापस जाने का रास्ता। हाँ, मुझे पता है, मैं इसे अच्छी तरह समझता हूँ। चिंता मत करो भाई यांग, आप मुझे किन्होंग के स्वभाव को जानते हैं, है ना? आप बस निश्चिंत रहें। मैं अपनी सीमाएं जानता हूं और लापरवाही से काम नहीं करूंगा। बात नहीं, मैं कितना भी साहसी हूं, मैं अपने भाइयों के जीवन के साथ खिलवाड़ करने की हिम्मत नहीं करूंगा। ओह, मुझे मिल गया ये। जैसे ही उसने फ़ोन काटा, उसके चेहरे के भाव उदास होने से बच नहीं सके। फ़ोन। भाई किन, क्या गलत है? ड्राइवर, जो आगे की सीट पर बैठा था, किन होंग से पूछा जब उसने किन होंग के चेहरे के भाव बदलते देखे। यार, चीज़ें अच्छी नहीं लग रही हैं। हमारे छोटे में कुछ बड़ा हुआ। यंगज़हो शहर इतना बड़ा कि इसने पूरे ग्रह की भूमिगत दुनिया बना दी। अपना ध्यान इस पर केंद्रित करें, किन होंग ने उदास आवाज़ में कहा। वास्तव में क्या हुआ? ड्राइवर पूछता रहा। किन होंग ने विस्तार से बताया, दो दिन पहले दो बड़े S rank hitman underground world, sharp shooter Sunzi और बॉडी क्रशर डोलगोटेरो, वे एक अन्य S rank hitman lone wolf of the flying knives को मारने की कोशिश कर रहे थे। इन तीन अतिश्रेणी विशेषज्ञों के बीच जबरदस्त लड़ाई हुई और उसका परिणाम स्तब्ध कर देने वाला था। सब लोग फ्लाइंग चाकू के लोन वुल्फ ने अकेले ही दूसरे को मार डाला। दो। क्या? ड्राइवर ने आश्चर्य से चिल्लाकर कहा, यह अकेला भेड़िया कैसे हो सकता है? उड़ने वाले चाकू इतने शक्तिशाली होंगे? अंडरग्राउंड वर्ल्ड में फ्लाइंग चाकू का लोन वुल्फ पहले से ही मौजूद है। पचास एस रैंक हिटमैन के बीच सबसे मजबूत के रूप में स्वीकार किया गया। ये जाना पहचान है एक अर्ध एस एस रैंक हिटमैन के रूप में। शायद उसके पास वास्तव में एस एस रैंक की ताकत है हिटमैन, किन होंग ने गहरी और धीमी आवाज में कहा। हे भगवान, इतना उच्च रैंक वाला हिटमैन यंगज़हो में कैसे मौजूद हो सकता है? शहर ये शहर में घूम रहे मानव आकार के परमाणु हथियार की तरह है। ड्राइवर भी काफ़ी डर गया। चाहे वह एस रैंक या एस एस रैंक के हिटमैन हो, उनके पास विरोध करने का कोई रास्ता नहीं था। उस स्तर के शक्तिशाली लोग।
ये बहुत परेशानी वाली बात है। वर्तमान में अंडरग्राउंड वर्ल्ड में केवल कुल है आठ एस एस रैंक हिटमैन में से ये सभी तो हद ही पार कर चुके हैं मानव शरीर और एक अकल्पनीय क्षेत्र में पहुंच गया। सामान्य आक्रमणकारी साधन जैसे गोलियां अब उन पर असरदार नहीं रहीं, और भले ही हमें कुछ का उपयोग करना पड़े शक्तिशाली हथियार, उनकी अद्भुत गति और सजगता के लिए धन्यवाद। डॉट डॉट इससे पहले कि हमें उठाने का मौका मिले, वे अभी भी आसानी से भाग सकते हैं हथियार और उन पर निशाना लगाओ। एसएस रैंक के अर्थ के बारे में किन होन बहुत स्पष्ट थे। एक ऐसा व्यक्ति जो अपने शरीर का उपयोग मानव शरीर की चरम सीमा तक कर सकता था रैंक एस। वे एक बड़े शहर में बेतहाशा भाग सकते थे और उनका खतरा बेहद था उच्च। हालांकि यदि विशेष बल होता तो भी उन्हें दबाया जा सकता था, उन पर लगाम लगाने के लिए भेजा गया। जहां तक एसएस रैंक के व्यक्ति की बात है, वे पहले ही मनुष्य की सीमा को पार कर चुके थे शरीर और दुनिया में संभवतः सबसे बड़ी ताकत हासिल की, एक बनकर परम विशेषज्ञ। उन्हें मानव आकार के परमाणु हथियार माना जाता था। अब कोई व्यक्ति जिस पर परम श्रेणी का विशेषज्ञ होने का संदेह था, वास्तव में मौजूद था यंगजहो शहर में। वह सिर्फ यंगजहो शहर के विशेष का नेता था संचालन दल। आखिर वह किसी को उकसाने की हिम्मत कैसे कर सकता है ताकत का स्तर। यदि उन्हें अपनी टीम के साथ विशेषज्ञ के पास जाना होता तो वे मौका मिलने से पहले ही कई चाकू मारकर हत्या कर दी जाएगी। आग खोलना। दोनों पक्ष बस एक अलग स्तर पर थे। भाई किन, हम क्या करने जा रहे हैं? ड्राइवर भी परेशान था। मामला डीप ग्रेटर दैन, इस स्थिति में क्या किया जा सकता है? किन होंग ने गहरी सांस ली। उसने कहा धीमी और गहरी आवाज़ में, उड़ते चाकुओं का यह अकेला भेड़िया चीनी है। हमारे पास मौजूद जानकारी के अनुसार हमें पसंद करें। साथ ही एक सुपर क्लास विशेषज्ञ जैसा वह बिना किसी कारण के उन्माद में हत्या करना शुरू नहीं करेगा। यदि वह यंगजहो में है तो हम जितना हो सके उससे दूर रहना चाहिए, भले ही हमें पता चल जाए उसे। चाहे कुछ भी हो जाए, हम उसे क्रोधित नहीं कर सकते। ड्राइवर ने झट से सिर हिलाया। हम, किन होंग ने भौहें चढ़ा दी और संदेह से अपने फ़ोन की ओर देखा। वह फ़ोन था राष्ट्रीय सुरक्षा विशेष के सभी सदस्यों को इसका उपयोग प्रदान किया गया था संचालन संगठन। इस समय कुछ नई जानकारी थी उसके फ़ोन पर प्रेषित किया गया। अरे नहीं, किन होन का रंग एक पल में पीला पड़ गया। अब क्या है? ड्राइवर ने घबराकर पूछा। हमारा यंगजहो शहर पूरी भूमिगत दुनिया बनने जा रहा है फोकस का केंद्र। जैसा कि उन्होंने कहा, किन होन के माथे पर थोड़ा पसीना आ रहा था। ऐसा कैसे? ड्राइवर को बहुत घबराहट महसूस हुई। अभी अभी सामान्य मुख्यालय से आई जानकारी के अनुसार रेडमायने परिवार इस बार कोई कसर नहीं छोड़ रहा है। उन्होंने भगवान से पूछा है किंगडम कार्रवाई में जाने के लिए दुनिया का सबसे मजबूत संगठन में से दो गॉड किंगडम के तीन दिग्गज अर्थात विष्णु और शिव हैं। फ्लाइंग चाकू के लोन वुल्फ को मारने की कोशिश में पहले ही निकल चुका हूं। किनहोन पूरी तरह से चौंक गया। ड्राइवर भी हैरान रह गया, इस हद तक कि उसका निचला हिस्सा कांप उठा दिल। पूरी दुनिया में कुल आठ एसएस रैंक हिटमैन थे और भगवान किंगडम के संगठन में उनमें से तीन थे। उनकी उपाधियां थीं ब्रह्मा, विष्णु और शिव। ये तीन शीर्षक थे वास्तव में भारतीय पौराणिक कथाओं में तीन सर्वोच्च देवताओं के नाम हैं कहानियां, और अंडरग्राउंड वर्ल्ड ने स्वीकार किया था कि वे इसके योग्य थे ऐसा शीर्षक दिया जाए।
ये इन तीन लोगों की ताकत का अंदाजा लगाने के लिए काफ़ी था। जहां तक उनके वास्तविक नामों की बात है, उन्हें बिल्कुल भी सार्वजनिक नहीं किया गया था। परमेश्वर साम्राज्य के दो दिग्गज अप्रत्याशित रूप से हमारे पास आने वाले हैं देश। किनहोंग की भौहें सिकुड़ गईं। चूंकि इसमें बड़ी संख्या में विशेषज्ञ थे, इसलिए चीन को इसमें विशेष स्थान प्राप्त था। भूमिगत दुनिया। आठ में से लगभग तीन चीनी थे एसएस रैंक हिटमैन। इसके अलावा यद्यपि उनकी संख्या बहुत कम थी, चीन में आंतरिक मार्शल आर्ट के ग्रैंडमास्टर भी थे। प्रत्येक आंतरिक मार्शल आर्ट के ग्रैंडमास्टर की तुलना एसएस रैंक हिटमैन से की जा सकती थी। इसलिए भूमिगत दुनिया के कई विशेषज्ञ चीन को चीन कहते थे, प्राचीन देश और रहस्यमय देश। उन्होंने चीन को कुछ हद तक विस्मय में डाल दिया और वंदन। आमतौर पर चीनी स्वामी अपने रहस्यों को बाहरी लोगों के सामने उजागर नहीं करते थे। हालांकि रेडमाइने संगठन ने अपने हिटमैन को ग्रैंडमास्टर के पास भेजा था जिंगी मार्शल आर्ट्स टेंगबो लेई, उन्हें उनके द्वारा सिखाया जाना था। ये केवल था क्योंकि टेंगबो लेई को किसी विशेष कारण से ऐसा करने के लिए मजबूर होना पड़ा। आमतौर पर टेंगबो लेई जैसे लोग केवल चीनी को ही अपने शिष्यों के रूप में चुनते हैं और कुछ शिष्यों के अलावा जिन्हें गुप्त कला और कौशल सिखाया गया था, बाकियों को केवल बुनियादी और सामान्य बातें ही सिखाई गईं। भाईकिन, दो एसएस रैंक हिटमैन एक संभावित एसएस रैंक को मारने की कोशिश कर रहे हैं हिटमैन। यदि वे परस्पर विनाश में परिणत होते हैं तो इसका प्रभाव भी पड़ सकता है आम लोग और वह दुष्स्वप्न होगा। ड्राइवर ने चिंता व्यक्त की। संकट के समय में हमें उन्हें आम लोगों को शामिल करने से रोकना होगा, यहां तक कि अपनी जान की बाजी लगाकर भी। किन होंग ने गहरी सांस लेते हुए कहा, हालांकि आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इन लोगों की संभावना नहीं है आम लोगों का नरसंहार। अभी हम जो करने जा रहे हैं वह है चुपचाप प्रतीक्षा करना, देखें कि चीज़ें यहाँ से कैसे विकसित होती हैं। आइए आशा करें कि वे इसे छोड़ दें जितनी जल्दी हो सके चीनी मुख्य भूमि। ड्राइवर ने सिर हिलाया। उनके पास सैंग जैसे भयानक अस्तित्व से निपटने के लिए आवश्यक समय नहीं था। हिटमैन, जो मानव आकार के परमाणु हथियार के समान थे। यहाँ तक कि राज्य उनके साथ व्यवहार नहीं करेगा, क्योंकि एक बार उसने ऐसा करने का निर्णय ले लिया। डॉट डॉट ये निश्चित रूप से पहले से ही पर्याप्त शक्ति एकत्रित कर ली जाएगी। बनाने के बाद ही यकीन है कि यह एसएस रैंक हिटमैन को खत्म करने में सक्षम होगा यदि यह सेट हो गया प्रतिद्वंद्वी से निपटने के बारे में। आखिरकार एक बार एक एसएस रैंक हिटमैन ऐसा करने में कामयाब रहा, दूर हो जाओ, वह भविष्य में अंतहीन परेशानियां पैदा करेगा। रेडमायने परिवार ने भी टेंग क्विंग शान के वर्तमान आश्चर्य को देखा ताकत, और इसलिए उससे डर लगने लगा। इसलिए उन्होंने भगवान से पूछा किसी भी अन्य चीज़ की परवाह किए बिना कार्रवाई में जाने के लिए राज्य का संगठन टेंग क्विंग शान की मृत्यु से भी अधिक। तीन दिनों के भीतर हमारे पास स्पेशल के सभी विशिष्ट सदस्य होंगे। जियांगसू प्रांत में मौजूद संचालन संगठन यंगज़हो शहर में इकट्ठा होते हैं ताकि उत्पन्न होने वाली किसी भी आपातकालीन स्थिति से बचा जा सके। किनहोंग धीमी और गहरी आवाज में कहा। जब दोनों लोग बातें कर रहे थे तब तक कार हाईवे पार कर चुकी थी, यंगज़हो शहर की ओर जा रहे हैं।
आह जून, छवियों के साथ साथ लोन वुल्फ से संबंधित अन्य सभी जानकारी उड़ने वाले चाकू और ईश्वर साम्राज्य के दो दिग्गज शिव और विष्णु आपके फ़ोन पर भेज दिया गया है। जब आप वापस जाएं तो उन्हें ध्यान से देखें, अन्यथा भले ही आप उनसे टकराएं आपको एहसास नहीं होगा कि यह वे ही हैं बाद में कहीं। किन होंग ने याद दिलाया। युवा ड्राइवर ने अपना फ़ोन खोला। उसने अपना सिर नीचे किया और तेजी से कदम उठाया। जानकारी की झलक, मैंने अभी तक नहीं देखा कि उन तीनों में से कोई भी कैसा दिखता है। ओह, क्या ये फ्लाइंग नाइव्स का लोन वुल्फ कुछ कुछ वैसा ही नहीं दिखता आप, भाई किन? सही, मुझे भी ऐसा ही लगा। किन होंग ने अपनी छवि पर एक नज़र डाली। फ़ोन। ये बिल्कुल टेन क्विंग शान के चेहरे की छवि थी। कुछ दिन पहले हुई लड़ाई का असर काफ़ी बड़ा था, पूरे अंडरग्राउंड वर्ल्ड को हिलाकर रख दिया। लोगों ने इसे टेंग भी कहना शुरू कर दिया। इसके कारण किंगशान एक अर्ध एसएस रैंक हिटमैन है। हालांकि टेंग क्विंगशान थे अभी भी एक सुदूर स्थान पर स्थित एक घर के अंदर एकांत में रह रहे हैं, यंगजहो शहर का बाहरी इलाका। उसने कुछ भी नहीं सुना कि क्या था बाहरी दुनिया में घटित हो रहा था। वह पूरे दिल से अपने घावों को सहला रहा था और बंद दरवाजों के पीछे अभ्यास कर रहे हैं। टेन क्विंगशान काली पैंट पहने हुए एक लंबा गाउन वर्तमान में एकांत और शांत आंगन के अंदर था। वह थरी जिंगली आसन का अभ्यास कर रहा था। ऐसा कहा गया था कि तीसरा रूप जिंगली MARTIALARTS की नींव था। लड़ाई के असंख्य तरीके तीसरे रूप से उत्पन्न हुए। एक नौसिखिया इसका अभ्यास करने की आवश्यकता थी और जिंगी मार्शल के एक विशेषज्ञ के लिए भी यही सच था कला, क्योंकि इसका अभ्यास करने और कुछ हद तक समझने के बाद ही क्या कोई ग्रैंडमास्टर दायरे तक पहुंच पाएगा। की हरकतें तीन आसन सरल थे जो टेन क्विंग शान के लिए उपयुक्त थे, फिलहाल गंभीर रूप से घायल हैं। टेन क्विंग शान की प्रत्येक चाल स्वाभाविक और सहज थी। हुआयूं की सुंदर कला को देखना, जिससे किसी को भी आनंद की अनुभूति हो सकती है। ऐसा कहा जाता था कि हड्डी को बुनने और कंडरा बनाने में सौ दिन लगते हैं ठीक होना। एक सामान्य व्यक्ति को हड्डी टूटने पर तीन महीने तक स्वस्थ रहना पड़ता है। फ्रैक्चर को पूरी तरह से ठीक करने के लिए स्वाभाविक रूप से एक कंपाउंड फ्रैक्चर होगा अत्यंत असुविधाजनक रहा। हालांकि जैसा कि टेन क्विंगशान पहले ही कर चुके थे, ग्रैंडमास्टर की दहलीज पार कर ली, उनके शरीर की गुणवत्ता कहीं बेहतर हो गई एक सामान्य व्यक्ति का। इसके अलावा ऊर्जा और रक्त पर भी उसका नियंत्रण रहता है, उसके शरीर में अकल्पनीय स्तर तक पहुंच गया था। इसके अलावा उन्होंने हर दिन तीन आसन का दृढ़ता से अभ्यास किया, अपनी सांसों को अपनी गतिविधियों के साथ समन्वयित करते हुए। इससे उनकी रिकवरी दर में वृद्धि हुई, एक सामान्य व्यक्ति की गति से कई गुना अधिक तेज। जहां तक उसकी बाहों और पेट के आसपास के मांस का सवाल है, वह फटा हुआ था और भी तेज गति से ठीक हो रहा है। इक्कीस दिन बाद, इन दिनों मैं हर समय एकांत में रहता था और पूरे दिल से मेरी देखभाल करता था, घाव और अभ्यास। चूंकि मैं शहर के अंदर नहीं गया हूं, इसलिए मुझे नहीं पता किंग ही वापस आया है या नहीं। टेन क्विंगशान ने चुपचाप सोचा। टेन क्विंगशान बहुत समझदार थे। पिछले दिनों चोट लगने के बाद लड़ाई के दौरान वह जानता था कि उसके पास उन्मत्त हमलावर से निपटने का कोई रास्ता नहीं है, इसलिए उन्होंने नीचा रहना चुना। हैंड ऑफ डार्कनेस संस्था थी शक्तिशाली, लेकिन चूंकि टेन क्विंगशान घर के अंदर छिपा रहा और ऐसा नहीं हुआ, उनका मानना था कि बाहर कोई भी दिखावा करना उनके लिए मुश्किल होगा उसे ढूंढने के लिए।
पिछले 21 दिनों के अभ्यास के बाद आखिरकार मैंने सब कुछ खोल दिया है। मेरे शरीर के चैनल, मेरी आंतरिक शक्ति पूरी तरह से हर माध्यम से गुजर सकती है जगह। टेंग क्विंगशान के चेहरे पर एक फीकी मुस्कान दिखाई दी। सन जी और डोलगोटेरोव से लड़ते समय उन्होंने टाइगर कैनन फिस्ट का इस्तेमाल किया था, जिसने उन्हें ग्रैंडमास्टर की दहलीज के संपर्क में आने की अनुमति दी। क्षेत्र पिछले 21 वर्षों से शांत और एकचित अभ्यास के बाद दिन ब दिन उसके शरीर की गुणवत्ता भी धीरे धीरे बढ़ती गई। उसका शेष बाधित मुख्य और सहायक चैनल भी पूरी तरह से साफ हो गए थे। आंतरिक शक्ति अब उसके पूरे शरीर में किसी भी स्थान तक आसानी से पहुंच सकती थी। वर्तमान टेंग किंगशान ग्रैंडमास्टर की उपाधि के योग्य थे। एक मानव शरीर में आठ असाधारण याम्योत्तर, बारह मानक याम्योत्तर और बहुत सारे सूक्ष्म और अज्ञात मध्याह्न रेखाएं। एक आंतरिक मार्शल आर्ट अभ्यासकर्ता प्रत्येक स्थान के मध्याह्न रेखा को खोलने का प्रयास करेगा उसके शरीर के भीतर, जिसमें छोटे मेरिडियन भी शामिल हैं। वस्तुतः ये मेरिडियन को अनब्लॉक करने की प्रक्रिया और पावर को भी लगातार बढ़ाना किसी के शरीर की गुणवत्ता को बढ़ावा दिया। अब मैं वास्तव में एक ग्रैंडमास्टर हूँ। पिछले 21 दिनों में मैं धीरे धीरे एक प्रमुख आंतरिक मार्शल आर्ट विशेषज्ञ से बन गया ग्रैंडमास्टर। हालांकि मेरे शरीर की गुणवत्ता में केवल 20 की वृद्धि हुई है या 30 प्रतिशत, उसकी तुलना में मेरी ताकत कई गुना बढ़ गई है। पहले टेंग क्विंगशान को ठीक ठीक पता था कि एक ग्रैंडमास्टर इतना शक्तिशाली क्यों होता है। यह ऐसा इसलिए था क्योंकि एक ग्रैंडमास्टर किसी अन्य की तुलना में अपनी शक्तियों का बेहतर उपयोग कर सकता था। यदि हम एक प्रमुख आंतरिक मार्शल आर्ट विशेषज्ञ और एक की तुलना करें, एक ही तरह के शरीर और प्रमुख आंतरिक मार्शल आर्ट वाले ग्रैंडमास्टर विशेषज्ञ की मुट्ठी एक टन की आक्रमण शक्ति ला सकती है, तब कोई नहीं था इसमें संदेह है कि ग्रैंडमास्टर की मुट्ठी तीन से चार को खेल में लाने में सक्षम हो सकती है ढेर सारी आक्रमण शक्ति। अध्याय नौ अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय नौ ईश्वरीय बाघ रूप तकनीक। जब मैं सात साल का था, मैं नारकीय प्रशिक्षण से गुजर रहा था, साइबेरियाई प्रशिक्षण शिविर। उस समय मेरा शरीर उतना विकसित नहीं हुआ था। इस तरह के दमनकारी प्रशिक्षण ने मेरे शरीर पर बहुत प्रभाव डाला। हालांकि मैंने पढ़ाई की मेरे गुरु के अधीन आंतरिक मार्शल आर्ट, चूंकि मेरे शरीर में बहुत अधिक कमी थी, मुझमें इतनी बड़ी क्षमता नहीं थी। भले ही मैं की सीमा तक पहुंच गया था आंतरिक मार्शल आर्ट के साथ साथ मेरी शारीरिक सीमा, मेरे शरीर की फिटनेस अभी भी थी डोलगोटेरोव और अन्य की तुलना में बहुत कमजोर। ग्रैंडमास्टर दायरे में कदम रखने में असमर्थ लोग केवल अपने लिए प्रयास कर सकते थे, अधिकतम भौतिक सीमाएं, आगे बढ़ने में असमर्थ। प्रशिक्षण की एक सीमा थी। कुछ एथलीटों की तरह अच्छे नतीजे हासिल करने के लिए उन्होंने कड़ी ट्रेनिंग की, हर दिन पदक और रैंक जीतने के लिए। जब वे छोटे थे तो उन्होंने बहुत सी जीत हासिल की प्रतियोगिताएं। हालांकि जब वे उनके पास पहुंचे तो उनमें से कई टूट गए तीस के दशक के मध्य। बेशक एथलीटों ने जिस स्तर का प्रशिक्षण लिया उसे अत्यधिक नहीं माना गया। उदाहरण के लिए कुछ मय थाई एथलीट बहुत पागल थे, एक मशीन की तरह। जब वे 20 वर्ष के थे तो वे बहुत डरावने थे, लेकिन उनमें से बहुत सारे थे 40 वर्ष से अधिक जीवित नहीं रह सके। भले ही वे अधिक समय तक जीवित रहने में सक्षम हो, उन्हें छड़ी का सहारा लेना पड़ सकता है, क्योंकि उनकी क्षमताएं थीं बहुत अधिक निचोड़ा गया, इतना अधिक कि उनकी जीवन शक्ति भी खत्म हो गई। फिर भी आंतरिक मार्शल आर्ट अलग था। चीन की आंतरिक मार्शल आर्ट बहुत जादुई थी क्योंकि इसका पहला उद्देश्य था हत्या नहीं बल्कि स्वस्थता।
मारने से पहले स्वस्थता आई। एक मय थाई मास्टर चालीस साल की उम्र के आसपास टूट जाता है। तथापि आंतरिक मार्शल आर्ट में एक पेशेवर के लिए चालीस साल की उम्र बिल्कुल उनकी थी चरम क्षण, विशेष रूप से एक आंतरिक मार्शल आर्ट ग्रैंड मास्टर के लिए। यहाँ तक कि अस्सी या नब्बे वर्ष की उम्र में भी उनके पास भयानक ताकत होगी। कोई आंतरिक मार्शल आर्ट ग्रैंड मास्टर सौ वर्षों से अधिक जीवित रह सकते हैं यदि वह किसी लड़ाई में नहीं मरा। इसलिए कोई भी आंतरिक MARTIALARTS के स्वास्थ्य पर पड़ने वाले प्रभावों को आसानी से देख सकता है। बेशक दुनिया में प्राचीन भारतीय योग का एक लंबा इतिहास रहा है, जिसका जादुई असर भी हुआ। भारतीय योग की तुलना आंतरिक योग से नहीं की जा सकती। आंतरिक मार्शल आर्ट के रूप में मार्शल आर्ट उच्च स्तर की कठिनाई वाली थी, लेकिन भारतीय योग निचले स्तर पर था, इसलिए इसके अभ्यासी अधिक थे। प्राचीन भारतीय योग। बेशक एसएस रैंक चिकित्सकों का विशाल बहुमत पूरे विश्व में, दूसरे शब्दों में स्वामी, जिनका स्तर था ग्रैंडमास्टर वीएलएम ने आंतरिक मार्शल आर्ट का अभ्यास किया। एक बार जब आप ग्रैंडमास्टर दायरे में पहुंच जाते हैं तो आप मानवता से आगे निकल सकते हैं भौतिक सीमाएं। टेन क्विंगशान मुस्कुराए बिना नहीं रह सके। आंतरिक मार्शल आर्ट की सीमा हर किसी को पूरी तरह से नियंत्रित करने में सक्षम थी मांसपेशियां। जहां तक ग्रैंडमास्टर दायरे का सवाल है, सीमा सभी को नियंत्रित करने और उपयोग करने में सक्षम होने की थी किसी के पूरे शरीर की मांसपेशियों, नसों और हड्डियों की ऊर्जा। यही कारण था कि एक ग्रैंडमास्टर पेशेवर एक भेज सकता था दूसरों के समान शरीर होने के बावजूद मजबूत मुट्ठी। स्थिर कदम दर कदम। तीन आसन पांच तत्व का अभ्यास करना, मुट्ठियां और बारह रूप प्रतिदिन धीरे धीरे हड्डियां मजबूत होंगी, नसों की कठोरता में सुधार और मांसपेशियों के घनत्व को मजबूत करना, लेकिन ये प्रक्रिया बहुत धीमी है। टेन किंगशान ने जोर से आह भरी। सौभाग्य से मेरे गुरु उन्होंने मुझे जिंगी MARTIALARTS का सबसे मजबूत गुप्त कौशल सिखाया जिसका नाम गॉडली है, टाइगर फॉर्म तकनीक। चीन में विभिन्न प्रकार की आंतरिक मार्शल आर्ट थीं। तीन के अलावा प्रमुख आंतरिक मार्शल आर्ट आठ ट्रिग्राम पाम, पाँच थे एलिमेंटल फिस्ट आर्ट, होंगा टोन बेई फिस्ट आर्ट, योंग चुन फिस्ट आर्ट और कई अन्य प्रकार की मार्शल आर्ट। लेकिन जिंगी मार्शल आर्ट, आठ ट्रिग्राम पाम और ताइची क्यों हो सकते हैं? तीन प्रमुख आंतरिक मार्शल आर्ट कहा जाता है, जबकि अन्य प्रकार के मार्शल कलाएं निचले स्तर पर थीं। क्या इसका कारण ये था कि अन्य प्रकार की मार्शल आर्ट तक पहुंच नहीं हो सकी ग्रैंडमास्टर क्षेत्र? वास्तव में नहीं, अन्य संप्रदायों ने भी उत्पादन किया था ग्रैंडमास्टर्स और उनके कई अभ्यासी थे। असली अंतर ग्रैंडमास्टर्स के बीच का अंतर था। तीन प्रमुख आंतरिक मार्शल आर्ट के ग्रैंडमास्टर आमतौर पर थे अन्य आंतरिक मार्शल आर्ट के ग्रैंडमास्टर से अधिक मजबूत। अन्य आंतरिक में MARTIALARTS ग्रैंडमास्टर दायरे में पहुंचने के बाद आपको खुद में सुधार करना होगा अभ्यास के माध्यम से चरण दर चरण। हालांकि द थ्री मेजर का प्रत्येक संप्रदाय आंतरिक MARTIALARTS का अपना विशेष गुप्त कौशल था, जो केवल हो सकता था ग्रैंडमास्टर दायरे में पहुंचने के बाद सीखा जा सकता है।
गुप्त कौशल किसी गुरु की क्षमता में शीघ्रता से सुधार कर सकते हैं और कर ही सकते हैं। इसका अभ्यास उन लोगों द्वारा किया जाना चाहिए जो ग्रैंडमास्टर दायरे तक पहुंच गए हैं। वे जिंगी MARTIALARTS का गुप्त कौशल, गॉडली टाइगर फॉर्म थे तकनीक, ताइची का गुप्त कौशल, काले कछुए का बोल्डर और आठ ट्रिग्राम पाम का गुप्त कौशल, dragon carp ascension. Deep greater than godly tiger form तकनीक को ग्रैंडमास्टर द्वारा पारित किया गया था। मिंग राजवंश के दौरान जिंगी MARTIALARTS जी जाइक। किंवदंती ऐसा कहती है, ग्रैंडमास्टर जी जाइक ने एक बाघ को पाला और उसके साथ सोए भी। लंबे समय के बाद अवलोकन की अवधि में 100 वर्ष की आयु में उन्होंने अंततः इस रहस्य को बना लिया, वह कौशल जिसने पूर्वजों को भी पीछे छोड़ दिया और अपने समकालीनों को चकित कर दिया। हड्डियों की बात करें तो बाघ की हड्डियां सबसे प्रसिद्ध थीं। बाघ की हड्डी शराब ने इंसान को सबसे ज़्यादा पोषण दिया। इसके जरिए किसी की ताकत का अंदाजा लगाया जा सकता है। बाघ की हड्डियां। गॉडली टाइगर फॉर्म तकनीक का अभ्यास करना बाघ बनने जैसा था। ये किसी की हड्डियों और मांसपेशियों की कठोरता और घनत्व में सुधार हुआ। गॉडली टाइगर फॉर्म तकनीक का अभ्यास करने के लिए किसी को पहुंचना होगा ग्रैंडमास्टर क्षेत्र और बारह रूपों के बाघ रूप में महारत हासिल करनी थी। इस तरह कोई व्यक्ति गॉडली टाइगर फॉर्म तकनीक का अभ्यास करने में सक्षम हो सकता है। गुप्त कौशल का ये सेट केवल मुख्य शिष्य द्वारा ही सीखा जा सकता है। जिंगी MARTIALARTS संप्रदाय। आइए पहले इसे आजमाएं। टेन क्विंगशान ने अचानक अपना शरीर नीचे झुकाया और जमीन पर लेट गया। मानव रूप में बाघ। जमीन पर लेटने के बावजूद सिर्फ उसके हाथ और पैर जमीन को छू रहे थे, जबकि उसके शरीर के अन्य अंग छू भी नहीं रहे थे। आधार। उसके शरीर की मांसपेशियां तनिक भी नहीं कांप पाती थीं। वह भी अपनी श्वास और आंतरिक शक्ति को नियंत्रित करने की आवश्यकता है। कभी उसकी पीठ हल्की सी झुक जाती तो कभी नीचे झुक जाती। उसका रीढ़ की हड्डी एक बड़े अजगर की तरह थी, ऊपर उठ रही थी और नीचे उड़ रही थी। रीढ़ की हड्डी को ऊपर उठाने और नीचे करने की प्रक्रिया के दौरान उसकी मांसपेशियां, हाथ पैर भी हिल रहे थे। श्वास की गति और आंतरिक बल का पूर्ण सहयोग होना चाहिए। शरीर की गतिविधियां। शक्ति दसों अंगुलियों के पर्व से लेकर बांह की हड्डियों तक फैल गई, एक हड्डी से दूसरी हड्डी में संचारित होकर पूरे शरीर में फैल जाता है। उसके सांस लेने से उसके अंगों में हरकत होने लगी कि शक्तिशाली ऊर्जा आंतरिक शक्ति ने उसकी हड्डियों और मांसपेशियों को कंपा दिया। टेन क्विंगशान लगातार में दर्ज की गई स्थिति को प्राप्त करने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करते हुए समायोजन किया। गॉडली टाइगर फॉर्म तकनीक। गतिविधियां आसान लग रही थीं, लेकिन वास्तव में वे बेहद जटिल थीं। ये संपूर्ण जिंदगी के बारह रूपों का अभ्यास करने से भी अधिक कठिन था। विवरण के संबंध में सांस लेने में एक त्रुटि गलत परिणाम का कारण बनेगी और ये आंतरिक शक्ति को नियंत्रित करने में छोटी सी गलती भी गलत परिणाम दे सकती है। परिणाम अनगिनत प्रयोग और समायोजन किए जाएंगे। शरीर की गति, श्वास की क्रिया और आंतरिक शक्ति, मांसपेशियों और हड्डियों का नियंत्रण।
डॉट कई घटकों के सहयोग से बार बार समायोजन करते हुए ये परिपूर्ण हो गया। वाह वाह, टेन क्विंगशान का पूरा शरीर वास्तव में ध्वनियां उत्सर्जित करने लगा बाघ के खर्राटों के समान। वे वास्तव में खर्राटे नहीं ले रहे थे, बल्कि खर्राटों की आवाज़ आ रही थी, जोड़ कांप रहे हैं और एक दूसरे से टकरा रहे हैं। एक बहुत ही अद्भुत एहसास। टेन क्विंगशान को ऐसा महसूस हुआ मानो वह लेटे हुए बाघ में बदल गया हो सोने के लिए। शुरुआत में उसे अभी भी अपने दिमाग से मेहनत और परिश्रम करने की ज़रूरत थी। शरीर जानबूझकर सभी मांसपेशियों, हड्डियों, श्वास, आंतरिक को नियंत्रित करता है, ताकत वगैरह वगैरह। हालांकि अब वह स्वाभाविक रूप से उस अवस्था में प्रवेश कर सकता था। उसका पूरा शरीर सुन्न हो गया और उसकी हड्डियों में खुजली होने लगी। यही भावना थी। जैसे ही उन्होंने खुद को प्रशिक्षित करना शुरू किया, दिन बीत गया अनजाने में। हाय, टेन क्विंगशान उठे। जैसे ही उसे अपने पूरे शरीर में ताकत महसूस हुई, उसकी आंखें अनायास ही चमक उठीं। मुझे अभ्यास के ऐसे दिन की उम्मीद नहीं थी इतने बड़े सुधार होंगे। मेरी शारीरिक फिटनेस में काफ़ी सुधार हुआ है, कम से कम दस या बीस प्रतिशत। टेन क्विंगशान स्पष्ट रूप से राशि महसूस कर सकता था सुधार का। वह ये भी जानता था कि आमतौर पर जब कोई अभ्यास करना शुरू करता है तो सुधार होता है सबसे स्पष्ट होगा। जितनी देर तक अभ्यास जारी रखा उतना ही कम समय के साथ सुधार की मात्रा बढ़ती जाएगी। जीजाइक द्वारा बनाई गई गॉडली टाइगर फॉर्म तकनीक वास्तव में अद्भुत है। गतिविधियां सरल लगती हैं, लेकिन वास्तव में बेहद जटिल हैं। वह था केवल एक सोते हुए बाघ की गतिविधियों पर आधारित है, लेकिन ये दस से एक है बारह रूपों में से बाघ रूप से सौ गुना अधिक जटिल। आकृति और गति, श्वास का सहयोग का प्रदर्शन, आंतरिक शक्ति, किसी की मांसपेशियों और हड्डियों का नियंत्रण, सब कुछ। मैं नहीं जाने कि जीजाइक ने इस गुप्त कौशल को बनाने में सक्षम होने के लिए कितने समय तक प्रयोग किया। टेन क्विंगशान ने भावुकता के साथ टिप्पणी की। हालांकि कोई नहीं जानता था कि जिंगी मार्शल की पहली पीढ़ी के निर्माता कौन थे, कला निश्चित थी। जीजाइक पहली पीढ़ी के ग्रैंड मास्टर थे, जिंगी MARTIALARTS के इतिहास में सर्वोच्च स्थान। इसलिए अनेक जिंगी संप्रदाय के शिष्य उन्हें मार्शल पूर्वज जी कहते थे। जैसे जैसे दिन बीतते गए, टेन किंगशान ने खुद को पूरी तरह से ईश्वरीय भक्ति में डुबो दिया। टाइगर फॉर्म तकनीक। उनकी शारीरिक फिटनेस में भी आश्चर्यजनक रूप से सुधार हुआ। रफ्तार। इस चौंकाने वाली सुधार की गति ने टेन किंगशान को भी प्रभावित किया। मार्शल पूर्वज जी के प्रति प्रशंसा धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। तारांकन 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 देखते ही देखते आधा महीना बीत गया। गॉडली टाइगर फॉर्म तकनीक टेन के अभ्यास के इस आधे महीने में किंगशान की शारीरिक फिटनेस में पहले 10 से 20 प्रतिशत तक सुधार हुआ, लेकिन पंद्रहवें दिन तक सुधार की मात्रा बहुत कम हो गई थी, जहां ये बमुश्किल ध्यान देने योग्य था। हालांकि पंद्रह दिन पहले की तुलना में कहा जा सकता है कि टेन क्विंगशान की शारीरिक फिटनेस में दोगुना सुधार हुआ है इन पंद्रह दिनों में बहुत कुछ। हालांकि उनकी शारीरिक फिटनेस में सुधार ही हुआ पहले की तुलना में दोगुना, उसकी वास्तविक ताकत और क्षमता में अब तक सुधार हुआ है अधिक। मैं ईश्वरीय टाइगर फॉर्म तकनीक का अभ्यास करने में डूब गया हूं और भूल गया हूं मेरे भाई किंगहे की तलाश करने के लिए। टेन क्विंगशान मुस्कुराए बिना नहीं रह सके। मैं वास्तव में जिस समय वह चीन भाग गया, टेन क्विंगशान चिंतित था शार्प शूटर और बॉडी क्रशर के हाथों मरना। इस प्रकार वह लड़ाई से पहले वह अपने भाई किंगहे से मिलना चाहता था।
वहीं अब ग्रैंडमास्टर दायरे में पहुंचने के बाद टेंग किंगशान, जिन्होंने शुरुआत की थी गॉडली टाइगर फॉर्म तकनीक का अभ्यास करने वाले को किसी के रूप में माना जा सकता है, दुनिया के शिखर पर खड़ा हूं। पहले उसकी ताकत की तुलना में सफलता, उसकी ताकत और क्षमता अब दस गुना से अधिक मजबूत थी। निसंदेह टेंग क्विंगशान को तात्कालिकता का एहसास नहीं था, इसलिए उसने ऐसा किया उसके भाई की तलाश में जल्दबाजी न करें। मुझे पहले बाहर की स्थिति के बारे में पता लगाना चाहिए। टेंग क्विंगशान अंदर गए, उसके कमरे में कंप्यूटर चालू किया और उसे नेटवर्क से जोड़ दिया। वह तो पिछली बार की तरह ही एलेना से संपर्क किया। एलेना, टेंग क्विंगशान ने कीबोर्ड पर टाइप किया। एक पल के बाद, आह भेड़िया, आखिरकार आपने मुझसे संपर्क किया। एक महीना हो गया, मैं चिंतित था तुम्हारे बारे में। मौत। लंदन, इंग्लैंड में दूर से एलेना नंगे पैर बैठी थी अपने कंप्यूटर के सामने, टाइप करते समय अपने सफ़ेद चमड़ी वाले पैरों को इधर उधर घुमाते हुए और अपना असंतोष प्रकट किया। मैं स्वास्थ्य लाभ कर रहा था। कीबोर्ड पर हाथ मारते ही टेंग क्विंगशान मुस्कुराए। अच्छा, क्या तुम ठीक हो गए? एलेना ने चिंतित होकर पूछा। चोटें लगी हैं, पूरी तरह से ठीक हो गया। वैसे बाहर हालात कैसे हैं? टेंग क्विंगशान पूछताछ की। जब एलेना ने एक पल के लिए सोचा तो उसके चेहरे पर चिंता के भाव उभर आए। इससे पहले कि वह कीबोर्ड पर टाइप करना शुरू करती, वुल्फ, तुम बहुत शक्तिशाली हो। आप वास्तव में संजी और डोलगोटेरोव को मार डाला। अब आप प्रथम स्थान पर हैं पचास एस रैंक हिटमैन की सूची। अब आपको क्वासी एस एस रैंक हिटमैन कहा जाता है। क्या आप खुद पर गर्व महसूस कर रहे हैं? हालांकि मुझे आपको कुछ भयानक बातें बतानी होंगी। समाचार। ये कहना, टेन क्विंगशान ने अपनी भौहें बुन लीं। ये रेडमाइने परिवार के गुस्से या भारी सुधार के कारण हो सकता है। आपकी क्षमता के कारण रेडमाइने परिवार चिंतित हो गया कि आप तलाश करेंगे बदला। वैसे भी रेडमाइने ने दुनिया से अनुरोध करने के लिए एक बड़ी कीमत चुकाई सबसे मजबूत संगठन गॉड किंगडम में कदम रखने के लिए। मुझे लगता है कि विष्णु और शिव ईश्वर साम्राज्य के तीन दिग्गजों में से दो अवश्य ही चीन पहुंचे होंगे अब तक। उन्हें आपकी तलाश करनी चाहिए। टेन किंगशान की अभिव्यक्ति अंततः बदल गई। ईश्वर साम्राज्य के तीन दिग्गजों में से दो। उसके सुधार के बावजूद ताकत टेन क्विंगशान भी मदद नहीं कर सका, लेकिन हैरान महसूस कर रहा था। ईश्वर साम्राज्य के तीन दिग्गजों को ईश्वर होने का दावा किया गया था। बिल्कुल, वे सभी एसएस क्लास हिटमैन थे। वे पुनर्तः इसके स्वामी थे ग्रैंडमास्टर क्षेत्र। इसके अलावा गॉड किंगडम के तीन दिग्गज लंबे समय तक रहे ग्रैंडमास्टर क्षेत्र में प्रवेश करने के बाद से। एक व्यक्ति जिसने प्रवेश किया था वर्षों पहले ग्रैंडमास्टर क्षेत्र और एक व्यक्ति जिसने अभी अभी इसमें प्रवेश किया था ग्रैंडमास्टर क्षेत्र बहुत अलग थे। हालांकि अभ्यास के कारण टेंग किंगशान के शरीर की ताकत दोगुनी हो गई थी। गॉडली टाइगर फॉर्म तकनीक, जिसमें लगभग एक जीवन भर लग सकता है एक सामान्य ग्रैंडमास्टर के लिए उपलब्धि, उसके दुश्मन तीन दिग्गजों में से दो थे, भूमिगत दुनिया की अजेय किंवदंतियां।
वर्षों से किसी के पास नहीं था उनमें से किसी को भी मारने में सक्षम हो। इस बार रेडमायने परिवार ने वास्तव में उनसे कार्य करने का अनुरोध किया और ऐसा हुआ यहाँ तक कि उनमें से दो मुझसे निपटने के लिए एक साथ यहाँ आ रहे हैं। ये वाकई बहुत बढ़िया है सम्मान। हालांकि टेंग क्विंगशान को दबाव महसूस हुआ, लेकिन युद्ध की इच्छा भी बढ़ गई उसके दिल की गहराइयों से। टेंग क्विंगशान को यह नहीं पता था कि गॉड किंगडम ने दो को क्यों भेजा था। चीन के लिए तीन दिग्गज इसलिए थे क्योंकि वे टेंग किंगशान से चिंतित थे। हो सकता है कि वह चीन के भीतर स्थित किसी संप्रदाय का अनुयायी हो। यदि जिंगी संप्रदाय ने भेजा ग्रैंडमास्टर्स लड़ाई के दौरान टेंग किंगशान की मदद करेंगे, ये बन जाएगा गॉड किंगडम के तीन दिग्गजों के लिए अविश्वसनीय रूप से खतरनाक। इसलिए वे टेंग क्विंगशान को मारने के लिए दो लोगों की एक टीम भेजी। यदि दोनों सेनाएं संयुक्त हो जाएं, तो वे आगे बढ़ते हुए एक साथ हमला कर सकते हैं। जब भी वे पीछे हटें तो एक दूसरे की रक्षा करें। इसका मतलब होगा एक और जोड़ना सुरक्षा का स्तर। उन सभी मिशनों के माध्यम से जिन्हें गॉड किंगडम ने स्वीकार किया था, ऐसा कभी नहीं हुआ था एक विफलता। अध्याय दस अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय दस मुझे देखकर मुस्कुराना ये जानने के बाद भी कि विश्व की नंबर एक संस्था गॉड किंगडम उन्होंने अपने तीन दिग्गजों में से दो को खुद की हत्या करने के लिए भेजा, टेन किंगशान ने नहीं बिल्कुल घबराया हुआ। इसके बजाय वह उम्मीद से भर गया था। यदि अब उसका सामना संजी और डोलगोटेरोव से होता तो वह उन्हें हरा सकता था। उसकी कलाई का झटका। चूंकि एक योग्य प्रतिद्वंद्वी ढूंढना बेहद मुश्किल है, इसलिए एक विशेषज्ञ अकेला होता है। तीन दिग्गजों को अजेय महापुरुष कहा जाता है। मेरे साथ यहाँ किंवदंतियां नष्ट हो जाएंगी। टेन किंगशान ने टैक्सी बुलाई और सुबह सुबह अपने घर से निकल गए। क्या आप ओल्ड सिटी डिस्ट्रिक्ट के विलोती हाउस जा सकते हैं? आप जानते हो कि कहाँ ये सही है। टेन किंगशान ने कार में प्रवेश करने के बाद टैक्सी ड्राइवर से कहा। ड्राइवर ने हंसते हुए उत्तर दिया, बेशक मुझे पता है। मैं यंगजहो में रहा हूं दशकों के लिए। मैं विलोती जैसी पुरानी जगह के बारे में कैसे नहीं जान सकता घर। परवाह नहीं, हम दस मिनट में वहां पहुंच जाएंगे। ये बिल्कुल वैसा ही था जैसा टैक्सी ड्राइवर को उम्मीद थी। दस मिनट बाद टेन क्विंगशान विलोती हाउस पहुंचे। ओल्ड सिटी डिस्ट्रिक्ट की सड़क पर एक सफ़ेद ऑडी स्पोर्ट्स कार देखी गई। पर कार की अगली यात्री सीट पर लिन किंग बैठे थे। अरे सिस्टर लिन, क्या आप पिछले कुछ दिनों में टेन क्विंगशान से मिली हैं? पूछा जियो मिन, जो गाड़ी चला रहा था। लिन किंग ने अपना सिर हिलाया और उत्तर दिया, जब से मैंने सुना है एक महीने से अधिक समय हो गया है उससे कुछ भी। रहने भी दो, मैं उसे कोई असुविधा नहीं पहुंचाना चाहता, फिर भी चलो बस दिखावा करें कि सब कुछ सिर्फ एक सपना था। इसके साथ लिन क्विंग हंसी और खुद से कहा, सपने देखना ही एकमात्र ऐसी चीज़ है जो मैं अब कर सकती हूँ। अचानक एक मधुर रिंगटोन बजी और लिन किंग ने फ़ोन निकाला उसकी जेब से। नमस्ते। जैसे ही लिन किंग ने फ़ोन का उत्तर दिया, उसके चेहरे के भाव बदल गए, थोड़ा बदल गया। आज रात, अच्छा, मैं तुम्हें सामान्य स्थान पर मिलूंगा। जैसे ही उसने फ़ोन रखा, उसकी अभिव्यक्ति भयानक लग रही थी। जियोमिन ने चुपके से उस पर नजर डाली और धीरे से पूछा, क्या ये ली थी मिंगशान?
और कौन हो सकता है? लिनक्विंग की आंखों में नफरत की झलक दिखाई दी। अगर वह मर जाए तो बहुत अच्छा होगा, जियो मिन ने बेबसी से कहा। हम, मैं उसे मरवा देना पसंद करूंगा, लेकिन इस तरह का संकट हमेशा होता है लंबा जीवन। अब आहमिन, विलोती हाउस के सामने कार रोको, मैं आऊंगा, वहां से बाहर निकलो, लिनक्विंग ने कहा। जैसे ही कार पास आई, धीरे धीरे रुक गई विलोती हाउस। लिनकिंग के कार से बाहर निकलने के बाद जियोमिन चला गया स्पोर्ट्स कार के साथ। हम, मैं सचमुच आशा करता हूं कि वह मर जाए। हालांकि इस तरह का संकट हमेशा रहता है लंबा जीवन। जो कुछ भी, आहमिन, विलोती हाउस के सामने कार रोकें, मैं वहां उतर जाऊंगा, लिनकिंग ने कहा। कार धीरे धीरे वैसे ही रुक गई। विलोती हाउस से संपर्क किया। जियो मिन तब चला गया जब लिनकिंग कार से बाहर निकला। विलोती हाउस में एक कदम रखते ही कोई भी इसे महसूस कर सकेगा द्वारा धारण की गई प्राचीन वेशभूषा के माध्यम से सरल और प्राचीन आभा चाय घर में वेटर और व्यवस्था तथा सजावट। फिर भी लिनकिंग का आनंद लेने का कोई मूड नहीं था। वह केवल शांत होने के लिए यहाँ आई थी खुद नीचे। हमेशा की तरह वह सीधे दूसरी मंजिल पर चली गई। जैसे ही उसने एक नज़र डाली, उसकी धुंधली आंखें अचानक चमक उठीं और उसकी सांसें तेज हो गईं। वह तेजी से आगे बढ़ा और बोला, टेन किंग शान। लिन क्विंग। टेन क्विंग शान इत्मीनान से अपनी चाय पी रहे थे। वह मदद नहीं कर सका, लेकिन जब उसने अपने सामने वाले व्यक्ति को देखा तो मुस्कुराया। लिनकिंग टेन किंग शान के सामने बैठ गए और आश्चर्य से पूछा, भ्रमित अभिव्यक्ति, आपने हाल ही में कौन से महत्वपूर्ण कार्य किए हैं? इसका जब से मैंने तुम्हें आखिरी बार यहाँ देखा है, बहुत समय हो गया है। उसके शब्दों ने एक तथ्य दिखाया, लिनकिंग हर बार विलोती हाउस में आती थी दिन और उसका उद्देश्य स्पष्ट था। डीव ग्रेटर दैन, बस कुछ सामान में व्यस्त हूँ, टेन क्विंगशान ने आकस्मिक तरीके से कहा। लिनकिंग, क्या आप हमेशा इतने स्वतंत्र हैं? टेन क्विंगशान ने वापस पूछा। लिनकिंग ने फीकी मुस्कान के साथ उत्तर दिया, कंपनी का काम आसान है और इसका निपटारा आमतौर पर उन लोगों द्वारा किया जा सकता है जो मेरे लिए काम करते हैं। उन्हें सिर्फ मेरी ज़रूरत है अगर कुछ गंभीर घटित हुआ। वैसे टेन क्विंगशान, आप अंदर थे एनी काउंटी शहर और वर्तमान में यंगजहौ शहर में। आप कभी भी घर पर नहीं होते। नहीं है, आपकी पत्नी चिंतित है। क्या वह आपसे घर जाने का आग्रह नहीं कर रही है? घर, घर शब्द ने टेंग के अंदर दबी भावनाओं को जगा दिया। किंगशान का दिल। क्या उसके पास घर भी है? जब वह बच्चा था तो अनाथालय ही उसका घर था। प्रधानाध्यापिका और भाई किंघे वहां थे। जब वह हिटमैन बन गया तो उसने यही सोचा बिल्ली के साथ कहीं भी घर माना जाता था। अब क्या होगा? क्या उसके पास अभी भी घर है? अनजाने में तेन किंगशान ने उस छोटी कड़ाही को छू लिया जो उसने अपने ऊपर पहनी थी गर्दन, उसकी पत्नी, बिल्ली का अवशेष। टेन क्विंगशान, लिन क्विंग चिल्लाई जब उसने देखा कि टेन क्विंगशान अंदर था। एक विस्मय। टेन किंगशान ने अपना सिर उठाया और लिन किंग की ओर देखा और उत्तर दिया, मेरी पत्नी।
डॉट डॉट, मर गई, मृत, लिनकिंग ने अपनी आंखें चौड़ी करते हुए कहा। इतनी कम उम्र में पत्नी होना आश्चर्य की बात थी। इसके अलावा उनकी पत्नी के पास था निधन हो गया, जो और भी अविश्वसनीय था। मुझसे इसके बारे में पूछना बंद करो, टेन क्विंगशान ने अपनी भौहें सिकोड़ते हुए कहा। थोड़ा लिनकिंग दुनिया के तौर तरीके जानता है। टेन क्विंगशान ने शादी की और उसे खो दिया इतनी कम उम्र में पत्नी। उनके पास उत्कृष्ट कौशल भी हैं। ये सब चीज़ें दिखाया कि टेन किंगशान निश्चित रूप से एक बड़ा रहस्य छिपा रहा है। टेन किंगशान, आप यंगज़हौ शहर के बारे में कितना जानते हैं? क्या आप कभी गए हैं शौशी झील के लिए? लिनकिंग ने विषय बदलना शुरू कर दिया और इसलिए टेन किंगशान ने लिनकिंग के साथ बस बातचीत की। हालांकि टेन क्विंगशान ज़्यादातर अपने छोटे से घर पर ध्यान केंद्रित कर रहे थे। भाई किंघे। वह हर मिनट इसे देखता और जब भी देखता तो नोटिस करता एक व्यक्ति किंघे के घर के गेट से आगे बढ़ता है। सुबह करीब साढ़े दस बजे एक काले रंग की ऑडी ए छः सामने रुकी किंघे का घर और एक मजबूत और लंबा लड़का जिसकी ऊंचाई एक दशमलव नौ प्रतीत होती है ड्राइवर की सीट से मीटर बाहर निकल गए। एक गर्भवती महिला जो पहने हुए थी प्रसूति पोशाक सामने वाली यात्री सीट से बाहर निकल गई। किंघे, टेन किंगशान वास्तव में अपने दिल की खुशी को रोक नहीं सके। ये किंघे है। टेन किंगशान को अपने भाई किंघे के बारे में कुछ जानकारी थी। वह किंघे की शक्ल जानता था। इसके अलावा किंघे कुछ हद तक उनके जैसा दिखता है। वह किंघे की पत्नी ली रैन होनी चाहिए। टेन किंगशान ने खुशी से कहा। मुस्कराहट अपने भाई और उसकी पत्नी को दाम्पत्य प्रेम में देखना टेन किंगशान को बहुत पसंद था। खुश। लिटिल रैन, मैं सामान ले जाऊंगा। आप गर्भवती हैं, इसलिए बस हिले डुले नहीं आसपास। इस समय किनहोंग, जो लंबा और मजबूत था, ने बूट खोला और दो बड़े बक्सों को बाहर निकाला। मैं ठीक हूँ, ली रैन ने अपने पेट को छुआ और उसका चेहरा खुशी से चमक उठा। हमेशा की तरह किनहोंग ने चारों ओर देखा और तुरंत किसी को देखा। विलोती हाउस की दूसरी मंजिल पर खिड़की से उन्हें देख रहा हूँ। जैसे ही किनहोंग ने उस व्यक्ति की शक्ल देखी, उसे कपकपी महसूस हुई उसकी रीढ़ के नीचे। ऐसा लग रहा था मानो उस पर बाल्टी भर ठंडक डाल दी गई हो पानी। भेड़िया, उड़ते चाकुओं का अकेला भेड़िया। किनहोंग का दिल तेजी से धड़कने लगा। हालांकि यह खबर लगभग एक महीने पहले आई थी, लेकिन जो संभ्रांत लोग थे काफ़ी देर तक गार्ड को लोन वुल्फ ऑफ फ्लाइंग का कोई निशान नहीं मिला चाकू। उन्हें ईश्वर साम्राज्य के दो दिग्गजों का कोई निशान नहीं मिला। इसके बारे में सुनकर किनहोंग को सहजता महसूस हुई। उसने सोचा कि लोन वुल्फ का फ्लाइंग चाकू पहले ही यंगज़हौ छोड़ चुके थे। वह अभी भी यहाँ है। किनहोंग ने खुद को शांत करने की कोशिश करते हुए बुदबुदाया। इस समय किनहोंग ने देखा कि फ्लाइंग चाकू का लोन वुल्फ सिर हिलाया और उसकी ओर मुस्कुराया। किनहोंग ने स्वाभाविक रूप से जवाब दिया और टेन किंगशान को देखकर मुस्कुराए। जाओ, घर के अंदर चलें। बिना किसी हिचकिचाहट के किनहोंग ने अपनी पत्नी का नेतृत्व किया घर के अंदर।
Dot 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 dot. Tea house की दूसरी मंजिल पर टेन क्विंगशान बेहद संतुष्ट हैं। वह मुस्कुराने की इच्छा को रोक नहीं सका। किंघे, मैं आखिरकार अपने छोटे भाई किंघे से मिला। हा हा, मुझे यह नहीं पता था मेरी भाभी गर्भवती है। यह अद्भुत है, किन्हें अकेला था उससे खून का रिश्ता है। आखिरकार 22 साल बाद वे फिर मिले हैं न मिलने का। ये मुलाकात इसलिए भी अच्छी है क्योंकि उनके भाई ऐसे ही रह रहे हैं सुखी जीवन। टेन क्विंगशान को अपने दिल की गहराइयों से खुशी उमड़ती हुई महसूस हुई। मेरा भाई बहुत सुखी जीवन जी रहा है। अब मुझे चिंता करने की कोई बात नहीं है अब और। टेन क्विंगशान को सहजता और खुशी महसूस हुई। उसकी जो इच्छा थी आखिरकार 22 साल पूरे हुए। उसका अपने भाई किंघे से बात करने का कोई इरादा नहीं था और न ही उसने अपनी बात उजागर करने की योजना बनाई थी। पहचान यह है क्योंकि टेन किंगशान नहीं चाहते थे कि किंघे को पता चले कि उसका भी उसके जैसा भाई है। बात कुल मिलाकर टेन क्विंगशान के कई दुश्मन थे। उदाहरण के लिए रेडमायने परिवार। कई वर्षों तक हिटमैन रहने के बाद उसने कई दुश्मन बना लिए थे। हालांकि किंग ही देश की स्पेशल ऑपरेशन टीम के सदस्य हैं। हालांकि टेन क्विंगशान मानव जाति के बीच शिखर पर थे। किंघे टेन क्विंगशान केवल अपने भाई के घर को चुपचाप घूर सकता था। आशीर्वाद के शब्द दो। तारांकन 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 किन होंग और उनकी पत्नी ली रैन ने शयन कक्ष में प्रवेश किया। जब ली रान थे पर्दे खोलने और खिड़की खोलने ही वाली थी कि किन होंग ने उसे रोक दिया। पर्दे मत खोलो। तभी किन होंग ने अपनी सांस छोड़ी। क्या गलत? अंततः ली रैन को लगा कि कुछ ठीक नहीं है। वह व्यक्ति जो विलोती हाउस की दूसरी मंजिल पर था वह अकेला है उड़ने वाले चाकुओं का भेड़िया। किन होंग फुसफुसाए। ली रैन हैरान था। किन होंग की पत्नी और विशेष सदस्य के रूप में ऑपरेशन टीम वह स्वाभाविक रूप से गोपनीय जानकारी से अवगत थी। उड़ते चाकुओं का अकेला भेड़िया। क्या आपने कहा कि यह लोन वुल्फ था? उड़ने वाले चाकू। ली रैन ने टेन क्विंग शान को नहीं देखा। किन होंग ने सिर हिलाया और फुसफुसाया, लिटिल रैन ठीक है। का अकेला भेड़िया फ्लाइंग चाकू कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसके साथ हम निपट सकें। जैसे ही किन होंग अपनी बात खत्म करते हुए उसने अपना फोन उठाया और कहा, हेलो भाई यांग, यह मैं हूँ। मुझे उड़ने वाले चाकुओं का अकेला भेड़िया मिला। किन होंग ने सिर हिलाया और फुसफुसाया, ली रैन अब ठीक है। लोन वुल्फ फ्लाइंग नाइव्स इस तरह का डरावना व्यक्ति ऐसा नहीं है जिससे हम निपट सकें साथ। उसने जो कहा उसके तुरंत बाद किन होंग ने अपना फ़ोन निकाला और फ़ोन किया, हेलो भाई यांग, मैं हूँ, मुझे फ्लाइंग चाकू का लोन वुल्फ मिला। हाँ, वह मेरे घर से कुछ ही दूरी पर टी हाउस में है। मैं समझता हूँ। मैं बिना सोचे समझे कोई कदम नहीं उठाऊंगा। हाँ, मैं आपकी योजना बनाने का इंतजार करूंगा। सब कुछ ठीक है, समझ गया। इसके साथ ही किंग होंग ने फ़ोन रख दिया। ये कैसा था? भाई यांग ने क्या कहा? ली रैन ने पूछा। किन होंग हंसे बिना नहीं रह सके। वह क्या कह सकता है?
भाई यांग ने हमसे पूछा, कुछ भी नहीं करना है, वह खुद लोगों को नियुक्त करेगा। डॉट डॉट, हमारे पास कोई विकल्प नहीं है। बात कुल मिलाकर फ्लाइंग चाकू के लोन वुल्फ जैसी आकृति बहुत शक्तिशाली है। वे ये ऐसे लोग हैं जो चाय पीते हुए भी इत्मीनान से पी सकते हैं, जानते हैं कि कोई उन पर नज़र रख रहा है। वे ऐसा क्यों कर पा रहे हैं? इसका क्योंकि वे निडर हैं। अचानक किन्होंग ने भौहें चढ़ा ली और कहा, लिटिल रैन, अब जब मैं पीछे मुड़कर सोचता हूँ तो मैं सोचता हूँ, सोचो उड़ने वाले चाकुओं का अकेला भेड़िया पहले मुझे देखकर मुस्कुराया था। अध्याय ग्यारह अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय ग्यारह भागा हुआ दोषी चूतियान आपकी ओर देखकर मुस्कुराए। ली रैन ने आश्चर्य से कहा, हम, मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है जैसे उड़ता हुआ अकेला भेड़िया चाकुओं का कोई बुरा इरादा नहीं है। किन होंग ने आश्चर्य से कहा, वास्तव में, मैं मैंने हमेशा महसूस किया है कि उड़ने वाले चाकुओं का अकेला भेड़िया परिचित लगता है। इसका मानो मैं उससे कहीं मिल आया हूँ। हालांकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं कैसे सोचता हूँ, मैं बस याद नहीं आ रहा। अगर तुम्हें याद नहीं है तो इसके बारे में मत सोचो, ली रान ने निर्देश दिया। थोड़ी देर बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। ये भाई यांग होना चाहिए, मैं दरवाज़ा खोलूंगा। किन होंग ने वैसा ही कहा, लिविंग रूम की ओर चला गया। दरवाज़ा खोलने से पहले उसने अंदर देखा, दरवाजे पर झांकने का छेद की ऊंचाई वाला एक चश्माधारी अच्छे व्यवहार वाला व्यक्ति लगभग एक दशमलव सात पाँच मीटर दरवाजे के बाहर खड़ा था। जैसे ही वह आदमी अंदर आया, किन हांग ने दरवाज़ा बंद कर दिया। इसी समय ली रैन कमरे से बाहर आए। भाई यांग, ली रैन ने मुस्कुराते हुए स्वागत किया। लिटिल रैन, तुम गर्भवती हो, आपको इधर उधर भागना नहीं चाहिए, आराम करें, भाई यांग ने मुस्कुराते हुए कहा। भाई यांग का नाम यांग यून, मुखिया है पूरे जियांगसू में विशेष ऑपरेशन टीम और एक अत्यंत कुशल व्यक्ति। क्योंकि उड़ने वाले चाकुओं का अकेला भेड़िया और दो दिग्गज गॉड किंगडम शामिल हैं, विशेष ऑपरेशन टीम के सभी सदस्य शामिल हैं। यंग ज़हो यांग यून ने सीधे किन होंग की ओर देखा और पूछा, किन होंग, आपने मुझे बताया था कि आपने उड़ने वाले चाकुओं का अकेला भेड़िया देखा। क्या आप जांच सकते हैं कि क्या वह अभी भी है वहाँ? किन होंग ने सिर हिलाकर जवाब दिया। फिर वह लिविंग रूम में खिड़की के पास चला गया, कमरा और शटर से बाहर झांका। भाई यांग, वह अभी भी वहीं है। जैसे ही किन होंग ने बोला, यांग यून तुरंत पीछा किया। भाई यांग, देखो, वह चाय घर की दूसरी मंजिल पर है, की ओर देखने के लिए सबसे बड़ी खिड़की। वह आदमी उड़ने वाले चाकुओं का अकेला भेड़िया है। एक महिला है, उसके सामने बैठा हूँ। किन होंग ने भौहें चढ़ा ली और बुदबुदाया, ए है ना? डॉट डॉट प्रश्नवाचक चिन्ह उद्धरण चिन्ह। वो यांग यून थोड़ा आश्चर्यचकित हुआ। हाँ, मैंने पहले उस महिला को ध्यान से नहीं देखा था। मुझे उसके ऐसा होने की उम्मीद नहीं थी वहाँ। वह महिला लिन किंग है और वह यंगज़हौ शहर में काफ़ी प्रसिद्ध है। यंगज़हौ शहर छोटा नहीं है और न ही बड़ा है। इस प्रकार किन्होंग को स्वाभाविक रूप से पता था ये प्रसिद्ध व्यक्ति। यांग यून ने थोड़ा सिर हिलाया और तुरंत अपना फोन निकाला और डायल किया कोई व्यक्ति। चेन सेन, अपनी टीम को यहाँ लाओ। एट, मुझे आपकी टीम को वाइट में इकट्ठा करने की ज़रूरत है। किन्होंग के घर के सामने क्लाउड कैफे।
मेरे पास एक महत्वपूर्ण मिशन है आप। इसके साथ ही यांग यून ने फ़ोन रख दिया। किन होंग, बस यहीं रहो और कहीं मत जाओ। यांग यून ने निर्देश दिया और तुरंत किन होंग का घर छोड़ दिया। व्हाइट क्लाउड कैफे के एक निजी कमरे में यांग यून और एक साधारण व्यक्ति और ईमानदार अधेड़ उम्र का आदमी नजर आ रहा था। हेडफोन से आने वाली रिपोर्ट सुनना प्रतीत होता है सरल और ईमानदार मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति ने सिर हिलाया और कहा, boss Yang, lone wolf flying knife और लिन किंग नाम की महिला ने विलो ट्रीटी छोड़ दी है घर। मेरी टीम में से कोई व्यक्ति लिन क्विंग का अनुसरण करने का प्रभारी है, अन्य चार फ्लाइंग चाकू के लोन वुल्फ का अनुसरण करेंगे। जवाब देने के बजाय यांग यून चुपचाप इंतजार करती रही। थोड़ी देर बाद अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने असहाय मुस्कान के साथ कहा, बॉस यांग, उड़ने वाले चाकुओं का अकेला भेड़िया गायब हो गया है, जैसा कि मुझे उम्मीद थी। यांग यून ने अपना सिर हिलाया और मुस्कुराते हुए कहा, द फ्लाइंग नाइफ के लोन वुल्फ को सबसे शक्तिशाली व्यक्ति माना जा सकता है इस दुनिया में। वह एक हिटमैन था, इसलिए वह छिपने, ट्रैकिंग करने में बहुत माहिर है। रिवर्स ट्रैकिंग, उसे ट्रैक करना बेहद मुश्किल है, इसके बारे में भूल जाओ। चेन सेन, बस अपनी टीम से लिन क्विंग का अनुसरण करने के लिए कहें, शायद वह हमें सुराग दे सकती है इस मिशन में सफलता हासिल करने के लिए। डीव ग्रेटर देन हाँ, चेन सेन ने तुरंत जवाब दिया। तारांकन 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 तारांकन। टेन किंगशान प्राचीन दिखने वाली गली में इत्मीनान से चल रहा था। जो लोग मेरा अनुसरण कर रहे थे उन्हें उसी संगठन का हिस्सा होना चाहिए मेरे भाई के रूप में। टेन क्विंगशान ने निष्कर्ष निकाला, मेरे भाई की स्थिति के अनुसार उसे ऐसा करना चाहिए। जान लें कि मैं उड़ने वाले चाकुओं का अकेला भेड़िया हूँ। फिर भी टेन क्विंगशान बिल्कुल भी परवाह नहीं की। टेन क्विंगशान के दृष्टिकोण में एक विशेष एजेंट है, एक सामान्य इंसान के समान। अचानक टेन क्विंगशान के कान चुभे और उसने तुरंत गति बढ़ा दी। जैसे ही वह एक मोड़ पर पहुंचा, वहां टोपी पहने एक दुबला पतला आदमी था आगे गली। क्योंकि टेन क्विंगशान इस दुबले पतले आदमी का पीछा करना चाहता था, इसलिए वह अंदर नहीं रुका। विलो ट्रीटी हाउस बहुत लंबे समय से। हालांकि टेन क्विंगशान का कौशल उसे न केवल अपनी आंखों से देखने की अनुमति दी, वह आसानी से ट्रैक कर सकता है और उसका अनुसरण कर सकता है केवल अपने कानों का उपयोग करने वाला व्यक्ति। आज सुबह वह मेरे भाई के घर के आगे पीछे घूमता रहा तीन बार। जब भी वह वहां से गुजरता था तो उसके कपड़े बदल जाते थे। हर बार मेरे भाई के घर का निरीक्षण करें। मुझे नहीं लगता कि उसके इरादे अच्छे हैं। टेन क्विंगशान का ध्यान पूरी तरह से अपने भाई के घर पर था और रहेगा प्रत्येक राहगीर का निरीक्षण करें। टेन क्विंगशान की विशेष रूप से प्रशिक्षित स्मृति के साथ वह कभी नहीं भूलेगा कुछ भी जो उसने एक बार देखा था। इसके अलावा दुबले पतले आदमी में भेष बदलने की क्षमता बहुत कम होती है। इसके अलावा व्यक्ति की अभिव्यक्ति अजीब है। वह देख रहा है चारों ओर सावधानी बरतें। एक हिटमैन के रूप में जो सर्वोच्च शिखर पर खड़ा था, टेन क्विंगशान आसानी से कई कमजोरियां ढूंढ सकते हैं। ये स्पष्ट था कि व्यक्ति का भेष बहुत कमजोर होता है। टेन किंगशान आसानी से बता सकते थे कि उस दुबले पतले आदमी का इरादा खराब है। इस प्रकार वह इस आदमी को आसानी से कैसे जाने दे सकता था। उनके भाई किंगे उनका एकमात्र परिवार है सदस्य। टेन क्विंगशान लंबे समय से उस दुबले पतले आदमी का पीछा कर रहे हैं, लेकिन दुबले पतले आदमी ने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया।
जल्द ही वह पतला आदमी एक परिसर क्षेत्र में छह मंजिला इमारत के नीचे पहुंच गया और सीढ़ियों से ऊपर चला गया। जहां तक टेन क्विंगशान की बात है, वह सीढ़ी के पास इंतजार कर रहा था और चुपचाप सुनता रहा। तीसरी मंजिल, यह बाईं ओर का घर है। टेन क्विंगशान आसानी से बता सकते हैं जहां वह दुबला पतला आदमी सिर्फ आवाज़ें सुनकर चला गया। तुरंत टेन क्विंगशान सीढ़ियों से ऊपर चला गया। वह घर पर आया तीसरी मंजिल और उसने अपने कान लकड़ी के दरवाजे पर रख दिए। घर में धीमी आवाज़ उसे साफ सुनाई दे रही थी। हेलो बॉस ली, मैंने पहले ही उस जगह की जांच कर ली है। आपने मुझे ये कभी नहीं बताया किन्होन की एक गर्भवती पत्नी है। जब मैं किन्होन की हत्या करूंगा तो मुझे करना ही होगा उसकी पत्नी को भी मार डालो, नहीं तो उसकी पत्नी चिल्लाती तो आसपास के लोग मुझे पता चल जाएगा कि क्या हुआ और मैं बर्बाद हो जाऊंगा। इसलिए मुझे लगता है कि आपका कीमत बढ़नी चाहिए। एक लाख की बढ़ोतरी के बारे में क्या ख्याल है बॉस? ये कीमत आपके लिए कुछ भी नहीं है। जब टेन किंगशान ने दरवाजे के बाहर यह सुना तो उसे तीव्र हत्या का एहसास हुआ। उसके दिल की गहराई में इरादा, वह न केवल मेरे भाई को मारने की योजना बना रहा है, बल्कि वह मेरी भाभी को भी मारने की योजना बना रहा है। किंगे उनके परिवार के एकमात्र सदस्य हैं। टेन क्विंगशान कुछ भी अनुमति नहीं देगा, ऐसा होने वाला है। हाँ हाँ, जैसा कि मुझे उम्मीद थी, बॉस ली निर्णायक और स्पष्टवादी हैं। नहीं चिंता, मैं कार्य पूरा करने के तुरंत बाद चला जाऊंगा। निश्चिंत रहें। हालांकि किन्होंग शक्तिशाली है, मेरे मन में एक योजना है जो उसे सुनिश्चित करेगी मौत। ठीक है, बस अच्छी खबर का इंतजार करें। इससे घर में जो आदमी है रुको। टेन किंगशान ने दरवाजे का ताला पकड़ा और अपने अंदरूनी हिस्से से ताले को हिलाया ताकत। फिर उसने दरवाजे को धक्का दिया और आराम से घर में दाखिल हो गया। यह इस प्रकार था, हालांकि दरवाज़ा बंद नहीं था। वह दुबला पतला आदमी लिविंग रूम में सोफे पर इत्मीनान से लेटा हुआ था, बेसुरे गीत गुनगुनाना। रिमोट कंट्रोल हाथ में लेकर उसने ऑन कर दिया टीवी। फिर उस दुबले पतले आदमी ने दरवाजे की जांच की और एक चश्मा देखा। युवक ने धक्का देकर दरवाज़ा खोला और घर में घुस गया। फिर युवक आराम से दरवाज़ा बंद कर दिया। आप कौन हैं? वह दुबला पतला आदमी हैरान और बहुत भ्रमित था। मन ही मन सोचा, क्या मैं दरवाज़ा बंद करना भूल गया? यह असंभव है, मैं नहीं हूँ वह लापरवाह। मैं कौन हूँ? टेन क्विंगशान ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया। जैसे ही उस दुबले पतले आदमी ने बंदूक निकाली, उसकी आंखों में एक ठंडी चमक चमक उठी, बिजली की गति। फिर कुछ अजीब हुआ। जो युवक दरवाजे के सामने था अचानक सामने आ गया और तुरंत बंदूक उठा ली। क्रैक! बंदूक की नाल मुड़ गई थी। दुबले पतले आदमी के चेहरे के हाव भाव नाटकीय रूप से बदल गए। बंदूक की कठोरता स्पष्ट थी। इस शख्स ने बंदूक की नाल घुमा दी थी सिर्फ उसकी बांह की ताकत के साथ। उसके लिए किसी से जीतना कैसे संभव है? क्या यह उतना ही शक्तिशाली है? बड़े भाई, आपको किस संगठन ने भेजा है? वह दुबला पतला आदमी बहुत डरा हुआ था कि वह कांपने लगा। उसने झट से पूछा, भाई मैं चूतियान हूँ और मैं हूँ काफ़ी मशहूर। डॉट डॉट मैंने पहले घर में कुछ गलत किया था और अब वांछित हूँ पुलिस द्वारा।
बड़े भाई, अगर मैंने आपको नाराज किया हो तो कृपया चुप रहो। टेन क्विंगशान ने उदासीनता से कहा। चूतियान इतना डर गया कि वह तुरंत चुप हो गया। जब भी मैं आपसे कोई प्रश्न पूछूंगा तो आप संक्षिप्त उत्तर देंगे। टेन किंगशान की आवाज़ से कोई भावना प्रकट नहीं हुई। हालांकि उसकी ठंडी दिखने वाली आंखें चूतियान का दिल धड़कने लगा। बड़े भाई, कृपया पूछें। चूतियान ने झट से उत्तर दिया। क्या आप किन होंग और उसकी पत्नी को मारने की योजना बना रहे हैं? टेन क्विंगशान ने पूछा उदासीनता से। चूतियान एक पल के लिए ठिठक गया और झिझका। दरार। चूतियान ने टेन क्विंगशान को हिलते नहीं देखा क्योंकि उसे ये तीव्र दर्द महसूस हो रहा था उसके दाहिने हाथ में। उसका पूरा हाथ जबरदस्ती तोड़ दिया गया। यह इतना दर्दनाक था चूतियान चीखना चाहता था। हालांकि जैसे ही उसकी आंखें ठंडी निगाहों से मिली, वह ऐसा कर सका केवल अपने दांत पीसता है और चीख को वापस दबा देता है। ऐसा इसलिए था क्योंकि ऐसे में अगर वह चिल्लाता तो और भी तेजी से मर जाता। उसे इतना दर्द हो रहा था कि उसके माथे पर पसीने की बूंदें ढंक गई थीं। चूतपतियान ने कांपती आवाज में सवाल का जवाब दिया, हाँ, मैंने कुछ किया है गलत। वैसे भी पुलिस को मेरी तलाश है। चूंकि मैं पहले से ही चाहता हूं पुलिस, मैंने यंगजहो में होने पर एक और सौदा करने और इसे छोड़ने का फैसला किया। तुरंत रखें। क्या आप किन होंग के दोस्त हैं? यदि आप हैं तो मैंने एक बनाया है गलती। मैं तुरंत यंगजहो छोड़ दूंगा। बड़े भाई, क्या कुछ है? अन्यथा यह आपको परेशान कर रहा है। कृपया मुझे बताओ, तुम्हें ऐसा करने के लिए किसने कहा? टेन किंगशान की आवाज़ अभी भी भावनाहीन लग रही थी। मैं इसका उत्तर नहीं दे सकता। चूतियान ने जवाब देते हुए जबरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश की, यह नियमों के विरुद्ध है। दरार। बायां हाथ टूट गया। बेरहमी और बांह की ताकत चूतियान को मानसिक रूप से कुचल रही थी। मैंने तुमसे कहा था कि जब भी मैं कोई प्रश्न पूछूं तो उत्तर देना। मैं दोबारा पूछना नहीं चाहता। आप परिणाम जानते हैं। टेन क्विंगशान ने उदासीनता से कहा, कौन है? बॉस ली, आपको पता है। जैसे ही भागे हुए अपराधी चूतियान ने टेन किंगशान को सुना बॉस ली शब्द कहें तो उसे बहुत गुस्सा आया। उसने मन ही मन सोचा, तुम जानता था, लेकिन आप अभी भी मुझसे पूछ रहे हैं। हालांकि चूतियान के ऐसे विचार थे, उसने एक शब्द भी कहने की हिम्मत नहीं की। उसके दोनों हाथ टूटकर कुचल गए। वास्तव में टेन क्विंगशान बहुत शक्तिशाली था। मुझे उत्तर दो, टेन क्विंगशान ने कहा। कंधों पर तीव्र दर्द सहते हुए चूतियान ने गहरी सांस ली। बड़े भाई, अगर मैं आपको उत्तर दूं तो आपको मुझे मारना नहीं चाहिए। यदि आप सहमत नहीं हैं तो मैं भी नहीं मानूंगा। एक शब्द भी बोलो, भले ही तुम मुझे यातना देकर मार डालो। इससे चूतियान ने अपना दांत पीस लिया। टेन क्विंगशान पर दांत और घातक दृष्टि। टेन किंगशान ने चूतियान को उदासीनता से देखा। फिर उन्होंने उत्तर दिया, ठीक है। चूतियान ने अंततः राहत की सांस ली। चूतियान की राय में ऐसे शक्तिशाली व्यक्ति को अपने वादे को महत्व देना चाहिए। मुझसे मिंगशान कॉन्ग्लोमरेट के अध्यक्ष ली मिंगशान ने पूछा था। ली मिंगशान एक प्रसिद्ध और शक्तिशाली व्यक्ति हैं, चूतियान ने कहा। ली मिंगशान, मिंगशान कॉन्ग्लोमरेट। टेन किंगशान ने इन दोनों को रखा मन में नाम। तुरंत उसने अपना हाथ लहराया और अपनी मध्यमा उंगली को तलवार में डाल दिया। चूतियान की भौहों के बीच के क्षेत्र पर उंगली उठाए और चुभाया। चूतियान को लगा बेहोश होने से पहले उसके मस्तिष्क में दर्द हुआ।
इसके साथ ही उसने टेंग को घूर कर देखा भय और घृणा से किंगशान। इससे उनकी आंखें धुंधली हो गईं। अपनी बात न रखने के कारण वह टेंग क्विंगशान से नफरत करता था। टेंग किंगशान ने चूतियान पर ठंडी नज़र डाली। जब वह सात वर्ष का था तब से वह मृतकों के ढेर के बीच जीवित रहने के लिए संघर्ष कर रहा था। लोग सबसे भयानक हिटमैन के रूप में उसे किसी भी तरह से मारना सिखाया गया था। ज़रूरी सिर्फ एक वादे के कारण वह अपने प्रतिद्वंद्वी को कैसे जीवित रहने दे सकता है। इसके अलावा ये शख्स अपने भाई और भाभी को जान से मारना चाहता था। कोई भी व्यक्ति अपने परिवार के सदस्यों की जान को कभी खतरा नहीं पहुंचा सकता। अस्तित्व में रहने की अनुमति दी गई। इसके बाद टेंग क्विंग शान शव और मुड़ी हुई बंदूक छोड़कर घर से निकल गए। ली मिंग शान, टेंग क्विंग शान ने आंतरिक रूप से कहा। अध्याय बारह अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय बारह मिलेनियम क्रॉनिकल। एक संपत्ति जो पूरी तरह से विला की पूर्ति करती थी, स्लैंडर वेस्ट के बगल में स्थित थी यंगजहौ शहर में झील। प्रत्येक विला के लिए कम से कम पाँच भूमि क्षेत्र की आवश्यकता होगी, सौ वर्ग मीटर, और सबसे सस्ते की कीमत भी दस मिलियन होगी। संपत्ति के केंद्र में एक विला था जिसने सबसे बड़ी भूमि पर कब्जा कर लिया था। क्षेत्र और एस्टेट में एक मानव निर्मित झील के ठीक बगल में था। वे बराबर मानव निर्मित झील के एक हिस्से को उनका हिस्सा बनने के लिए विशेष रूप से अलग किया गया निजी तालाब। उस विला का दृश्य सबसे अच्छा था और स्वाभाविक रूप से वह सबसे अच्छा था उन सभी में से एक महंगा। यह विला मिंगशान कॉन्ग्लोमरेट के अध्यक्ष ली का निवास था। मिंगशान की तीसरी मंजिल पर स्थित बालकनी पर एक खुला पूल था। विला ली मिंगशान पूल में लेटे हुए थे, आराम से आकाश में तारों को देख रहे थे। आमतौर पर जब ली मिंगशान चीज़ों के बारे में सोच रहा होता है तो उसे उसमें डूबने में आनंद आता है। पूल अपने आप में। इससे उसके शरीर को आराम मिला और उसके दिमाग को बेहतर सोचने का मौका मिला चीज़ों के माध्यम से। ये ऑर्डर एक अरब डॉलर का है। मुझे इस पर अपना हाथ पाने का कोई रास्ता खोजना होगा। ली मिंगशान ने भौहें चढ़ा दी। हम ली मिंगशान को अचानक हवा का तेज झोंका और उसका ऊपरी भाग महसूस हुआ। पानी से बाहर निकला, शरीर ठंडा लग रहा था। वह मुड़कर देखने लगा, चेहरा तुरंत बदल गया। लंबी काली पैंट और छोटी बाजू वाली हरे रंग की शर्ट पहने एक युवक था, बालकनी पर खड़े दिखे। ये टेन क्विंग शान था। आप कौन हैं? तुम यहाँ कैसे मिला? ली मिंगशान शांत रहे और गहरी आवाज में बोला। उसी समय वह पूल से बाहर चला गया और नहाने का तौलिया ले आया, बगल में रखकर उसकी कमर पर बांध दिया। टेन क्विंगशान ने उसे करीब से देखा। ली मिंगशान एक परिष्कृत मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति थे, एक असाधारण सुंदरता वाला चालीस वर्ष का आदमी। जो लोग ली को नहीं जानते, मिंगशान के लिए शायद उसे समझना मुश्किल होगा। वास्तव में टेंग भी किंगशान को आने से पहले खुद एलेना से जानकारी लेनी थी। यहाँ ली मिंगशान इस वर्ष तैंतालीस वर्षीय। जब वह छोटा था तो वह चोरों के एक गिरोह का सदस्य था। वह अंततः गिरोह का नेता बन गया और गिरोह चलाना शुरू कर दिया। चोरी से मिले पैसे से किया कारोबार। इस व्यक्ति के पास लोग थे जीवन के वैध और अवैध दोनों रास्तों से उसके लिए काम करना।
इसके अलावा वहां उनके अनुयायी भी बड़ी संख्या में थे। ऐसे में उनकी संपत्ति तेजी से बढ़ी। तब से 20 साल बीत चुके हैं और ली मिंगशान की मिंगशान कॉन्ग्लोमरेट की कीमत अब 10 अरब के करीब थी। मैं तुम्हें सलाह दूंगा कि नहाने के तौलिए में छिपी हुई बंदूक का उपयोग न करें। टेन किंगशान ने उदासीनता से बात की। ली मिंगशान का चेहरा बदल गया। वह हाथ जो उसके स्नान को बांध रहा था तौलिया ने अब तेजी से भीतर से बंदूक निकाली। के लोगों के साथ काम करना कानून के दोनों पक्षों में ली मिंगशान के व्यवसायों ने कई परिवारों को प्रेरित किया था। खंडहर और उसके द्वारा संचालित अवैध धन उधार सेवाओं ने कई लोगों को धक्का दिया था। लोग आत्महत्या कर रहे हैं। वहां बहुत सारे लोग थे जिन्होंने पकड़ रखी थी उसके प्रति द्वेष। इस प्रकार अधिकांश समय वह हमेशा बंदूक से सुसज्जित रहता। जिस क्षण ली मिंगशान ने बंदूक निकाली, टेन किंगशान जो थे शुरू में दस मीटर की दूरी पर, पहले से ही उसके ठीक सामने था। आप ली मिंगशान टेन किंगशान की गति और बंदूक से आश्चर्यचकित रह गए। वह टेन क्विंगशान के हाथ में था। केवल बंदूक के यांत्रिक हिस्सों के आपस में टकराने की आवाज़ थी और बंदूक को टुकड़ों में अलग कर दिया गया। टेन किंगशान ने उसे पकड़ते हुए मुस्कुराया, बंदूक का स्टील वाला हिस्सा और उसे मोड़कर एक चोटी जैसा बना दिया। फिर उसने लापरवाही से उसे जमीन पर एक तरफ फेंक दिया। डीव ग्रेटर दैन ली मिंगशान इतना डर गए कि उनकी दिल की धड़कन तेज हो गई। हालांकि वह अभी भी अपने आप को बलपूर्वक शांत करते हुए उसके मुंह का कोना मित्रतापूर्ण हो गया। मुस्कुराने से पहले उन्होंने कहा, भाई तुम्हारे पास वास्तव में अच्छा कौशल है। इस पर विचार करें कि आप बिना आवाज़ के तीसरी कहानी तक पहुंचने में सक्षम हैं। मैं वास्तव में भरा हुआ हूं आपके लिए प्रशंसा। टेन क्विंगशान के पास किस प्रकार के कौशल होने चाहिए? अंगरक्षकों और निगरानी को सचेत किए बिना तीसरी मंजिल तक पहुंचना प्रणाली। स्टील को पकड़कर उसकी चोटी बनाने में सक्षम होना। किस तरह का क्या उसके पास कौशल है? मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछने जा रहा हूँ। टेंग में कोई बदलाव नहीं हुआ। किंगशान की अभिव्यक्ति बिल्कुल। ऐसे सुरक्षात्मक साधन सामान्य लोगों द्वारा उपयोग किए जाते हैं, धनी लोगों का उसके विरुद्ध कोई उपयोग नहीं था। किसी ऐसे व्यक्ति के रूप में जिसने यात्रा की है पूरी दुनिया अबाधित इतने वर्षों से टेन क्विंगशान का सामना कर रही है असंख्य सख्त सुरक्षा सावधानियां और प्रक्रियाएं। भाई कृपया आगे बढ़ें, ली मिंगशान ने जल्दी से कहा। टेन किंगशान ने ली मिंगशान की ओर देखा, मुझे बताओ तुम किन को क्यों मारना चाहते हो? हांग किन होन को मार डालो। ली मिंगशान आश्चर्यचकित थे। वहां ज्यादा लोग नहीं थे, इस बारे में किसे पता था। आखिरकार किनहोन नेशनल के सदस्य थे स्पेशल ऑपरेशंस ऑर्गेनाइजेशन, और यहां तक कि ली मिंगशान ने भी इसकी हिम्मत नहीं की इस बात को बेशर्मी से दूसरों को बताएं। भाई तुमने यह अफवाह कहां से सुनी? ये निश्चित रूप से बदनामी है। वे मुझे फंसा रहे हैं। ली मिंगशान ने तुरंत कहा, मैं ली मिंगशान शायद नहीं एक सम्मानित व्यवसायी माना जाता है क्योंकि मैंने भी हिंसा का सहारा लिया है जब मैं छोटा था तब हत्याएं। लेकिन भले ही तुम मुझे बहुत कुछ दो साहस, मैं अभी भी किन होन को मारने की हिम्मत नहीं करूंगा। हूँ। हवा के तेज झोंके की आवाज़ सुनकर ली मिंगशान को अपने शरीर में जबरदस्त दर्द महसूस हुआ, बाएं कान पर और उसके चेहरे के बाईं ओर। टेन किंगशान के थप्पड़ ने ली मिंगशान को उड़ने और लड़खड़ाने पर मजबूर कर दिया था। उसके पास भी था अपना नहाने का तौलिया गिरा दिया। ली मिंगशान अपनी दयनीय स्थिति में केवल पहने हुए थे उसकी तैराकी चड्डी।
भाई, तुमने ऐसा क्यों किया? ली मिंगशान ने अपना सिर उठाया और टेंग की ओर देखा। किंगशान कुछ गुस्से में। हालांकि उनकी मुलाकात टेंग किंगशान की ठंडी नज़र और शांत आवाज़ से हुई। आप बेहतर होगा कि मेरे सामने कुछ भी हास्यास्पद करने की कोशिश न की जाए। अगर आज फिर झूठ बोला तो अगले वर्ष आपकी पुण्यतिथि होगी। ली मिंगशान का दिल कांप उठा। उसके पास अराजकता के दिन थे और उसने कई हत्यारों को देखा था और क्रूर लोग। हालांकि ली मिंगशान को लगा कि जब उनसे पहले इस व्यक्ति से तुलना की गई, वे दुर्भावनापूर्ण हत्यारे बिल्कुल पालतू जानवरों की तरह थे जो अपने नुकीले दांत निकाल रहे थे और पंजे। बंदूक की बॉडी को देखने के लिए अपना सिर नीचे किया जो अब मुड़ी हुई थी। अजीब तरह से ली मिंगशान पूरी तरह से शांत हो गए। फिर उसने अपना सिर उठाया टेंग किंगशान को ये कहते हुए देखें, भाई, मेरा ली मिंगशान का कोई झगड़ा नहीं है किन्होन बिल्कुल। ये सच है कि मैंने किन्होन को मारने में मदद करने के लिए एक व्यक्ति को काम पर रखा था। हालांकि ऐसा इसलिए था क्योंकि मुझे किसी से ऐसा करने का अनुरोध प्राप्त हुआ था, अन्यथा। टेन क्विंगशान ने भौहें चढ़ा दी। एक अनुरोध प्राप्त हुआ। कौन? टेन क्विंगशान ने पूछा। ली मिंगशान ने झिझकते हुए टेन किंगशान की ओर देखा और उसकी नज़र घूम गई तेज। ली मिंगशान भयभीत हो गया और उसने कहा, ये शेन यांगमिंग है। के दो बाघ पूर्वोत्तर के शेन यांगमिंग। पूर्वोत्तर के शेन यांगमिंग के दो बाघ। टेन क्विंगशान की भौहें सतह पर आया। उसने यह उम्मीद नहीं की थी कि यह शेन यांगमिंग होगा। अंडरवर्ल्ड में पूर्वोत्तर के दो टाइगरों को काफ़ी माना जाता था शक्तिशाली स्वतंत्र हिटमैन टीम। उनमें से एक का नाम वान क्विंग था जबकि दूसरा था शेन यांगमिंग। ये दोनों ए रैंक हिटमैन थे। Two tigers of the north east काफ़ी मशहूर था। हालांकि एक साल पहले एक पूर्वोत्तर के दो बाघों में से वान क्विंग की मृत्यु हो गई। इस प्रकार ये हिटमैन समूह भंग कर दिया गया। हिटमैनों में वे लोग भी थे जो किसी विशेष प्रमुख के अंतर्गत आते थे संगठन, लेकिन ऐसे लोग भी थे जो अकेले काम करते थे। पूर्वोत्तर के दो टाइगर्स बाद के थे और विशुद्ध रूप से इसमें शामिल हो गए थे निजी हित से बाहर पेशा। ये सही है, आप शेन यांग मिंग को भी जानते हैं। ली मिंगशान मुस्कुराए कड़वा होकर बोला, भाई, चूंकि आप उसके बारे में जानते हैं तो आपको मेरे बारे में भी जानना चाहिए कठिनाइयाँ। इस क्षेत्र में शेन यांग मिंग का नाम अच्छी तरह से स्थापित है। नहीं चाहे मैं कितना भी कठोर क्यों न हो, फिर भी मैं उसे अपमानित करने का साहस नहीं कर सकता। इस समय के आसपास उसने मुझसे किन होन को मारने के लिए कहा। अगर मैं मना कर दूं तो इसे इसका संकेत माना जाएगा अनादर। मैं इसे करने के लिए कैसे सहमत नहीं हो सकता था। टेन क्विंगशान की ब्लेड जैसी नज़र ने ली मिंगशान की जांच की। शेन यांगमिंग, हम्फ। टेन क्विंगशान की निगाहें ठंडी हो गईं। ये सुनकर ली मिंगशान आश्चर्यचकित रह गए। ये रहस्यमय युवक ऐसा प्रतीत होता है कि वह किसी भी संबंध में शेन यांगमिंग से मेल नहीं खाता। यह अफसोस की बात है, लेकिन चूंकि आपने किन होन को मारने के लिए किसी को भेजा है, इसलिए मुझे सज़ा देनी होगी आप। टेन किंगशान की आवाज़ पहले की तरह ठंडी रही। नहीं, रुको, ली मिंगशान ने भयभीत होकर कहा। वह एक चतुर आदमी था, तो कैसे हो सकता है उसे समझ नहीं आया कि तेंग क्विंगशान का आशय क्या था। मुझे मत मारो, तुम मुझे मारने से कुछ हासिल नहीं होगा।
जब तक तुम मुझे बख्शोगे, मैं दे सकता हूँ। आपके पास बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं तुम्हें पूरा मिंगशान समूह भी दे सकता हूँ। ली मिंगशान को पता था कि यदि आप अक्सर नदी तट पर चलते हैं तो ऐसा होगा आपके जूतों का सूखा रहना असंभव है। इसलिए उन्होंने खुद को बचा लिया था। जब उन्हें किसी संकट का सामना करना पड़ा तो उन्होंने विदेशी खाते में बड़ी रकम जमा कर ली। भागने की जरूरत है। भले ही वह मिंगशान कॉन्ग्लोमरेट को टेंग को दे दे किंगशान, वह अभी भी एक समृद्ध जीवन शैली जी सकता था। मुझे पैसे की परवाह नहीं है, टेंग क्विंगशान ने उदासीनता से कहा। ऐसा जवाब सुनकर ली मिंगशान का दिमाग तेजी से घूमने लगा। दूसरे पक्ष को पैसे की परवाह नहीं थी। वह क्या करे? मेरे पास एक गुप्त मैनुअल है। ली मिंगशान की आंखें चमक उठीं और वह चिल्लाया, भाई, मैं जानता हूं कि तुम बहुत मजबूत हो। हालांकि मैं इंटरनल मार्शल का अभ्यास करता हूं, आज भी मैं इसमें अच्छा नहीं कर पाया हूं। हालांकि मेरे पास एक रहस्य है मैनुअल, एक ऐसा जो निश्चित रूप से यह सुनिश्चित करेगा कि आप सर्वोच्च बन जाएंगे विशेषज्ञ यदि आपको इसकी खेती करनी होती। इस समय टेंग क्विंगशान अपने चेहरे पर मुस्कान नहीं रोक सके, उत्तर दिया, गुप्त मैनुअल। एक शीर्ष विशेषज्ञ बने। आप तो बन ही गए होंगे। मार्शल आर्ट टेलीविजन श्रृंखला देखकर बहुत रोमांचित हुआ। टेन किंगशान ने पहले ही ग्रैंडमास्टर क्षेत्र प्राप्त कर लिया था और खेती की थी गॉडली टाइगर फॉर्म तकनीक। उन्हें इसका विशेषज्ञ माना जा सकता है, मानव जगत की सबसे ऊंची चोटी। इस प्रकार कौन सी गुप्त नियमावली उसे जीत सकती है? आकर्षण। नहीं, यह एक वास्तविक गुप्त मैनुअल है, ली मिंगशान ने जल्दी से कहा। जब मैं था युवा, मैं वास्तव में ईश्वरीय चोर नाम के एक छोटे संप्रदाय का शिष्य था। संप्रदाय? आह, सच कहूं तो मैं सिर्फ एक चोर था। हालांकि हमारे संप्रदाय का पतन हो गया है गटर में, और वर्तमान में एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जो उत्पादन करने में सक्षम हो अंदरूनी शक्ति। टेंग क्विंगशान को नहीं पता था कि उसे हंसना चाहिए या रोना चाहिए। ईश्वरीय चोर संप्रदाय, एक ऐसा संप्रदाय जिसके पास उत्पादन करने में सक्षम एक भी विशेषज्ञ नहीं था अंदरूनी शक्ति। हालांकि हमारे ईश्वरीय चोर संप्रदाय का एक लंबा इतिहास है और अतीत में हमारा भी ऐसे विशेषज्ञ थे जिन्होंने ग्रैंडमास्टर दायरे को प्राप्त कर लिया था। ली मिंगशान जारी रखा। वह जानता था कि जब वह इस तरह के एक महान विशेषज्ञ के साथ काम कर रहा था, गुप्त मैनुअल ही एकमात्र ऐसी चीज़ हो सकती है जो उसकी जान बचा सकती है। वह गुप्त मैनुअल जिसमें दो से अधिक लोगों के ईश्वरीय चोर संप्रदाय की विरासत थी, हजार वर्ष। इसे उस अवधि के दौरान एक ग्रैंडमास्टर विशेषज्ञ द्वारा हस्तलिखित किया गया था चीन गणराज्य के। टेन क्विंगशान ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। उसके हृदय में जिज्ञासा का भाव उत्पन्न हो गया। गुप्त मैनुअल कहाँ है? टेन क्विंगशान ने पूछा। मेरे अध्ययन कक्ष में, तीसरी मंजिल पर। ली मिंगशान ने राहत की सांस ली और जल्दी से कहा, मेरे पीछे आओ। मैं तुम्हें सलाह दूंगा कि भागने के बारे में मत सोचो। आपके पास जो कुछ अंगरक्षक हैं विला में, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, टेन क्विंगशान ने कहा। जिस क्षण ली मिंगशान को वह दृश्य याद आया जहां दूसरा पक्ष झुक गया था बंदूक की बॉडी से, उसने समझा कि शायद वो रिटायर सैनिक होंगे। वास्तव में इस स्थिति में कोई फायदा नहीं होगा। मैं अन्य विचारों को मन में लाने का साहस नहीं करूंगा। कृपया मेरा पीछा करें। टेन किंगशान तीसरी मंजिल पर अध्ययन कक्ष तक ली मिंगशान के पीछे पीछे गए। ली मिंगशान का अध्ययन कक्ष बहुत बड़ा था और वहां किताबों की एक शेल्फ थी जो ढकी हुई थी लगभग आधी दीवार।
ली मिंगशान बुकशेल्फ के पास गए और एक दबाया बुकशेल्फ के किनारे पर बटन। किताबों की शेल्फ मानो एक तरफ खुल गई। एक दरवाज़ा था। स्टील के बंद दरवाजे वाली एक तिजोरी का पता चला। ये काफ़ी अच्छे से छिपा हुआ है, टेन क्विंगशान हंसे और धीरे से कहा। ली मिंगशान ने मुस्कुराते हुए कहा, आखिरकार ये हमारे द्वारा दिया गया एक खजाना है, ईश्वरीय चोर संप्रदाय। इसके साथ ही उसने स्टील का दरवाज़ा खोला और एक बाहर निकाला प्राचीन पुस्तक जो अंदर से डोरी से बंधी हुई थी। देखो, ली मिंगशान ने किताब टेन किंगशान को दे दी। तेनव किंगशान ने इसे लिया और देखा। इस प्राचीन पर चार शब्द थे। पुस्तक जो स्ट्रिंग से बंधी थी, मिलेनियम क्रॉनिकल। वहाँ दो है, एक कोने में शब्द लियू यान। अध्याय तेरह अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय तेरह सहस्राब्दी विकास। उस प्राचीन पुस्तक को पाने के लिए ली मिंगशान का आधा शरीर अंदर था तिजोरी। इस समय ली मिंगशान ने अपने दांत भींच लिए और तेजी से अंदर घुस गया तिजोरी, जो एक सामान्य व्यक्ति की आधी ऊंचाई जितनी ऊंची थी। स्टील का दरवाज़ा फिर तुरंत बंद कर दिया गया। तिजोरी में छलांग लगाने में आधे सेकंड से भी कम समय लगा, साथ ही स्टील के दरवाजे को बंद करना। जाहिर है ली मिंगशान के पास था इस चाल का कई बार अभ्यास किया। वाह वाह! एक गुप्त कमरे में छिपने के बाद, जो केवल दो या तीन वर्ग मीटर बड़ा था, ली मिंगशान ने राहत की सांस ली। सौभाग्य से मैंने पहले ही तैयारी कर ली थी। हो, वह चाहता था कि मैं विश्वास करूं कि वह मुझे नहीं मारेगा। ली मिंगशान ने व्यंग्य किया। ली मिंगशान ने गणना की थी कि अगर कोई कभी उसे मारना चाहेगा तो उसका जवाब दिया जा सकता है। मैं इस गुप्त कमरे में एक क्रेडिट कार्ड और कई चीज़ें थीं जो लोगों को आकर्षित कर सकती थीं हिटमैन, जबकि वह स्वयं तिजोरी में भाग सकता था। कोई फर्क नहीं पड़ता कि कब, ली मिंगशान को केवल खुद पर विश्वास था। ऐसी उत्तम तैयारी के कारण ली मिंगशान ने कभी भी अपनी शक्ति नहीं खोई। बीस साल। विंग। अचानक पाँच सेंटीमीटर मोटा स्टील का दरवाज़ा वास्तव में उड़ गया ली मिंगशान की ओर। उस मोटे दरवाजे को कोई भी चीज़, यहाँ तक कि बंदूक भी नहीं भेद सकती थी। यदि टेन किंगशान क्रूर बल का प्रयोग करके दरवाजे पर हमला करना चाहता था, वह ऐसा करता इसे भयंकर टाइगर फिस्ट से मारना पड़ा। हालांकि उन्होंने ऐसा नहीं किया क्योंकि कुंडी तोड़ना उसके लिए बहुत आसान था। एक आकृति गुप्त कमरे में घुस गई। भैया आप, ली मिंगशान बोलने ही वाले थे। पूफ! एक बहुत धीमी आवाज निकली और ली में एक खूनी छेद दिखाई दिया। मिंगशान का मंदिर। ली मिंगशान निश्चल खड़े होकर गोल आंखों से आगे की ओर देख रहे थे, जो कड़वाहट से भर गए थे। उस पर नजर डाले बिना टेन किंगशान घूमा और चला गया दिल ही दिल में। तारांकन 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 उस घर के लिविंग रूम में जिसे टेन किंगशान ने किराए पर लिया था। मुझे नहीं पता कि यह मिलेनियम क्रॉनिकल किताब किस बारे में बात करती है, लेकिन लियू यान वास्तव में चीन गणराज्य के काल का एक महान ग्रैंड मास्टर है। ये कुछ ऐसा है जिसे मैं जानता हूँ। टेन क्विंगशान बहुत जिज्ञासु थे। एक अभ्यासी के रूप में आंतरिक मार्शल आर्ट में उन्हें निश्चित रूप से कुछ प्रसिद्ध का ज्ञान था। इतिहास में लोग लियू यान उपनाम विलो मन की गॉड एक दुर्लभ महान ग्रैंड मास्टर थे। बंदर संप्रदाय उस समय लियू यान की भी वही स्थिति थी। टाइगर हेडेड गार्जियन सन लुटांग।
डॉट डॉट चूंकि यह पुस्तक लियू यान द्वारा लिखी गई थी, टेंग किंगशान के पास स्वाभाविक रूप से था इसका अध्ययन करने की प्रेरणा। टेंग क्विंगशान ने मिलेनियम क्रॉनिकल खोला और पाया कि सभी शब्द पारंपरिक चीनी अक्षरों में लिखे गए थे, जो आश्चर्यजनक नहीं था क्योंकि कई प्राचीन पुस्तकें पारंपरिक चीनी शब्दकोश में लिखी गई थीं। चूंकि टेंग क्विंगशान टेंग बोलेई के शिष्य थे और चूंकि टेंग बोलेई जीवित थे विदेश में और पारंपरिक चीनी शब्दकोश को जानने के बाद उन्होंने स्वाभाविक रूप से टेंग सिखाया क्विंगशान पारंपरिक चीनी अक्षरों को भी कैसे पढ़ें और लिखें। इसलिए टेंग किंगशान अब इस पुस्तक को बड़ी आसानी से पढ़ सकते थे। मैं वास्तव में नहीं जानता था कि विलो मंकी गॉड वास्तव में इसका एक हिस्सा था चोर भगवान संप्रदाय। टेंग क्विंगशान ने जल्दी से पन्ने पलटे क्योंकि शुरुआत थी यह पुस्तक अधिकतर चोर भगवान संप्रदाय के इतिहास के बारे में बात कर रही थी। बाद किताब का लगभग एक तिहाई हिस्सा पढ़ते हुए टेंग किंगशान ने जब देखा तो रुक गए। अध्याय का शीर्षक है Martial Arts का सहस्राब्दी विकास। अध्याय की शुरुआत में पढ़ा गया हमारे ऐतिहासिक अभिलेखों की जांच करना चोर भगवान संप्रदाय और मार्शल आर्ट के ऐतिहासिक वृतांत। मुझे इसका एहसास हुआ अतीत से अब तक इनकी संख्या लगातार कम होती जा रही है, लोग ग्रैंडमास्टर दायरे तक पहुंच रहे हैं जबकि यह और भी अधिक हो गया है, अधिक मुश्किल। डी ग्रेटर दैन जब टेंग किंगशान ने इस वाक्य को देखा तो वह सिर हिलाए बिना नहीं रह सका। भी भले ही सभी संप्रदाय दावा करते हैं कि आंतरिक मार्शल आर्ट का इतिहास है एक हजार वर्ष से भी अधिक समय से अस्तित्व में है। सच तो यह है कि सबसे पुराना आंतरिक मार्शल आर्ट ताई ची जिसे झांग ने बनाया था मिंग राजवंश के दौरान वुडांग संप्रदाय का सैनफेंग लंबे समय से अस्तित्व में नहीं है हजार वर्ष। चीन के पाँच हजार साल के इतिहास में आंतरिक मार्शल कलाएं केवल एक हजार वर्ष पहले ही प्रकट हुईं। इस प्रकार कुछ हजार के बारे में क्या उससे वर्षों पहले। टेंग क्विंगशान ने इन शब्दों को पढ़ा और सहानुभूति महसूस की। शांग और झोउ राजवंश, युधर्त राज्य राजवंश, किन और हान राजवंश, तीन राज्य राजवंश, उत्तरी और दक्षिणी राजवंश, सुई और तांग राजवंश, इन सभी राजवंशों में क्या लोग लड़ाई में केवल पार्श्विक बल पर भरोसा करते थे? टेंग क्विंगशान को इस पर विश्वास नहीं हुआ। उदाहरण के लिए सुई और तांग राजवंशों में क्रांतिकारी जनरल सक्षम थे भारी शेर के आकार की पत्थर की मूर्तियों को लहराने के लिए अपने हाथों का उपयोग करें जो लगभग एक थी हजार जिन। शेर के आकार की पत्थर की मूर्तियों को लहराना और उठाना दो थे विभिन्न अवधारणाएं। ये बिल्कुल वैसा ही था जैसे कोई सामान्य व्यक्ति किसी को उठा सकता है पैकेज के सौ जिन पैक, लेकिन अगर उसे दस जिन डंबल पकड़ना था और इसे बेतरतीब ढंग से घुमाएं, उसे ऐसा करने में कठिनाई महसूस होगी। टीएल एक जिन इक्वल्स शून्य दशमलव पाँच किग्रा एक शेर की पत्थर की मूर्ति को झुलाने के लिए जिसका वजन एक हज़ार जिन था, आपको अवश्य करना चाहिए कम से कम दस हज़ार जिन उठाने की ताकत है। यहाँ तक कि टेंग क्विंगशान को भी उस तरह के शेर के आकार को लहराने के लिए अपनी सारी ऊर्जा का उपयोग करने की आवश्यकता थी। इसके अलावा पत्थर की मूर्ति को बनाए रखना उसके लिए असंभव होगा। ये शारीरिक शक्ति युद्ध में लंबे समय तक टिकी रहती है। तीन राज्यों के राजवंश में कुछ भयंकर योद्धा निर्भर होंगे अपने बल पर लाखों शत्रु सैनिकों पर आक्रमण कर रहे हैं और दुश्मन के नेता को मार डालो।
वह बहुत अविश्वसनीय था। एक ही ताकत व्यक्ति सीमित था तो शक्तिशाली सेना की उपेक्षा कैसे संभव होती लाखों सैनिकों का? ये सही है। आंतरिक मार्शल आर्ट का इतिहास लगभग एक हज़ार से शुरू हुआ वर्षों पहले, लेकिन आंतरिक मार्शल आर्ट से पहले के कुछ हज़ार वर्षों के बारे में क्या शुरू किया? टेन क्विंगशान को भी इससे हैरानी हुई, इसलिए उन्होंने पढ़ना जारी रखा। ये जानकारी एकत्र करने में मुझे दस साल से अधिक का समय लगा। अंततः मेरे पास एक मेरे मन में स्पष्ट निष्कर्ष है। मेरा निष्कर्ष सुई और तांग राजवंश से स्वर्ग की आध्यात्मिक क्यूई है और पृथ्वी नाटकीय रूप से घटने लगी। इस बिंदु तक पढ़ते हुए टेंग किंगशान के मन में हजारों प्रश्न आए। दिमाग। मैंने जो भारी मात्रा में जानकारी खोजी है उसके आधार पर वसंत और शरद युद्ध राजवंश का समय, साथ ही किन और हान राजवंश, आंतरिक मार्शल आर्ट नाम की कोई चीज़ नहीं थी। इस दौरान विशेषज्ञ उस समय वे स्वर्ग और पृथ्वी के सार को अवशोषित कर रहे थे जो आध्यात्मिक है क्यूई। वे जीवन शक्ति को क्यूई में प्रशिक्षित कर रहे थे, जिसके कारण उनके शरीर में ऐसा हुआ आंतरिक शक्ति पैदा करें। अभ्यास करने से उनकी आंतरिक शक्ति बढ़ेगी, मजबूत और मजबूत। प्रत्येक मध्याह्न रेखा को तब तक खोलना जब तक कि चरमोत्कर्ष न हो जाए हासिल। जिन विशेषज्ञों ने प्रसवोत्तर परिणति प्राप्त की थी उनके पास असीम शक्ति थी, आंतरिक शक्ति और अत्यंत शक्तिशाली थे। जब उनके मस्तिष्क में रहस्यमय चैनल खुल गए तो वे शुरू हो गए क्यूई को आत्मा में प्रशिक्षित करना। वे आत्मा को आंतरिक के साथ मिला देंगे, डेंटियन में उन्हें मजबूत और परिष्कृत करें। उसके बाद धीरे धीरे ऐसा होगा इन्हें ट्रू ओरिजिन में तब्दील हो गया, जिससे विशेषज्ञ को एक बनने की अनुमति मिल गई। जन्मजात विशेषज्ञ। एक जन्मजात विशेषज्ञ लगातार अपनी सच्ची उत्पत्ति को परिष्कृत करता है। सच के बाद उत्पत्ति पहले चरण तक डेंटियन में निरंतर शोधन से गुजरती है, खोखला दान क्षेत्र प्राप्त होगा। जब सच्चा मूल संघनित हुआ दृढ़ता में ट्रू डैन क्षेत्र का दूसरा चरण हासिल किया जाएगा। ये ट्रू डैन को पहुंचने से पहले अनगिनत सुधारों से गुजरना होगा। तीसरा चरण गोल्डन डैन क्षेत्र। गोल्डन डैन इन्हें एक्सपर्ट करेंगे, विशेषज्ञों के विशेषज्ञ बने। उनके पास अविश्वसनीय शक्ति थी। किंवदंतियों में प्राचीन काल से चला आ रहा है, जिसने बीच में आक्रमण किया अकेले लाखों सैनिक, और वह जो लाखों की सेना से लड़ा लाखों सैनिक अपने आप में सभी विशेषज्ञ थे जो इन्हें तक पहुंच चुके थे क्षेत्र। जैसे ही टेंग क्विंगशान ने ये शब्द पढ़े उन्हें अविश्वसनीय महसूस हुआ। ये कैसे संभव होगा? जन्मजात, अर्जित, मानव की आत्मा और आंतरिक शक्ति का संयोजन वास्तव में हो सकता है। सहज सच्चे मूल में परिवर्तित हो जाओ। इन्हें क्षेत्र को वास्तव में तीन अलग अलग चरणों में वर्गीकृत किया गया था, होलो डैन, ट्रू डैन और गोल्डन डैन। प्राचीन काल के दौरान the way of the golden Dan का उल्लेख अवश्य किया गया होगा। उसके लिए गोल्डन डैन के रास्ते में कदम रखते समय ये वास्तव में होना चाहिए शिखर पर पहुंचो। टेन क्विंगशान ने थोड़ा सिर हिलाया। यही एकमात्र स्पष्टीकरण हो सकता है, अन्यथा यह असंभव होगा। बताएं कि इतिहास की कुछ प्रसिद्ध शख्सियतें जैसे मेडेन यू, शी, क्यों यांग और अन्य ग्रैंडमास्टर इतने शक्तिशाली थे। इसके अलावा वहाँ बहुत सारे थे अभिलेख जो तीनों के दौरान प्राचीन चिकित्सकों को संदर्भित करते हैं संप्रभु और पांच सम्राटों की अवधि क्यूई रिफाइना के रूप में।
शायद उन्हें ऐसा इसलिए कहा गया क्योंकि उन्होंने आध्यात्मिक क्यूई को परिष्कृत किया स्वर्ग और पृथ्वी। टेन क्विंगशान ने पढ़ना जारी रखा, लेकिन सुई और तांग राजवंशों से शुरू होकर स्वर्ग की आध्यात्मिक क्यूई और पृथ्वी अचानक तेजी से गिरी। इसलिए सुई और तांग राजवंश के कई योद्धा और नायक इसे ग्रैंडमास्टर्स का अंतिम बैच माना जाना चाहिए। ली युआन की पसंद बा किंग क्यूोंग और अन्य को सक्षम होने के लिए जन्मजात दायरे तक पहुंचना होगा बिना थके हजारों जिन विशाल वस्तुओं को लहराना। क्या लिखा था पुस्तक में? तेन किंगशान के हृदय में एक प्रतिक्रियात्मक राग उत्पन्न हुआ। तेन क्विंगशान स्वयं पहले ही मानव जगत के शिखर पर पहुंच चुके थे, फिर भी वह अपने दोनों हाथों में एक बाघ के आकार की पत्थर की मूर्ति पकड़े हुए है और फिर लहरा रहा है। इन हजारों जिन वस्तुओं से एक लंबी लड़ाई लड़ी जाएगी टेन क्विंगशान के लिए असंभव। इसके अलावा सुई और तांग राजवंशों के कई संप्रदायों के रिकॉर्ड के आधार पर और बाद में विशेषज्ञों की संख्या लगातार कम होती गई। अंततः एक भी जन्मजात विशेषज्ञ दोबारा सामने नहीं आया। की शुरुआत के बाद सांग राजवंश यहां तक कि आध्यात्मिक क्यूई को अवशोषित कर रहा है और इसे आंतरिक रूप से परिष्कृत कर रहा है, ताकत लगभग असंभव हो गई। जैसे ही टेन क्विंगशान ने पढ़ा, उसका दिल आह भर गया। सबसे पहले कोई भी दोबारा जन्मजात दायरे को प्राप्त करने में सक्षम नहीं था और बाद में कोई भी नहीं अब इसका अभ्यास करने में सक्षम था। विशेषज्ञों की संख्या जितनी कम होगी, सोंग राजवंश उतना ही कमजोर हो जाएगा। प्रशिक्षित करने के लिए स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक क्यूई को अवशोषित करने का मार्ग किसी की आंतरिक शक्ति बाधित होती थी। सोंग राजवंश के लोग ऐसा करते थे, जाहिर तौर पर दूसरे तरीके के बारे में सोचें। टेन क्विंगशान ने थोड़ा सिर हिलाया। प्राचीन काल में केवल असंस्कृत लोग ही अपनी शारीरिक शक्ति का प्रशिक्षण लेते थे, क्योंकि आंतरिक शक्ति उत्पन्न करने के लिए शारीरिक शक्ति के प्रशिक्षण पर निर्भर रहना पड़ता है लगभग असंभव था। बाहर से भीतर की ओर अभ्यास करना भी था कठिन। हालांकि जब शुद्ध रूप से स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक क्यूई को अवशोषित किया गया था, आंतरिक शक्ति प्रतिभाशाली लोगों की पीढ़ियों को उत्पन्न करने में असमर्थ समाधान पर शोध करने के लिए स्वयं को प्रतिबद्ध किया। समय के साथ धीरे धीरे वहां वे लोग थे जो स्टंप पर खड़े होने और अन्य तकनीकों पर निर्भर थे आंतरिक शक्ति उत्पन्न करें। उदाहरण के लिए इतिहास में यूफी का योद्धा प्राचीन काल में सोंग राजवंश एक योद्धा था जो अभ्यास करता था आंतरिक शक्ति उत्पन्न की। लेकिन सांग राजवंश में आंतरिक मार्शल आर्ट मुश्किल से ही प्रारंभिक अवस्था में था रूप। केवल बहुत कम भाग्यशाली व्यक्ति ही आंतरिक शक्ति उत्पन्न कर पाते हैं। ग्रैंड मास्टर तक पहुंचते हुए उनके पूरे शरीर के शिरोबिंदु को खोलना क्षेत्र बिल्कुल असंभव था। मिंग के दौरान युआन राजवंश की छोटी अवधि से गुजरने के बाद राजवंश वुडांग संप्रदाय के झांग सानफेंग पहले व्यक्ति होने चाहिए आंतरिक मार्शल आर्ट का अभ्यास करें और इसके शिखर तक पहुंचें। उसने सब कुछ खोलकर रख दिया। उसके शरीर के मेरिडियन और उसकी मांसपेशियों, त्वचा, मांस की ताकत में वृद्धि हुई और हड्डियां उनकी अधिकतम सीमा तक। साथ ही इसी काल से प्रारंभ होने वाली व्यवस्था आंतरिक मार्शल आर्ट अंततः पूर्ण हो गया। फिर ताई ची, जिंगी मार्शल कला, आर्ट ट्राइग्राम पाम।
Dot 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 और कई अन्य प्रकार की मार्शल आर्ट की शुरुआत हुई, एक एक करके प्रकट हों। टेंग क्विंगशान ने शुरू से अंत तक पढ़ा और बेहद दुखी महसूस किया। वह केवल आह भर सकता था और एक भावनात्मक टिप्पणी कर सकता था। लोगों की अपने परिवेश के अनुकूल ढलने की क्षमता वास्तव में बहुत मजबूत थी। प्राचीन काल में स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक क्यूई प्रचुर मात्रा में थी और लोगों ने आध्यात्मिक क्यूई को आत्मसात करना और आंतरिक शक्ति होने तक प्रशिक्षण लेना सीखा उत्पन्न। इन्हें ट्रू ओरिजिन का निर्माण होने तक उन्होंने प्रशिक्षण भी लिया। हालांकि स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक क्यूई में भारी कमी आई। क्या क्या मनुष्य ऐसा कर सकते हैं? कई सौ वर्षों तक खोज करने के बाद और एक के प्रयासों के माध्यम से अज्ञात संख्या में प्रतिभाशाली लोग अपनी जवानी और समय बर्बाद कर रहे हैं। आंतरिक मार्शल आर्ट धीरे धीरे अस्तित्व में आया। इस आधुनिक काल तक आंतरिक मार्शल आर्ट की व्यवस्था थी इस हद तक सुधारा और परिपूर्ण किया गया कि वहां ईश्वरीय बाघ का रूप दिखाई देने लगा। तकनीक ब्लैक टोटोइस का बोल्डर और ड्रैगन कार्प असेंशन आया अस्तित्व में, विशेष कौशल जिनका केवल अभ्यास किया जा सकता था ग्रैंड मास्टर्स। वसंत और शरद ऋतु युद्ध राजवंश और किन की अवधि के दौरान हान राजवंशों के दौरान उस समय के लोग वास्तव में इस स्तर तक पहुंच सकते थे बाह्य से आंतरिक की ओर अभ्यास करना। वास्तव में परिष्कृत करने की यह प्रक्रिया परिवर्तन की प्रक्रिया थी क्यूई में जीवन शक्ति और क्यूई का आत्मा में परिवर्तन। प्राचीन काल में जीवन शक्ति का क्यूई में परिवर्तन में जीवन शक्ति के सार को संदर्भित किया गया है दुनिया, स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक क्यूई। लेकिन अब ये जीवन शक्ति मानव शरीर की ऊर्जा और रक्त को संदर्भित किया गया है। लियू यान ने पुस्तक में उल्लेख किया है, ऊर्जा को अवशोषित करने में असमर्थ होने के कारण परिवेश, हम केवल मानव शरीर में सार को अवशोषित कर सकते हैं। इस प्रकार आंतरिक मार्शल आर्ट का अभ्यास करने वाले विशेषज्ञ अधिकतर बहुत बड़े खाने वाले थे। एक ही भोजन में आधा मेमना खाना वास्तव में सामान्य था। चूंकि उन्हें करना पड़ा रक्त से बड़ी मात्रा में सार को परिष्कृत करने के लिए उन्हें स्पष्ट रूप से खाना पड़ा और भी बहुत कुछ। टेंग क्विंगशान ने सिर हिलाया। दरअसल वह खुद भी बहुत ज़्यादा खाने वाला था। आंतरिक मार्शल आर्ट का अभ्यास करने के लिए आपके पास एक मजबूत शरीर होना चाहिए, साथ ही ऊर्जा और रक्त का पर्याप्त स्तर। केवल जब सार और रक्त एक निश्चित सीमा तक पहुंच गया, क्या कोई इसे धीरे धीरे परिष्कृत कर पाएगा? आंतरिक शक्ति ए अध्याय चौदह अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय चौदह संसारों को पार करना। आंतरिक मार्शल आर्ट पहले पूरे शरीर की ताकत को बढ़ाता है, आंतरिक शक्ति को परिष्कृत करना, जिस बिंदु पर किसी को इसमें शामिल किया जाएगा ग्रैंडमास्टर क्षेत्र। वास्तव में ये जीवन शक्ति को क्यूई में परिष्कृत करने का चरण है। प्राचीन लोग मस्कुलोस्केलेटल व्यायाम पर ध्यान नहीं देते थे। मैं उनके विचार से वह एक महत्वहीन मार्ग था। उनका ध्यान पूरी तरह से था आसपास के आकाश और पृथ्वी से आध्यात्मिक क्यूई लेने पर ध्यान केंद्रित किया, आंतरिक शक्ति को निखारना। आखिरकार प्राचीन अतीत में आध्यात्मिक क्यूई थी पर्यावरण में प्रचुर मात्रा में है और विशेषज्ञ इसे बहुत अधिक आंतरिक रूप से परिष्कृत कर सकते हैं ताकत, जिसे उनके डेंटियन में भी संग्रहित किया जा सकता था। हमारा आंतरिक मार्शल कला किसी के रक्त के अंदर की ऊर्जा को परिष्कृत करने बल्कि उसके उत्पादन पर आधारित है। आंतरिक शक्ति काफ़ी मामूली होती है और इसका अधिकांश भाग मेरिडियन में संग्रहीत होता है, न कि मेरिडियन में डेंटियन।
जब टेंग क्विंगशान ने यह पढ़ा तो वह घबरा गए। अब लड़ाइयों में आंतरिक शक्ति ही गौण थी। ज़्यादातर लोगों ने इस पर भरोसा किया मांसपेशियां, हड्डियां और शारीरिक शक्ति। प्राचीन लोग केवल अपनी शक्तिशाली आंतरिक शक्ति पर भरोसा करते थे। आखिरकार प्राचीन चिकित्सक समृद्ध थे या अधिक सटीक रूप से उनके पास था बहुत अधिक आंतरिक शक्ति। आधुनिक चिकित्सक गरीब थे, उनके आंतरिक ताकत इतनी नगण्य थी कि इसे उनके पास संग्रहित करने की भी आवश्यकता नहीं थी डेंटियान। लेकिन जब आंतरिक मार्शल आर्ट और प्राचीन अभ्यासों की तुलना की जाती है लोग आंतरिक मार्शल आर्ट में केवल कमजोरियां ही नहीं हैं, बल्कि कुछ कमजोरियां भी हैं खुद के नुकसान और फायदे। सबसे बड़ा नुकसान यह है कि प्राचीन लोग हमसे कहीं ज़्यादा ताकतवर थे, कभी भी बन सकता है। सबसे बड़ा फायदा यह है कि इंटरनल Martial Arts के ग्रैंड मास्टर्स को है उनके मेरिडियन को पूरी तरह से खोल दिया। प्राचीन लोगों के लिए किसी की शिरोबिंदु को खोलना बेहद कठिन था। अभी रेन और डू मेरिडियन को खोलना एक उल्लेखनीय माना गया उपलब्धि। जब टेंग क्विंगशान ने यह कथन पढ़ा तो वह मुस्कुराए। दरअसल आजकल एक्सपर्ट्स के लिए उन्होंने पूरी तरह से रास्ता खोल दिया है उनके शरीर के मेरिडियन, चाहे वह आठ असाधारण याम्योत्तर हो या उनके पास बारह मानक याम्योत्तर या उससे भी छोटी याम्योत्तर थी, उन सभी को खोला। इस प्रकार उनकी आंतरिक शक्ति तुरंत किसी भी हिस्से तक पहुंच सकती थी उनका शरीर। जब मैंने शोध करना शुरू किया तो मुझे समझ नहीं आया कि आंतरिक शक्ति प्राचीन अभ्यासकर्ता अधिक मजबूत थे, उनके लिए प्रसार करना आसान होना चाहिए ऊर्जा उनके शिरोबिंदु के माध्यम से। तो उन्हें ऐसा क्यों लगा कि ये बहुत है हमसे भी अधिक कठिन? टेन क्विंगशान ने थोड़ा सिर हिलाया। मेरी जांच और समझ के बाद मैंने कुछ निष्कर्ष निकाले। प्राचीन अभ्यासकर्ता आसपास की ऊर्जा में व्यस्त रहते हैं। वे पर्याप्त आंतरिक शक्ति जमा करेंगे और शक्तिशाली आंतरिक शक्ति पर भरोसा करेंगे मेरिडियन के माध्यम से धीरे धीरे आगे बढ़ने की ताकत। ये तरीका सफाई जैसा है एक नदी के ऊपर और कीचड़ और कचरे को किनारों पर धकेलना। उतनी ही अधिक बर्बादी एक तरफ धकेल दिया जाए तो नदी का तल उतना ही संकरा हो जाएगा। मेरिडियन को खोलने की प्रक्रिया में बहुत सारी अशुद्धियां बाहर निकल जाती हैं शरीर। हालांकि बहुत सारी अशुद्धियां भी दूसरे में धकेली जा रही हैं मेरिडियन भी। टेन क्विंगशान ने चुपचाप सिर हिलाया। हर बार जब वे एक मेरिडियन चैनल खोलते हैं तो इससे अशुद्धियां उत्पन्न होती हैं, अन्य मेरिडियन के भीतर अधिक संकेंद्रित हो जाते हैं, जिससे ये भी बना अगली मध्याह्न रेखा को खोलना अधिक कठिन है। टेन क्विंगशान पूरी तरह से था इस कटौती से मंत्रमुग्ध होकर। तो प्राचीन चिकित्सक जो खोल सकते थे उनके आठ असाधारण याम्योत्तर और बारह मानक याम्योत्तर अत्यंत दुर्लभ थे। जहां तक कुछ छोटी याम्योत्तरों को खोलने की इच्छा का प्रश्न है, यह उनके लिए लगभग असंभव था। टेन क्विंगशान सहमत हुए। विधि ने परिणाम निर्धारित किया। प्राचीन लोगों की पद्धति पूरी तरह से किसी को खोलने के लिए पार्श्विक बल पर निर्भर थी मेरिडियन। आंतरिक शक्ति के बल पर वे लगातार और अधिक धक्के लगाते रहे में अशुद्धियां, इसलिए स्वाभाविक रूप से इससे गुजरना और अधिक कठिन हो जाएगा। हालांकि ये प्राचीन लोगों की गलती नहीं थी, इसका मुख्य कारण ये था उन्होंने अतिरिक्त आंतरिक शक्ति पर अधिक ध्यान केंद्रित किया। लेकिन हमारी आंतरिक मार्शल आर्ट वैसी नहीं है। डीप ग्रेटर दैन आंतरिक मार्शल आर्ट पूरे शरीर का व्यायाम करता है, चाहे वह कोई भी हो, मांसपेशी, प्रावरणी, हड्डी आदि।
डॉट डॉट सभी को अभ्यास में शामिल किया गया है। फिर भी मेरिडियन को अक्सर उत्तेजित किया जाता है और बड़ा होने के लिए प्रेरित किया जाता है। से मेरिडियन, फिर अशुद्धियाँ धीरे धीरे छिद्रों से बाहर निकल जाती हैं। क्योंकि हमारी आंतरिक शक्ति नगण्य है, यह अशुद्धियों को अंदर नहीं धकेलती अन्य मेरिडियन, बल्कि बाहर। कई वर्षों के अभ्यास के साथ अशुद्धियाँ बाहर प्रवेश करती रहेंगी। एक दिन हम सब कुछ पार कर सकते हैं, मेरिडियन और ग्रैंडमास्टर दायरे तक पहुंचें। टेन क्विंगशान हंसे। वह स्वयं आंतरिक मार्शल आर्ट विशेषज्ञ थे, इसलिए उन्हें पता था कि यह सच है। यदि प्राचीन प्रशिक्षण पद्धति में आंतरिक शक्ति पर बलपूर्वक भरोसा करना था अशुद्धियां निकालें, तो आज की आंतरिक मार्शल आर्ट होगी मेरिडियन और यहाँ तक कि शरीर के सभी हिस्सों को मजबूत बनाना छिद्रों से जुड़े छोटे मेरिडियन। प्रशिक्षण की प्रक्रिया में मेरिडियन की शाखाओं में अशुद्धियां छिद्रों से बाहर निकल जाएगा। स्वाभाविक रूप से अशुद्धियां प्रमुख हैं। मेरिडियन धीरे धीरे कुछ ऑफशूट चैनलों में प्रवाहित होंगे और फिर बाहर निकल जाएंगे छिद्रों के माध्यम से। चुपचाप प्रत्येक प्रमुख मेरिडियन से सभी अशुद्धियां शाखाओं वाली मध्याह्न रेखा से होकर गुजरेगा और अंततः बाहर रिस जाएगा छिद्र। प्राचीन लोगों के बारे में क्या? उन्होंने अपनी शाखाओं में बड़ी मात्रा में अशुद्धियां निचोड़ ली शुरुआत, जिससे छोटी मध्याह्न शाखाएं पूरी तरह से अवरुद्ध हो गईं। रुकावट कभी भी अव्यवस्था से बेहतर नहीं होती, यही सिद्धांत था। आंतरिक मार्शल आर्ट ग्रैंडमास्टर्स ने हर हिस्से को मजबूत करके शुरुआत की। उनका शरीर सरलतापूर्वक अशुद्धियों को स्वाभाविक रूप से बाहर निकालने का कारण बनता है। इसलिए मेरिडियन को खोलने की योग्यता से आंतरिक मार्शल का अभ्यास कलाएं प्राचीन काल की प्रशिक्षण पद्धतियों से कहीं अधिक उत्कृष्ट होनी चाहिए। लोग इस निष्कर्ष को देखकर टेन क्विंगशान अधिक सहमत नहीं हो सके, क्योंकि केवल कुछ ही थे प्राचीन लोग अपनी सभी मध्याह्न रेखाओं को खोलने में सक्षम थे। मैं कभी कभी सोचता हूं कि अगर आंतरिक मार्शल आर्ट हो तो क्या होगा। ग्रैंडमास्टर युधर्त शांग और जो राजवंशों में लौट सकते थे राज्य राजवंश, या यहाँ तक कि किन और हान राजवंश, उस अवधि तक जब स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक क्यूई प्रचुर मात्रा में थी। उनके मेरिडियन के साथ पूरा शरीर खुल गया और उनमें प्राचीन रहस्य का अभ्यास करने की क्षमता आ गई। कौशल इस आंतरिक मार्शल आर्ट ग्रैंड मास्टर की उपलब्धियां होंगी असीमित। अंत में उस काल के आंतरिक मार्शल आर्ट ग्रैंड मास्टर चीन गणराज्य के लोग स्पष्ट रूप से दुखी थे। शक्तिशाली लोगों को अकेलापन महसूस हुआ। ये विलो मन की गॉड ग्रैंड मास्टर चीन गणराज्य काल का है, दुनिया के शिखर पर भी खड़ा था, लेकिन जब उसे पता चला प्राचीन काल के प्रशिक्षण में वास्तव में तीन प्रमुख जन्मजात क्षेत्र थे विशेषज्ञों, उसका हृदय इसकी इच्छा कैसे नहीं कर सकता था। टेन क्विंगशान ने विलो मन की गॉड द्वारा लिखित इस लंबी थीसिस को पढ़ा। उसके हृदय में अनंत भावनाएं उमड़ पड़ीं। मुझे सुदूर प्राचीन काल में जन्म न ले पाने से नफरत है। टेन क्विंगशान ने आह भरी और एक भावनात्मक टिप्पणी की। इस आधुनिक समाज में उन्हें पहले से ही अभ्यासी दुनिया के शिखर पर माना जाता था, लेकिन अंदर प्राचीन युग में उन्हें केवल एक साधारण विशेषज्ञ माना जाता था जो ऐसा नहीं कर सकते थे यहाँ तक कि सहज क्षेत्र के द्वारों को भी स्पर्श करें। विशेषज्ञों के साथ अवधि के रूप में बादलों के समान असंख्य। बस इसकी कल्पना करके टेन क्विंगशान मदद नहीं कर सका। उसके गर्म खून को उबलता हुआ महसूस करो। मैं वास्तव में नहीं जानता कि आध्यात्मिक क्यूई इतनी तेजी से क्यों कम होने लगी। सुई और तांग राजवंश। तेन क्विंगशान ने विचार करते हुए खुद से कहा और तुरंत मिलेनियम क्रॉनिकल पढ़ना जारी रखा।
मिलेनियम क्रॉनिकल, ये पुस्तक वास्तव में एक ऐसी पुस्तक थी जिसने इसे दर्ज किया चोर भगवान संप्रदाय की प्रशिक्षण विधि। पुस्तक के पिछले हिस्से में केवल प्रशिक्षण विधियों के बारे में बात की गई थी, मन की फिस्ट बुनियादी बातों से लेकर ग्रैंडमास्टर क्षेत्र तक। हालांकि एक ऐसी व्यवस्था थी जिसका पालन करना आम लोगों के लिए बेहद कठिन था। आंतरिक शक्ति उत्पन्न होने तक प्रशिक्षण लेना, ग्रैंडमास्टर बनना तो दूर की बात है। हूँ, जब टेंग किंगशान आखिरी बार पलटा तो आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सका कुछ पन्ने। माइथीफ गॉड संप्रदाय ने गुप्त कलाओं की कई प्राचीन पुस्तकें हस्तांतरित की हैं। प्रारंभ में मैंने इन गुप्त अभिलेखों को गंभीरता से नहीं लिया। हालांकि केवल प्राचीन प्रशिक्षण विधियों के रहस्यों पर शोध करने के बाद मुझे इसका एहसास हुआ ये गुप्त अभिलेख सत्य थे। फिर भी आध्यात्मिकता में भारी कमी के कारण क्यूई गुप्त कला की ये किताबें बेकार हो गईं। प्रशिक्षण के रहस्यों के अलावा एक और शीर्ष किंग गोंड गुप्त कला थी, क्रॉसिंग वर्ल्ड्स कहा जाता है। ये प्राचीन गुप्त कला विधि नहीं बताती आंतरिक शक्ति के प्रशिक्षण का, ये केवल आंतरिक शक्ति का उपयोग करने का एक तरीका है। मेरे पास है पहले से ही 20 वर्षों से ग्रैंडमास्टर दायरे में है और उन्होंने बहुत सारी संपत्ति अर्जित कर ली है, बड़ी मात्रा में आंतरिक शक्ति। कुछ प्रयोग करने के बाद मैं मैंने पाया कि इसे केवल एक बार करने के बाद मेरी आंतरिक शक्ति पूरी तरह से खत्म हो गई थी, ग्रहण किया हुआ। मैं केवल आह भर सकता था और अपने आप से एक भावनात्मक टिप्पणी कर सकता था। प्राचीन लोगों की आंतरिक शक्ति सचमुच बहुत प्रचुर थी। जैसे ही टेंग क्विंगशान ने यहाँ तक पढ़ा, वह फूट फूट कर मुस्कुराने से खुद को नहीं रोक सका। आधुनिक समय की आंतरिक Martial Arts की लड़ाइयों में ग्रैंडमास्टर्स ऐसा कर सकते थे, केवल कभी कभार ही आंतरिक शक्ति का एक माप बाहर निकालते हैं। आखिरकार राशि उनके शरीर में आंतरिक शक्ति इतनी कम थी कि उसे डेंटियन में संग्रहित किया जा सकता था, अनावश्यक था। फिर भी प्राचीन काल में ये कहा जाता था कि अभ्यास करने वाले सक्षम थे डेंटियन को पूरी तरह से आंतरिक शक्तियों से संतृप्त करें। कितनी मात्रा में आंतरिक ताकत वह होगी? मैं विलो मंकी गॉड अपनी चपलता पर सबसे अधिक गर्व करता हूँ, लेकिन मुझे इसका एहसास हुआ जब मैं इस क्रॉसिंग वर्ल्ड्स का प्रदर्शन करता हूँ, भले ही यह सिर्फ एक बार हो, मेरा आंतरिक ताकत पूरी तरह खत्म हो गई। फिर भी इस कला की गति सचमुच बहुत तेज, इतनी तेजी से कि मैं इस गुप्त कला के लुप्त होने को सहन नहीं कर सका और इसलिए मैंने इसे पुस्तक के पीछे दर्ज किया। मिलेनियम क्रॉनिकल पुस्तक के अंतिम कुछ पन्ने इसका दस्तावेजीकरण करते हैं। संप्रदाय की शक्तिशाली तकनीक क्रॉसिंग वर्ल्ड। गुप्त कला की यह पुस्तक वसंत ऋतु के दौरान बहुत कीमती रही होगी, शरद युद्ध राजवंश और किन और हान राजवंश। हालांकि इस काल में गुप्त कला की यह पुस्तक केवल संग्रह ही बन सकी। इसका व्यवहारिक उपयोग पहले से ही बहुत छोटा था। केवल एक प्रदर्शन के बाद से कला के कारण एक आंतरिक मार्शल आर्ट ग्रैंड मास्टर को अपना सब कुछ खर्च करना पड़ेगा अंदरूनी शक्ति। यदि हाँ, तो वास्तव में इसका उपयोग करने का साहस कौन करेगा? ये बेहद होगा। लड़ाई के दौरान आंतरिक शक्ति न होना खतरनाक है। क्रॉसिंग वर्ल्ड्स, मुझे आश्चर्य है कि यह कितना शक्तिशाली है। टेन क्विंग शान शुरू हुआ हर विवरण को पढ़ना। क्रॉसिंग वर्ल्ड्स के वर्णन के अनुसार यदि क्रॉसिंग वर्ल्ड्स था प्रदर्शन तब किया गया जब एक ग्रैंडमास्टर इनेट के गोल्डन डेन तक पहुंच गया था। दायरे ग्रैंडमास्टर उच्चतम स्तर का प्रभाव प्राप्त कर सकता है। Crossing worlds close it worlds apart. कचरा। टेन क्विंग शान ने तकनीक की जांच की और आहें भरने के अलावा कुछ नहीं कर सके।
जैसे ही सूरज उगा, उस घर के आंगन में, जिस पर तेन किंगशान का कब्जा था, एक आकृति एक अजीब पैटर्न में कदम रख रही थी। ठोस जमीन पर वहां थे खोखले पैरों के निशान। खोखले पैरों के निशान टेन किंगशान के पदचिन्ह थे। क्रॉसिंग वर्ल्ड्स के वर्णन के अनुसार जानबूझकर रौंदा गया। वह तो इस गुप्त कला में लिखे लेखों के अनुसार लगातार प्रशिक्षण लेना शुरू किया। ये क्रॉसिंग वर्ल्ड्स का सबसे बुनियादी फुटवर्क था, जो देखने में सरल लगता था लेकिन वास्तव में असीमित रहस्य समाहित हैं। ये फुटवर्क वास्तव में काफ़ी अजीब है। टेन क्विंगशान ने अभ्यास किया देर से गुप्त मैनुअल के निर्देशों के अनुसार फुटवर्क पैटर्न रात में अब तक। जैसे जैसे उसका अभ्यास में व्यतीत होने वाला समय लंबा होता गया, टेन किंगशान को धीरे धीरे एहसास हुआ कि इस फुटवर्क में एक विशेष अनुक्रम है, एक अनुक्रम जिसे तर्क द्वारा वर्गीकृत नहीं किया जा सका। हालांकि टेन क्विंगशान इसे महसूस कर सकते थे। सिर्फ इस फुटवर्क का अभ्यास करना बेकार होगा। प्रशिक्षित चपलता का स्तर जिंदगी के मेरे बारह रूपों के माध्यम से इस फुटवर्क से कमजोर नहीं है। टेन किंगशान रुक गया। ऐसा लगता है जैसे मुझे वास्तव में इसे आंतरिक शक्ति के साथ करना होगा इस क्रॉसिंग वर्ल्ड्स फुटवर्क को अपनी असली ताकत दिखाने के लिए। टेन क्विंगशान अतीत में एक महान हिटमैन थे, इसलिए निश्चित रूप से उनके पास अच्छा प्रदर्शन था। याद, ये क्रॉसिंग वर्ल्ड्स केवल कुछ ही लोगों के पास गुप्त कलाओं की पुस्तक है। इसमें हजार शब्द, फुटवर्क की तीन छवियां और मेरिडियन की छह छवियां थीं। टेन क्विंगशान ने सभी को पूरी तरह से याद कर लिया है। आइए इसे आजमाएं और देखें कि यह क्रॉसिंग वर्ल्ड्स कितना शक्तिशाली है। टेन क्विंगशान को अपने दिल में खुजली महसूस हो रही थी। के दौरान ग्रैंडमास्टर की तरह चीन गणराज्य की अवधि विलो बंदर भगवान वह विरोध नहीं कर सका, प्रलोभन दिया और कुछ प्रयोग करने का निर्णय लिया। आंतरिक शक्ति बढ़ते द्वार से निकलकर सीधे समुद्र की ओर जाती है। रक्त विश्वासघाती प्रमुख क्षेत्र शांगकिन राजधानी तक और फिर लौट रहा हूँ। टेन क्विंगशान को अभी भी विधि स्पष्ट रूप से याद है। उसके शरीर में आंतरिक शक्ति का संचार हो रहा है। जबकि आंतरिक शक्ति शरीर के भीतर घूमता हुआ टेन क्विंगशान का पूरा शरीर रूपांतरित होता दिख रहा था बिजली की चमक में जैसे ही उसने सामने की ओर जोरदार गोली चलाई। वाह! एक झटके में वह आंगन से गायब हो गया। रुकना! टेन क्विंगशान ने अचानक आंतरिक शक्ति का संचार बंद कर दिया। पलक झपकते ही मैं सचमुच आंगन से बाहर छलांग लगा दी। मैं शायद आगे बढ़ गया कम से कम तीस मीटर। टेन किंगशान ने अपना सिर घुमाया और महसूस किया कि वह था पहले से ही यार्ड के बाहर छोटे जंगल में। टेन किंगशान इससे हैरान थे। ये भयावह गति। यदि वह एक बाघ छलांग लगाता तो वह दस छलांग लगा सकता था मीटर। फिर भी ये केवल पलक झपकते ही था और वह तीस पार कर चुका था मीटर दूर। आंतरिक शक्ति का उपयोग बहुत जल्दी हो गया था। मेरे तुरंत बाद में रुक गया, इसे सक्रिय किया, फिर भी मेरी आधी आंतरिक शक्ति पहले ही खत्म हो चुकी थी। टेन किंगशान को थोड़ा समझ आया कि विलोमन की गॉड ने क्या कहा था। यदि टेन किंगशान ने स्वयं थोड़ी धीमी प्रतिक्रिया व्यक्त की थी, आंतरिक शक्ति की थोड़ी सी मात्रा उसके शरीर में सब कुछ खत्म हो जाएगा। अविश्वसनीय। हालांकि मैं अपनी आंतरिक शक्ति को इस तरह बर्बाद करने का साहस नहीं करूंगा लड़ाई के दौरान। टेन क्विंगशान ने आह भरी और खुद से कहा, ये क्रॉसिंग वर्ल्ड्स किंग गोंड वास्तव में अद्भुत था, लेकिन आंतरिक शक्ति का व्यय बहुत चौंकाने वाला था।
अध्याय पंद्रह अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय पंद्रह एक तूफान चल रहा है यंगजहौ रेलवे स्टेशन। शाम करीब पाँच बजे दो भारतीय व्यक्ति वहां से निकले रेलवे स्टेशन का निकास। उनमें से एक की ऊंचाई करीब एक दशमलव आठ मीटर और कोमल थी वह मुस्कान जिसने लोगों को वसंत की हवा में नहाने का एहसास दिलाया। क्या हालांकि अजीब बात यह थी कि उसकी गर्दन और सिर की मोटाई बराबर थी। इसके अलावा उन्होंने अपने बालों को चोटी में बांध रखा था। जहां तक दूसरे भारतीय आदमी का सवाल है, वह दो मीटर के करीब ऊंचाई थी। मुंडा हुआ सिर और भावशून्य चेहरा। सज्जनों, क्या आप यहाँ यंगजहौ में छुट्टी पर हैं? इस समय एक छोटे बालों वाला युवा उनका स्वागत करने के लिए आगे आए और अंग्रेजी में कहा, We are the travel agency, left hand. हम दोनों भारतीय व्यक्तियों ने सिर हिलाया। वे इस छोटे बालों वाले युवक का पीछा करते हुए एक राजमार्ग के किनारे रुक गए रेलवे स्टेशन से बहुत दूर, जहां बिल्कुल वही था जो दिखता था साधारण टैक्सी। लगभग दो मीटर लंबे ठंडे भारतीय आदमी ने ठंडी खर्राटे ली, फिर धारा प्रवाह कहा इंग्लिश, लोन वुल्फ को खोजने में एक महीने से अधिक की जांच हुई। ये दर्शाता है कि हैंड्स ऑफ डार्कनेस की दक्षता बहुत कम है। छोटे बालों वाला युवक केवल हंस सका। उड़ता हुआ वह अकेला भेड़िया माना जाता है कि शार्प शूटर से लड़ने के बाद चाकू घायल हो गए थे, बॉडी क्रशर, और इस प्रकार इस पूरे समय छिपता रहा। इसके अलावा वहां चीन में बहुत ज़्यादा प्रतिबंध हैं। हमारे पास जनशक्ति भी कम है, जो यही कारण है कि हम कल ही उसके ठिकाने का पता लगाने में सक्षम थे। सुनजी और डोलगोटेरोव जैसे बच्चों से लड़ते हुए घायल होना बड़ी बात है भाई। ऐसा लगता है कि फ्लाइंग चाकू का ये लोन वुल्फ नहीं होगा बिल्कुल चुनौती। मैं इसे अपने आप खत्म कर सकता हूँ, विशाल भारतीय व्यक्ति ने कहा। दुनिया की नंबर एक संस्था का उपनाम द बिग थ्री था। क्रमशः ब्रह्मा को महान, विष्णु और शिव नाम दिया गया। यद्यपि तीनों का दर्जा समान था, इसलिए विष्णु सबसे बड़े थे, बिग ब्रदर की भूमिका निभाए। ब्रह्मा और शिव दोनों अत्यंत लड़ाकू थे, जबकि विष्णु थे अधिक मिलनसार। मम्मम, लेकिन आप लापरवाह भी नहीं हो सकते, भारतीय व्यक्ति ने सौम्यता से कहा, मुस्कुराहट और गूंथे हुए बाल। गॉड किंगडम संगठन के दो दिग्गज फिर टैक्सी पर सवार हुए शहरी जिले की ओर। डॉट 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 दोनों भारतीय व्यक्तियों के जाने के लगभग एक घंटे बाद, लगभग शाम छह बजे में शाम को लोगों का एक और समूह यंगजहौ ट्रेन स्टेशन पर दिखाई दिया। ये लोगों का एक समूह तियानजिन से रवाना हुआ था और एक दिन की ट्रेन ली थी, शाम को ही यंगजहौ पहुंचे थे। बॉस शेन, कार में बैठो। दो फोक्सवैगन पसाट्स ने इस समूह को उठाया चार और चला गया। पहले पसाट में कैजुअल कपड़े पहने एक पतला आदमी पीछे बैठा था, कपड़े और यात्रा टोपी। उसके बगल में एक क्रूर चेहरे वाला अधेड़ उम्र का आदमी बैठा था, उभरे हुए पेट के साथ। तुम्हारा बॉस और उसके द्वारा काम पर रखे गए सभी हिटमैन मर चुके हैं, दुबले पतले आदमी की भौहें जैसा उसने कहा, बुना हुआ। हाँ, उन हिटमैन के मरने के कुछ समय बाद ही बॉस की मृत्यु हो गई। बॉस की अध्ययन कक्ष के अंदर मृत्यु हो गई गुप्त कमरे। उन्हें उसके शरीर के बारे में तब पता चला जब उसकी दो मौत हो चुकी थी दिन।
जब वह स्टडी रूम की सफाई कर रही थी तो नौकर को बदबू आई और शव की खोज की। भयंकर दिखने वाले अधेड़ उम्र के आदमी ने उसे हिलाकर रख दिया, सिर हिलाया और आह भरी। हम ये भी नहीं जानते कि यह किसने किया। दुबले पतले आदमी ने भौहें सिकोड़कर गहरे स्वर में कहा, ये किन नहीं हो सकता हांग। अगर वह मारना चाहता था तो किन होंग स्पेशल ऑपरेशंस टीम का सदस्य था कोई, वह निश्चित रूप से अपने पीछे एक लाश नहीं छोड़ेगा। किन होंग करेंगे सुनिश्चित करें कि अपराध स्थल विशेष रूप से साफ सुथरा हो। बॉस शेन, इस बार चीज़ें बहुत अजीब हैं। यहाँ तक कि हमारे भारी के तहत भी सुरक्षा, बॉस फिर भी बिना आवाज़ के मर गया। किन होन को मारना कोई अपराध नहीं है, अब जरूरी मामला। व्यक्तिगत रूप से आने की कोई आवश्यकता नहीं है। बॉस शेन, क्यों क्या आप अपने आप को खतरे में डालेंगे? भयंकर दिखने वाले अधेड़ को सलाह दी आदमी। हम, तुम कुछ नहीं जानते। दुबले पतले आदमी ने ठंडे ढंग से खर्राटे खींचे और अधेड़ ने आदमी इतना डरा हुआ था कि उसे दूसरा शब्द बोलने की हिम्मत नहीं हुई। डी ग्रेटर दैन आखिरकार पूर्व एक प्रसिद्ध बड़ा शॉट था शेन यांगमिंग ईशान कोन। बड़े भाई, भले ही मुझे मरना पड़े, मैं आपसे बदला जरूर लूंगा। शेन यांगमिंग ने चुपचाप अपने दिल में प्रतिज्ञा की। हिटमैन जो एक टीम बना सकते थे आमतौर पर एक साथ मिलकर दूसरे व्यक्ति पर अपने जीवन पर भरोसा करने में सक्षम थे, आमतौर पर बहुत गहरा रिश्ता साझा करते थे। ये बिल्कुल वुल्फ और कैट जैसा था। टेन किंग शान और उसकी पत्नी वस्तुतः पति पत्नी थे। बिल्ली की वजह से मौत के बाद टेन किंग शान उन्मत्त हो गया और उसने बेस की ओर अपना रास्ता मार डाला। संगठन शार्पशूटर और बॉडी क्रशर द्वारा गठित टीम भी एक थी उदाहरण। जब संजी की मृत्यु हो गई तो डोलगोटेरोव इतना क्रोधित हो गया कि वह क्रोधित हो गया पागल और पागलपन से टेन क्विंग शान पर हमला किया। जो हिटमैन एक साथ एक टीम बनाने में सक्षम थे, उनमें स्वाभाविक रूप से एक टीम बनाने की क्षमता थी, असाधारण रूप से गहरा बंधन। उस वर्ष नॉर्थ ईस्टर्न टू टाइगर्स के वांग किंग का सामना हुआ स्पेशल ऑपरेशंस टीम के अभिजात वर्ग का हमला और किन द्वारा मारा गया होंग। दरअसल वान क्विंग की मृत्यु का कारण ये भी था कि वह थे अपने छोटे भाई शेन यांगमिंग की मदद करने की कोशिश कर रहा हूँ। अंत में शेन यांगमिंग भाग गया और बच गया, लेकिन वान किंग की गोली मारकर हत्या कर दी गई। जिसने वान क्विंग की गोली मारकर हत्या की उसका नाम किन होंग था। शेन यांगमिंग के लिए अपने दुश्मन किन होंग को कभी भी भूलना असंभव था। मूल रूप से वह किन होंग को मारने के लिए किसी और का इस्तेमाल करना चाहता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ उतनी आसानी से जाओ जितनी उसे उम्मीद थी। अपने भाई की खातिर शेन यांगमिंग ने बख्शा कोई प्रयास नहीं और व्यक्तिगत रूप से किन होंग को मारने के लिए यंगजहाओ आए। किन होंग, तुम निश्चित रूप से मर जाओगे, शेन यांगमिंग ने अंदर से कहा। तुरंत निर्देश दिया, आप सभी होटल के प्रवेश द्वार पर उतर जाएंगे सामने। इस मामले का अब आप सबसे कोई लेना देना नहीं है। शेन यांगमिंग स्वाभाविक रूप से इन गुंडों और गैंगस्टरों को किन्होंग की निगरानी नहीं करने दी जा सकती। ठिकाना इस बार उन्होंने बड़ी रकम खर्च की और अनुरोध किया, हैंड्स ऑफ डार्कनेस संस्था की भी मदद। शेन यांगमिंग किन्होंग को मारने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। तारांकन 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 तारांकन। शाम के लगभग सात बजे टेन किंग शान एक घर में खाना खा रहे थे, एक गांव में रेस्टोरेंट।
फोन के हिलने की आवाज़ आई। हम, टेन क्विंगशान कुछ हद तक आश्चर्यचकित था क्योंकि उसे नहीं मिलना चाहिए था कोई भी फ़ोन कॉल। नमस्ते, टेन क्विंगशान ने उत्तर कुंजी दबाए और कहा। टेन क्विंगशान, यह मैं हूँ। लिन क्विंग। लिन किंग की उत्साहित आवाज़ आई फोन, क्या आपके पास अभी समय है? मैं एक ज़रूरी मामले के लिए आपका इंतजार कर रहा हूँ। वर्तमान में टेन क्विंगशान के पास करने के लिए कोई अन्य काम भी नहीं था। वह था बस मार्शल आर्ट की खेती में डूबे हुए हैं। एक ज़रूरी मामला, टेन क्विंगशान ने उलझन में उत्तर दिया। हाँ, बेहद ज़रूरी मामला है। क्या आप एक पल के लिए भी आ सकते हैं? मैं वेस्ट सिटी डिस्ट्रिक्ट में मून लेक के पास हूँ, लिन किंग ने जल्दबाजी से कहा। टेन क्विंगशान ने इस पर कुछ देर विचार किया, फिर सिर हिलाया और उत्तर दिया, ठीक है, मैं जल्द ही वहां पहुंचूंगा। इसके तुरंत बाद टेन किंगशान ने एक टैक्सी को हरी झंडी दिखाई और तुरंत नीचे गिरा दिया। वेस्ट सिटी डिस्ट्रिक्ट में मून लेक की ओर तेजी से बढ़े। टेन क्विंगशान ने आयोजित किया संदेह से भरा पेट, मैंने लिन किंग के साथ कई बार बातचीत की है और वह हमेशा एक बहुत ही शांत दिमाग वाली व्यक्ति प्रतीत होती है। वह है पहले कभी इतना अधीर नहीं हुआ, लेकिन सुनने से ऐसा नहीं लगता जैसे वह किसी तरह के खतरे में है। टेन क्विंगशान को समझ नहीं आ रहा था कि लिन क्विंग को क्या हुआ। जैसा कि उनके पास है काफ़ी बातचीत हुई, टेन किंगशान ने फिर भी जाने का फैसला किया। वर्तमान में ये पहले से ही पूरी तरह से अंधेरा था और पश्चिम के पास मून झील थी। सिटी डिस्ट्रिक्ट केवल मंद स्ट्रीट लैंप से रोशन था। जैसा कि यह बहुत था देर से, वहां केवल कुछ ही लोग थे। एक शांत सिल्वर ऑडी पास में पार्क की गई थी झील के किनारे और एक महिला ड्राइवर की सीट पर बैठी थी। ये लिन किंग था। चीख टैक्सी रुकने के बाद टेन किंगशान ने पैसे चुकाए और उतर गए कार। फिर वह झील के किनारे की ओर चला गया। टेन क्विंगशान। लिन किंग तुरंत अपना हाथ लहराते हुए कार से बाहर निकली उत्साह से। हम, टेंग ने चारों ओर ध्यान से देखा। लिन किंग के अलावा कोई अन्य लोग नहीं थे उनके परिधीय में। जब वह आगे बढ़ा तो वह बहुत भ्रमित था। टेन क्विंगशान। लिन किंग तुरंत भागकर आया। क्या चल रहा है? अत्यावश्यक मामला क्या है? टेन क्विंगशान ने पूछा। हा हा, लिन किंग हंसे बिना नहीं रह सके, मैं बहुत खुश हूँ। अत्यंत खुश, इसलिए मैं तुम्हें देखना चाहता था। इस समय लिन किंग का मुस्कुराता हुआ चेहरा था चकाचौंध, और यहाँ तक कि उसकी चमकीली मुस्कान के कारण उसकी आंखें भी झुक रही थीं। यह एक अत्यंत पवित्र और बेलगाम मुस्कान थी जो नीचे से उत्पन्न हुई थी। किसी का दिल झील की तेज हवा चल रही थी और लिन क्विंग के बालों की लंटें बिखरी हुई थी चेहरा। इस क्षण जानबूझकर मुस्कुराने वाली लिन किंग विशेष रूप से आकर्षक थी। तुम इतने खुश क्यों हो? टेन क्विंगशान मंद मंद मुस्कुराए। हाँ, मैं तुम्हें बता दूं, ली मिंगशान मर चुका है। लिन किंग बेहद थे उत्साहित होकर, वह मर चुका है। वह राक्षस अंततः मर गया। मैं बहुत खुश हूँ, मैंने कभी नहीं किया पहले भी इतना खुश था। हाँ हाँ, टेन क्विंगशान चौंका। ली मिंगशान, क्या ये वही ली मिंगशान हो सकता है जिसे उसने मार डाला?
ली मिंगशान कौन है? टेन किंगशान ने पूछा। यह मिंगशान कॉरपोरेशन से ली मिंगशान हैं। आप शायद नहीं जानते होंगे चूंकि आप यंगजहो से नहीं हैं। लिन किंग ने उत्तर दिया। टेन क्विंगशान को तब यकीन हो गया कि यह चालाक अधेड़ उम्र का आदमी था जिसे उसने मार डाला था। लिन किंग के हाथ कसकर मुट्ठियों में जकड़े हुए थे और यहाँ तक कि उसका शरीर भी मुट्ठियों में बंधा हुआ था, थोड़ा कांपना। उसकी आंखों में एक भयंकर चमक चमक उठी। मैंने सपना देखा और चाहा कि कोई इस कमीने को मार डाले। जो लोग बहुत से लोग उसे मारना चाहते हैं, लेकिन वह कभी नहीं मरा। मैंने तो सारी उम्मीद भी छोड़ दी थी। मैं केवल प्रतीक्षा और आशा ही की जा सकती थी कि एक दिन वह असाध्य रूप से बीमार हो जाएगा। तथापि किसने सोचा होगा कि वह वास्तव में अपने अध्ययन कक्ष के गुप्त कमरे में मर गया कमरा। लिन किंग हंसे और टिप्पणी की, यह अच्छा है कि वह मर गया। ये बहुत अच्छा है। ऐसा लगता है जैसे तुम्हारे और उसके बीच गहरी दुश्मनी है। टेन क्विंगशान कहा, एक गहरी शिकायत। लिन किंग ने उपहास किया, यह अन्यथा कहा जा सकता है कि मैं अभी भी हूँ उनका ऋणी हूँ। टेन क्विंगशान की भौहें तन गईं। ऋणी? लिन किंग ने आगे कहा, सच कहूँ तो मेरा परिवार बहुत गरीब था। छोटी उम्र में मेरी माँ गंभीर रूप से बीमार हो गईं और मर गईं। मेरे पिता को दूर काम करना पड़ा घर। एक दुर्घटना घटी। मेरे पिता कहीं ऊंचाई से गिर गए, जिससे उनकी आधी मौत हो गई, उसका शरीर लकवाग्रस्त हो गया। मैं केवल अपना ख्याल रखने की पूरी कोशिश कर सकता था, छोटा भाई और उसे स्कूल जाने दो। आप समझते हैं मैं क्या कर सकता था, ए सामान्य शैक्षिक पृष्ठभूमि की लड़की। क्या ये ली मिंगशान ही थे जिन्होंने मेरे लिए प्रदान किया? मैं उसकी रखैल थी। लिनक्विंग कहते हुए वह ठंडे स्वर में मुस्कुराए। टेन किंगशान की भावनाएं बिल्कुल नहीं बदलीं। उसने बहुत कुछ देखा था, त्रासदियाँ। उदाहरण के लिए, उन दिनों में जब वह सात साल का था, लाशों के ढेर में जिंदा रहना पड़ा। कैसा मनहूस मंजर नहीं है उसके पास देखा। टेन क्विंगशान ने उन लोगों के साथ भेदभाव नहीं किया जो वहां थे। मालकिन यूं कहें तो हर परिवार की अपनी समस्याएं होती हैं और हर किसी की होती हैं उनके अपने कष्ट। मैंने उनसे जो पैसे मिले उसका इस्तेमाल अपने छोटे भाई की अच्छी देखभाल के लिए किया और मेरे अपाहिज पिता उसकी रखैल होने के लिए सेवा की शर्तें थीं। वर्ष व्यवसाय शुरू करने के लिए मैं पैसे के एक हिस्से पर निर्भर था और जैसे ही व्यवसाय लगातार बड़ा होता गया, मुझे बस उस पर भरोसा करने की ज़रूरत नहीं थी। हालांकि चूंकि उनकी शक्ति और प्रभाव सर्वव्यापी थे, मैं असमर्थ था उसे हिलाने के लिए। चाहे वह अंडरवर्ल्ड हो या ऊंचा समाज, वह था पूरी तरह से उसके नियंत्रण में। अगर वह मुझे मारना चाहता तो मार देता, चींटी को कुचलने से भी आसान। मेरे पास अभी भी मेरा छोटा भाई और मेरे पिता मैं थे, सहना पड़ा। उनके सामने मैं एक गुलाम की तरह था। मैंने अपने दिन घबराहट और आतंक में बिताए। मैं बहुत अच्छा लग रहा था बाहर, लेकिन वास्तव में लिन क्विंग ने टेन क्विंग शान की ओर देखा। ये वह समय था टेन क्विंग शान, जब आपने मुझे अपनी पीठ पर बिठाकर छह मील सड़क पार की, मुझे अपने दिल में शांति महसूस हुई। ये पहली बार था जब मुझे सुरक्षित महसूस हुआ। अपने दिल में टेन क्विंगशान ने इस तरह की भावना को समझा, क्योंकि वापस फिर साइबेरियाई प्रशिक्षण शिविर में भी वह दहशत की स्थिति में रहे। दौरान उस समय उसने एक सेकंड के लिए भी आराम करने की हिम्मत नहीं की, क्योंकि वह कभी भी मर सकता था। पल उन्होंने अपने वे दिन शांति से तभी जिए जब उन्होंने Martial Arts सीखना शुरू किया अपने शिक्षक टेंग बोलेई से। अब मैं अंततः स्वतंत्र हूँ। ली मिंगशान के बिना लोग उसके नियंत्रण में थे, बहुत पहले ही टूटकर बिखर चुके हैं। लिनकिंग को अभूतपूर्व राहत महसूस हुई। दिल जो वर्षों से भय और चिंताओं से भरा हुआ था, आखिरकार महसूस हुआ सुरक्षित। मुझे उन दिनों का अनुभव दोबारा कभी नहीं करना पड़ेगा। मैं बहुत खुश हूँ। मैं चाहता था किसी को इस बारे में सब कुछ बताओ, और सबसे पहले जिस व्यक्ति के बारे में मैंने सोचा वह आप थे। अध्याय सोलह अनुवादक I M G T संपादक लुकास अध्याय सोलह प्रत्येक पक्ष का अभिसरण, स्वतंत्रता और खुशी पुनः प्राप्त करने पर बधाई। टेन क्विंगशान ने कहा मुस्कान के साथ। लिनकिंग ने टेन किंगशान को देखा। वह एक गरीब परिवार से थीं। होना लिनक्विंग अपनी पहली धनराशि से ही यहाँ तक पहुंची थी, अच्छे निर्णय का व्यक्ति भी। वह समझ सकती थी कि टेन क्विंगशान के पास था वह हमेशा दूसरे लोगों को दूर रखती थी और कभी भी उसके साथ करीबी जैसा व्यवहार नहीं करती थी। दोस्त टेन किंगशान, लिनकिंग झिझकी, लेकिन फिर भी उसने साहस जुटाया, पूछा, मेरा एक प्रश्न है, यदि मैं तुम्हारा पीछा करूं तो क्या तुम मुझे स्वीकार करोगे? किसी लड़की को ये पूछने के लिए बहुत साहस चाहिए होगा। नहीं, मुझे माफ़ कर दो, टेन क्विंगशान ने बिना किसी हिचकिचाहट के उत्तर दिया। जब वह आत्मा मजाक में बोल रही थी तो लिन किंग का चेहरा थोड़ा पीला पड़ गया। तुम्हें मैं गंदा लगता हूँ? नहीं, टेन किंगशान ने अपना सिर हिलाया और कहा, अपनी पत्नी के अलावा मैं अब और कुछ नहीं कर सकता, किसी अन्य महिला को मेरे दिल में फिट करो। लिन किंग ने जबरदस्ती मुस्कुराने की पूरी कोशिश की। लिन किंग, तुम्हें अब जाना चाहिए, टेन क्विंगशान ने अचानक कहा। लिन किंग स्तब्ध रह गए। उसने देखा कि टेन क्विंगशान अब एक उदास क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित कर रहा था। दूरी। क्या ऐसा हो सकता है कि वहां कोई था? हैरान होकर लिन किंग ने उधर देखा। वह दो आकृतियां हल्की हल्की देख सकती थी जो धीरे धीरे पास आ रहे थे। स्ट्रीट लैंप की चमक के तहत लिन किंग बमुश्किल उन दोनों को देख सका। व्यक्ति की उपस्थिति। उन दोनों की शक्लें दक्षिणी एशिया के लोगों जैसी हैं। उनमें से एक ने ढीली ढाली सफ़ेद शर्ट और लंबी सफ़ेद पैंट पहन रखी थी। उनके प्राकृतिक घुंघराले बाल लापरवाही से एक लंबी चोटी में बंधे हुए थे। उन्होंने एक पहना मिलनसार अभिव्यक्ति और उसकी एक जोड़ी आंखें थीं जो दो काली जैद जैसी थीं। दूसरा व्यक्ति लगभग दो मीटर लंबा था और उसके गंजे सिर पर संकेत झलक रहे थे स्ट्रीट लैंप से प्रकाश की। उसकी आंखों से एक अशुभ और ठंडी चमक निकली। यह अजगर की तरह था जो किसी की भी रीढ़ में सिहरन पैदा कर देता था। ये दोनों लोग दुनिया के शीर्ष तीन दिग्गजों में से दो थे। संस्था गॉड किंगडम, विष्णु और शिव। आह, लिन किंग इतना सदमे में थी कि उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। आखिरकार तुम लोगों ने मुझे ढूंढ ही लिया। ऐसा लगता है जैसे अंधेरे का हाथ वह नहीं है कुशल। तेन क्विंगशान ने चीनी भाषा में बात की। चूंकि हमने डॉट तुम्हें पा लिया, तुम्हें मरना ही होगा। घुंघराले बालों वाला भारतीय आदमी और सफ़ेद कपड़े पहने हुए अपने शब्दों के बीच में रुकते हुए कहा।
जाहिर है, उसका चीनी भाषा पर पकड़ उतनी अच्छी नहीं थी। मरना, लिन किंग भयभीत थी। उसने झट से टेंग किंगशा की ओर देखा और फुसफुसाए, टेंग क्विंगशान, चलो इसकी सूचना पुलिस को दें। हालांकि उसकी आवाज़ बहुत धीमी थी, दो ईश्वर साम्राज्य के दिग्गज जो थे तीस मीटर दूर से उसे स्पष्ट सुना जा सकता था। एक मुस्कुराती हुई अभिव्यक्ति दिखाई दी सफ़ेद वस्त्रधारी व्यक्ति का चेहरा, विष्णु। जहां तक शिव की बात है, उन्होंने ऐसा नहीं किया, बिल्कुल चीनी समझिए। डीव ग्रेटर दैन पुलिस। क्या साधारण पुलिस बल तीनों के बीच भीषण युद्ध में हस्तक्षेप कर सकते थे? दुनिया के शीर्ष विशेषज्ञ लिन किंग, पहले वापस जाओ। अचानक टेन क्विंग शान चले गए। हाँ हाँ, तुम मुझे मारना चाहते हो तो आ जाओ। अचानक तेज झटके के साथ टेन क्विंग शान बगल के अंधेरे में चला गया। ब्राइट मून झील। भागने की सोच रहे हो? वह गंजा मजबूत आदमी शिवा चिल्लाया। तेज बिजली की तरह उसने टेन क्विंग शान का पीछा किया। जहां तक सफ़ेद वस्त्रधारी विष्णु का प्रश्न है, वह केवल मुस्कुराया और मानो उसका पीछा कर रहा हो आराम से टहल रहा था। हालांकि यह सोचना कि प्रत्येक कदम उसे चार से पाँच मीटर दूर ले जाएगा। लिन किंग ने इस दृश्य को अचंभे से देखा। टेन क्विंग शान और अन्य दो की गति इतनी तेज थी जितनी लिन क्विंग की थी स्तब्ध। अरे नहीं, वे टेन क्विंग शान को मारने जा रहे हैं, लिन क्विंग ने वैसा ही कहा घबराया हुआ। उसकी चिंता ने हालात को और भी बदतर बना दिया। हालांकि टेन क्विंग शान ने उसे ऐसा न करने के लिए कहा था पुलिस को रिपोर्ट करें, उसने अवचेतन रूप से महसूस किया कि पुलिस को बुलाना है, खतरे के ऐसे समय में ऐसा करना सही था। इसलिए उसने ऐसा करना चुना, उसे जो लगा वह सही था। जब से लिन क्विंग और टेन क्विंग शान विलोती हाउस में मिले थे और इसकी खोज स्पेशल ऑपरेशन टीम विशेष रूप से किन होंग ने की थी, लिन किंग का अनुसरण करने के लिए किसी को भेजा। इस समय छोटे बाल और जैकेट पहने हुए एक सक्षम दिखने वाली महिला ब्राइट मून झील के पास एक कृत्रिम पहाड़ के पीछे देखा गया था। वह ले लिया। उसने अपना सेलफोन निकाला और कहा, बॉस यांग, दो भारतीय आदमी अचानक दिखाई दिया। वे दो दिग्गज होने चाहिए, विष्णु और शिव। अकेला भेड़िया उड़ने वाले चाकू अब भाग रहे हैं और दो दिग्गज अब उनका पीछा कर रहे हैं। उड़ने वाले चाकुओं का अकेला भेड़िया। पुराने शहर के एक साधारण प्रांगण में लगभग बीस लोग एकत्र हुए। यंगज़हो शहर का जिला। ईश्वर साम्राज्य के दो दिग्गज और उड़ने वाले चाकू के अकेले भेड़िए ब्राइट मून झील पर लड़ाई शुरू कर दी है। स्थिति बहुत गंभीर है, अब हम अभी वहीं जा रहे हैं। जैसे ही यांग यून ने यह कहा, वह तुरंत फोन किया, चीफ लियू, मैं हूं। क्या किसी ने अभी बताया था दो भारतीय व्यक्ति ब्राइट मून झील पर किसी की हत्या करने वाले हैं? ठीक है, हम इस मामले को संभाल लेंगे। आपकी और आपके आदमियों की कोई आवश्यकता नहीं है शामिल। अगर इस बड़ी लड़ाई में आम लोग भी शामिल होंगे तो इसका असर ही होगा उन्हें नकारात्मक रूप से। लिटिल जून और बाकी लोग जो यहाँ रहेंगे, आपकी देखभाल करने में मेरी मदद करें भाभी। मुझे बस इस बात का डर है कि शेन यांगमिंग बाहर आ जाएंगे, कहीं भी नहीं। केन होंग ने अपनी बुलेट प्रूफ जैकेट और अन्य उपकरण पहने थे, अपने मातहतों को निर्देश दिया। इस बार सोलह लोगों को भेजा जाएगा। वे सभी सोलह के क्षेत्र में विशेष ऑपरेशन टीम में सबसे उत्कृष्ट अभिजात वर्ग थे। जियांगसू।
टीम में किन होंग एक ग्रुप लीडर थे। वह अकेला था, इस मिशन के लिए उनकी टीम चुनी जाएगी। चिंता मत करो भाई किन, मुख्यालय में बचे लोग तुरंत उत्तर दिया। इसी समय ली रैन अपने बड़े पेट के साथ कमरे से बाहर आई। किन होंग झट से कहा, लिटिल रैन, अच्छे से आराम करो, हम जल्द ही लौटेंगे। ध्यान से, ली रैन भी टीम के सदस्य थे और जानते थे कि कैसे ऐसे ऑपरेशन खतरनाक थे। चिंता मत करो, किन होंग ने आश्वासन दिया। चला जाना, यांग यून ने आदेश दिया। जल्दी करो किन होंग। बाकी लोग पहले ही घर से बाहर निकल चुके थे। किन होंग ने कोई देरी करने की हिम्मत नहीं की। उसने तुरंत उसका पीछा किया। आराम। समूह चार काले जेट्टा पर सवार होने के लिए अलग हो गया और तेजी से आगे बढ़ा। ब्राइट मून झील पश्चिमी शहर जिले में स्थित है। ली रैन, जो आंगन में खड़ा था, चिंता का संकेत दिखाने के अलावा कुछ नहीं कर सका सका चेहरा। बड़ी बहन रैन, तुम्हें सावधान रहने की जरूरत है। बाहर मत खड़े रहो, जल्दी से अंदर आओ। क्या आप दो दिन पहले आए उस फोन कॉल के बारे में भूल गए हैं? निम्न में से एक मुख्यालय से सदस्य तुरंत भागे। मुझे पता है। ली रैन को उस समय का फ़ोन कॉल याद आया। तब वह फ़ोन के ठीक बगल में थी और उसने स्पष्ट रूप से सुना था बातचीत। दूसरे पक्ष ने किन्होन को चेतावनी दी थी कि पूर्वोत्तर का शेन यांगमिंग उसे मारना चाहता था और उसने ली मिंगशान की मदद ली थी। ली मिंगशान ने तब एक भगोड़े चू तियान को भर्ती किया था, जो इनमें से एक में रह रहा था पुराने शहर जिले में किराए के मकान। बाद में उन्हें चू तियान की लाश मिली। आज सुबह उन्हें पता चला ली मिंगशान की लाश उसके अध्ययन कक्ष में छिपे विशाल स्थान में है। ये तब था जब किन होंग और अन्य लोगों को यकीन हो गया था कि शेन यांगमिंग वास्तव में है उसे मारना चाहते थे। इसके अलावा ये सच था कि किन होंग ने शेन यांगमिंग के बुजुर्ग की हत्या कर दी थी भाई वान क्विंग। इसलिए शेन यांगमिंग के लिए यह बहुत तर्कसंगत था, बदला लेने की इच्छा रखते हैं। और इसलिए किन होंग अपनी पत्नी को मुख्यालय ले गए। वह कौन था जिसने कॉल किया था? वह हमारी मदद करने की कोशिश क्यों कर रहा था? दोनों ली रैन और किन होंग हैरान थे क्योंकि फ़ोन करने वाले ने कोई नाम नहीं छोड़ा था। टेन किंग शान ही वह व्यक्ति थे जिन्होंने किन होंग और ली रैन को बुलाया था। शेन के रूप में यांगमिंग अपने भाई को मारना चाहता था, वह निश्चित रूप से शेन को ऐसा नहीं करने देगा यांगमिंग लाइव। इसलिए उन्होंने एरिना से जांच करने और शेन यांगमिंग का पता लगाने में मदद करने को कहा ताकि वह कार्रवाई कर सके। हालांकि किसी व्यक्ति का पता लगाने में समय लगता है, इसलिए टेंग किंगशान ने यांगज़ाओ शहर में चुपचाप एरिना का इंतजार किया। संदेश। हालांकि ईश्वर साम्राज्य के दो दिग्गज पहले ही आ चुके थे इससे पहले कि उसे कोई खबर मिलती। तारांकन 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 शेन यांगमिंग और उनके तीन अधीनस्थ एक किराए के मकान में रह रहे थे पुराना शहर जिला। ओह, किन होंग ने अपना ठिकाना छोड़ दिया है और पश्चिमी शहर की ओर जा रहे हैं जिला। Shen Yangming hand of darkness की कतार में थे संगठन। ठीक है, मैं तुरंत चलूंगा। संपर्क में रखने के शाम के समय जब शेन यांगमिंग पहुंचे तो उन्हें पता चला अंधेरे का हाथ जिसे किन होंग के मुख्यालय में छुपाया गया था विशेष ऑपरेशन टीम। उसके पास इंतजार करने के अलावा कोई चारा नहीं बचा था। फिर भी किन होंग वास्तव में उसकी अपेक्षा से अधिक तेजी से बाहर आया।
ठीक है भाइयों, हमारा तो एक ही लक्ष्य है, किन होन को मार डालो। शेन यांगमिंग एक खूंखार भेड़िए की तरह था और उसने तीनों की ओर नजर डाली उसके बगल के लोग। चिंता मत करो बड़े भाई। उन तीनों ने जिन्होंने आना चुना था शेन यांगमिंग के साथ भी भगोड़े थे। अपनी बंदूकें ले लो। शेन यांगमिंग और अन्य तीन ने तुरंत अपनी बंदूकें छिपाकर रख दी, किराए का घर छोड़ दिया। घर के बाहर एक पसाट गाड़ी खड़ी थी। उन चारों के कार में चढ़ने के बाद वे तुरंत आगे बढ़े पश्चिमी शहर जिले की दिशा। थोड़ी देर गाड़ी चलाने के बाद शेन यांगमिंग, किन होंग और उनका समूह ब्राइट मून पर आ गए हैं। झील पश्चिमी शहर जिले में स्थित है। वर्तमान में लोन वुल्फ का उड़ने वाले चाकू और ईश्वर साम्राज्य के दो दिग्गज वहां हैं। वह जगह अब बहुत खतरनाक है। मैं तुम्हें उस स्थान से दूर रहने की सलाह देता हूँ। हैंड ऑफ डार्कनेस संगठन के सदस्य की आवाज़ दूसरे से निकली। फोन का अंत। क्या? शेन यांगमिंग को बहुत बड़ा झटका लगा। उड़ने वाले चाकुओं का अकेला भेड़िया, ईश्वर साम्राज्य के दो दिग्गज, ये तीनों ऐसे अस्तित्व थे जिनकी उसे प्रशंसा करनी चाहिए। धन्यवाद, लेकिन मुझे ऐसा मौका कम ही मिलता है। भले ही मुझे मरना पड़े, मुझे मरना ही होगा, मेरे भाई का बदला लो। शेन यांगमिंग ने तुरंत आदेश दिया। ड्राइवर की सीट पर बैठे अधीनस्थ ने कहा, जल्दी करो, उज्ज्वल चंद्रमा की ओर चलें। झील पश्चिमी शहर जिले में स्थित है। कार के नेविगेशन मानचित्र के साथ ब्राइट मून झील शेन यांगमिंग और उनकी ओर दिशा दिखा रहा है। जैसे जैसे वे आगे बढ़ते गए, साथी तेजी से आगे बढ़ते गए और वाहनों को लगातार ओवरटेक करते गए। गंतव्य ब्राइट मून झील सभी दलों का अभिसरण स्थल बन गया। टेंग क्विंगशान लगभग 800 मीटर तक बंजर भूमि तक दौड़ा, ब्राइट मून लेक से दूर। दोनों महान विशेषज्ञों ने भी उसका पीछा किया। वहां रास्ता। उड़ते चाकुओं का अकेला भेड़िया, क्या तुम केवल दौड़ना ही जानते हो? क्रोधित शिव धारा प्रवाह अंग्रेजी में बोलने लगे। जब मुझे उन दोनों से निपटना हो तो जीतना लगभग असंभव है। उसी समय मेरे पास जीतने का मौका तभी हो सकता है जब मैं उन्हें गिराने में कामयाब हो जाऊं, उनके रक्षक। जैसे ही टेंग क्विंगशान भाग रहा था, उसने तुरंत एक योजना बनाई थी। उसके दिल में योजना। अचानक टेंग किंगशान, जो तेज गति से दौड़ रहा था, वह पीछे मुड़ा और हाथ घुमाकर उड़ता हुआ चाकू निकाल दिया। अंधेरे के बीच शिव के गले की ओर चमक का एक संकेत निकला। यह इतना तेज था कि शिव इसे अपने हाथ से रोकने में असमर्थ थे। गंजा और भारी भरकम दिखने वाला आदमी शिव, जिसकी ऊंचाई दो मीटर है, अचानक अजीब ढंग से मुड़ गया। उसकी गर्दन बाईं ओर फैली हुई प्रतीत हो रही थी। उसने आसानी से इस उड़ने वाले खंजर को चकमा दे दिया। एक महासिद्ध एक के रूप में जिन्होंने प्राचीन काल में पूर्णता की सिद्धि प्राप्त की थी, योग शिव का सिर आसानी से 360 डिग्री घूम सकता था। उसके टेंडन, हड्डियों और मांसपेशियों का विकास सभी स्तर पर पहुंच गया था। अविश्वसनीय अवस्था। झटका। एक तेज सीटी की आवाज़ आई। टेन क्विंगशान पहले ही करीब आ चुका था और उसने उस पर मुक्के से हमला कर दिया। बिजली की तरह तेज थी। गंजा और मजबूत आदमी शिव मुस्कुराया और तोप के गोले की ताकत से मारा गया। टकराना। टेन क्विंगशान हिल गया और वह एक साथ कई कदम पीछे हट गया।
बड़े भाई, ये लड़का काफ़ी ताकतवर है। हाँ हाँ, आप बस यहीं से देख सकते हैं। और शिव बहुत उत्साहित लग रहे थे। हिंदू धर्म की किंवदंतियों में ये था कहा कि त्रिमूर्ति दो में शिव विनाश के देवता थे। तथ्य इस बात का भी खुलासा हुआ कि यह गंजा मजबूत व्यक्ति शिव उपनाम प्राप्त कर सकता है, उसके बारे में जानकारी। डॉट डॉट इससे संकेत मिलता है कि शिव अत्यधिक आक्रामक थे। विष्णु, सफ़ेद कपड़े पहने हुए आदमी, चुपचाप किनारे पर खड़ा था, लड़ाई देखी। फिर भी यह संभव था कि वह किसी भी क्षण आक्रमण कर सकता था। अध्याय सत्रह अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय सत्रह खून से टपकना। उस समय रात के आठ या नौ बज चुके थे। सुनसान मून झील अंधेरे से घिरी हुई थी, बस कुछ ही दूरी थी स्ट्रीट लाइट से हल्की सी चमक आ रही है। अंधेरी रात के बीच गंजे तगड़े आदमी शिव के पास एक ताकत थी, लड़ने की इच्छा। हा हा, शिव हंसा क्योंकि उसके पैर दो बड़े छुरी की तरह हिल रहे थे। टेन क्विंगशान की ओर लापरवाही से हमला किया गया। टेन क्विंगशान ने जोर से गुनगुनाहट भरी आवाज़ निकाली, उसने ताकत लगाई और अपनी बाहों को अपनी छाती के ठीक सामने मोड़ लिया। पूफ, शिव का दाहिना पैर बिजली की गति से उसकी ओर चला। टेन किंगशान की भुजाओं पर इतना जोर का प्रभाव पड़ा कि वे दब गईं उसकी छाती पर। वह तुरंत अपने पैरों के बल खड़ा हो गया और जल्दी से बोला, पीछे की ओर छलांग लगाई और अपनी ताकत वापस ले ली। उड़ते चाकुओं का अकेला भेड़िया, तुम मजबूत हो। आपकी योग्यताएं दर्शाती हैं कि आप स्पष्ट रूप से स्वर्ग और मनुष्य के बीच एकता के द्वार पर कदम रखा है क्षेत्र, जिसे आप चीनी लोग ग्रैंडमास्टर क्षेत्र कहते हैं। तथापि आपकी उम्र को देखते हुए आप अभी अभी ग्रैंडमास्टर दायरे में पहुंचे होंगे। क्या अफसोस है, हा हा, शिव नाम के इस गंजे आदमी ने अंग्रेजी में कहा। टेन किंगशान को पहले से ही पता था कि स्वर्ग और मनुष्य के बीच एकता थी प्राचीन भारतीय योग का उच्चतम क्षेत्र, जो के समान था आंतरिक Martial Arts का ग्रैंडमास्टर क्षेत्र। यदि टेन क्विंगशान के पास गॉडली टाइगर फॉर्म तकनीक नहीं थी और यदि उसके पास भौतिक गुणवत्ता दोगुनी नहीं हुई थी, टेन क्विंगशान आज सचमुच मर सकता है। आखिरकार ये दोनों दुश्मन एसएस रैंक विशेषज्ञों के अनुभवी हैं। इस समय टेन क्विंगशान ने जो ताकत उजागर की थी वह केवल यही थी, ग्रैंडमास्टर दायरे में प्रवेश करने के बाद उसके पास ताकत थी। उसने नहीं किया था अपनी असली ताकत दिखाई। जल्दी करो, उसे खत्म करो, समय बर्बाद मत करो। सफ़ेद वस्त्रधारी व्यक्ति विष्णु, जो किनारे खड़ा होकर लड़ाई देख रहा था, बोला, मुझे मालूम है भाई। उत्तर देने के बाद शिव ने गहरी नाराजगी व्यक्त की। उसके पूरे शरीर की मांसपेशियां तुरंत मुड़ गया और उभर आया, यहां तक कि उसकी रीढ़ भी मुड़ रही थी और छटपटा रही थी। वह वास्तव में लंबा होने लगा, चाहे वह उसके हाथ हों, पैर हों, पेट, कमर या गर्दन, सब कुछ फैल गया और आकार में दोगुना हो गया। इस पर उस क्षण शिव एक शैतान की तरह थे जो उतर आया था। मुझे अपनी सारी ताकत दिखाने में सक्षम होने पर आपको गर्व होना चाहिए अपने आप को, भले ही तुम मर जाओ। जैसे ही शिव ने अपनी बात पूरी की, वह तुरंत दबे पांव और एक तीर की तरह टेन किंगशान की ओर चला गया। टेन जैसे ही किंगशान ने तेजी से शुरुआत की, उसके चेहरे के भाव काफी बदल गए। भागना, तुम बच नहीं पाओगे। इस समय शिव की गति इतनी तेज हो गई नाटकीय ढंग से कि उसने वास्तव में उसके और टेंग के बीच की दूरी को कम कर दिया। एक पल में किंगशान कड़वा और असहमत महसूस करते हुए टेन क्विंगशान ने उग्र रूप से दहाड़ लगाए और बाहर भेज दिया एक बैकहैंडेड छलांग मुट्ठी। हाहा, शिव ने लापरवाही से एक पैर से टेन किंगशान के दाहिने हाथ पर लात मारी, साथ ही एक और किक भेजी जिससे टेन किंगशान उड़ गया हवा में, दूर एक विशाल पेड़ से जा टकराया। तत्काल टेन किंगशान पेड़ से टकराया, उसकी पीठ उभरी हुई देखी जा सकती थी। दुर्घटना के बाद टेन किंगशान लड़खड़ाकर जमीन पर गिर गया। पूफ, ए उसके मुंह के कोने से खून की बूंदें टपकने लगीं। हा हा, शिव को अपने आप पर एक बार फिर प्रसन्नता महसूस हुई। बिजली की गति से टेन क्विंगशान की ओर दौड़ा। ये समय के बारे में है, टेन क्विंगशान ने अपने दिल में कहा। खून की छोटी सी धार अभी अभी उसने जानबूझकर अपनी जीभ की नोक को काटा था। से अब से उसने जो कुछ भी किया वह शिव को धोखा देने के लिए ही था। विष्णु, जो किनारे पर लड़ाई देख रहा था। अब तक वह ताकत टेन क्विंगशान ने खुलासा किया कि यह केवल उस व्यक्ति की ताकत थी जिसने अभी अभी इसमें प्रवेश किया था, ग्रैंडमास्टर क्षेत्र। ये टेन के बारे में शिव और विष्णु की भविष्यवाणी से भी मेल खाता है किंगशान की क्षमता, इसलिए उन्हें बिल्कुल भी संदेह नहीं था। डीव ग्रेटर दैन जाओ मरो। शिव ऐसे बोले जैसे वह अपने प्रतिद्वंद्वी के जीवन या मृत्यु का निर्णय कर रहे हों। उसका एक पैर तुरंत हवा से कटकर टेन की ओर फिसल गया। किंगशान के पैर की गहरी आवाज़ हवा में चुभती हुई सुनाई दी। इससे पहले कि पैर टेन किंगशान को छूता, वह पहले से ही महसूस कर सकता था उसके सिर के ऊपर से दबाव डालने वाला बल आ रहा है। इस पल जैसे ही टेन क्विंगशान का शरीर तैरने और डगमगाने लगा, उसका बायां हाथ ऐसे हिल गया। पौराणिक ड्रैगन पानी से बाहर निकला और एक अजीब से पैर पकड़ लिया सर्पिल शक्ति, जबकि उसकी दाहिनी मुट्ठी पहले से ही ताकत जमा करना शुरू कर चुकी थी। पफ, टेन क्विंगशान का बायां हाथ तिरछे रूप से शिव के दाहिने पैर को छू गया। तुरंत ही शिव की आधी शक्ति समाप्त हो गई। फिर भी टेन क्विंगशान फिर भी गए बल के साथ और दाहिनी ओर घूम गया, साथ ही साथ उसे बाहर भेज दिया। तोप की तरह दाहिनी मुट्ठी तैयार कर एक जोरदार प्रहार किया। आग और उल्काओं की उड़ती चिंगारियों की तरह टेन किंगशान ने उस पर हमला कर दिया, बिजली की गति से प्रतिद्वंद्वी की छाती। हा हा, शिव अभी भी पागलों की तरह हंस रहा था, उसे इसकी बिल्कुल भी चिंता नहीं थी। टेन क्विंगशान का मुक्का। उसने तुरंत अपने बाएं पैर से फिर लात मारी टेन क्विंगशान की ओर हवा में फिसलते हुए। इस समय टेन किंगशान अपने दाहिने हाथ से शिव पर हमला कर रहा था, इसलिए वह स्वाभाविक रूप से बाएं पैर से बचाव नहीं कर सका जो कि ओर उड़ रहा था उसे। पूफ, टेन क्विंगशान का दाहिना हाथ उभर आया और जैसे ही भयंकर मुक्का आया शिव की छाती पर, उस मुक्के का बल वास्तव में तेजी से बढ़ गया। सामान्य रूप से जब आंतरिक मार्शल आर्ट के शक्तिशाली अभ्यासी भाग लेते हैं भयंकर युद्ध में, सबसे मजबूत ताकत केवल तभी फट जाएगी जब उसकी मुट्ठी फट जाएगी। प्रतिद्वंद्वी से संपर्क किया। इस तरह की सबसे अच्छी मुट्ठी मार्शल आर्ट वन इंच होगी विंग चुन का मुक्का। एक इंच का मुक्का रहस्यमय लेकिन मुख्य लग रहा था। इस कला का सिद्धांत जटिल नहीं था। मुख्य सिद्धांत ताकत को हड्डियों से गुजरने देना था। मांसपेशियां एक भाग से दूसरे भाग में संचारित होती हैं और तुरंत ताकत मुट्ठी के अंत तक पहुंचते ही सबसे प्रबल शक्ति फूट पड़ेगी। ये ताकत मांसपेशियों के माध्यम से भी प्रसारित हो सकती है, लेकिन ऐसा हो सकता है इसे केवल सामान्य आंतरिक गुरुओं के तरीके के रूप में माना जाना चाहिए। ग्रैंडमास्टर के रूप में टेन क्विंगशान ने जो मुट्ठी का प्रदर्शन किया वह छिपा हुआ था शुरुआत में सब कुछ, जिसके कारण शिव ने अपनी ओर कोई ध्यान नहीं दिया। मुक्का।
हालांकि आखिरी दूसरा विस्फोट पेंग टेन किंगशान का मुक्का सीधे शिव की छाती के बीच में लगा। कच्चा हड्डियों की गहरी चटकने की आवाज गूंज उठी और एक शक्तिशाली और सशक्त आंतरिक शक्ति सीधे शिव की त्वचा और उनके अंगों में चली गई। इसी क्षण टेन क्विंगशान की ताकत का पता चला। उन्होंने हाल ही में फाइव एलिमेंट बॉक्सिंग में सबसे मजबूत कैनन फिस्ट का प्रदर्शन किया था। वाह! शिव, जो शैतान के समान शक्तिशाली थे, रक्त के समान असहाय होकर उड़ गए, उसके मुंह से निकल गया। बहादुर सफेद वस्त्र पहने हुए व्यक्ति का नाम विष्णु था, जो चुपचाप देख रहा था। लड़ाई के दूसरे पक्ष में उसके चेहरे की अभिव्यक्ति में भारी बदलाव आया, चिंतित होकर जोर से चिल्लाया। टेन किंगशान ने अनुमान लगाया कि बहादुर शिव का असली नाम हो सकता है। दरअसल शिव की असली क्षमता टेन क्विंगशान जैसी ही होनी चाहिए। शिव दस वर्षों से अधिक समय तक स्वर्ग और मनुष्य के बीच एकता के दायरे तक पहुंच गया था पहले, जबकि टेन क्विंगशान ने गॉडली टाइगर फॉर्म तकनीक का अभ्यास किया था। हालांकि विरोधियों ने यह मान लिया था कि टेन किंगशान तब से कमजोर थे। शुरुआत में उन्होंने टेन क्विंगशान पर एक साथ हमला करने की योजना भी नहीं बनाई थी। ऐसी लापरवाही के कारण अंततः शिव को एक महत्वपूर्ण समय पर एक कड़वा सबक सीखना पड़ा। पल टेन किंगशान शिव के समान शक्ति वाले परम अभ्यासी थे और उन्होंने जो कला प्रदर्शित की वह सशक्त और शक्तिशाली तोप मुट्ठी थी। इसके अलावा क्योंकि शिव बहुत आश्वस्त थे, उन्होंने बचाव के लिए अपने शरीर का इस्तेमाल किया, इसलिए मुक्के का परिणाम पूर्वानुमानित था। ताज़ा खून के बीच जो शिव ने उगला बाहर, अंगों के कुछ टुकड़े थे। बड़े भाई, जैसे ही शिव जमीन पर गिरे, उन्हें स्थिति का पता चल गया बुरा था और इसलिए वह उठकर भाग जाना चाहता था। शिव महासिद्ध थे प्राचीन योग, इसलिए उसकी त्वचा, हड्डियों या अंगों की परवाह किए बिना उनके पास था अविश्वसनीय स्तर तक अभ्यास किया गया है। भले ही उसके अंग थे घायल होकर, वह इतनी आसानी से नहीं मरेगा। शिव की जीवन शक्ति उससे भी अधिक प्रबल थी। तिलचट्टा पलायन, टेन किंगशान ने कहा और अपने शरीर को नीचे कर लिया और अपने दोनों शरीर को सहारा दिया, हाथ और पैर अचानक जमीन पर। वह चारों ओर से एक खूंखार बाघ की तरह लग रहा था झपटने के लिए। जैसे ही जमीन के हिलने की आवाज़ सुनाई दी, टेन किंगशान उछलकर दस मीटर दूर चला गया। उनकी पैनी निगाहें शिव की ओर घूरने लगीं, जैसे प्रतिद्वंद्वी को फाड़ डालने की कसम खाते हुए क्रूर बाघ पहाड़ से नीचे आ रहा है। टुकड़े झकझोरना। जैसे ही सफेद कपड़े पहने विष्णु नाम के व्यक्ति ने अपने भाई को देखा गंभीर रूप से घायल होने के बाद, वह तुरंत टेन क्विंगशान की ओर दौड़ पड़ा। इस पल स्पेशल ऑपरेशंस ऑर्गेनाइजेशन के सदस्य जो चले गए थे प्राचीन शहर क्षेत्र में मुख्यालय से और पूरे रास्ते गाड़ी से चला गया। सौ किलोमीटर प्रति घंटे से भी अधिक की तीव्र गति आखिरकार आ ही गई। इस समय मून लेक टेन किंगशान और की संवेदी क्षमताओं के साथ ईश्वर साम्राज्य के दो दिग्गज आपातकालीन ब्रेक की आवाज़ और लोगों की भीड़ से आती पदचाप स्पष्ट रूप से सुनी जा सकती थी। हा हा, मेरे संप्रदाय के सदस्य आए। टेन किंगशान की हंसी गूंजी, आज तुम में से कोई भी नहीं बचेगा। संप्रदाय, इस वाक्य ने विष्णु और शिव को चौंका दिया। वे चीन में आंतरिक Martial Arts संप्रदाय से सबसे अधिक डरते थे। बड़ा संप्रदाय जैसे कि ई संप्रदाय, वुडान, बगुआ संप्रदाय आदि।
डॉट डॉट प्रत्येक संप्रदाय ऐसा कैसे नहीं कर सकता? क्या आपके पास कुछ ग्रैंडमास्टर हैं? फ्लाइंग के लोन वुल्फ को मारने के अपने मिशन में चाकू, इस बार दो लोग एक साथ आए ताकि वे सुरक्षित रूप से पीछे हट सके जब स्थिति बहुत खतरनाक हो गई। अपने दिल की गहराई में उन्हें लोन वुल्फ की बिल्कुल भी परवाह नहीं थी शुरुआत में उड़ने वाले चाकू। आखिरकार वह वुल्फ मूल रूप से एक एस रैंक था हिटमैन, भले ही ग्रैंडमास्टर बन गए, लेकिन वह केवल एक नौसिखिया ही होंगे ग्रैंडमास्टर क्षेत्र में, जो उल्लेख के लायक नहीं था। हालांकि वास्तविकता उनकी अपेक्षा से बहुत दूर थी। संप्रदाय शब्द से विष्णु और शिव की मनोदशा थोड़ी खराब हो गई। परिवर्तन। जब भी ताकतवर लोग लड़ते थे तो उनका मूड भी और उनका रौब भी ढंग अत्यंत महत्वपूर्ण था। यदि मूड अस्थिर था तो उनकी ताकत या क्षमता 10 या 20 प्रतिशत कमजोर हो जाएगी। वाह, शिवा बदहवास होकर भाग रहा था। हालांकि वह अपने बड़े को जानता था, भाई विष्णु उसके पीछे थे, उनमें सिर मोड़ने या मुड़ने की हिम्मत नहीं हुई आसपास, क्योंकि अगर वह थोड़ा झिझकता तो टेन क्विंगशान जो आ रहा था उसके करीब, उसने तुरंत उसे मारने का मौका ले लिया होगा। शिव चट्टानों पर कूदे, सड़क पर दौड़े और तेजी से आगे बढ़ते रहे। तड़ित की गति। रुकना। सफ़ेद वस्त्रधारी व्यक्ति विष्णु की गति असामान्य रूप से तेज थी। उसका गति वास्तव में टेन किंगशान की गति जितनी तेज थी। तुम मुझे मारना चाहते हो? शिव नाम का गंजा हट्टा कट्टा आदमी चिल्लाया और गुस्से से दहाड़ते हुए वह पीछे मुड़ा और लात मारी। दूरी और चाल हो सकता है कि खून बहने से उसकी आंतरिक चोट बढ़ गई हो उसके मुंह के कोने से। शिव देखने में क्रूर लेकिन मूल रूप से कमजोर होने के बारे में टेन किंगशान ने वास्तव में कोई परवाह नहीं की। उसे विश्वास हो गया कि अभी अभी मुक्का मारा है शिव को गंभीर रूप से घायल कर दिया था। इस समय शिव मात्र प्रकट हुए थे, मजबूत लेकिन वास्तव में कमजोर था। टेन क्विंगशान एक बवंडर की तरह था, उसका हाथ खींचे हुए धनुष से छूटने वाले तीर की तरह हो गए जो पागलपन से हमला कर रहा था। शिव छलांग मुट्ठी एक तीर की तरह थी और क्रमिक रूप से कई छलांग मुट्ठी थी। अब शिव के सिर पर गिरना, शिव को तब तक मारना जब तक उसका सिर फट न जाए। तरबूज फोड़ें। बस इस तत्काल देरी के कारण सफ़ेद कपड़े पहने व्यक्ति विष्णु ने पकड़ लिया। पुची। गुस्से में विष्णु ने क्रूरतापूर्वक ऊपर से अपनी मुंह के बरसाए। उसकी मुट्ठियां पैंगू की तरह वे दुनिया का निर्माण कर रहे थे, उनके पीछे अनंत शक्ति थी, जोर से नीचे की ओर गिराया गया। ची ची। टेन किंगशान की पीठ अचानक अजीब तरीके से धंस गई, जिससे ऐसा नहीं हो सका खुद को छूने के लिए अपने प्रतिद्वंद्वी की मुट्ठी। अचानक सफ़ेद कपड़े पहने व्यक्ति विष्णु ने अपनी दाहिनी मुट्ठी फैलाई और उसकी नकल की एक पंजे के आकार का और एक शेर की तरह अपने शिकार को फाड़ने वाला तेज पंजा उग्रता से टेन क्विंगशान की पीठ को खरोंच दिया, सीधे उसके खून का एक बड़ा हिस्सा छीन लिया और मांस। इस समय टेन किंगशान ने शिव और उसके पूरे शरीर को मार डाला था, शरीर तुरंत उड़ गया। टेन किंगशान की पीठ का एक बड़ा हिस्सा छीन लिया गया, जिससे उन्हें बहुत तेज दर्द महसूस हुआ, स्पर्शनीय था।
सब कुछ खून से लथपथ था। अगर किसी सामान्य इंसान की पीठ से मांस का इतना बड़ा हिस्सा फाड़ दिया जाए, वह अपनी मुट्ठी नहीं घुमा सकेगा। हालांकि लगभग एक पल में टेन किंगशान की पीठ की मांसपेशियां हिलने लगीं और खून बहना बंद हो गया। टेन क्विंगशान ने अपनी क्षमता पर भरोसा किया, उसकी मांसपेशियों पर नियंत्रण और अस्थायी रूप से उसके घाव को नियंत्रित किया। लानत है, मेरी पीठ का मांसल हिस्सा दूर हो गया जिससे काफ़ी असर पड़ा। मेरी पीठ की ताकत और मेरी बाईं और दाईं मुट्ठियों की ताकत कमजोर हो जाएगी बीस प्रतिशत तक। टेन क्विंगशान को तीव्र दर्द की परवाह नहीं थी, लेकिन उसकी ताकत का कमजोर होना उसके लिए सिरदर्द था, जैसे मुट्ठी की ताकत उसकी पीठ की मांसपेशियों के साथ एक अविभाज्य संबंध था। हालांकि ये ठीक है, इस छोटे से त्याग से मैंने अंततः शिव को मार डाला। अन्यथा यदि वह नहीं मरता तो मुझे निरंतर उसकी चिंता सताती रहती। जब मैं विष्णु से लड़ता हूं तो छिपकर हमला करता हूं। टेन किंगशान ने एक नज़र डाली शिव की लाश जो कीचड़ भरी जमीन पर पड़ी थी। ऐसे महासिद्ध शिव जैसे प्राचीन योग, यदि उन्हें थोड़ा समय दिया जाए तो वे ऐसा कर सकते हैं, उनके आंतरिक घावों को नियंत्रित करें और कम से कम सत्तर से अस्सी प्रतिशत का उपयोग करें उनकी ताकत। उस समय तक ये निश्चित रूप से टेन क्विंगशान को धमकी देगा। इसलिए टेन क्विंगशान ने शिव को मारने से कोई कसर नहीं छोड़ी। सफ़ेद वस्त्रधारी व्यक्ति विष्णु ने एक गहरी सांस ली और उसकी ढीली सफ़ेद पोशाक अचानक सूजन आ गई। अध्याय अठारह अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय अठारह अकेला भेड़िया गॉड किंगडम संगठन के तीन दिग्गजों में से ब्रह्मा और शिव दोनों युद्ध के लिए अत्यंत उत्सुक थे। हालांकि सबसे बड़े भाई विष्णु वह थे जो सबसे अथाह थे। मूल रूप से विष्णु टेन क्विंगशान को मारने के लिए ऑपरेशन में कोई कदम उठाने की योजना नहीं बनाई थी। हालांकि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा परिणाम होगा। तीन दिग्गजों में से एक शिव वास्तव में मारे गए थे। मुझे तुम्हें अवश्य मारना चाहिए, सफ़ेद वस्त्र पहने विष्णु धीमी आवाज में बोले। टेन क्विंगशान ने केवल मुस्कुराते हुए जवाब दिया। हु हु। सफ़ेद वस्त्र पहने विष्णु बेहद फुर्तीले थे। जैसे ही वह आगे बढ़ा, उसने सफ़ेद भ्रम की एक धारा में परिवर्तित होकर टेन क्विंगशान के सामने प्रकट हुआ। पलक झपकना। अपने हाथ को हिलाते हुए टेन किंगशान ने बर्स्टिंग फिस्ट का प्रदर्शन किया, एक कदम पीछे हटना। अजीब बात यह थी कि विष्णु ने बचाव का कोई संकेत नहीं दिखाया था। टेन क्विंगशान की फूटती मुट्ठी, वह बस थोड़ा सा बगल की ओर सरक गया, टेन क्विंगशान की मुट्ठी को उसकी बांह पर गिरने दिया। ये सही नहीं है। जिस क्षण टेन क्विंगशान की मुट्ठी उसके संपर्क में आई, उसके प्रतिद्वंद्वी को ऐसा महसूस हुआ मानो कोई बड़ा अजगर नीचे रेंग रहा हो। फूले हुए सफ़ेद कपड़े। उसकी मुट्ठी वास्तव में नीचे गिरते ही फिसल गई। सफ़ेद वस्त्र पहने विष्णु को बिल्कुल भी चोट नहीं आई। हालांकि उन्होंने उधार लिया। टेन क्विंगशान के मुंह से बल मिला और जमीन पर गिर गया। उसके दो पैर किसी जहरीले सांप की उगलती जीभ की तरह हिल गए और चिपक गए टेन क्विंगशान के दाहिने पैर पर। जैसे ही उसने बल लगाया, टेन किंगशान तुरंत नीचे गिर गया मैदान। यदि उसने ऐसा न किया होता तो उसका दाहिना पैर कुचल दिया जाता। बस टेन किंगशान के दाहिने पैर की मांसपेशियां जोर से कांपने लगी, तीर चलाने के बाद धनुष की कांपती हुई डोरी। उसी समय ए अजीब आंतरिक शक्ति विष्णु के पैरों की ओर बढ़ी। हालांकि सफ़ेद वस्त्र पहने विष्णु के पैर दो जैसे थे विशाल सांप।
उसने तुरंत अपने पैर ऊपर उठाए और उन्हें टेंग के चारों ओर लपेट लिया। किंगशान का ऊपरी शरीर पायथन बॉडी बाइंड। इस समय टेंग किंगशान को अजगरों की हत्या के कुछ दृश्य याद आए। आदिम जंगलों में लोग। उसे तुरंत भयावह और दम घुटने का एहसास हुआ। ताकतें उसकी ओर बहती हैं। हम टेंग क्विंगशान ने हल्की सी हंसी निकाली। सफ़ेद वस्त्र पहने विष्णु ने मांसपेशियों के मुड़ने और कांपने का एहसास किया टेंग क्विंगशान के पूरे शरीर पर। अचानक टेंग क्विंगशान जो उसके पास था उलझा हुआ, मानो अजगर में बदल गया हो। एक रहस्यमयी चीज साथ लेकर आ रहे हैं। घूमते हुए बल से वह उलझाव से बाहर निकला और ऊपर की ओर उछला, जैसे छिपा हुआ ड्रैगन आसमान में उड़ रहा है। Drilling fist, dragon form. Tang Qingshan की महारत के स्तर पर उनका संपूर्ण शरीर एक तैरते ड्रैगन में बदल सकता है। स्मैक। सफ़ेद वस्त्र पहने विष्णु को जोर से जमीन पर पटक दिया गया। जैसे ही उसने छलांग लगाई, उसका पूरा अस्तित्व एक महान सेंटीपीड में बदल गया और टेंग क्विंगशान के टखनों की ओर लपका। टेंग किंगशान हवा में उछला और पैरों से विष्णु की ओर बड़ा पवन अग्नि पहियों की तरह घूम रहा है। झटका। अपने बाएं हाथ को झुकाकर विष्णु ने टेंग किंगशान की किक का बचाव किया। अजीब बात तो ये थी कि उसे मरोड़ने पर भी उसकी हड्डियां नहीं टूटती थी। बायां हाथ नब्बे डिग्री के कोण पर। किसी को ये स्वीकार करना होगा कि प्राचीन योग में वास्तव में अपनी अनूठी विशेषताएं थीं, किसी के लचीलेपन का प्रशिक्षण। और विष्णु का दाहिना हाथ टेंग किंगशान के बाएं टखने को पकड़ लिया। टेंग किंगशान ने अपने बाएं और दाएं पैरों से नीचे ठोकर मारी, जिससे विष्णु को मजबूर होना पड़ा उसकी पकड़ छोड़ो। फिर भी उसे अभी भी अपने बाएं पैर में दर्द महसूस हो रहा था। डीव ग्रेटर दैन, अरे नहीं, मेरी हड्डियां टूट गई हैं, टेंग क्विंगशान ने मन ही मन सोचा। इस समय उसका बायां पैर एक अजीब स्थिति में लटक गया। अपने हाथों को जमीन पर टिकाते हुए टेंग किंगशान ने एक बार फिर छलांग लगा दी हवा में। टेंग किंगशान ने तुरंत अपना बायां पैर ऊपर उठाया जब वह हवा में था। जैसे ही उसने दबाव डाला और मुड़ा, एक दरार की आवाज़ आई और उसकी हड्डियां फट गईं, वापस शामिल हो गए। ग्रैंडमास्टर क्षेत्र में कोई भी उसके हर टुकड़े को जान सकता है, हड्डियां बहुत अच्छी तरह से। बेशक उनकी हड्डियों को वापस जोड़ने की क्षमता होगी अत्यधिक ऊंचा हो। ये सोचने के लिए कि किसी की प्रावरणी को इस हद तक प्रशिक्षित किया जा सकता है। तुरंत टेंग क्विंगशान के पास एक योजना थी। विष्णु के साथ व्यवहार करते समय उन्हें ड्रिलिंग मुट्ठी का उपयोग करना चाहिए। सफ़ेद वस्त्र पहने विष्णु ने अचानक एक तेज और भेदी चीख निकाली। बस उस रोने को सुनकर टेंग किंगशान को थोड़ा चक्कर आ गया। विष्णु तुरंत नजदीक आ गए। बुद्ध की तरह उन्होंने मुद्रा का अभ्यास किया, हाथ का इशारा बाहर खींचते हुए अपने अंगूठे और तर्जनी की नोक को मिलाना, अन्य तीन थोड़ी मुड़ी हुई उंगलियां। टेंग क्विंगशान ने जमीन पर पटक दिया और एक शक्तिशाली प्रतिघात बल उसके पैरों से उसकी दाहिनी मुट्ठी तक प्रवाहित हुआ।
उसके पूरे शरीर की मांसपेशियां मुड़ गईं। जैसे ही उसने अपनी मुट्ठी बाहर निकाली, एक विस्फोट हुआ वायु का हुआ। ऐसा लग रहा था जैसे हवा को किसी इलेक्ट्रिक ड्रिल से ड्रिल किया गया हो। विष्णु ने अपनी हथेलियां ऊपर उठाईं और टेन किंगशान के मुक्के को रोक दिया। अपनी हथेलियों से प्रभाव प्राप्त करते हुए उसकी हथेली का मध्य भाग अंदर धंस गया। विष्णु वास्तव में इस ड्रिलिंग बल को नकारने में कामयाब रहे। इसके बाद उसने टेन किंगशान की दाहिनी बांह पकड़ ली और पीछे छोड़ दिया उसकी दस उंगलियों के शक्तिशाली बल से अनगिनत खूनी छेद। टेन किंगशान वास्तव में अपने आप को विष्णु की पकड़ से मुक्त नहीं कर सका। यह महसूस करते हुए कि स्थिति खराब है, उन्होंने तुरंत अपना शरीर नीचे किया, सहारा दिया, खुद अपना बायां हाथ ऊपर उठाया और अपने प्रतिद्वंद्वी की ओर झपटा। अचानक विष्णु उग्र रूप से चिल्लाया और जोर से खींचा अनुभव करना। टेन क्विंगशान का दाहिना हाथ जबरदस्ती फट गया था और खून बह रहा था बाहर। उसका दाहिना हाथ फट गया। टेन किंगशान, जिसने अपने प्रतिद्वंद्वी की ओर गोली चलाई थी, ने एक बर्बरतापूर्ण प्रदर्शन किया अभिव्यक्ति। उसने अपने पैर खोल दिए, ठीक उसी तरह जैसे कोई मगरमच्छ अपना मुंह फैलाए हुए होता है, और फिर विष्णु के दाहिने पैर को पकड़ लिया। इसके साथ ही उसने अपने अक्षुण्ण बाएं हाथ से विष्णु की पिंडली पकड़ ली। गुस्से में चिल्लाते हुए उसने अपने बाएं हाथ और पैर पर जोर लगाया और फिर मुड़ा हुआ सर्वश्रेष्ठ। विष्णु का पूरा दाहिना पैर फट गया। टेन किंगशान और विष्णु पूरी तरह से एक साथ उलझ गए थे। आह! अत्यंत पीड़ा में विष्णु ने उन्मत्त स्वर में चिल्लाया। उसका अक्षुण्ण बचा हुआ है पैर अनंत शक्ति लेकर आया और जमीन की ओर टकराया, टेन क्विंगशान की पीठ से टकराकर। जैसे हड्डियों के टूटने की आवाज आई बाहर, टेन क्विंगशान ने मुंह से खून निकाला और यहां तक कि टुकड़े भी उगल दिए उसके आंतरिक अंगों का। बूम! एक उग्र चिल्लाहट के साथ टेन क्विंगशान के पैरों ने सीधे पीछे की ओर लात मारी विष्णु की कमर। सौभाग्य से विष्णु ने तुरंत अपने गुप्तांगों को अपने अंदर वापस ले लिया पेट। इसके बावजूद उसे अभी भी उड़ने और हड्डियों के चटकने की आवाज़ सुनाई देती थी सुना जा सकता है। साफ है कि उसकी बाईं जांघ की हड्डियां टूट गई थीं। केवल एक से दो सेकंड के भीतर दो बेहद शक्तिशाली विशेषज्ञ थे, बड़ी चोटें लगीं। फ्लाइंग चाकू के लोन वोल्फ, आपका करीबी युद्ध कौशल काफ़ी कुशल है। आप मेरा सम्मान अर्जित किया। सफ़ेद कपड़े पहने उस व्यक्ति ने बैठने के लिए संघर्ष करते हुए कहा। शांत मुस्कान के साथ उसने टेन किंग शान की ओर देखा। आपका नज़दीकी युद्ध कौशल भी अद्भुत है। टेन क्विंग शान भी टूट गया एक मुस्कान में। इस समय दोनों शीर्ष विशेषज्ञ मुस्कुरा रहे थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि टेन किंग शान विष्णु की क्रोधित किक का बचाव नहीं कर सके। शक्तिशाली किक ने न केवल टेन किंग शान की पीठ की टेंडन और हड्डियां तोड़ दी थीं, उसके आंतरिक अंगों को भी गंभीर रूप से घायल कर दिया। टेन क्विंग शान को पता था कि ऐसी गंभीर चोटों के साथ जब तक कि कुछ न हो एक चमत्कार की तरह, अन्यथा यहां तक कि एक विशेषज्ञ की मजबूत जीवन शक्ति के साथ भी ग्रैंडमास्टर दायरे में उसके पास जीने के लिए अधिकतम आधा महीना बचा होगा। अगर आम लोगों को ऐसी गंभीर चोटें पहुंचाई जानी थीं, वे पहुंचाएंगे संभवतः मौके पर ही मौत हो जाए। जहां तक विष्णु की बात है तो उसका दाहिना पैर फट गया था और बाईं जांघ का ऊपरी हिस्सा भी फट गया था अपंग। उस दिन के बाद से वह केवल एक अपंग था, अब एसएस रैंक विशेषज्ञ नहीं रहा।
वे दोनों बर्बाद हो गए। विशेष ऑपरेशन टीम के अभिजात वर्ग ने इस लड़ाई को पास से देखा और देखा बिल्कुल स्तब्ध। वे दोनों राक्षस हैं। पागल, यांग यून फूट फूट कर रोने लगा। उड़ते चाकुओं का अकेला भेड़िया बहुत डरावना है। उसने न सिर्फ हत्या की थी शिव, उसने विष्णु को भी पीट पीट कर अपंग बना दिया था। महिला कुलीनों में से एक प्रशंसा में चिल्लाए बिना नहीं रह सका। फिर उसने किन होंग की ओर देखा। असमंजस की स्थिति में उसने पूछा, भाई किन, क्या गलत है? आप क्यों दिखाई दे रहे हैं? इतने अचंभे में रहना, ये कुछ भी नहीं है। जवाब देते समय किन होंग ने अपना सिर हिलाया। हालांकि कुछ के लिए कारण, जब उसने लोन वुल्फ को देखा तो उसके दिल में एक अवर्णनीय दर्द महसूस हुआ। फ्लाइंग चाकू प्राप्त करने के बाद उसके आंतरिक अंगों के टुकड़े उगल देते हैं, उस पर लात मारो। हर कोई, फ्लाइंग चाकू का अकेला भेड़िया गंभीर रूप से घायल हो गया है और संभवतः जीने के लिए अधिक समय नहीं होगा। विष्णु अब सिर्फ एक अपंग है जो कुछ नहीं कर सकता, यहाँ तक कि खड़े हो जाओ। ये हमारा मौका है, हमें तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए। गिरफ्तार करना उन्हें एक साथ, एक ही झटके में दो एसएस रैंक हमलावरों को गिरफ्तार करने में सक्षम होने के लिए। डॉट डॉट, हम महान योग्यता का दावा करने में सक्षम होंगे, यांग यून ने झट से कहा। उस पल में हर किसी की आंखें चमक उठीं। फ्लाइंग चाकू के लोन वुल्फ दोनों के खिलाफ लड़ने में सक्षम थे। अपने आप में दिग्गज, वह निस्संदेह एक एसएस रैंक विशेषज्ञ थे। अब उनके पास वास्तव में फ्लाइंग के लोन वुल्फ को पकड़ने का अवसर था। चाकू और विष्णु। यदि भविष्य में उन्हें इस योग्यता के बारे में दूसरों को बताना पड़े तो वे बड़े गर्व का अनुभव कर सकेंगे। यांग यून ने तुरंत योजना बनाना शुरू कर दिया। जैसे ही विशेष ऑपरेशन टीम का समूह अपनी चाल की योजना बना रहा था, शेन यांगमिंग और उनके तीन अधीनस्थ गंदगी के बीच इंतजार कर रहे थे। पास में झाड़ियां। देर रात होने के कारण स्पेशल ऑपरेशन टीम के सदस्य नहीं आए। ध्यान दें कि कई दर्जन मीटर की दूरी पर लोगों का एक और समूह था। आप तीनों को याद रखना चाहिए कि चाहे कुछ भी हो जाए, किन होंग हमेशा रहेगा पहला लक्ष्य। शेन यांगमिंग ने फुसफुसाते हुए कहा, तुम तीनों हमला करोगे, इसके तुरंत बाद मैं कार्रवाई करूंगा और हम ऐसा करने के तुरंत बाद पीछे हट जाएंगे। सफल हुए। समझ गया बड़े भाई, बाकी तीन भगोड़ों ने धीमी आवाज में जवाब दिया। अच्छा, शेन यांगमिंग ने दूर से देखते हुए कहा, इस बार वह किन होंग को मारने के लिए सब कुछ जोखिम में डाल देगा। उन्होंने अपनी चाल चल दी है। शेन यांगमिंग की आंखें चमक उठीं। के सदस्य विशेष ऑपरेशन टीम ने चुपचाप अपना ऑपरेशन शुरू कर दिया था। इस पल वे सभी दिशाओं और टेन किंग शान के आसपास से आ रहे थे। विष्णु, टेन क्विंग शान और विष्णु दोनों जमीन पर आधे लेटे हुए थे। लोन वुल्फ, वो लोग हमें भी पकड़ने की सोच रहे हैं। विष्णु हंसे और कहा, तुम्हारे पैर नहीं हैं, इसलिए तुम आसानी से निशाना बन जाओगे। अगर चूंकि आपके पैर चले गए हैं, आप केवल उनकी शूटिंग का लक्ष्य हो सकते हैं। आपके साथ वर्तमान स्थिति में आप भारी गोलाबारी से मर जाएंगे। टेन क्विंग शान ने चिढ़ाया। फिर उसने अपनी नज़र आसपास कहीं घुमाई और देखा कि तीन लोग थे। चुपचाप आ रहा हूँ। तीनों में सबसे लंबा उसका छोटा भाई था, क्विंग हे। ठीक तभी हम टेन किंग शान अचानक मुड़े और लोगों के एक अन्य समूह को देखा, लगभग 40 मीटर की दूरी पर स्थित है। शेन यांग मिंग। टेन क्विंग शान की दृष्टि से वह तुरंत देख सकता था कि कैसे उनमें से एक जैसा दिखता था।
वर्तमान में शेन यांगमिंग ने अपनी बंदूक वापस ले ली और उसे किन होंग की ओर फायर कर दिया। सिर किंघे। टेन क्विंगशान की मांसपेशियां तुरंत कड़ी हो गईं और वह प्रतिक्रिया से बाहर हो गया। अपनी क्रॉसिंग वर्ल्ड्स तकनीक का प्रदर्शन किया। शेष आंतरिक शक्ति उसका शरीर ऐसे बह रहा था मानो वह कोई सस्ता बहता पानी हो। टेन क्विंगशान तुरंत धुंधले भ्रमों की एक श्रृंखला में बदल गया, अपने मूल स्थान से गायब हो रहा है। किन होंग के नेतृत्व वाली तीन सदस्यीय टीम दो शक्तिशाली टीमों के करीब पहुंच रही थी, विशेषज्ञ, फ्लाइंग चाकू और विष्णु का अकेला भेड़िया। हालांकि किन होंग की नज़र अचानक एक बंदूक पर पड़ी। शेन यांगमिंग। जीवन या मृत्यु के इस क्षण के दौरान किन होंग ने शेन को देखा। यांगमिंग। दरअसल शेन यांगमिंग जानबूझकर खड़ा हुआ था ताकि किन होंग उसे देख सके। मरना। शेन यांगमिंग ने अपनी बंदूक चलाई। उसकी निगाहों में संतुष्टि का आभास था, अपना प्रतिशोध ले रहा है। गोलियों की रफ्तार काफ़ी तेज थी, यहाँ तक कि सबसे शक्तिशाली ग्रैंडमास्टर भी इस गति की बराबरी नहीं कर पाएगा एक गोली का। गोली से बचने के लिए व्यक्ति को पहले ही गोली से बचना शुरू कर देना चाहिए। गोली मारी गई थी। झटका। गोलियां कई दर्जन मीटर की दूरी से और तेजी से गुजरी, किन होंग की ओर उड़ान भरी। गोलियां इतनी तेज थीं कि किन होंग समय पर प्रतिक्रिया नहीं कर सके। नहीं, उसी क्षण उसकी गर्भवती पत्नी ली रैन की छवि सामने आ गई। उसका मन, कहीं ऐसा तो नहीं कि बच्चा बिना पिता का होने वाला हो जिस क्षण इसका जन्म हुआ। पफ फट फफ। अजीब बात यह थी कि टेन क्विंगशान, जो मूल रूप से गायब हो गया था, घटनास्थल से वास्तव में उससे दस मीटर की दूरी दिखाई दी। दो गोलियां टेन क्विंगशान को लगीं। मरो। टेन किंगशान की नज़र बेहद ठंडी थी। उसके हाथ के झटके से एक उड़ता हुआ चाकू निकल गया। उड़ने वाले चाकू की गति गोली किसी भी तरह से धीमी नहीं थी और वह हवा में छेद करती हुई निकल गई शेन यांगमिंग के गले से। शेन यांगमिंग की आंखों में केवल सदमा था। वह भी नहीं कर पा रहा था समय रहते चकमा देना। Bang bang bang. Shen Yangming के पीछे से तीन लोग बाहर निकले और पागलों की तरह गोलीबारी करने लगे किन होंग की दिशा। हालांकि एक बार धमकी मिलने के बाद किन होंग को धमकी दी गई थी, पहले से ही चकमा देने की फिराक में है। साथ ही किन होंग और उनकी टीम के सदस्यों ने भी शूटिंग शुरू कर दी। उनकी निशानेबाजी का कौशल बहुत सटीक था। तीन भगोड़ों पर हमला किया गया सिर और मौके पर ही मौत हो गई। उस समय यांग यून और अन्य लोग तुरंत वहां पहुंचे। टेन क्विंगशान का शरीर शिथिल हो गया और जमीन पर गिर गया। किन होंग, क्या तुम ठीक हो? यांग यून और अन्य लोगों ने चिंता में पूछा। मैं ठीक हूँ। किन होंग को ऐसा लगा जैसे उसने कोई बुरा सपना देखा हो। कि ठंडी बूंदें उसकी पीठ पसीने से भीग गई। तभी वह पूरी तरह से जाग गया सदमे से। उड़ते चाकुओं का अकेला भेड़िया। किन होंग को अचानक याद आया वह व्यक्ति जिसने उसे बचाया था और तुरंत भाग गया। विशेष अभियान दल के अन्य सदस्य भी भाग गए। इनमें से कोई भी नहीं समझ में आया कि उड़ने वाले चाकुओं का अकेला भेड़िया खुद को बलिदान क्यों देगा किन होंग को बचाने के लिए। शेन यांगमिंग अंततः मर गया। टेन क्विंगशान ने राहत की सांस ली। इससे पहले उन्होंने शेन यांगमिंग का पता लगाने के लिए एलेना से मदद मांगी थी, सिर्फ इसलिए ताकि वह उसे मार सके और अपने छोटे भाई को खतरे से बचा सके।
उसके पास था। उसने सोचा कि इस लड़ाई के कारण वह शेन यांगमिंग को नहीं मार पाएगा। हालांकि शेन यांगमिंग वास्तव में यहाँ आए थे। अब जबकि उसका छोटा भाई सुरक्षित था, टेन क्विंगशान को राहत महसूस हुई। उड़ते चाकुओं का अकेला भेड़िया, तुम तुमने मुझे क्यों बचाया? किनहोंग टेन किंगशान के पास गया और टेन किंगशान की ओर देखते हुए पूछा। टेन किंगशान को अपने सीने में बहुत तेज दर्द महसूस हुआ। विष्णु से युद्ध के बाद वह गंभीर रूप से घायल अवस्था में था। टेन क्विंगशान को पता था कि प्रदर्शन करना इतनी कमजोर स्थिति में क्रॉसिंग वर्ल्ड्स के कारण उनकी चोटें और भी गंभीर हो गई थीं। ऐसे में उन्होंने अपनी पूरी ताकत से उड़ता हुआ चाकू भी फेंक दिया। इस प्रकार वह गोलियों से अपना बचाव करने के लिए उसके पास कोई ऊर्जा नहीं बची थी। उनके सीने में तीन गोलियां लगी थीं। टेन किंगशान को महसूस हो रहा था कि उसकी जीवन शक्ति खत्म होती जा रही है। किन होंग, टेन क्विंगशान के चेहरे पर मुस्कान आ गई। उसने किन को घूर कर देखा। होंग ने एक बड़े भाई की तरह अपना बायां हाथ किन होंग की ओर बढ़ाने की कोशिश की। किन होंग ने चकमा नहीं दिया। टेन किंगशान ने किन होंग को सिर पर थपथपाया, उत्तर दिया, कोई कारण नहीं है। ध्यान में रखो, अपने बच्चे का अच्छे से ख्याल रखें और भविष्य में अच्छे से जिएं। मुझे यही सब चाहिए था। जैसे ही वह बोल रहा था, टेन क्विंगशान को महसूस हुआ कि उसके गले से कुछ निकल रहा है। पफ्ट, उसके आंतरिक अंगों के टुकड़ों के साथ एक और खून बाहर निकल गया अंग। तुम तुम क्यों? किन होन को ये बिल्कुल समझ नहीं आया। हालांकि जैसे उसने देखा कि टेन किंगशान किस हालत में है, उसका दिल दुख गया। टेन किंगशान ने अपने छोटे भाई की ओर देखा और प्रत्येक को ध्यान से देखा। चेहरे की विशेषता। बाईस साल हो गए थे। उसने कभी अपने छोटे भाई की तरफ ऐसी नज़र से नहीं देखा था पहले ध्यान से। मरने से पहले अपने छोटे भाई को अच्छे से देखने में सक्षम होना पहले से ही स्वर्ग से आशीर्वाद। धीरे धीरे टेन किंगशान को अपनी चेतना धुंधली और चक्कर आने लगी, उस पर काबू पा लिया। क्या मेरी मृत्यु होने वाली है? टेन क्विंगशान अब स्पष्ट रूप से नहीं देख सकता था। इस जीवन के सारे दृश्य चलचित्र की भांति उसके सामने घूम गए। जब वह बच्चा था तब अनाथालय में उसका सुखी जीवन था। साइबेरिया में अपनी पत्नी लिटिल कैट के साथ बिताए नारकीय दिन। डॉट डॉट उनका आंतरिक Martial Arts की खेती के साथ साथ उन्होंने कई मिशन भी चलाए। हिटमैन। डॉट डॉट मधोशी में टेन किंगशान को ऐसा लग रहा था मानो वह वह गाना सुन सकता है सबसे अधिक पसंद आया, वह गीत जो उनके संपूर्ण जीवन का चित्रण प्रतीत होता था। मैं एक भेड़िया हूं जो उत्तर से आता है। डॉट डॉट असीम जंगल के बीच चलते हुए कड़वी उत्तरी हवा चल रही है। छोटी बिल्ली, मैं तुम्हारा साथ देने आ रहा हूँ। टेन क्विंगशान को लगा कि ठंडी हवा का झोंका आ रहा है, जिससे उसका शरीर ठंडा हो गया। हालांकि वह फीकी मुस्कान के साथ मुस्कुराया। टेन क्विंगशान की लाश बर्फ जैसी ठंडी हो गई। उसकी छाती बहुत पहले ही लाल रंग में रंगी हुई थी खून से। छोटी कड़ाही, वह भी ताजियों से लाल रंग में रंगी हुई थी। खून उस क्षण गायब हो गया जब टेन क्विंगशान की मृत्यु हुई।
हालांकि क्योंकि छोटी कड़ाही उसके कपड़ों के नीचे थी, किसी ने ध्यान नहीं दिया। वह किन होंग ने चुपचाप शव के सामने घुटने टेक दिए। वह मर चुका है। यांग यून उसके पास खड़ा था। क्यों? उसने मुझे क्यों बचाया? किन होंग स्तब्ध रह गए। मुझे नहीं पता, उसके अलावा कोई और नहीं जानता। डॉट डॉट उद्धरण चिन्ह। यांग यून ने अपना सिर हिलाया और एक आह भरी। प्रमुख यांग, अन्य सदस्य तुरंत भागे। विष्णु मर गया, वह आत्महत्या कर ली। वह हमारे द्वारा पकड़े जाने के बजाय मर जाना पसंद करेगा। यांग यून ने अपना सिर हिलाया और आह भरते हुए कहा, ऐसे सहने के बाद गंभीर चोटें, विष्णु अब पहले जितने शक्तिशाली नहीं रहे। वह शायद दयनीय जीवन भी नहीं जीना चाहता। तुमने मुझे क्यों बचाया? तुमने अपनी जान जोखिम में डालकर मुझे क्यों बचाया? स्वजीवन। किन होंग ने टेंग क्विंगशान की ओर देखते हुए पूछा। क्यों? कोई नहीं जानता था। टेंग क्विंगशान मर चुका था। कोई और नहीं था जो जानता हो। टेंग किंगशान, टेंग किंगशान। तभी लिनकिंग के दौड़ते ही एक आवाज़ आई दूर से, हर जगह देख रहा हूँ। हालांकि जब उसकी नज़र टेंग पर पड़ी, किंगशान की लाश जो किनहोंग के सामने पड़ी थी, वह एक में थी पूरा सदमा। लिनकिंग तेजी से आगे बढ़ी और अपने घुटनों के बल गिर गई। टेंग किंगशान, टेंग किंगशान, क्या तुम्हें क्या हुआ? कब लिनकिंग ने टेंग किंगशान की छाती पर भी गोलियों के घाव देखे। जैसे ही उसका हाथ छूटा, उसके गालों पर आंसू बह निकले। आपने उसे क्या कहा? किन्होंग स्तब्ध रह गया क्योंकि वह अचानक लिनकिंग की ओर देखने लगा। स्पेशल ऑपरेशन टीम को लोन वुल्फ का असली नाम नहीं पता था, उड़ने वाले चाकू। वास्तव में टेंग क्विंगशान नाम भी बनाया गया था स्वयं टेंग क्विंगशान द्वारा। उन्हें टेंग उपनाम उनके गुरु टेंग से मिला बोले और किंगशान नाम का इस्तेमाल किया, जिसका इस्तेमाल उन्होंने वापस आने पर किया था अनाथालय में। टेंग क्विंगशान, तुम कैसे तुम कैसे मर सकते हो? कैसे कर सकता है आप मर चुके हैं? लिनकिंग रोना बंद नहीं कर सके। किंगशान, किंगशान, नहीं। किन होंग ने टेंग किंगशान को अपनी खुली आंखों से देखा। उसने जमकर टेंग किंगशान के कमर के पास के कपड़े फाड़ दिए और वहां बैंगनी रंग का निशान था टेंग क्विंगशान की कमर पर जन्मचिन्ह। उस पल में किन्होंग का चेहरा खून के निशान के बिना बेहद पीला पड़ गया। आप ही थे जिसने उस हत्यारे को मार डाला। आप ही थे जिसने ली को मार डाला मिंगशान। डॉट डॉट उद्धरण चिन्ह। बोलते समय किन्होंग कांप उठा। क्या? लिन क्विंग, जो किन्होंग के बगल में थी, देखकर कांप उठी किन्होंग की ओर। आपने क्या कहा कि ली मिंगशान की हत्या करने वाला कौन था? टेंग क्विंगशान। लिन किंग वह व्यक्ति थी जिसके प्रति वह सबसे अधिक आभारी थी, संभवतः वह परोपकारी जिसने ली मिंगशान को मार डाला था और उसे रिहा कर दिया था नरक। हालांकि वह इस पूरे समय कभी नहीं जान पाई कि ऐसा करने वाला कौन था ली मिंगशान को मार डाला। हालांकि किन्होंग की नज़र पूरी तरह से टेंग किंगशान पर थी। आपने भी तो फ़ोन किया था, तुम वही हो जिसने मुझे बचाने के लिए अपना जीवन बलिदान कर दिया।
डॉट डॉट उद्धरण चिन्ह। ये कहते हुए किन होंग कांप उठे। उसकी आवाज़ पहले से ही कर्कश हो गई थी। क्यों? तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? तुम मेरे साथ फिर से क्यों नहीं मिले? क्यों? किन्होंग का दिल इतना दर्द कर रहा था कि उसे लगा जैसे वह टूट जाएगा। विशेष ऑपरेशन टीम के सदस्य के रूप में वह बुरे खून के बारे में जानते थे। फ्लाइंग डैगर्स का लोन वुल्फ मिल गया था। वह तुरंत समझ गया टेंग क्विंगशान ने उसे क्यों नहीं बताया, इसका श्रमसाध्य प्रयास। मेरी सुरक्षा के लिए। किन होंग को दुख और पीड़ा महसूस हुई। वह सार्वजनिक रूप से इसका खुलासा करने में असमर्थ थे। उनके और उनके बड़े भाई टेंग क्विंगशान के बीच सच्चा रिश्ता के लिए, अपनी पत्नी और अपने बच्चे के लिए वह ऐसा नहीं कर सका। यदि वह ऐसा करता तो उसकी पत्नी और उसका बच्चा जो पैदा होने वाला था जल्द ही गंभीर खतरे में होगा। यदि उन्हें ऐसा करना था तो उनके बड़े भाई टेंग किंगशान ने कड़ी मेहनत की। उसकी मृत्यु से पहले उसके साथ पुनर्मिलन न करने के लिए ये सब किया गया था, बर्बाद करना। उसका बड़ा भाई उसके ठीक सामने था, फिर भी उसे उसे बुलाने की भी हिम्मत नहीं हुई। आह! किन्होंग ने अपना सिर उठाया और एक पीड़ादायक चीख निकाली। वही कर सकता था, अंदर से चिल्लाओ, बड़े भाई। अध्याय उन्नीस। अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास। अध्याय उन्नीस। टेंजिया गांव विश्व को नौ प्रांतों में विभाजित किया गया था और यंगजहो सबसे अधिक था उनके बीच हलचल और उपजाऊपन। यंगजहो के अंदर जियांगिंग काउंटी में ही शहर में दयान पर्वत नाम का एक विशाल पर्वत था। के पैर में दयान पर्वत टेंगजिया गांव नाम के एक गांव में फैला हुआ है। सभी घर गांव एक दूसरे के करीब खड़ा था और यह पूरा का पूरा लग रहा था। आसपास का टेंगजिया गांव लकड़ी की बाधाओं से बनी एक दीवार थी जो इतनी ऊंची थी नौ ची तारांकन। टीएलएन तारांकन प्राचीन चीन माप इकाई एक ची इक्वल शून्य दशमलव तीन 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 मीटर। इन लकड़ी के अवरोधों की सुरक्षा से पहाड़ से भेड़िए भाग जाते हैं, लोगों को खाने के लिए आसानी से गांव में प्रवेश नहीं कर सकता था। टेंगजिया गांव में एक परिवार के आंगन में एक सभा हो रही थी, लगभग दस लोगों का। उनमें से एक नाटा लगभग तीस साल का आदमी घूम रहा था घर के दरवाजे के बाहर उत्सुकता से आगे पीछे। योंगफेन, आगे पीछे चलना बंद करो, एक गंभीर ध्वनि गूंजी। स्पीकर वह एक भूरे बालों वाला लेकिन घने शरीर वाला बूढ़ा आदमी था। शिक्षक, मैं। छोटा गाउन पहने उस आदमी को समझ नहीं आ रहा था कि क्या कहे। उसके लिए नर्वस न होना असंभव था। अंदर उसकी पत्नी बच्चे को जन्म दे रही थी घर। यह आमतौर पर अपने बच्चे को जन्म देने वाली महिलाओं के लिए काफ़ी खतरनाक था। पहला बच्चा। टेंगजिया गांव में महिलाओं की मृत्यु के मामले सामने आए थे, प्रसव के दौरान जटिलताएं। उनकी शादी को लगभग आठ साल हो गए थे और फिर भी उसकी पत्नी अभी गर्भवती हुई थी, इसलिए उन्होंने इस बच्चे की कद्र की बहुत। इस समय वह स्वाभाविक रूप से चिंतित था। भाई फैन, क्या आपने अपने बच्चे के लिए कोई नाम सोचा है? एक दुबला पतला आदमी योंगफेन के पास खड़े होकर उसके चेहरे पर मुस्कान के साथ विषय बदल गया।
मेरा बच्चा किंग पीढ़ी से है। मेरे मन में पहले से ही नाम है। अगर यह एक लड़का है, मैं उसका नाम किंगशान रखूंगा, जबकि लड़की का नाम किंगयू रखूंगा। टेंग योनफान, छोटा गाउन पहने हुए व्यक्ति ने एक दुर्लभ मुस्कान बिखेरी बोला। जैसे ही उसने बोलना समाप्त किया, एक बच्चे की तेज और स्पष्ट रोने की आवाज़ गूंज उठी कमरे से। सभी लोग ठिठक गए और एक ही समय में दरवाजे की ओर देखने लगे। एक चरमराहट आवाज दी और एक महिला अपनी गोद में एक बच्चे को लेकर दरवाजे से बाहर भागी, अपने चेहरे पर सुखद आश्चर्यचकित मुस्कान के साथ चिल्लाया, योनफेन, यह एक लड़का है। लड़का हुआ। इयान के बारे में क्या? वह हट्टा कट्टा बूढ़ा आदमी सबसे पहले पूछने वाला था। प्रमुख युआन लैन ठीक है, माँ और बच्चा दोनों अच्छा कर रहे हैं, महिला खुशी से मुस्कुराया। इस समय टेंग योंगफान ने बच्चे को दाई से लिया और जांच की। बच्चा ध्यान से मुस्कुराया, हा हा, यह एक लड़का है। हा हा, मैं टेंग योंगफैन को आखिरकार एक बेटा हुआ। इस समय उसके पास मौजूद मजबूत बूढ़े व्यक्ति ने उसे पकड़ लिया। उससे बच्चा। शिक्षक, आप बच्चे की देखभाल करें और मैं युआन लैन को देखने जाऊंगा। टेंग योंगफैन तुरंत घर में भाग गया, जबकि हट्टा कट्टा बूढ़ा आदमी अपनी गोद में बच्चे को मुस्कुराते हुए देख रहा था। अभी छोटे लड़के की चीखें काफी तेज थीं। अच्छा, बहुत अच्छा, हट्टा कट्टा बूढ़ा आदमी खुशी से मुस्कुराया। शिक्षक, छोटा लड़का आपको घूर रहा है, लोगों का एक समूह बगल में देख रहा है, बूढ़े भी मुस्कुरा रहे थे। देखो, ये काली गोल छोटी छोटी आंखें बिना पलक झपकाए मुझे घूर रही हैं। हा हा, वह तगड़ा बूढ़ा आदमी दिल खोलकर हंसा और धीरे से बच्चे को छुआ, अपनी उंगली से नाक से कहा, मेरा प्यारा पोता छोटा किंगशान, आओ। पुकारना दादा। जैसे ही बूढ़ा व्यक्ति बोला, वह हंसे बिना नहीं रह सका। आखिर एक नवजात शिशु कैसे बोल सकता है? हंसी ने उसे घेर लिया, लेकिन टेंग क्विंगशान का दिमाग वास्तव में बहुत उदास था। अराजक, क्या चल रहा है? मैं मैं मर गया हूँ, है ना? डीप ग्रेटर दैन टेंग क्विंगशान को स्पष्ट रूप से याद है कि भगवान के दो लोगों से लड़ने के बाद राज्य के दिग्गज शिव और विष्णु मून लेक पर और शेन को मार रहे हैं। यांगमिंग, वह स्वयं मर गया। जब उसे होश आया तो वह एक स्त्री के गर्भ से था और उसका जन्म हो चुका था जल्द ही बाद में। ये बूढ़ा आदमी मेरा दादा है, मेरी माँ के पिता। टेन क्विंगशान बूढ़े को ध्यान से देखा। मैं उनके द्वारा बोली जाने वाली भाषा को समझ सकता हूँ, मेरे आसपास के लोग, इसलिए ये भी चीनी है। उसके कपड़ों की शक्ल और मेरे आसपास के लोगों के कपड़े। डॉट डॉट ये स्पष्ट रूप से एक आधुनिक समाज नहीं है, ये प्राचीन समाज है। मैं मैं प्राचीन दुनिया में कैसे पहुंचा? भले ही टेंग क्विंगशान को भीषण हिटमैन प्रशिक्षण से गुजरना पड़ा, कोई बात नहीं, उसकी मानसिकता कितनी स्थिर थी, इस बात से ही वह एकदम हैरान रह गया। पल। हालांकि इस समय टेंग किंगशान को थकान और नींद महसूस हुई। एक बच्चे का मस्तिष्क पूर्णतः परिपक्व नहीं है। मैंने बस थोड़ा सा सोचा और पहले ही थक गया हूँ।
टेंग किंगशान ने अपनी आंखें बंद कर ली और गहरी नींद में सो गया। ये टेंग क्विंगशान के इस दुनिया में आने के पहले वर्ष की सर्दी थी। पंख जैसी बर्फ बिना रुके गिर रही थी। सारा संसार प्रतीत होने लगा चांदी का कपड़ा पहना। किंगशान, क्या बर्फबारी सुंदर है। दयालु महिलाएं, युआन लैन, बर्फबारी के दृश्य का आनंद लेते हुए उन्होंने अपने बेटे टेंग किंगशान को पकड़ लिया। आह, टेंग क्विंगशान का छोटा चेहरा गहरे लाल रंग का हो गया। एक वर्ष से भी कम समय पहले पैदा होने के कारण उसकी स्वर रज्जु विकसित नहीं हुई थी पूरी तरह से और इसलिए वह केवल बड़बड़ा सकता था। हालांकि टेंग क्विंगशान हमेशा दिखते थे एक छोटे वयस्क की तरह, हमेशा सिर हिलाता और आ ध्वनि निकालता, लेकिन वह ऐसा कर सकता था केवल आह एन ध्वनियां निकालें। युआन लैन ने कहा, लगभग दोपहर के भोजन का समय हो गया है लेकिन तुम्हारे पिता अभी तक नहीं लौटे हैं। हाय भाभी, इसी वक्त बाहर से आवाज आई। आंगन का दरवाज़ा और दरवाज़ा धक्का देकर खोल दिया गया। वर्षा पहने एक युवक कपड़े और एक बड़ा सा खरगोश पकड़े हुए मुस्कुराते हुए अंदर आया। शिकारी स्क्वाड्रन वह पहाड़ पर गया और वापस आ गया। ये खरगोश आपके परिवार का है, इसे रखें कुआं, मुझे वापस जाना है। इसके साथ ही उसने खरगोश को दहलीज के पास रख दिया। धन्यवाद, युआन लैन ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया। कोई बात नहीं, बाहर निकलते हुए उस आदमी ने कहा। चूंकि टेंग क्विंगशान के पास एक वयस्क का ज्ञान था, इसलिए उसने काफ़ी कुछ हासिल कर लिया था। कुछ ही महीनों में इस टेंगजिया गांव के बारे में जानकारी प्राप्त हुई। टेंगजिया गांव एक आत्मनिर्भर गांव था। अक्सर स्क्वाड्रन होते थे जो पहाड़ पर शिकार करने गए थे और जो शिकार वे वापस ले आए वह यही होगा। गांव में प्रत्येक परिवार के योगदान के अनुसार वितरित किया गया। के लिए उदाहरण के लिए टेंग किंगशान के पिता टेंग योनफान मास्टर लोहार थे टेंगजिया गांव। उनके बनाए हथियार ही शहर में बहुत लोकप्रिय थे। स्वाभाविक रूप से उसके पास एक टेंगजिया गांव में उच्च पद। अचानक धरती ऐसे हिली मानो भूकंप आ गया हो। युआन लैन के चेहरे पर डाकू वार्षिक श्रद्धांजलि लेने आए हैं अभिव्यक्ति बदल गई। उसने तुरंत टेंग क्विंगशान को अपनी पीठ पर बांध लिया। वह बस घर से एक लाल लटकन वाला भाला लिया और बाहर भाग गया। पूरा टेंगजिया गांव उम्र या लिंग की परवाह किए बिना बाहर निकल रहा था, हाथ में भाले और तीर लेकर। डाकुओं, टेंग क्विंगशान हैरान था। किंगशान, डरो मत, ये ठीक है। युआन लैन अपने बेटे को सांत्वना देते हुए दौड़ी उसके पीठ पर। थोड़ी ही देर में युआन लैन टेंगजिया के सबसे बड़े प्रशिक्षण मैदान में पहुंच गया। गांव प्रशिक्षण मैदान की लंबाई और चौड़ाई दोनों दो सौ थी मीटर। इस समय प्रशिक्षण मैदान में हजारों लोग एकत्रित थे, युवा एवं वृद्ध। इस दौरान लगभग सभी के हाथ में लाल लटकन वाला भाला था, कुछ धनुष लिए हुए थे। युआन लैन, एक नंगे सीने वाला आदमी, साधारण फर पहने हुए, एक भाला लेकर आया हाथ में। वह आदमी टेंग किंगशान के पिता टेंग योनफान थे। भाई फैन, युआन लैन तुरंत उसके पास दौड़ी। टीएलएन, प्राचीन समय में एक पत्नी अपने पति को भाई कह सकती थी यदि वे इसमें प्रशिक्षित हों, एक ही कुल, संप्रदाय आदि। टेंग क्विंगशान ने अपने पिता की ओर देखा। इतनी कड़ाके की सर्दी में उसके पापा ही उसके कंधे पर कुछ बाल लिपटे हुए थे और उसकी दोनों भुजाएं मोटी और मजबूत थीं। सीना खुल गया। जाहिर था कि वह बहुत ताकतवर आदमी था। बिना पर्याप्त मांसपेशियां होने के बावजूद एक उत्कृष्ट लोहार बनना संभव नहीं था।
बेटा, डरो मत, टेंग योंगफेन ने टेंग किंगशान को प्यार से छुआ। तुम दोनों यहीं रहो और भागो मत, टेंग योंगफान ने निर्देश दिया और कहा, तुरंत सामने की ओर दौड़ पड़े। टेंगजिया गांव के सभी सक्षम लोग प्रशिक्षण के मोर्चे पर खड़े थे मैदान, जबकि बुजुर्ग, महिलाएं और बच्चे सभी उनके पीछे थे, उनके हाथ में हथियार। हेलो टेंगजिया गांव के छोटे लड़कों, बाहर से तेज आवाज आई बाढ़। टेंग क्विंगशान ने भीड़ में से देखा और लोगों का समूह देखा बाढ़ के बाहर। उस समूह के सभी लोग लंबे घोड़ों पर सवार थे। नेताजी की नंगी छाती काले बालों से भरी हुई थी। उस पर चाकू का गहरा निशान था चेहरा। वह जोर से और स्पष्ट रूप से चिल्लाया, यह आपकी वार्षिक श्रद्धांजलि देने का समय है। पुराने नियमों के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति आधा टेल देता है। टी एल एन टैल पचास ग्राम एक तीन बटा चार औंस पर आधारित एक पूर्व चीनी मौद्रिक इकाई मानक चांदी के एक टेल का मूल्य। यह आदमी भीषण सर्दी में केवल बिना लाइन वाले कपड़े ही पहनता है, ऐसा है। निश्चित रूप से एक मास्टर। टेंग किंगशान ने बस एक नज़र से निर्णय लिया। संख्या लुटेरों को स्पष्ट रूप से नहीं देखा जा सकता है, लेकिन निश्चित रूप से कुछ सौ हैं। हालांकि टेंगजिया गांव के कुछ सौ लोगों को आसानी से धमकाया नहीं जा सकता। टेंग क्विंगशान भी देख सकता था कि टेंगजिया गांव के सभी लोगों ने देखा था कई वर्षों का प्रशिक्षण लिया। वहां खड़े रहते हुए उनमें से हर एक एक जानवर की तरह थे। यद्यपि वहां बहुत से भयंकर डाकू थे, परंतु ये भी होगा टेंगजिया गांव के लोगों को हराना मुश्किल होगा। इस समय टेंगजिया गांव में भीड़ एक पत और भूरे बालों वाली लेकिन में विभाजित हो गई। हट्टा-कट्टा बूढ़ा आदमी गुजर गया। दादाजी, टेंग किंगशान ने एक नज़र में उन्हें पहचान लिया। टेंग क्विंगशान के दादा, जिनका नाम टेंग युनलोंग था, प्रमुख थे पूरा टेंगजिया गांव। टेंगजिया गांव में उनकी पूर्ण प्रतिष्ठा थी। टेंग किंगशान की मां युआन लैन टेंग युनलोंग की गोद ली हुई बेटी थीं। हाँ हाँ, इस बार वास्तव में ये तीसरा नेता है, चीफ टेंग युनलोंग जोर से हंसे। नियम तो हम भी जानते हैं। प्रत्येक व्यक्ति आधा चांदी का तेल है। हमारा टेंगजिया गांव में पाँच सौ परिवार हैं या दो हज़ार लोग, तो एक हज़ार चांदी टन। क्या मैं सही हूँ? हाँ हाँ, ओल्ड टेंग, आप सही कह रहे हैं। एक हज़ार चांदी टन। जख्मी आदमी हंसे। टेंगजिया गांव की आबादी स्पष्ट रूप से दो नहीं थी हजार। हालांकि ये बहुत करीब था। डाकुओं का सरदार भी इसमें कोई आपत्ति नहीं होगी। गेट खोलो, टेंग यूनलोंग चिल्लाया। क्रेक। टेंगजिया गांव का मुख्य द्वार एक जोरदार धमाके के साथ खोला गया। इसके साथ ही दो आदमी दो बड़े बक्से पकड़े हुए सीधे गेट की ओर चले गए, फिर टोकरे बाहर फेंके और उन्हें बर्फ पर गिरने दिया। कृपया गिनती करें, तीसरे नेता। प्रत्येक में पाँच सौ चांदी के सिक्के हैं, टोकरा, टेंग युनलोंग चिल्लाया। जाओ गिनती करो, जख्मी आदमी ने अपने अधीनस्थों को आदेश दिया। दो आदमी तुरंत अपने घोड़ों से कूदे और बक्सों को खोलने के लिए दौड़े। बक्सों के अंदर पैसे का केवल एक हिस्सा था जो चांदी का था। अन्य तांबे के सिक्कों की मालाएं थीं। प्रत्येक डोरी एक सौ तांबे की थी सिक्के। जाहिर तौर पर दोनों डाकू अक्सर ऐसा करते थे क्योंकि वे बहुत कुशल थे।
बस एक क्षण के बाद उन्होंने उन्हें गिनना समाप्त कर दिया। फिर वे वापस लौट गए जख्मी आदमी की ओर और सिर हिलाया। ओल्ड टेंग, आप वापस जा सकते हैं और अपना रात्रिभोज कर सकते हैं। हाँ हाँ, चलो चलें लड़कों। सैकड़ों डाकू अपने घोड़ों पर सवार हो गए और हवा की तरह उड़ गए। टेंगजिया गांव के प्रशिक्षण मैदान में हर व्यक्ति एक एक करके तितर बितर हो गया। एक बेटा, चलो घर चलते हैं और खाना खाते हैं। टेंग योनफान ने मुस्कुराते हुए टेंग को पकड़ लिया किंगशान एक हाथ से, लेकिन टेंग किंगशान अभी भी विचार कर रहा था। डाकुओं के पास वास्तव में हजारों घोड़े होते हैं, भले ही प्रत्येक घोड़े की कीमत कितनी ही क्यों न हो, घोड़ा नीचा नहीं है। इतने सारे घोड़े खरीदने की क्षमता होना, ऐसा लगता है वे भी एक बहुत मजबूत डाकू समूह हैं। अभी अभी उस दृश्य के आधार पर टेंग क्विंगशान ने अपने दिल में समझा, भुगतान करो। वार्षिक श्रद्धांजलि। चूंकि यह एक वार्षिक श्रद्धांजलि है, इसलिए इसे हर साल भुगतान किया जाना चाहिए। ये समूह टेंगजिया गांव को हर साल सुरक्षा राशि का भुगतान करने में सक्षम है, जिसका मतलब है कि भेजे गए सैकड़ों लोग संभवतः पूरे नहीं हैं समूह। तो ये पैसा इकट्ठा करने के लिए यहाँ व्हाइट हॉर्स गैंग था। मैंने सोचा कि यह अन्यथा डाकुओं, बगल में अन्य परिवारों के पुरुषों की चर्चा की आवाज़ें आ सकती थी, सुना गया। अगर अन्य डाकू हमारे टेंगजिया गांव को अपमानित करने आते हैं तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि वे मौत की तलाश में हैं। बात करने वाले लोग शत्रुतापूर्ण भावना से भरे हुए थे, लेकिन ये स्पष्ट था कि वे व्हाइट हॉर्स गैंग का कुछ नहीं कर सके। व्हाइट हॉर्स गैंग वास्तव में कितना मजबूत है, टेन क्विंगशान ने सोचा गहराई से। हालांकि चूंकि वह बहुत छोटा था, उसकी स्वर रज्जु पूरी तरह से विकसित नहीं हुई थी और इसलिए वह पूछने के लिए बोल नहीं सका। अगर वह बोल भी सके तो क्या वह पूछने की हिम्मत कर सका उसके पिता, पिताजी, व्हाइट हॉर्स गैंग कितना मजबूत है? अगर उसने किया तो उसका पिता संभवतः डरे हुए होंगे और पूरा टेंगजिया गांव भी शायद हंगामा हो। एस अध्याय बीस अनुवादक आईएमजीटी संपादक लुकास अध्याय बीस अतीत और वर्तमान के बीच अंतर। पलक झपकते ही टेंग क्विंगशान तीन साल का हो गया। सुबह का समय था। गुलाबी होंठ और सफ़ेद दांतों वाला एक लड़का कपड़े पहने हुए सूती कपड़े पहने एक दयालु महिला के साथ नाश्ता कर रही थी। ये टेंग था किंगशान और उसकी माँ युआन लैन। किंगशान, क्या तुम्हें एक छोटा भाई या छोटी बहन चाहिए? युआन लैन ने देखा अपने बेटे पर सौम्यता से। मुझे दोनों चाहिए। टेंग किंगशान ने अपना बड़ा मुंह खोला और निगल लिया दलिया का पूरा कटोरा। आह, फिर मैं जुड़वा बच्चों को जन्म दूंगी। जब उसने उसे छुआ तो युआन लैन मुस्कुराई। पेट, उसका पेट थोड़ा बाहर निकला हुआ था। वह पहले से ही चार महीने की गर्भवती थी। माँ, मैंने खाना खत्म कर लिया। टेन किंगशान ने अपना कटोरा और चॉपस्टिक नीचे रख दिया और बाहर भाग गया। धीरे धीरे दौड़ें और अपने कदमों का ध्यान रखें, युआन लैन ने झट से कहा। वह तो टेंग क्विंगशान के कटोरे पर नजर डाली और अनजाने में अपना सिर हिला दिया। आह भरते हुए, किंगशान को सचमुच बहुत भूख है। वह दो रोटियां खाता है और सुबह दलिया का एक बड़ा कटोरा। वह केवल तीन साल का है, लेकिन है पहले से ही मेरे जितना खाने में सक्षम। तीन साल के लड़के टेंग क्विंगशान को बहुत भूख लगती थी। जिक्र करते समय टेंग क्विंगशान, टेंगजिया गांव के अधिकांश लोग आह भरेंगे उसकी अपार भूख की प्रशंसा।
डॉट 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 अधिक खाना बेहतर है, टेन किंगशान ने चलते समय खुद से कहा एक छोटे से रास्ते पर। इसका मतलब है कि मेरे आंतरिक अंग शक्तिशाली हैं, कि मेरे अवशोषण क्षमता मजबूत है और मेरे शरीर की जीवन शक्ति शक्तिशाली है। इस दुनिया में आने के बाद टेन किंगशान ने एक आरामदायक जीवन जिया। वहाँ थे यहाँ कोई दुश्मन नहीं है, केवल माता पिता हैं जो उससे बहुत प्यार करते थे और उसकी बहुत परवाह करते थे। हालांकि अन्य दो या तीन साल के बच्चों के साथ खेलना पूर्ण था उसके लिए यातना। टेन क्विंगशान को दुश्मनों की कमी से राहत मिली और उसने प्रशिक्षण शुरू किया उसकी योजना के अनुसार। परम हिटमैन और आंतरिक Martial Arts के पूर्व ग्रैंडमास्टर के रूप में टेन क्विंगशान को बहुत स्पष्ट रूप से पता था कि कब और क्या प्रशिक्षण देना है। हालांकि वह इस साल तीन साल का था, लेकिन बच्चे एक साल के हो गए जिस क्षण वे यहाँ पैदा हुए। इसका मतलब था कि वह वास्तव में इस दुनिया में थे केवल दो साल का। उन्होंने अतीत में कोई शक्ति प्रशिक्षण करने की हिम्मत नहीं की दो साल। फिलहाल वह केवल एक ही काम कर सकता था और वह था अपने शरीर के लचीलेपन को प्रशिक्षित करना और उसकी हड्डियों के विकास में तेजी लाता है। टेन किंगशान ने इस प्रकार की प्रशिक्षण पद्धति प्राचीन योग और बुनियादी पर आधारित की आंतरिक मार्शल आर्ट प्रशिक्षण। चूंकि बच्चे के शरीर में अच्छा लचीलापन होता है, इसलिए उसके लचीलेपन को प्रशिक्षित करना आसान था उसकी ताकत को प्रशिक्षित करने की तुलना में। एक वयस्क को अपने पैरों को विभाजित करने से पहले लगभग एक वर्ष तक प्रशिक्षण की आवश्यकता होगी सरल रेखा। हालांकि बच्चों को केवल 10 से 15 दिनों की आवश्यकता होगी। यह ऐसा इसलिए था क्योंकि बच्चों की मांसपेशियां और हड्डियां अधिक लचीली थीं, जो कि थी वृद्धि और विकास की उनकी प्राकृतिक अवस्था के कारण भी। जिसका शरीर जितना अधिक लचीला होता है, उसकी हड्डियां उतनी ही अधिक शक्तिशाली होती हैं। मांसपेशियां बन गईं, जो आंतरिक मार्शल आर्ट के अभ्यास के लिए फायदेमंद थीं। किंग शान, क्या आप प्रशिक्षण मैदान में खेलने जा रहे हैं? रास्ते में वहां कुछ पड़ोसी ऐसे थे जो टेन क्विंगशान से बात करते समय मुस्कुरा रहे थे। हाँ, टेन क्विंगशान ने सिर हिलाया। प्रशिक्षण का मैदान एक खाली मैदान था जो कम से कम 200 मीटर का था, लंबा और चौड़ा। हर सुबह टेंगजिया गांव के लोग वहां प्रशिक्षण लेते थे। हाँ, डीव ग्रेटर देन हा। सामने से प्रसारित होने वाली जोरदार और शक्तिशाली हा ध्वनियां थीं, गरजती हुई गड़गड़ाहट की आवाज़ की तरह। टेन क्विंगशान आखिरकार मार्शल आर्ट क्षेत्र में पहुंच गए। मैदान के मध्य में सैकड़ों लोग व्यवस्थित ढंग से खड़े थे। हर कोई टॉपलेस था और पसीने से लथपथ। उनमें से प्रत्येक के पास समय समय पर भाले थे। जैसे ही उन्होंने अपना नारा लगाया, उन्होंने इसे बार बार अपने सामने की ओर धकेला। टेन के रूप में किंगशान ने यह दृश्य देखा, वह मदद नहीं कर सका लेकिन अपने खून की शुरुआत महसूस कर सका उबल रहा है। डॉट प्रशिक्षण मैदान के किनारे पर कई बच्चे अपने साथ घूर रहे थे, आंखें खुली। शीर्ष, कंधा, भाला, पैर और शरीर सभी संतुलित होने चाहिए। एक जोर से पूरे प्रशिक्षण मैदान में चीख गूंज उठी। एक दुबला पतला और अधेड़ उम्र का धधकती आंखों वाला एक आदमी मैदान के बीचों बीच चल रहा था।
अचानक वह अपना पैर उठाया और अपने बगल में भाला पकड़े हुए एक आदमी के ऊपरी पैर पर लात मारी, जिससे आदमी लड़खड़ाने लगता है। तुम्हारा शरीर डगमगा रहा है, तुम्हारी कमर में ताकत कहाँ है? क्या तुमने बर्बाद किया? ये सारी ताकत आपकी कुछ कुतियाओं पर है। अब अपने आप को स्थिर करो। पतला आदमी कठोरता से चिल्लाया। हाँ मास्टर। वह आदमी झट से खड़ा हो गया और एक भी कहने की हिम्मत नहीं हुई शब्द। अब हम कठिनाइयां सहन करते हैं ताकि डाकुओं का सामना होने पर हमारा खून कम बहे पहाड़ में जानवर। पतला आदमी चलता रहा और बोलता रहा ठंडी आवाज़, जब हम खतरे का सामना करते हैं तो हम केवल खुद पर निर्भर रह सकते हैं। ठीक है, अब अपने भाले हिलाओ। दुबला पतला आदमी चिल्लाया, इसे अपने पास रखो, हाथ आगे की ओर रखें और पीछे वाले हाथ से इसे मोड़ें। डॉट डॉट, निशाना लगाओ और जोर लगाओ। नहीं चाहे ये बचाव के लिए हो या आक्रमण के लिए, आप इस तकनीक पर भरोसा कर सकते हैं। अगर आप इसका पूरी तरह से अभ्यास करें, जब आप सभी अपना जीवन बचाने में सक्षम होंगे खतरों का सामना करें। इस तकनीक से हर आदमी परिचित था। इस कौशल का अभ्यास वे पहले भी कई बार कर चुके थे। जैसे ही टेंग किंगशान ने यह दृश्य देखा, उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई। टेंगजिया गांव के पुरुष हर दिन प्रशिक्षण लेते हैं। हालांकि प्रशिक्षण बहुत है सरल, ये बहुत प्रभावी है। दो तकनीकें, सेंटर थ्रस्ट और ट्रेम्बलिंग लांस, उनके लिए अपने पूरे जीवन का अभ्यास करने के लिए पर्याप्त है। आखिरकार टेन क्विंगशान अपने पिछले जीवन में जिंगी ग्रैंडमास्टर थे और जिंगी MARTIALARTS का मूल तत्व वास्तव में भाले की मुट्ठी थी। चाहे वह बर्स्टिंग फिस्ट हो या ड्रिलिंग फिस्ट, दोनों में निहितार्थ निहित था एक लंबे भाले का। टेन किंगशान ये देख सकता था कि टेंगजिया गांव के सिर्फ एक दर्जन लोगों के साथ ए शक्तियों के साथ भाला निर्माण जिसे कम करके नहीं आंका जा सकता है बनाया। टेंगजिया गांव एक साधारण डाकू समूह की ताकत पर निर्भर करता है, हमें अपमानित करने का साहस नहीं करेंगे। हालांकि Teng Qingshan white horse gang के बारे में सोचने से खुद को रोक नहीं सके। ये शहर के क्षेत्र में सबसे बड़ा गुट। यदि कोई इसमें शामिल होना चाहता है, व्हाइट हॉर्स गैंग एक उच्च शारीरिक आवश्यकता थी। फिर भी व्हाइट हॉर्स गैंग में अभी भी आठ हज़ार कोर सदस्य थे। उन आठ हज़ार कोर सदस्यों के अलावा भी बड़ी संख्या में लोग थे हाशिए के सदस्यों की। व्हाइट हॉर्स गैंग निश्चित रूप से ही शहर का स्थानीय निरंकुश था। टेंगजिया गांव को भी हर साल उन्हें वार्षिक श्रद्धांजलि सौंपनी पड़ती थी सुरक्षित रहने के लिए। अल्पविराम डॉट डॉट हजारों पुरुषों को अभ्यास करते हुए देखकर टेन किंगशान को अचानक एक विचार आया। मेरी मांसपेशियों और हड्डियों के लचीलेपन को काफ़ी अच्छी तरह से प्रशिक्षित किया गया है। हालांकि वे अभी भी दमनकारी शक्ति प्रशिक्षण प्रशिक्षण के लिए उपयुक्त नहीं है। जिंगी MARTIALARTS ठीक होना चाहिए। टेन क्विंगशान कुछ देर तक देखता रहा जबकि इससे पहले कि वह घर की ओर दौड़ता। किंगशान, आप वापस आ गए हैं। युआन लैंग गंदे कपड़े लेकर तैयारी कर रही थी, कपड़े बाहर धोएं। हाँ माँ, मैं थक गया हूँ और थोड़ी देर सोना चाहता हूँ। टेन क्विंगशान अपने ही कमरे में घुस गया। उनके परिवार वालों के लिए पूछना नामुमकिन होगा, तीन साल का बच्चा कोई भी काम कर सकता है।
जहां तक नींद का बहाना है, उसकी मां युआन लैन को इसमें बिल्कुल भी संदेह नहीं था। फिर दरवाज़ा और खिड़कियां बंद कर दी गईं। मुझे आखिरी बार काफ़ी समय हो गया है जिंगी Martial Arts का अभ्यास किया। टेन क्विंगशान ने कुछ अभ्यास किए। उसे लगा इस समय वह थोड़ा उत्साहित था क्योंकि उसने कई वर्षों से इसका अभ्यास नहीं किया था। साल गहरी सांस लेने के बाद उसका दिल शांत हो गया। टेन किंगशान फिर शुरू हुआ अभ्यास के लिए। उन्होंने बारह रूपों जिंगी फाइव एलिमेंट फिस्ट्स आर्ट को संयोजित किया, तीन जिंगी आसन एक साथ और उनका स्वतंत्र रूप से अभ्यास किया। वह एक जैसा था भयंकर बाघ एक सेकंड के लिए नीचे की ओर जा रहा है, अगले में एक उलझा हुआ अजगर और एक उसके बाद फिर से पानी से बाहर निकलता हुआ तैरता हुआ अजगर। डॉट डॉट। भले ही छोटे हाथ पैर वाले सामान्य बच्चे इंटरनल मार्शल का अभ्यास करते हों कला, ये बिल्कुल बिना किसी प्रभाव वाला एक शो होगा। भले ही उसके पास ग्रैंडमास्टर की चेतना हो, फिर भी वह ऐसा नहीं होगा यदि उसका शरीर बहुत छोटा था और वह आंतरिक मार्शल आर्ट का अभ्यास करने में सक्षम नहीं था पूरी तरह से खिंचाव। इसलिए पिछले दो वर्षों से टेन किंगशान ने उन्हें प्रशिक्षित किया लचीलापन और मांसपेशियां। अब उसकी कमर पीछे की ओर झुकने में सक्षम थी, इंगित करें कि उसका मुंह उसके पैर को छू सके। ऐसी शारीरिक स्थिति में ये चला गया बिना ये कहे कि वह आंतरिक मार्शल आर्ट आसानी से कर सकता है। अब जब उसने भौतिक आवश्यकताओं को पूरा कर लिया और चेतना प्राप्त कर ली, एक ग्रैंडमास्टर का परिणाम स्पष्ट था। उनका शरीर श्वास प्रश्वास विधि के अनुरूप चलने लगा। जितना अधिक टेन किंगशान ने अभ्यास किया, वह उतना ही अधिक ऊर्जावान हो गया। ये प्रथा जारी रही दो घंटे तक चालू। टेन क्विंगशान कोई नौसिखिया नहीं था। उसकी चेतना थी ग्रैंडमास्टर के स्तर पर। ही हा, अपने अभ्यास के अंत में टेन किंगशान उत्साह से चिल्लाने से खुद को नहीं रोक सके। दो बार बाहर, मेरा पूरा शरीर आरामदायक और तरोताजा महसूस करता है। हर हड्डी और मांसपेशी स्तब्ध महसूस होता है, लेकिन यह अभी भी बहुत आरामदायक महसूस होता है। इसका प्रभाव स्पष्ट है। आंतरिक मार्शल आर्ट प्राचीन योग से कहीं बेहतर है। टेन क्विंगशान को लगा बेहद खुश। आंतरिक मार्शल आर्ट में मूल रूप से हड्डियों को मजबूत करने का प्रभाव था मांसपेशियों। टेन क्विंगशान की पिछले जीवन की यादों के अलावा उनकी जिंगी Martial Arts का प्रदर्शन स्वाभाविक रूप से उत्कृष्ट था। वह कर सकेगा यहाँ तक कि यह भी महसूस होता है कि आंतरिक मार्शल आर्ट के प्रत्येक अभ्यास के बाद उसकी हड्डियां और मांसपेशियों में बदलाव आएगा। जैसी उसकी हड्डियां और मांसपेशियां थीं, नाटकीय रूप से सुधार होने पर उसे स्पष्ट रूप से अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होगी। इसलिए टेन क्विंगशान की भूख और भी बड़ी हो गई। हाँ, टेन किंगशान ने अपने घर के आंगन में एक उड़ती हुई छलांग लगाई और फिर नीचे उतरे। उसने केवल एक हाथ से खुद को जमीन पर टिकाया, उसके पैर मुड़े हुए थे, हवा में गला घोंट दिया गया। श्वास लें, श्वास छोड़ें। चरम अभ्यास के साथ टेन किंगशान ने भी स्वयं सहायता की श्वास विधि के सहयोग से आंतरिक मार्शल आर्ट का रहस्य वास्तव में का सहयोग था सांस लेने की तकनीक और शरीर को आकार देने की कला। इस प्रकार की श्वास तकनीक आंतरिक अंगों को मजबूत करेगी, साथ ही हड्डियों को भी उत्तेजित करेगी और मांसपेशियां। टेन किंगशान जब भी आते तो दरवाज़ा बंद कर देते और आंगन में अभ्यास करते। माता पिता घर पर नहीं थे। ए टेन क्विंगशान इतना चौंक गया कि वह रुक गया और नीचे झुक गया। उसने थप्पड़ मारा जमीन और एक पुची। जैसे ही कीचड़ में एक छेद दिखाई दिया, ध्वनि बजने लगी मैदान।
ये कैसे संभव है? टेन क्विंगशान रुके और ठिठक गए। वह बुदबुदाया, मैं मैं मैंने केवल एक महीने के लिए जिंगी MARTIALARTS का अभ्यास किया है। ऐसा कैसे हो सकता है मेरे लिए आंतरिक शक्ति उत्पन्न करने के लिए? साथ ही मेरी हड्डियां और मांसपेशियां अभी भी हैं, बढ़ रहे हैं और अपनी सीमा तक नहीं पहुंचे हैं। आंतरिकता उत्पन्न करना कैसे संभव है? ताकत। अभी अभी टेन क्विंगशान के शरीर के भीतर आंतरिक शक्ति पैदा हुई थी। आंतरिक मार्शल आर्ट के स्तरों के अनुसार किसी के शरीर का प्रशिक्षण पहले होना चाहिए। जब शरीर की मांसपेशियां एक निश्चित सीमा तक पहुंच जाती हैं और यदि वहां होती हैं ऊर्जा और रक्त का पर्याप्त स्तर था, ऊर्जा का रूपांतरण और आंतरिक बल में रक्त संभव होगा। हालांकि टेन क्विंगशान केवल तीन साल का था और उसने केवल अभ्यास किया था एक महीने के लिए जिंगी मार्शल आर्ट। उसका शव अभी भी बहुत दूर है अपनी सीमा तक पहुंचने पर। आंतरिक शक्ति उत्पन्न करना कैसे संभव हुआ? मैंने प्राचीन और आधुनिक दोनों के दौरान समान आंतरिक मार्शल आर्ट का अभ्यास किया बार। इतने बड़े मतभेद होना कैसे संभव है? टेन क्विंगशान के चेहरे के भाव अचानक बदल गए। क्या ये हो सकता है? डॉट डॉट उद्धरण चिन्ह। टेन क्विंगशान ने प्राचीन काल में उसी आंतरिक मार्शल आर्ट का अभ्यास किया था समय और आधुनिक समय। हालांकि प्राचीन और आधुनिक समय था विभिन्न वातावरण। आधुनिक समय के दौरान स्वर्ग की आध्यात्मिक क्यूई और पृथ्वी पहले से ही इतनी पतली थी कि इसे नज़रअंदाज किया जा सकता था। के दौरान के बारे में क्या प्राचीन समय? किंवदंती कहती है कि प्राचीन काल के दौरान स्वर्ग की आध्यात्मिक क्यूई और पृथ्वी को अवशोषित और परिवर्तित किया जा सकता है। आध्यात्मिक क्यूई का यह अवशोषण है, वास्तव में यह एक प्रकार की सांस लेने की विधि है। टेन किंगशान की आंखें चमक उठी, बोले, मेरी आंतरिक मार्शल आर्ट की सांस लेने की विधि सक्षम होनी चाहिए। स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक क्यूई को अवशोषित करें। क्या इस दौरान ऐसा हो सकता है? महीने में मैंने स्वाभाविक रूप से स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक क्यूई को अवशोषित कर लिया है, आंतरिक मार्शल आर्ट का अभ्यास किया और अभी अभी आध्यात्मिक रूपांतरित किया है आंतरिक शक्ति में क्यूई। कोई अन्य संभावनाएं नहीं थीं। टेन किंगशान की हड्डियां और मांसपेशियां अभी भी प्रारंभिक चरण में थीं, इसलिए ऐसा होगा उसके शरीर के भीतर ऊर्जा और रक्त का आंतरिक उत्पादन असंभव हो जाएगा। ताकत। इसकी एक ही व्याख्या थी, आत्मसात करके आंतरिक शक्ति पैदा करना स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक क्यूई। तीन साल की उम्र में आंतरिक शक्ति पैदा करने में सक्षम होना असंभव है आधुनिक समय। टेन क्विंगशान को झटका लगा। लोग खाने पर निर्भर थे और अवशोषित ऊर्जा सीमित थी। हालांकि अब मैं इसे आत्मसात कर सकता हूं स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक क्यूई, मैं किस स्तर तक पहुंच पाऊंगा? आधुनिक समय के दौरान चिकित्सक ऊर्जा को अवशोषित करने के लिए खाने पर निर्भर थे, ऊर्जा सीमित थी। हालांकि आंतरिक मार्शल आर्ट ग्रैंडमास्टर अभी भी ऐसा कर सकते हैं, ऐसे स्तर के हिटमैन के दायरे तक पहुंचें। जहां तक प्राचीन काल की बात है, आध्यात्मिक क्यूई की असीमित मात्रा थी अवशोषित करना। आंतरिक मार्शल आर्ट का ग्रैंडमास्टर किस क्षेत्र में सक्षम होगा तक पहुंचने? टेन किंगशान की आंखें चमक उठीं। अचानक उसे अपने हृदय में एक इच्छा बढ़ती हुई महसूस हुई, भविष्य के प्रति एक इच्छा। वह भविष्य में किस स्तर तक पहुंच पाएगा? ऐसा लगता है कि मैंने अपने लिए जो प्रशिक्षण योजना बनाई थी उसे बदलने की जरूरत है। जैसे ही टेन क्विंगशान को अपने शरीर के भीतर आंतरिक शक्ति महसूस हुई, उसे अचानक महसूस हुआ महत्वाकांक्षी।